पहली सुची जारी हो चुके है मद्विदेश और 34 गड़ के लियास से प्रत्याशियों की गोष्णा कॉंग्रेस ने कर दिये आज आज नौरात्री के पहरे दिन गोष्णा की बात कॉंग्रेस ने कही थी सीतापूर से अमरजीत भगत को उमीदवार कॉंग्रेस ने बनाया है तो दीपक बैज सांसद और हैं और मैदान में हैं चुनावी मैदान में चंदन कश्यप नराणपूर से उमीदवार है यानि पहले चुरण में जहां पर वोटिंग होनी है वहां की हम जानकारी आप तक पहुँचा रहे चुतिस गड़ के कॉंग्रेस की पहली सुची में द विधायकों के सिटिंग MLA के ट्रिकेट कार्ट दे गए दो से सीटों पर कॉंग्रेस के प्रत्याशों का एलान हुआ है और कॉंग्रेस ने 6 वरतमान विधायकों की ट्रिकेट कार्ट दिये जैसा की ये दावा किया जा रहा था कॉंग्रेस के और से बार बार का जा रहा था जिसके बारे में बारवर का जा रहा था, 14 स्टी सीटों पर कॉंग्रिस के प्रत्याशी गोशित हुए है, 4 महिला प्रत्याशियों को कॉंग्रिस ने मौका दिया है, इस वक्त की बड़ी खबर, 36 गड़ के लिहाद से ये बतारे हैं आपको कि किस तरीके से आप पर और नाम है, जिसे घुशित कर दिया है, कॉंग्रिस ने, आपको बता दे, 2 स्टी सीटों पर कॉंग्रिस के प्रत्याशियों का एलान हुआ है, 14 स्टी सीटों पर भी कॉंग्रिस के प्रत्याशियों घुशित हुए, कॉंग्रिस से ने 6 वरतमान विधाकों के टिकिट भी का तो चार महिला प्रत्याश्यों को यहां मौका दिया है कॉंग्रेस ने आपको बता दे मद्विदेश और 36 गड़ में कॉंग्रेस प्रत्याश्यों के सूची जारी होने के बाद ही अब सियासत तेजी से बढ़ी है क्योंकि आप चुनाव नस्दीक है पहला नाम दीपक बैज दूसरा नाम विक्रम मंडावी बीजापूर से ने मौका दिया है कॉंग्रेस ने भुपेश बगेल पाटन से और टीयस सीदेव अंबिकापूर से अपनी परंपरगत सीट से तमाम बढ़े नेता चुनाओ लड़ेंगे अमरजीत भगत सीतापूर से प्रत्याश्यों के कॉ लड़ेंगे तो कॉंग्रेस प्रत्याश्यों की पहली लिस्ट च्यारियों के साथ हम आपको नाम भी बता रहें इंदर शाह मंडावी मानपूर मोहला से कॉंग्रेस के प्रत्याश्यों होंगे मौहमद अक्बर कवरधा से जो कि अपनी पहली जिस सीट पर जी चुके हैं और डोंगर गाउं से दरेशर साहू चुनाओ की मेदान पर होंगे तो इस तरीके से कॉंग्रेस की सूजी हम आपको बता रहें बहुन मरकाम कॉंडा गाउं से जहां से वो पिछली बार भी जीते थे लता उसेंडी को उन्हें ने दो बार इस सीट से हराया कवासी लखमा कॉंडा से उनकी परमपरा का सीट से ही चुनाओ लड़ेंगे संतर्म नताम केश्काल से चुनाओ मैदान में होंगे कॉंग्रेस के प्रत्याशी होंगे इसदर रचंदन का शेप नराणपूर से चुनाओ मैदान पर होंगे आपको बता दे 20 पहले चरण के 20 सीटों पर घोशित करने के साथ दस और दूसरे सीटों पर भी कॉग्रेस से अपने प्रित्याशी घोशित किये नासिर गोरी हमारे सोगे इस खबर पर हमारे साथ लाइब जुरे नासिर गौलियर की लिहाज से बात करे जो ये सूची जा रही हुए कॉंगरेस की कितनी संतुरीत नजरा रही कितनी क्या यहाँपर डेमिज कंट्रोल की भी संभावनार अगर होता है तो कैसे मैनेज करेगी पाथी देखिए गौले चंबर संबाग की 34 सीटों पर कॉंग्रेस के प्रत्याश्यों का एलान कर दिया गया है जो सिटिंग विदायक है उनके नाम किसी के भी नहीं काटे गया है उनको प्रत्याशी बढाए गया इसके साथ ही कुछ सीटें ऐसी है यानि की आठ सीटें ऐसी ह जहाँ पर होल्ड किया गया है और ऐसी संभावना व्यक्त की जा रही थी कि इन सीटों पर कहीं ने कहीं पैश फसा हुआ या फिर बीजेपी से भी कुछ लोग हैं जो कहा जा सकता है कि जिनके नाम बड़ा तेजी से चल रहा है कि उनको अगर बीजेपी अपने टिकेट नह पर होल्ड कर दिया गया है वहां उस सीट से प्रदुमन सिंह तो अमर प्रतियाशी थे बीजेपी के प्रतियाशी है लेकिन कॉंग्रेस के प्रतियाशी के तौर पर वहां पर होल्ड किया गया है क्योंकि वहां पर दावेदारों को संक्या बहुत है लेकि कॉंग्रेस के पा पक्षाइं डाक्टर गोविन सिंग उनके भांजे को टिकेट दिया गया यानि कि परिवारवात का भी बढ़ावा यहां देखने को बिल रहा है उनको महगाओं से प्रत्याशी बनाए गया है तो ऐसे कई नाम है जहां पर चौकाने वाली चीज़े आई यह जैसे फूल सिंग बरहिया है उनको फिर दुबारा से पार्टी ने प्रत्याशी बनाए उनको भांडेर से प्रत्याशी बनाए एपिस सिंग करजी है छेवार के विदायक है उनको पार्टी ने दुबारा से फिर से मैदान मुता रहा है तो कुल मिलाकर देखा जाए तो जो कॉंग्रेस की सू लेकिन सबसे बात यही है कि उपचुनाओं के दौरान जो जीत कर आए थे कॉंग्रेस के प्रतियाशी भले ही उनके खिलाब महौल खराब रहा कहा जा रहा है था कि उनकी स्थिती अच्छी नहीं है पार्टि उनका टिकेट काट सकती है जैसी डवरा बिदानसभा की बात करें सुरेश राजे को लेकर विरोध भी देखने को बिला था तीन दिन दो दिन पहले हम देखें तो एक वीडियो वाइरल होता जिछ में दिगवेजे सिंग से कुछ लोग कॉंग्रेसी मिलने जाते हैं उनका विरोध करते हैं लेकिन दिगवेजे सिंग उनको भगा दिते हैं तो लेकिन विरोध भी उठ रहा था, लेकिन उसके बावजूद भी पार्टी ने ऐसे प्रत्याशूं पर अपना रुख साफ किया है, उनको ही अपना प्रत्याशूं पर ही भरोसा जता है, जिनोंने उप चुराओ के दोरान पार्टी को जीत दिलाने की कोशिश किये, लेकिन हाला कि गौहद जो विदान सभा है, उस पर थोड़ा सा संचे है, उस पर होल्ड किया गया है, चलिए नासिर, आपके पास दोटेंगे, लगतार अपडेट हम अपने जर्शूं को तक पहुचा रहें सौरब हमारे समाद आता है, एक बास करें, सौरब 37 करके अगर बात करें, तो 14 ऐसी सीटों पर कॉंग्रेस ने प्रत्याशिक गुशित के, कौन-कौन से वो नाम है, जिन पर नाम तै किये गए है बिलकुल देखिए, सबसे पहले तो यही बता दें कि IBC 24 ने जिन जिन नामों पर मुहर लगाई थी, उन्हीं को ही टिकेट मिली है और दूसरी बात की जिन विधायकों की टिकेट कटी थी, टिकेट कटने यह हमने बताया था, उन विधायकों की टिकेट कट गई है आठ जगों पर जो है, आठ नए प्रत्यासी उतारे गए है, अर्थात नए विधायक को छोड़ मौका दिया गया है इसी तरीके से आप देखिए कि जो दीपक वैज है, उनको भी प्रदेश सद्यक्ष है, उनको उतारा गया है आप पाँच राज्यों में देखिएगा, तेलंगाना, राजस्थान, मत्र प्रदेश, 36 गड़ जाचुना होने, वापर प्रदेश सद्यक्षों को टिकेट दी गई है इसी तरीके से आप देखिए कि जो पूरे मंत्री है, मुख्यमंत्री भुपेज बगेल समेत कुल 13 जो मंत्री है, उन्हें पूरी टिकेट दे गई है, विदान सभाध्यक्ष और उपाध्यक्ष उन्हें टिकेट दी गई है और सबसे महत्रपूर जो है दो तीन नाम है, जिस पर आने वाले समय में आप देखेगा कि जरूर विवाज जैसी स्थिती रहेगी लेकिन कॉंग्रेस इससे पहले की डेमेज कंट्रोल एक कमिटी जो है, वो बनाने जा रही है ताकि ऐसे लोग है, ऐसे जो दावेदार है, उनको जो सांथ कराए जा सके चुनाओं के वक्त जो हो, उनको कोई नुकसान ना हो, इसे लेकर और निशित रूप से एक बात ये द बैठाख हुई है, और उसके बाद जो है सेंटरल इलेक्षन कमिटी की बैठाख हुई और फिर इन नामों को फाइनल किया गया है, और निशित रूप से कॉंग्रेस को लगता है, जैसे बार बार कह रहे थे हैं, कि जब तक कॉंग्रेस की विदायकों की टिकेट नहीं काट लेगी, तब तक कॉंग्रेस की जीत नहीं होगी, ये बार बार कहा जा रहा था, और निशित रूप से सीव डहरिया उनको भी टिकेट दी गई है आरंग से, और जैसे ये कहा जा रहा था कि आरंग के अलावा और कहीं से लड़ सकते हैं, लेकिन सीव डहरिया को ही टिकेट दी गई है, और इसी तरीके से मंत्री मुहमद अकबर कमरदा, केवल एक ही मंत्री को अलग विधान सभा दिया गया है, अहिवारा की जगा नवागर दिया गया है, और वहाँ पर पहले से जो दियाल दास बगेल हैं, उनको टिकेट भाजपा ने दी है, जो काफी समय से वहा 18 में उनकी हार हुई थी, गुर्दयाल बंजारे जिनकी टिकेट काटी गई है, ममता चंदराकर जिनकी टिकेट काटी गई है, इसी तरीके से और सिसुपासोरी उनकी टिकेट काटी गई है, राजमन बेंजाम उनकी टिकेट काटी गई है, अन्तागर से अनुप डाब उनकी जो है इन विदायकों की टिकिट काटेंगी लेकिन सबसे प्रत्यासित जो है दो ती नाम जरूर आ रहे हैं जैसे गिरिस देवांगन को लेकर ही जो है राजनान गाउ से और स्रीव डारिया के नाम को लेकर भी ताकि स्रीव डारिया आरंग से उतरेंगे और निश्यूत आपको नई ब्रेकिंग बता रहा हूं कि कॉंग्रेस जो है केवल अभी तीस नामों की सुची जारी की है कुछ नाम और जारी जो है कॉंग्रेस कर सकती है और इसके अलावा जो है ये भी देखा जा रहा था कि कॉंग्रेस जो है और जो नए फ्रेस चेहरे हैं उनको देने जा रही है और जैसे हमने बताया कि 40 जो चहरे हैं वो ने उतार रही है कॉंग्रेस जो है और अब देखना होगा कि किस तरीके से पूरी स्टेट जी बनाई है उसके इसाफ से कॉंग्रेस को लगता है कि उनकी जीत होगी और जो 75 प्लस का नारा दिया है वो पार कर पाएंगे या जो है जो बीजेपी ने टिकेट दिया है उसके इसमें फस्ते हुए नजर आएंगे ये देखना होगा जो बीजेपी प्रवेश करने के बाद उनके साथ बड़ी संक्याम उनके समर्थक और बहुत सरे विदाय भी प्रवेश किया था लेकिन वहाँ पर जो इस्तिती देखने को मिले थी कई जगा पर जो विरोध भी देखने को मिले था रासे लगता है क्या कि इस बार की सुची इस सारी चीज़ों पर फरक पड़ता नजर आएगा जो विरोधी है वो एक बार फिर से मुख रहूंगे देखी बिलकुँ जाहिड सी बात है क्योंकि अगर देखा जाए तो बीजीपी की जो लिश्ट जारी हुई थी चौतिस ददान सबा सीटों में से तीन जो सिंदिया सबर्तक्षे जिन्होंने सरकार गिराने का काम किया था यानि कि गोष से रनवीर जाटव थे दिमनी से गिराज दंडोतिया थे और इसके साथ ही करेरा सीट से जो विधायक ते उनका टिकेट काटते हैं तो दूसरे को टिकेट दिया गया अभी देखा जाए तो जैसे उपचिनाओ के दोरान भली गौध विधानसवा सीट से मेवर आम जाटव जीत कराये थे लेकिर उनकी सीट को होल्ड कर दिया गया है कॉंगरेस की एक सीट शूपरी की है शूपरी की यानि कि के पी सिंग ककाजु जिन उनके नाम से फैमस है पिचोर से हमेशा चह बार से विधायक रहे इसके साथ 24 जो विदानसवा सीटे हैं, उन सीटों में से 8 सीटे अभी भी होल्ड की गई हैं जिनको लेकर नामों को लेकर बड़ा पैश फसा हुआ है ऐसे में एक पैश फसा हुआ है क्योंकि सवाल यही है क्योंकि ग्वालियर की बात करें तो ग्वालियर के छे विदानसबा सीटों में से पास सीटों पर तो एलान कर दिया गया लेकिन एक सीट पर होल्ड किया गया है ग्वालियर विदानसबा है वहाँ पर होल्ड किया गया है बड़ा पेश फसाता लाश्ट में मंतर उने के बाद उनका नाम फाइनल हुआ था और ऐसे इस बार भी हुआ उस सीश से फिर वा एक बार नाम को होल्ड किया गया यानि कि अभी भी परत्याशी को चैन नहीं कर पा रही है ऐसी आठ विदान सवा सीटे और ऐसे मैं कहा यहीं जा रहा है कि जो बीजेपी के जो नाराज लोग है जिनको शायद अब अगली सुची आएगी पांच भी सुची उसमें नाम हो सकते हैं अगर अगर उनको टिकेट नहीं मिलता है तो कहीं ने कहीं वो कॉंग्रेस के दौर पर जा सकते हैं तो ऐसे बड़े नाम है सूत्रों क है कमलाज से मुलाकात भी कर चुके हैं ऐसी कहा जाता है और ऐसे में अगर उनको बीजेपी की तरफ से टिकेट नहीं मिलता तो शायद वो पाला बदल कर दूसरी सीट पर पहुंच जाए बिल्कुल नासिर बने रही है आपके पास वापस लोटेंगे लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर है जो जिस पर हम लगातार बने हुए है और लगातार आपडे भी पहुचा रहे है और हमारे अलग-अलग सहयोगी तमाम तरह की जानकारी हैं हम तक पहुचा रहे हैं और 36 ग महिला प्रत्याशों को कॉंग्रेस ने मैदान में उतारा है और आपको बता दे कि पहले चुरण में जहां पर मदान होने हैं जहां पर चुनाओ होने हैं वहाँ पर 20 नाम गुशित के इसके लावा 10 नाम और गुशित के हैं 36 गड़ में अगर पूरी सूची का आंकलान करने प्रदेश में तो ऐसे कौन-कौन से शेत्र हैं जहां पर हम कह सकते हैं कि कॉंग्रेस ने महाँ पर अपने प्रत्याशों की घोशना करके रिस्क लिया है और ऐसे कौन-कौन से शेत्र हैं जहां पर बड़े नामों को तारा गया है विस् किट के नाम जो अभी डिकलियर हुए है और बदाईयों का जो तांता है वो यहां पर उन्हें शुरू हो गया है बात करेंगे हैं मारिफ मसूजी से कि कॉंग्रस ने एक बार फिर आप पर भरोसा जताया है क्या रणनीती रहने वाली है हाँ मालिक का शुकरिया पहली बार कॉंग्रस के वरिष नेताओं का कि पहली लिस्ट में नाम जारी हुआ और जो भरोसा जताया है पहले भी जब जताया था तो खरे उतरे थे और इन्शालला इस बार भी खरे उतरेंगे बहुत मजबूती के साथ जीत के जाएंगे पहले की जीती उससे बढ़ाने का प्रियास करेंगे क्या वज़ा है कि बहुत देरी सी ये लिस्ट आई है देर आए क्या दुरूस्त आए बहुत मंतन बहुत चर्चा और रणनीती के साथ कांग्रिस ने उमीद वर मैदान में उता रहे हां लगबग कमलनाज जी जिन जिनको लड़ लिस्ट आईए और सब लोग जीतकर आएंगे सरकार कमलनाजी के नेतित में बनेगी एक सो चवालेस नामों की जो पहली सूची है मद्रदेश में वो कॉंग्रस ने जा रही कि हाला कि क्यांस लगाया जा रह जा रह लेकिन सुबह सुबह धमागा कॉंग्रस ने किया एक सो रिसक नहीं लेना चाते थे और चाते एंगे सरकार क्योंकि बार का जो सबक था वो हमारे लिए बढ़ा था जमताने तो हम कोई मेंडेट दिया था कमलनाजी को दिया था कॉंग्रेस को दिया था लेकिन जो धोका हुआ उसकी वजा से मन्थन की वजा से मैं समझता हूँ इतना समय लगा हुआ भपाल में भी एहम बैटके कॉंग्रेस के इस लस्ट को सर्वे को लेकर हुई थी उन बैटकों में आप भी शामिल रहते थे बीजेपी ने साथ सांसत बैदान में उतारे कोई चूग बीजेपी नहीं करना चाहती है कॉंग्रेस की बात की जाए तक कॉंग्रेस की का रिप्रीत आपके पास वापस लोटेंगे जाए इसी बात है खासा उत्सा है यहाँ प्रत्याशों में देखने को बला है सौरब करूख करेंगे सौरब के साथ इस वक्त मंतरी शीव डहरिया मजूद है सौरब क्या कहरें शीव डहरिया किस स्ट्राटीजी से आगे बढ़ने है कॉंग्रेस बिल्कुल देखें मैं भी मंतरी शीव डहरिया के यहाँ पहुच चुका हूँ कुछ देर पहले ही मंत्री सीव डरिया से हमारी बाचीत हुई तो मंत्री सीव डरिया ने कहा कि वो जो है और निश्य दुरूप से अभी सीव डरिया जी थोड़े से अंदर गया और जस्ट फिर मार निकल रहे हैं इससे पहले कि मंत्री सीव डरिया ने हमसे बाचीत की तो जो जो खुस्वंत हैं वहां से गुरू खुस्वंत है जिसको बीजेपी ने उतारा है बालदास के बेटे हैं बालदास को लेकर ये कहा जा रहा था कि बहुत पहले हो सकता है कि उनके नाम आए और याद होगा आपको कि एक बड़ी रैली भी निकाली गई थी एससी समाच से आते जी की पूरी तैयारी हो गई है और वो उनके समर्थख भी पहुचे हुए हैं और इनके समर्थख बार बार यही कह रहे थे कि आपको आरंग से ही है लेकिन कई बार ऐसे चर्चाया हुई ऐसी खबर आए कि मंद्री शीवडरिया दूसरे जगे से भी लड़ सकते हैं लेकिन इस वक्त हमारे साथ जो मंद्री स्यूड अरिया जो बस आने ही वाले है और इससे पहले की तमाम तेगा आरिया उनकी हो चुकी है आपके पास लोटेंगे आप बात करने की कुशिश कीजिए अन्शुल मुकाती भी हमारे साथ जोट चुके हैं वो भी बताएंगे कि इंदौर संभाग में किस तरीके की परिसिती बंती नजर आ रही है अन्शुल आपसे समझना चाहेंगे जो टिकिट गोशित है उसके बाद किस तरीके से इंदौर संभाग को यहां पर कॉंग्रेस ने मैनेज़ किया है अज़ी बिल्कुल बता दो कि 6-6 सीटों में से लगवक 40 सीटे जो हैं कॉंग्रेस यहां यहां पर घूशित कर चुके और मालवा निमार की यह वो सीटे हैं जिनके बस बेल पर 2008 में कॉंग्रेस में सरकार बनाए गई थी कॉंग्रेस सरकार में मंतरी रहे जीतु पठवारी सजण सिंग वर्मा विज़ा लक्षमी सादो बाला बच्चन इन लोगों को और सजण सिंग वर्मा इन लोगों को वापस से पार्टी ने मोका दिया और इनकी उनी सीट से इने मैदान में उता रहे हैं वही जहाबवा कॉंग्रेस ने शुरू से यही कहा जा रहा थे कि वहां से संजय शुकला लड़ेंगे और वापस से टिकेट जो है संजय शुकला को ही दी गई है वहीं मालीनी गौड जो है जो की इंदौर चार से विधायक रही है लगबक 35 सालों से वहां पर बीजेपी का कपचा है वहां से राजा मनजवानी को सिंधी वोटरों के चलते टिकेट मिला है और पार्टी ने उना मोका दिया है वहीं सज्जन सिंग वर्मा जो है वो राजे सोनकर के सामने मैदान में राजे सोनकर के पहली सुची में ही बीजेपी नाम भोशित कर चुके थी और सज्जन सिंग वर्मा ज लगातार जो हॉट सीट के बात की जाए तो यहां राओ की जो हॉट सीट जिस पे प्रदेश के मंत्रियों और प्रदेश कारीकारी जीतू पटवारी जो है वो चुनाव लट रहे हैं और यहां से मदू वर्मा के सामने जीतू पटवारी जो है वहां मैदान में उतरेंगे वह बाला बच्चन सचिन यादो जो है उन्हें भी एक बार फिर से वोका जो है पार्टी ने चुनाव में दिया है वहीं प्रदेश में अगर बीजेपी के मंत्रियों की बात की जाए तो मंत्री तुलसी सिलावट के सामने रीना बोरासी को उता रहा है फिशली बार जो उप चु उमीदवार गोशित नहीं किये हैं और यही कारण भी शायद माना जा रहा है कि कॉंग्रेस ने भी अभी तक इन सीटों को होल्ड पर रखा है और इन सीटों के नाम जो है अभी तक गोशित नहीं किये गए तो कहीं न कहीं जो पालवा निवार की चांशट में से 40 सीटें कि कॉंग्रेस ने जीती थी जिस पर 35 विधायक जो है कॉंग्रेस के चुनकर के आये थे और उसी के दम पर कॉंग्रेस ने प्रदेश में सरकार भी बनाई थी उसके बाद अब एक बार फिर उन में से कई चेरों को वापसी दी गई है कुछ सीटें जरूर पती गई है लेकि प्रत्याशियों के नामों के जो सर्वे की बात कही जा रही थी उन सर्वों के आधार पर ये पूरे टिकेट जो है वह बाटे जा रहे है पर दाउं खिला है और ये तस्वीर जो आप देख रहे हैं 36 गड़ के प्रत्याशी हैं उनकी तस्वीरें हैं कॉंग्रेस की पहली सूची में तस्वीरें आप देखे किस तरीके से कई बड़े चेरे इसमें हैं जानातर मंत्रियों को यहां पर टिकेट दिया है कॉंग्रेस इन सभी चेरें को एक बड़ फिर से कॉंग्रेस ने चुनाओ मैदान में उतारा हैं उन्हें मौका दिया है यानि कि जैसी बात कही जारी थी मंत्रियों के टिकेट तो नहीं कट रहे हैं लेकिन 6 विदायकों के टिकेट जरूर इस सूची में नजर आ रहे हैं कि 6 विदायको अब दोना के साथ ही दस दूसरे एक शी सीटे जिस पर कॉंग्रेस ने अपने नाम गुशित किये हैं रूद्र गुरु है नरा नमागर से उन्हें प्रतेशी घुषित किया गया है और इसके अलावा नीर कर्ट चंद्रवांशी को भी गुशित किया है सौरब परियार अमा से मान के चल रहें कि अपनी सीटों पर फिर सुजीत कराएंगे लेकिन देखे आप विधायकों की टिकेट जो है बड़ी कहें कि उस पे काटी गई है कोई उस पर सोच विचार नहीं किया गया जिसका प्रफॉमेंस खराब था जिनको लग रहा था कि इनकी टिकेट काटी जानी काफी आवस्यक्ता है और इसलिए उनकी टिकेट काट दी ग हुआ चोठाने वाला है हलां कि बहुत पहले से का जाता है उनकी तैयारी चर दाए लिकिन कही जगों से उनकी तैयारी चर दी ही थी खुँच्झ जो तो ऐसे में देखना होगा कि किस सरीके से आने वाले समय में क्या होता है और मंतरिशी औरिया के बंगलेघे की परज़ी आहिं है और इसलिए पार आपको आगे लाने का काम करती है और निश्ची तुरुप से हमारे माने मुख्यमंत्री जी के निद्रितु में छत्रिगड में बेहतर काम हुआ है और हम इस बार फिर सरकार बनाएंगे आठ लोग टिकेट काड़ दिये हैं आप लोग क्या लग रहा था कि उनके परफार्मेंस ठीक नहीं था कि लग रहा था कि हार जाएंगे इसलिए काड़ दिये देखे हमारे पार्टी के वरिष्ट नेता हैं लोग भी और उनका भी सहयोग पार्टी को रहेगा और आने वाले समय में हमारे सभी साथी एक साथ मिलकर काम करेंगे असर क्या कहेंगे कि आपके सामने जो बीजेपी ने उतारा है उस पर 83 को कैसे देखें देखे भारती जनता पार्टी के पास ना कोई मुद्दा है ना कोई वीजा ना कोई नेता है यह तो उत्तर प्रदेश बिहार के लोगों को लाके यहां बैठा के रखे हैं और इस्थानी नेता घर में चुप बैठे हैं यह इससे इस पश्ट है कि भारती जनता पार्टी हतास है और चुना होरने वाली है अपनी मां से भी जो है आसीरवात ले रहे हैं देखिए आप सीव डरिया जी उनको जो है टिकेट मिली है और देखें उनकी मां है उनसे आसीरवात लेते हुए कांग्रेश पार्टी ने हमेशा जो गरीब लोग है जो हमारे अनसुची जाती जन जाती पिषड़े वर्ग महिलाओं और युआओं का हमेशा सम्मान करती है और मैं अवार बेक्त करता हूं हमारी पार्टी के सभी नेताओं को जिनोंने मुझे पर विश्वास किया है कितना खुशी होते तो दमानला फिर टिकेट ने ही अच्छा खुशी होई वेटा हम खुश हैं हम बहुत खुश हैं है फिर मिले टिकेट हां जिती आप कहां से आप था हो मैं और आप पलारी में थे सुना आपने यह की शुवड़ा की सासुमा है जो काफी खुश है और हमारे सांथिय। और मंत्री इसमें पार्टी बहतर काम कर रही है और हमारी सरकार ने बहतर काम किया है और इस बार जो लीड है चलिए शीड एरिया से चर्चक कर रहे हमारे स्योगी स्वक्त सहुरा बता रहे हैं कि इस तरीके स्टेटीजी में कॉंग्रेस काम कर रहे हैं वो सीट जहां पर पहले भी मंत्री रहे हैं और उसके बाद लगातार यहां से उनको फिर मौका दिया गया है नवीन सिंग हमारे स्योगी स्वक्त हमारे साथ फुलन पर जो चुक है नवीन जिस तरीके से हम टिकेट के डिस्ट्रिबुशन की बात करें पहली सुची में 114 नाम यहां पर कॉंग्रेस ने घुशित किये हम इस पर पहले भी चर्चा कर रहे थे किन-किन जाती है स्योगी क अब पर खास ख्याल रखा गया है क्योंकि पूर मंति पहले जो मंत्री रच्चुक है उन्हें भी दिया गया है टिकेट मैलाओं को भी टिकेट दिया गया कुछ युवाचाहरों को भी मौका दिया गया है लाइव यूवान ने तरत्वों को मौका मिले और यूथ जो है मत्रदेश का वो आ गया है और खासकर कॉंग्रेस अपने यूवाओं को अपना चेहर बना रही देखी डॉक्तर विकरांद भूरिया है यूथ कॉंग्रेस की प्रदेश अध्यक्ष है उनको उतारा है डॉक्तर रश्मी विधायक हैं जिनको इसमें टिकिट मिलाए इसके अलावा अनुच्छित जाती से बाइस लोगों बाइस नेताओं को कॉंग्रेस पार्टी ने प्रत्याशी बनाया है अनुच्छित जन्य जाती से तीस प्रत्याशी उतारे हैं और महीलाओं पर लगतार जो जो जोर दी nothing ब पार्टी ने छे चेहरे उतारें इन 144 में से अल्प संक्यक माइनुरिटी के छे फेस हैं छे लोगों को मौका दिया जिनमें पांच जैन हैं और एक मुस्लिम कैंडिडेट है आरिफ मसुझ जोकी भुपाल से हैं अलकि एक और मुस्लिम चेहरा है तो ये माना जा रहा है उनकी है ये माना जा रहे कि जो नेक्स जो टिकिट आनी है तो उसमें उनके नाम का एलान हो जाएगा आरिफकील की सीथ हैं महां से चुकी वहां पर एक विवाद की इस्तिती बनी हुई आरिफकील के बेटे चुनाव लड़ना चाहते हैं और आरिफकील ने कहा दिया कि तबियत नासाज होने की विए से अभू चुनाव नहीं लड़ सकते तो वहां पर एक परिवार के भीतर एक फाइट हो रही है तो उसका जल्दी उसको समाधा निकलेगा तो वहां से भी एक टिकेट डिकलेर होगी तो यह माना जा रहा है कि 230 में से दो सीटे माइनुरिटी के लिए कॉ पूरी सूची के अगर आपसे बात करें तो जाते गट समय करण की बात तो पहले होगी लेकिन महिलाओं पर पार्टी ने कितना बहुत सा दिखा है कॉन को रिस शेत्रे जापर महिलाओं को टारग है हाँ देखें जबलपूर की बात करें तो कॉंग्रेस ने अपनी पहली सूची में जिन पांच नामों का एलान किया है उसमें से जबलपूर से जबलपूर की जो पश्चम विधानसभा सीट है उसमें से पूर रित्यमंत्री और बरतमान में कॉंग्रेस के विधायक तरो भा हैं मंत्री रहे हैं उन्हें टिकेट दिया गया है इसके अलावा सिहोरा जो एस्टी के लिए रिजर्व है इस सीट पर पहले है कॉंग्रेस ने इस बार बदलाव किया और यहाँ पर जो युवा नेत्री है कॉंग्रेस की जिला पंचा सदस है जबलपूर से एक ताठाक और हैं जाती समीकरण की बात कर ले तो अईसी सीट जो यहाँ पर जो एसी वर्भी के मद दाता है बहुता यात है इसके अलावा मुस्लिम अल्प संकेत जो मत दाता है यहां ननाईक की भूमक्या में रहते हैं और ऐसे में इस बार का जो चुनाओ है काफी काटे की टक्कर का रहने वाला है क्योंकि बीजेपी ने भी यहां से अपने कद्दावर नेता और पूर्ब मंत्री अंचल सौनकर को जो है नौभी बार टिकेट दिया है और ऐसे में लखन घंगोरिया की यह रहाए काफी मुस्किल हो सकती है क्योंकि यहां पर AI MIEM के अलावा आम आदमी पार्टी और एक निर्दली जो है गजन सौनकर जो कॉंग्रेस में थे पहले उन्होंने कॉंग्रेस फोड़ी थी वो भी यहां पर चुनाओ लड़ने जा रहे हैं तो ऐसे में जबलपूर पूर्वी की बात करें तो यहां पर काटे की टक्कर दे लिए और उनका मुकाबला राके सिंग से होगा तरौन भानूट का क्योंकि राके सिंग जो है चार बार से सांसद यहां पर रहे हैं तो ऐसे में जबलपूर पश्चम का सीट जो है काफी होट सीट है महा कॉशल की और यहां पर सबकी निकाहें रहेंगी और इस बार जो है जब तरौन भानूट की टिकेट पकी कर दी है यहां पर रुकी सूची में नाम आ गया है तो ऐसे में अब जब चुनावी युद्ध शुरू होगा तो इसमें इस बार का मुकाबला काफी दिल्चस्प होगा अलग है कि परिस्थित्या बदली और उसके बाद सरकारी गई थी तो क्या यह माना जाए कि कॉंग्रेस जो एक 144 प्रत्याशियों की सूची जिसने जारी की है यह वही ज़ादतर वही नाम है जो 2018 में बैतर प्रत्याशियों कर चुक है और आने वाले समय में भी लगभग प्रत्याशियों कर देखें बिल्कुल कॉंग्रेस ने लंबी एक्ससाइज की है बीजेपी पहले अपने टिकेट डिकलेयर कर चुकी है यह कॉंग्रेस लगातार इस पर काम कर रही थी एक सीट पर पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-बार के सरवे हुए हैं जाईर स पिछले पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पां मदप्रदेश की विधानसवा में कॉंग्रेस की तरफ से सबसे सीनियर मोस्ट विधायक केपी सिंग होते हैं पिछोर से वो लगातार पिछले छे बार से चुनाव जीतते हुए आ रहे था तो इस बार उनकी सीट बदली है इस बार पिछोर से उनको शिफ्ट करके शीवपूरी ले जाया गया और चुकि शीवपूरी से याशोधरा राजे सिंधिया जो मदप्रदेश की सरकार में खेल एवंपरेटन मंतरी थी वो मौझूदा विधायक हैं हाला कि इस बार शोधरा राजे सिंधिया ने मना कर दिया है चुनाव लड़ने से तो ये माना जा रहा है कि शीवपूरी मुकाबलत दिल्चस्प होगा चुकि सेफ सीट है कॉंग्रेस की पिछोड और अब जाके केपी सिंध अगर शीवपूरी से जाके लड़ते हैं तो कॉंग्रेस के फेवर में ये मामला जा सकता है इसके अलावा रहूल एक और सीट है केदार डाबर निर्दलिय विधायक हुआ करते थे हालकि 2018 में वो निर्दलिय लड़े थे जीते थे और कॉंग्रेस को समर्थन दिया था तो इस बार केदार डाबर को कॉंग्रेस पार्टी ने अपने टिकेट से चुनाव लानानी के त तो विधानसभा अध्यक्ष थे उनका टिकेट कटा है उनकी जगा किसी दूसरे व्यक्ति को टिकेट दिया गया है और उनका गोटे गाहों से उनकी परंपरागा स्रीट है इस बार उनका टिकेट काटके दूसरे व्यक्ति को टिकेट दिया गया तो कई सारे स्थ में चौका पर कॉंग्रेस पार्टी बरुसा करती है बिल्कुल और जिस तरीके से बतारे नविन अंशुल अगर हम मालवा निमार की बात करें और यहां की परिस्वितियों की बात करें को कि आपर भी अपन यह देखा जाए तो बीजेपी का घड़ ही है और जिस तरीके से आपर सांसत भ जी बिल्कुल आपको बता दू मालवा निमार की चाचट सीटों को प्रदेश में सबसे ज़्यादा महत्पूर्ण बना जाता है और यही कारण है कि यहां पर जो भी टिकेट घोशित के जाते हैं उसके उपर लगातार मंथन होता है और उसके बाद टिकेट घोशित होते है इस जो विदान सभा सूची जो कॉंग्रेस ने जारी करी है इसमें भी पूरू मंत्रियों को एक बार फिर से कॉंग्रेस ने मुका दिया है और एक परफेक्शन जो है मालवा निमार का शुरू से बनता आया है कि जिसने मालवा निमार की चाचट सीटों में सबसे गई थी और इसके साथ ही जब सरकार बद्धी पहीना 15 महीने की सरकार जब गिरी थी और सिंधिया अपने समर्तों को के साथ बीजेपी में शामिल होते तब भी मालवा निमाड से ही सबसे ज़्यादा विधायक जो है उन्होंने अपनी पार्टियां बदली थी तो यही कारण ह अफने नाम जारी किये थे उसमें के सर्ची जहर जो है वहालवा निमाड से मैंडान में उतर दीर जिसमें सबसे चर्ची जीम्मे दारी कि कमाना जा रहा था क्योंकि पिछले चुनाय हुम में मालवा निमार की जिम्मेदारी जो है वो केलाशी जरगी को दी गई थी इस बार केलाशी जरगी खुद चुनाव लड़ रहे और उसके सामने कॉंग्रेस ने जो है संजे शुकला को एक बार फिर से मैदान में वतार गया संजे शुकला पिसली बार यह सीट जीत करके आये थे और बीजेपी के और अरून यादो जो है उनके भतीचे हैं साथी पूरो पुख्यमेंतरी सुभाश यादो जो थे उनके लड़के हैं सचीन यादो तो कहीं न कहीं इस सीट को भी सबसे हाट माना जाता है इसके अलावा एक जाबवा सीट है जहां से जाबवा और उसके आसपास के आदिवा से इलाकों पर कॉंग्रिस की पकड जो है मजबूत मानी जाती है कांतिलाल भूरिया जो है यहां से मजबूत उमीदवार कॉंग्रिस के बताय जा रहे थे लेकिन इस बार विकरांत भूरिया को वहां से कॉंग्रिस में प्रत्याशी बनाया है और विकरांत भूरिया कांतिल सरकार में पूरु मंत्री थी उसके बाद जब सरकार की उसके बाद से लगातार यह बताया जा रहा था कि जो विजा लक्षमिसादों है वो चुनाओ लड़ेंगी उनका तयमाना जा रहा है दिविजे सिंग की करीबी रही है और इसके पहले भी दस साल तक उसीट पर उनका देखने को मिलेगी क्योंकि जब उपचुना हुए थे तब वहां से सबसे पहले 2018 में तुल्सी सिलावट वहां से चुनाओ लड़े उसके बाद कमला सरकार में मंत्री बने लेकिन सिंधिया के साथ वह भी बीजेपी में शामिल हो गयते और अभी वरतमान में बीजेपी की स पार्टी जो है मैदान में उतार सकती है क्योंकि एक चर्चित चेहरे के सामने एक चर्चित चेहरा जो है वो पार्टी उतारने के प्रयास में चलिए आप चुछ कह रहे हैं वह हमारे दर्चों की शिक्षा के प्रतिक और चिकित्साज है जिस घर में दो भाई रहते हैं उनके तीन या चार या पांच बच्चे हैं उनकी स्कूलों की फीस सही में एक बोज उनकी उपर बन गई है वो मेहनत करते हैं, अपने परिवार को आगे बढ़ाना चाहते हैं, बच्चों को बढ़ाना लिखाना चाहते हैं, महंगाई के कारण बड़ी हुई फीसों के कारण नहीं कर पा रहे हैं, दूसरा चिकित्सा मेवस्ता है, तो अगर हर बच्चा जो कक्षा पहली से लेका राठ प्रतिक्रिया और पूरी तरीके से पार्टी पर भरुसा दिखाते हुए कहा कि वो अपनी पूरी जान लगा देंगे पार्टी में और चुनाओ बेहत नसी के तारिकों का एलान भी ओचुका है और अब जो है कॉंग्रेस ने पहली सूची जारी करती है विल्कुल और जिस तरीके से ये सूची जारी है और जिस तरीके से जो हालात बन रहे हैं जो घणित बन रहे हैं वो तमाम समझने की कुशिश कर रहे हैं और लगतार हमारे सेवगी वे अपडेट हम तक मुचा रहे हैं इस वक्त हम आपको बता दें कि 36 गड़ में 30 नामों की गोशना कॉंगरेस ने की है और इन 30 नामों में 20 वो नाम है जहां पर पहले चरण में चुनाओ होने हैं और उसके अलावा 10 और दूसरे नाम भी हैं तो फिलाल आप कॉंगरेस की जो लिस्ट है वो देख रहे हैं और ये 36 गड़ की पहली सूची आप देखिए सभी बड़े चेरे इन इस सूची में हैं सभी मंत्रियों के नाम आप देखें कि इस तरीके से अंभी कापूर में फेक बर फिर डिप्टी सीम्टी सी देऊ चुनाओ लड़ेंगे इसी तरह शुकुमा डहरिया आरंग से और अनीरा भेडिया डॉंडी लोहारा से इसके अलावा मुख्यम नामों में से जो चेरे हम आपको दिखा रहे हैं गुरू रूद्र कुमार के सीट बदली गई है अब उनको नवागड इस बार नवागड से उचिनाओ मैदान में होंगे और इसके लावा गिरिश देवांगान बार बार आमारे से सवरा पर यार कह रहे थे गिरिश देवा मोहन मरकाम कॉंडा गाउं से जहां पर लतव सिंडी को उन्होंने हराया है दो बार वहीं से चुनाओ लड़ेंगे दीपक बैच सांसद है चित्रकोट से चुनाओ लड़ेंगे इसके लावा प्रदेश कॉंग्रिस के धक्ष भी हैं तो आपको पता देए डिप्टी सीम्ट अंबिकापूर से अमर्जित्वगत सीतापूर से और खर्षिया से उमेश्प पटेल जैसिंग अगरवाल कोर्बा से और सकती से चुरणदास महंत चुनाओ मैदान में होंगे तो सबी बड़े चेहरे घुशित कर देगे डॉक्टर शूकमार डेरिया आरंग से अनिला से चुनाओ मैदान में होंगे तो राहूल और मुख्यमंत्री के अगर बात करें तो बुपेश पगिल ने पहले बीक आता कि वह अपने शेत्र आनकी पार्टन से चुनाओ लड़ती नजर आएंगे वाइटिया सीद्यों के अगर बात के तो अंबिकापूर से यह सीद्यों को प्रत्याशी घुशित किया गया और लगता टीवी स्क्रेंट पर ग्राफिक्स जरीम आपको समझाने की कोशिश करें कि शेत्र से किसे प्रत्याशी चुना गया है कि यह लगतार हमारे सेवगी हमारे साथ बने में अपडेट हम तक पहुचा रहे हैं और इस सीटों का जो प्रत्याशी घुशित हुएं न सीटों का आकलर्न भी अब शूरू हो गया तरत्या तरह के दावे भी अब शूरू हो चुके को प्रत्याशी घूशित हो चुके हैं लेकिन इस बार शुराज सिंग चोहान की कई ऐसी घोशना है जिन्होंने अंतिम दोर में ये बाना जा रहा है राजिनतिक विश्टल शक करें कि बड़ा काम कर सकते हैं तो ऐसे में अगर इन प्रत्याश्चियों को देखें तो ये कितना एहम ये कितना खास मकाबला और किन सीटों पर सबसे रोचक मकाबला देखने को मिल सकता है नवीन देखे बिल्कुल आपने मुख्यमंतरी शिवरा सिंग चोहान की बात करी हैं तो उनको कॉंग्रेस पार्टी ने शिवराज सिंग च्वान के खिलाफ उतारा था कॉंग्रेस ने यह उम्मीद की थी कि अरून यादव उनको तगड़ी चुनोती देंगे और शिवराज अपने ही विधान सावा में घिर जाएंगे लेकिन ऐसा नहीं हुआ अरून याद पहले ही उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी जोई किये और विक्रमस्ताल शर्मा एक टीवी में बड़ा लोगपुरिया करक्रम आता था रामायन उसी में हनुमान जी के किरदार विक्रमस्ताल शर्मा निभाते थे काफी लोगपुरिया चेहरा हैं तो उनको कॉंग्रेस पार् उम्मीदों से है इसके अलाव जो आपने बात करें रहूल की कहां कहां मुकाबलत तगड़ा हो सकता है तो देखें बता दूं कि 69 सिटिंग एमिले इसको पार्टी ने मौका दिया है पहली सूची में से च्वालीस लोगी जो सूची है उसमें 69 सिटिंग एमिले इनमें कई बड़े चेहरे हैं कई बड़े नाम हैं सबसे बड़ा नाम तो कमलनात का है कमलनात चिंदवाड़ा से चुनाव लड़ेंगे कुछ दिनों पहले कमलनात ने यह कहा था कि पार्टी अगर मुझे नहीं लड़ेंगे लेकिन इन एटकलों पर विराम भी लग गया कमलनात चिंदवाड़ा से चुनाव लड़ेंगे और यह दूसरा मौका होगा जब कमलनात चिंदवाड़ा विदानसवा सीट से चुनाव लड़े ते चुकि यह भी अभी हाल में एक प्रेस कांफरेंस चुनाव लड़के मुख्य मंतरी बनेंगे या सीधे चुनाव लड़के तो उन्होंने कहा था कि पार्टी लीडर्शिप जो भी फैसल लेगी मैं उसके लिए तयार हूँ तो यह तैय है कि कमलनात चुनाव लड़ेंगे इसके अलावा देखिए मैं शुरू से अगर बात क सिंधिया कॉंग्रेश छोड़के बीजेपी जा रहे थे तब इन पर भी बहुत प्रेशार था राम निवास रावत पर कि उनको भी सिंधिया के साथ जाना है लिए कि नहीं नहीं छोड़ी चलिए नवीन आपको यहाँ पर रोबना चाहेंगे आप तमाम सीटों का आकरन कर करो करो कटी करो अज लगभग कॉंग्रेश ने पहले सुची जारी किये हैं और उसमें पहले चरण के मतदान के भी लिष्ट हैं और दुसरे चरण के भी हैं मैं बहुत बहुत बदाई सुबकामनाई देता हूं सभी परतियासियों को जिन्होंने कॉंग्रेश पार्टी ने उनको उम्मीद्वार बनाया है और पूरी ताकत साथ लड़ेंगे और एथियासिक मतों के साथ हमारा ये पहला चरण का सीट हम लोग जीत के आएंगे और जिस तरह से हम लोगा पहला लिष्ट निकला है इससे क्लियर है कि हम लोगा सुची बहतर आया है और हम लोग इस सुची में लगवग सभी सीट हम लोग जीत कर आएंगे लेकिन आपने आठ प्रत्यासी चेंज किये हैं दो जगों पे अलग-अलग इस्थिती है लेकिन कुल बिलाके आपने कॉंगरस विदायकों को हटा दी है तो क्या लगता है कि वो हार रहे थी इसलिए कि कोई गुरे समी करना है सकता है कुछ कमी बेसिक रहा वो या और कुछ कारण हो इनका निर्णे तो सीसी को लेना था और आहिकमान को लेना था हम लोग ने तो सभी प्रत्यासी को सुची हम लोग ने आहिकमान के पास रख दिये थे बाकिन निर्णे आहिकमान को लेना था आहिकमान ने लिया है और आह लिए लगता है कि सीट चेंज होने से वाँ पर कॉंग्रेस को नुकसाद नहीं होगा? लेकि अगर एक-एक सीट पर फैसला हुआ है तो आई-कमान ने एक-एक सीट पर डिसक्रशन कर निड़े लिया है तो मैं समझता हूँ हाई कमान का निड़े सब के लिए सरुबान है और कहीं नुकसा नहीं होगा जग्दलपूर के सीट क्यों बोल्ड की गई अब मुझे लगता है जग्दलपूर सीट पे और थोड़ा सा मन्थन जारी है तो अब उनको भी हाई कमान को तैक करना है जल्द उसके भी सुची आएगा आप क्यों भी टिकेट मिली है तो आप अपना ध्यानपूर अपने ख्षेतर में लगाएंगे या फिर मैं तो हाई कमान ने मुझे भी चुनाव लड़ने का आदिस दिया है मैंने तो टिकेट मांगा भी नहीं था लेकिन आही कमान का नेड़ाय सरोपरी है लेकिन मैंने चित्रगुड की जनता से पहले ही कहा है चाए मुझे टिकेट मिले या ना मिले यहां का चित्रकुट का सीट जिसको भी टिकेट मिलेगा उस कांग्रेश प्रतियासी को जिता के देना है इतियासी मतोकसाद मैंने पहले ही कहा था इसलिए नामंगन भरने के बाद मैं चित्रकुट विधान सभा प्रचार में नहीं जाओंगा थोड़े बहुत समय अगर लग जवाबदारी है इसके बाकी चेत्रम की भी जवाबदारी है तो निश्चीत रूप से हमारे सभी सिनियर नेताओं के साथ मिलकर यह पहला चरण का 20 सीट हम लोग लड़ेंगे और 20 का 20 सीट हम लोग चुनाव जीत कर आईए बाकी का नाम भी मुझे लगता है कि 18 या 20 तरिक तक सेकंड लिष्ट भी हमारी आजाई है कुछ सीटों में डिसकसन है कुछ सीटों में डिसकसन है डिसकसन चल रही है संबाता वह भी अठारे अभी सतारी को वह सेकंड लिए तो दीपक बैश ने अपनी प्रतिके यहां पर दिया रहूल और देखा कि उन्होंने साफतार प हमारे समात्दाता हमारे साथ लगता जुड़े नरिश आपसे जाना चाहते हैं दीपक बैशन तो पूरी तरीके से प्रतियाशों के नामों पर अपनी सहमती जताई उन्होंने कहा कि प्रतियाशी जय चुनवा लड़ेंगे और पूर देखे काफी चुनोती पूर्ण रहा और यही वज़ा है कि कॉंग्रेस को इतना समय लगा इन टिक्टों को डिसाइड करने में और क्यूंकि प्रदिर्श चाद्यक्ष भी उसका इस्सा रहे हैं तो इसले कोई दो मत नहीं कि इस मामले में उनका यही दावा रहेगा लेकिन अगर आम जनता की बात करें तो आम ज प्तियाश्चियों से लेकर इस्थानी इस तर पर लगातार बीते तीन सालों में काम किया है उससे एसाफ है कि यह चुनाओ बहुत आसान यह एक तरफा रहने वाला नहीं है तो मैं आपको बताना चाहूँ कि बस्तर में इस बार निश्यत तोर पर कॉंग्रेस को जो पिछल नहीं दिखाई दे रहा सबसे ज़्यादा चुनोती पूर्ण आदिवासी बेल्ट के सीटें ही दिखाई दे रही है जाए वो सरगूजा ओ या फिर बस्तर और यहीं बज़े है कि कुछ नामों को कुछ चेहरों को यहाँ पर बदला गया है जिसमें कांकेर की जो चेहरे थे पिछले बार विधायक रहे हैं उनको यहाँ पर मौका दिया गया इसी दरह से अंतागड में भी यह सीट बदला गया है उसकी जगह एक बिल्कुल नहीं चेहरे को मौका मिला है यहाँ पर भारती जनता पार्टी पिछले कुछ समय से धर्मान तरण और दूसरे मुद्दों को लेकर काफी मजबूत दिखाई दे रहे थी लगातार सर्वे में कॉंग्रेस के सामने तस्वीरें आ रही थी तो यहाँ पर भारती जनता पार्टी ने अपने पुराने चेहरे विक्रम मंडावी को मौका दिया है जो मंत्री और सांसत भी रह चुके हैं तो आगर आप को क्यों मौका दिया गया लेकिन अगर 36 के दूसरे चेतर के बात करें तो उसके मकाबले बस्तर में ऐसे हालात नहीं है इकका दुका सीट को छोड़ दें तो ज़्यादा तर चेहरों के हार जीत के मारजन काफी कम रहे और उनका सतत संपर्क या उनकी आदिवसी समाज या आ पाननेता है वो बरकरार रही जिसके वज़े से बारती जनता पार्टी के पास विखल्प काफी सीमित रहे इसलिए उन्हें दोरा आए गया है बिल्कुल नरेश्ट एक एहम बात आपने आपर कहिए क्योंकि पिछले चुनाओ में हमने देखा काफी आसानी से आपर कॉंग्रेस ने सभी सीटों पर कबज़ा जमाया लेकिन आप कहरें कि इस बार कहीं न कहीं कुछ सीटों पर चुनाओती कॉंग्रेस को मिलती निज़र से आसान नहीं होगा तो यह तस्वीरों के जरी आप समझ सकते हैं किसके सामने को है कवासिल अक्मा के सामने सोयम मुका बीजेपी के प्रत्याशी है जो कोंटा से चुनाओ मैदान पर होंगे पहले चुनन का ये संग्राम होगा जिसमें प्रत्याश्यों के खिलाफ मदाता बोट डालेंगे तो आपको बता दें कि ये दीपक बैच कॉंगरेस के प्रदेश अध्यक्ष और सांसद चित्रकोर्ट से होंगे उनके खिलाफ होंगे विनायक गोयल जो कि बीजेपी के प्रत्याश्य होंगे चुनाओ रड़ेंगे तो आपको बता दें कि कवासी लख्मा बहुत चर्चित नेता है और अपनी खास शैली की वज़ा से वो जाने जाते हैं सोयम मुका एकदम यूआ जैसे प्रत्याश्य उनके सामने होंगे और काफी समय से सोयम मुका अपने ख्षेतर में तयारी करें कोंटा वो सीट है जहांपर कवासी लख्मा रगातार जीतने हैं चेतर कोर्ट से दीपक बैड सांसत भी हैं और प्रदेश कॉंग्रिस के ध्रक्ष भी हैं तो अपने चुनाओ लड़ने के साथ ही प्रदेश में दूसरे चुनाओ दूसरे प्रत्याश्यों के समर्थन में प्रचार प्रसार भी उनके एक एहम जिम्मेदारी है और जैसे कुछ दिर पहले बाचीत में उन्होंने बताया है कि एक बड़ी चुनाओती अलाकि वो जानते हैं कि उनके चेतर के प्रत्याश्यों जो मदाता है वो उन्हें जरूर जिताएंगे बिल्कुल देखे लगतार एक तो इस बार कॉंग्रेस इस मामले में ज़्यादा शशक दिखाई ज़्यादी कि उन्होंने समय रहते ना केवल सर्वे किया बलकि संग्ठनाथना इतनाओ किस तर पर भी मजबूती के लिए अलग-अलग इस तर पर काम किया इस वक्तमाल साथ सौरा परियार जुड़ चुके हैं सौरा विस्वक प्रिदेश कॉंग्रेस के दक्ष दिपक वेज के साथ मौजूद है क्या कहने दिपक वेजिस्वक कहीं भी कोई फरक नी पड़ेगा बलकि बस्तर में फाइदा होगा चित्रकुण विधान साबा भी फाइदा होगा बस्तर के अमने सीटों में भी फाइदा होगा और पूरे 20 सीट में हम परचार करेंगे कहीं कोई हमारे चुनाव लड़ने से दिक्कत नी है बलकि बस्तर को फाइदा होगा और बाकि सीटों में भी फाइदा होगा आपने आठ विधायकों की टिकेट काड़ दी है मतलब यह नहीं देखागा क्या कि इससे और हो सकता है कि गलत मैसेज जाए मंद्रियों की टिकेट आपने काड़ी नहीं विधायकों की टिकेट काड़ दी यह तो हाई कमान का निर्णा है उनके पास सब रिपोट है सब जानकरिया है हाई कमान का निर्णा तो बाद में हुआ लेकिन इससे पहले तो नाम आप लोगों ने वढ़ाया ना तो पहले ही काड़ दिये रहा होंगे हम लोगों ने पूरी नाम हाई कमान तक रखे सभी लिस्ट हाई कमान बस था CEC और हाई कमान को निनाय करना था उन्होंने निनाय किया एक एक सीट पर डिसकाशन उन्होंने किया है एक एक सीट पर परिक्षण किया है इसलिए हम लोगा जो पहला चरण का सीट हम देखेंगे एक भी लिस्ट में कहीं कमी बिसिक नहीं है हम पूरी के पूरी लिस्ट हमारी बहुत अच्छा है और पूरी सीट पर हम जीत के आएंगे एक रिपोर्ट ये भी आ रही थी कि बारा में से बारा बस्तर नहीं जीतने वाली है आपने जग्दलपूर पहले ही ड्राप कर दिया है वी जो तेरा तारीक से नामांकन हो गया जग्दलपूर को क्यों आखिर क्यों इतना हाट सीट बना है जग्दलपूर उस पे आप लोग कोई डिसिजन नहीं ले पा रहे है जग्दलपूर संबाग मुख्याले का सीट है बड़ा सीट है जनरल सीट है वो सकता है उसमें और कुछ डिसकरशन रहा होगा हम लोगों ने ता अपना रिपर्ट बना के दे दिये अब उसका ने नहीं भी हाला कमान को करना है हाला कमान करेगी उसका नेना भी सवाल पूरी सुची कब तक है 17 तरीक को छोटी बैटक है दिल्ली में और 17 तरीक बद कभी भी सुची आ सकती तो यह था हमारे साथ दिपक पैट जिनों ने बताया कि किस तरीके से कॉंग्रेस पार्टी चुनाव लड़ेगी और जो 75 प्लस का नारा दिया है वो भी हम पार करे जिस तरीके से दीपक बैशन साफतार परे कहा दिया कि फैसला पूरी तरीके साही कमान का था कुछ मंत्रियों के नाम भी कटें कुछ विदायकों के नाम में कटें कैसी प्रतिक्रें अब तक किसमें आ रही है और क्या किसी प्रकार का गलत मैसेज जा सकते है जनता के बीच फिर पार्टी के प्रत्याशों के बीच देखे जिस तरह से ये बात कही जा रही थी कि जो कॉंग्रेस की जो सूची है वो पित्रपक्ष के बाद नौरातर के समय आएगी और ऐसा ही हुआ और जो सूची आई है उसमें सर्गुजा संभाग की बात करें तो सिर्फ दो मंत्र प्रत्यासियों के जो नाम हैं वो उस पर कॉंग्रेस ने अपना भरोसा जताया है अमरजीत भगवत और टीय सिंग्दियों के नामों की घोशना हुई है इसके अलावा किसी नाम को गो लेकर घोशना अब तक नहीं हो पाई है सबसे खास बात ये कि सर्गुजा संभाग में 14 सीटे हैं और 14 के चौँदा कॉंग्रेस के पास हैं ऐसे में सभी विधायक कॉंग्रेस के हैं और ऐसे में उनके नामों पर मुहर ना लगना एक बात को संदेश देता है कि कॉंग्रेस बेहत विचार मंथन करने के बाद अपने प्रत्यासियों की घोशना करेगी और अभी यह माना जा रहा है कि जो 12 सीटे हैं जिन पर अभी कॉंग्रेस की गोष्णा होनी बाकी है उसमें से कई ऐसे नाम है जिनके बदला जा सकता है जिनके नामों को लेकर संसे है ऐसे में कहा जा सकता है कि भाजपा के पास एक मौका बन गया है और भाजपा की तरफ से यह प्रतिक होई है उस पर सवाल खड़े हो रहे हैं कि कई ऐसे विधायक हैं जिनके नामों को लेकर संसे हैं उनके नाम काटे जा सकते हैं अब इसके पहले पांच नाम जो गोषित नहीं हुए हैं उनमें एक अमरिकापूर की स्वीट भी थी और क्या यह माना जाए कि अब चुके हाँ तो जल्द ही आपर अगली स्वीट के लिए जो नाम आप भी समझ रहें संभावित नाम जिसकी चर्चा इन दिनों सभी जगापर हो रही है क्या वो नाम पर मोहर लग जाएगी देखें यह कह पाना तो बेहत मुस्किल है कि जो अभी जो घोषणा होई है उसमें जो मंत्रीों के नामों पर घोषणा हो गई है पूर जो मंत्री थे औक्टर फ्रेम सैसिंग उनको लेकर भी एक संसे है और कई ऐसे उम्मिदवार हैं कॉंग्रेस की तरफ से जो विदायक होने के बाद भी अपनी उम्मिदवारी जता रहे हैं ऐसे में क्या उनको मौका देती है कॉंग्रेस नहीं प्रत्यासियों को मैदान में या कोई फेर बदल होता है यह तो आने वाले सब्सक्राइब नरेश जिस तरीके से हाँ पर बीजेपी ने जब पहली सूची जारी की थी उसमें बस्तर की तमाम सीटे थी जहां पर प्रत्याश्ची गोशित कर दिये गए थे तो क्या ये माना जाए क्या इससे फायदा मिलेग अधिया इस पर तो मिला जुला एक तरह से आखलंकि किया जा सकता है क्योंगी कई जगों पर ऐसी बात थी कि जहां प्रत्याशी तरह प्रत्याशीों के नाम वहाँ पर संगठन को किस तरह से प्रबंदन होता है किस तरह का management होता है वहाँ ये चीज जादा माइने रखती है पर मुझे अगर बसतर संभाग की बात करें तो यहाँ ऐसा लगता है कि भारती जनता पार्टी को इसका फायदा मिलेगा, क्योंकि भारती जनता पार्टी ने यहां से संग की कुछ चेहरों को लिया है, बिल्कुल नए चेहरों को भी उतारा है, जिसमें पूर्व आईएस कलेक्टर निल कंटेकाम है, खुणागाम से उतारा है, तो यहां भारती जनता पार्टी अपने संग्ठन के वितर प्रबंदन करने की परिशानी को जानते हुए उसने समय से पहले इस सूची को प्रस्तुत किया था, और यही वज़ा है कि यह सूची समझी रणीती का हिस्सा था, एक वज़ा और भी थी कि भारती जनता पार्टी आदिवासी वोटरों के बीच मे अपनी नही सूची का या पहले सूची का अलान करें, जिससे शायद यह मुकाबला बहतर हो, तो इस मामले में कॉंग्रेस ने ज़्यादा सतरक्ता बरती लगता है, और अगर आप यह सूची देखें, जिसमें पहले चरण में होने वाले चुनाओं में जो प्रत्याशी कॉ कि उनके नाम आये हैं, वहाँ पर कॉंग्रेस ने काफी सदे हुए तरीके से अपने चेहरों को रखा है, बहुत ज़्यादा बदलाव नहीं है, इसलिए कॉंग्रेस को भी बहुत नुकसान हो गया, ऐसा दिखाई नहीं देता, अब असलन आप दीपक बैच को यह लीजिए प्रदेश अध्यक्षोने के साथ-साथ, चित्रकुट विदान सभा के कद्दावर नेता हैं, लगतार जीते रहे हैं, और साथ-साथ जब उन्होंने अपना नाम आगे बढ़ाया, तो उन्होंने ये भी दावा किया कि अगर उनको यहाँ पर मौका मिलता है, और उनकी टीम के चेहरों को मौका मिलता है, तो वो आसपास की कई सीटों को प्रभावित कर सकते हैं, क्योंकि वो सांसथ भी हैं, तो इस तरह से उन्होंने संगठन के वीतर ना केवल अपना नाम, बलकि अपने जो सहयोगी हैं, और आने माले समय में चुनाव में कॉंगरे सरकार बनती है तो उन सब को आगे लेकर चलने का दावा के है, जिसकी वज़े से जो जगदलपूर की सीट है, वहाँ पर भी एक नएचारे मल्कीत सिंग गैदू का नाम आगे बढ़ा है, तो ये वज़ा है कि जगदलपूर सीट को छोड़ दें, तो बाकी 11 सीटों पर तो नाम आ चुके जहां तक बात है कि पहले गोशित करने का भारती जनता पार्टे को फायदा मिलने की बात है, तो भारती जनता पार्टी की अपनी रणीती रही है, संगटन की बीतर प्रबंदन उसके लिए ज़्यादा महत्पूर्ण था, क्योंकि वो पूरी तरह से यहां हार चुके थे, उनके पास कोई और दूसरे विकल्प नहीं थे, तो बहतर उनके लिए यह था कि वो संगटन को ज़्यादा मजबूत करें, और बीते तीन सालों में भाजपा ने इसी रणीती के तहत काम किया, उन्होंने कारे करताओं को प्रधान मंत्री नरेनर मुदे के चेरे पर बूत स प्रधिया इसमर आगे भी सामनाती दर्शकों को लगता टीवी स्क्रीन पर हम वो नाम भी दिखा रहें, जिन पत्याशों के नामों की घोशना की गई, चाया मंदपदेश की बात करें, अफे शतिसकर की बात करूपते एक छोटे से बेटली जद लोटेंगे अलाये, आस्मानों में उड़ जाये, अमुलमलाई पनीर देखें, कौन नया खिलाडिया है? समझा देते हैं, फ्यार से समझाएंगे यह तो अपनी जबाँ है जबान एक हो, तो दिल भी एक होने चाहिए विमल, बोलो जबाँ के सरी आगर छोने बने तो गोल्डी छोने मसाले जहां जाएं रिष्टे बनाएं यहां जाए रिष्टा बढ़ाए गॉल्डी मसाले बढ़ता है खेलता है जूलता उचलता है दोडता कभी कभी दोड कराता है आगे आगे बढ़ता है जयवर्दन सिंग की बास करें तो रालू वर से जयवर्दन सिंग का नाम भी आपर स्कुटी में शामन क्या जाए है पर अगे बढ़ता है रूच्टी में शामन कौन से बाठाव के लिए गर्फेल स्ब्सक्राइब है गोवर्दन शिय्मार को यहां पर आमिद्वार दोना है तो यह सर्फन है खेली तो कि यहां नाववर्दन स्गान जारी कीए और आपके दोरी ही देर पहले किसी जारी हो तो इसमें स्टेटिंग M.A. जितनी ही जिन नावों पर लगातार चर्चा अस्टेशल बना हुआ था तो चालीज नावों पर बना हुआ था तो चालीज नाम जोहां को पुरियर कर दिये गए थे और उसके बाद इसे बात कही गई पुरूरा के गई dadsके नावों पर चालीज का कुझे जान कर लिए जों तो चालीज जानि हमें तर्वाट को मुझे निर में ताहीम नंटली को महतें कॉझे आपटार प की लास्टिंग देगा ऑ़ नवरास्पिन पूर्म मत्री याद्वेंड सिंगे अपर कंगर्स्टे मोगने आपर कंगर्स में बनाया है बासकर अगर पित्मी पुर्म मत्री गुजयन की राटवर्ड के सुप्त्र तुब की उस्टनावा पस्टाइब की यादवार पे अजय से निको यहाँ पर तो बात की जारी कि बदना जा सकता है तो बदना जा सकते हैं लिकिन बड़ा मलेरा तेरे इसमार से तेस्थाजी रामशिया भार्टी के यहापर पॉवगे इसमार करना है तो कॉंग्रेस की पहली सूची बदबदेश और चत्तीजगर की सभी कुंतजार था विदान सब चनौक को लेकर प्रत्याशों की गोश्टा में तक कॉंग्रेस नहीं की थी पहली सूची जारी हो गई है बड़ी खबर आपको बता रहे है इस वक की बड़ी खबर मदबदेश और चत्तीजगर में कॉंग्रेस प्रत्याशों की पहली सूची जारी कर दी गई है तो नौरात्री के पहले दिन की बात यहाँ पर कॉंग्रेस ने कही थी सभी बड़े नेता ये बात कह रहे थे बार बार कि नौरात्री के पहले दिन प्रत्याशों की सूची जारी होगी और इस वक की बड़ी खबर आपको बता रहे है इस वक की बड़ी खबर मदबदेश म विजैपूर से राम दिवास रावत को टिकेट दिया गया है दुश्यन्त पराशर हमारेजों की फोल लाइन पर जो चुके हैं दुश्यन्त एक सो चवाली स्नामों की गोश्टा मतिप्रदेश में हुई है क्या नाम सामने आए अब तक अब दुश्यन्त पराशर हमारेजों की गोश्टा में है लगातर गुरी दोरा तर्लिकिन कोंग्रेस में तुरिस राजी पोरी दग्जा से उमीदवार बनाया है इससे बात अगर बात कि जाए वाइन्देर की शूर्टिंग बरहिया को यहां पर कोंग्रेस आपना उमीदवार इबाद पर इस ते बनाया है यहां बेंद इस बात करें तो आपके आदो कोंग्रेस में टिकिल कि आए यहां पर इस बात करें तो आपके शूर्टिंग को यहां पर इस तो आपके शूर्टिंग बनाया है इस नामों पर लगातार चर्चा कि इस तो आपके शूर्टिंग बना कर नहीं Banga को टैने से नतुटारी है कि विश्य आपके शूर्टिपह भाहिए पर इस तbeyन तुमरेस के महां पर इस में बात कहीbyा पर पर बनाए गया है कारे करेंट तुर्ण को मरें को आपर नगयाँगी पूर्म मंत्री याद्विंद सिंग गोजेला के अपर टी कंगर्स से उमीदबार कंगर्स ने बनाया है बात कर अगर तो पूर्म मंत्री गोजेल सिंग राटवर के सब्सक्तर जोकी उप्तुनाओं में सिस्वाइब के यादों से आहर जाए थे इनको यहां पर वह सीट यहां पर आप पूर्म से दिया है तो बहुत बात की जारी थे तो नातिन आजाए वह अपनी तीस्टे हिस राउप प्रस अधार तेरे इंबार से तादगी राम्शिया भार्टी पर यहां पर बात कर दो दिया है कि यहां पर बात करें जाए तो यहां पर बात करेंगे तो बात करेंगे तो इस पर दो दिया है कि यहां पर बात करेंगे तो बात करेंगे तो इस पर दो दो नाति है विदान सबा चुनाओं से जोड़ी बड़ी ख़बर आपको बता रहे है बीजेपी ने पहले ही अपनी प्रत्याश्यों के गोशना कर रखी लेकिन अब कॉंग्रेस और ने अपने प्रत्याश्यों की सूची जारी की है आपको बता दे मद्विदेश में 144 नामों की सूची जारी हुई है 34 गड़ में 30 नामों की सूची जारी हुई है तो टीए सीदेव का पूर्स टिकेट दिया गया है वहीं अप दुनों जगह की टिकेटें किसको किसको मिली है आपको बता रहे है लगतार हम अपडेट बता रहे हैं आपको क्योंके विदान समय चुनाओ से लिए बड़ी ख़बर आपको बता रहे है कॉंग्रेस से सूची जारी कि है सौरब परियार हमारे सुची जारी है अज और आज, जो 20 सीट, प्रपंदियर कि मर्दान होने है उसको लेकर, वो 20 प्रत्यासी के नाम तो हुए है उसके लबाद दस जो अत्रिक्त है जो मंतरियों के नाम है मंतरियों के नाम है लेकिन गुरूरूरु कुमार को नवा गरत सीट डिया गया मंत्री रूति कुमार को जो नवागड की ही टिकेट दी जाएगी और अईवारा वो छोड़ दी है और ये उसके बाद आप देखें कि रमींद चौबे को साजया से सामेदर साउ को दुर ग्रामीर से पंडेरिया से हम लिस्ट दिखाने सूची है देखे आप यह वो नाम है जो की गोशित के 1044 नाम मद्द्यप्रदेश के प्रत्याशियों के और उसे गोशित कर दिया गया है क्योंकि लगातार इंतजार हो रहा था इन प्रत्याशियों के गोष्णा का और अब 144 नामों की गोष्णा कॉंग्रस ने कर दी है मध्यवदेश में वहीं 30 नाम, 34 गड़ में गोष्णी थे हैं तस्वीर जो आप देखने हैं वो उसी सूची की है उसमें 144 नाम आप देख सकते हैं ने 144 नामों को फाइनल कर दिया है मध्यवदेश ने यानि सभी को इतजार था और आज नौरात्री को पहला दिने बार बार ये कॉंग्रस कह रही थी कि नौरात्री के पहले दिन हम शुमूर्थ पर इन नामों की गोष्णा करेंगे 144 नाम मध्यवदेश में और 30 नाम 36 गड़ में गोष्णित कर देगें चलिए ज़ादा जानकारी के साथ हमारे दोस्योगे स्वक्त हमारे साथ लाइफ जूड़े है मध्यवदेश से दुशियंत और रायपुर से 11 भी स्वक्त हमारे साथ लाइफ जूड़े है सीरे रुक करेंगे दुश्यंत का दुश्यंत 144 नामों के अगर बात करें तो कौन-कौन से ऐसे नाम है जिस पर लग सकता है कि डेमेज हो और इस डेमेज को कंट्रोल करने के लिए कॉंग्रेस को मशक्त भी करनी पड़े बड़े नाम कौन-कौन से इस सूची में दुश्यंत जो की मद्दप्रदेश के मुख्य मंत्री है उनकी सीट से यहां पर कोई बड़ा चेहरा उतारने की बात यहां पर कॉंग्रेस करती हुई नजार आ रही थी लेकिन इस बार बिक्रम मस्ताल को वहां से टिकेट जो है वो कॉंग्रेस ने दिया है और तमाम सारे जणजागरन कारिक्रम भी चला रहे थी कॉंग्रिस के माध्यम से तो ऐसे में कहीं ने कहीं कॉंग्रिस ने एक ऐसा चहरा उता रहा है जो युवा है और नया चहरा है जो जिसका राजनेतिक प्रश्ट भूमी में अभी कोई भी बेक्राउंड नहीं है तो यसे में नया चेहरा होने के चलते कहीं न कहीं यहाँ पर कड़ी मशक्कत इस सीट पर कॉंग्रिस को करनी पड़ सकती है क्योंकि मुख्यमंत्री का छेत्र है और मुख्यमंत्री के छेत्र में कहीं ने कहीं जिस तरीके से एक नए चेहरे को उतारना कॉंग्रेस का कहीं ने कहीं एक गणकूर्ण से नाम इसमें शामिल एक कौनकूर्ण से बड़े चेरों को इसमें मौका मिला है साथ ही कितनी बैंसिंग है यह सूची यह भी समझना चाहते हैं आपसे बिल्कुल देखिये सबसे पहले तो जो 30 नाम गोसित किये गया है उसमे छैं कोंग्रेस विधायकों की टिकेट कड़ गई है अर जो आइबी सी 24 ने बड़ी प्रमुक्ता से दिखाया था कि कोंग्रेस की पहली लिष्ट जारी होने वाले उसमे छैं कोंग्रेस विधायकों की टिकेट कड़ गई है और 4 महिला प्रतियासी को मौकाurry Typis 저 महिला प तो एक ये बड़ा नाम दिया गया है सबसे पहले और बता दे कि पंडरिया से जो है ममत्या चंद्राकर जो विदायक है उनकी टिकेट जो है कार दी गई है नीलू चंद्रवनसी को टिकेट दी गई है जो पूरवे जीला कॉंग्रेस कवरदा के अध्यक्ष रह चुके हैं इसी तरीके से जो डूंगरगर से हमने ब पताया था कि खुजी में जो है जो चंद्री साहू था उनका नाम काड़ दिया गया है और उनके जगा भोला नाम साहू जो पूरविदायक भी रह चुके हैं और सांसत का चुना भी जो 2019 में लड़े थे उनको एक बाद फिर से कॉंग्रेस पार्टी ने टिकेट दिया है उ उसी तरीके से जो एक और नाम हम जो पहले से बता रहे थे कांकेर से सीसुपाल सोरी की टिकेट जो है काड़ दी गई है और संकर धुरवा को जो है ये नाम सामिल किये गया है उनको जगा दी गई है तो ये अंदगर से अनूपनाक थे जिनको रूप सिंग पोटाई की जग पूजिशन में रहेंगे और आपको याद होगा कि पिछले दिनों जब देवरत सिंग का निरन हुआ था उसके बाद उपचुना में वो जीती थी और उनके कयास पूरी लगाय जा रहे थे कि यह सोदा वर्मा को टिकेट मिलेगी चुकि वो जो लोधी समास से आते हैं और वो टिकेटों ने मिल गई है तो ये दूसरा नाम है तिसरा नाम इसी तरीके से ढोंगर गर से हरसीता स्वामी जो बगेल है उनको दिया गया है और चौता नाम जो है सावीत्री मंडावी ये भी जो है उपचुना में भानुपरतापूर में उपचुना में जीती थी जो इनके पती है मनोज मंडावी उनके निधन के बाद जो है ये उतरी थी तो ये काफी बैलेंसिंग सीट है और जो IBC 24 ने बड़ी प्रमुकता से दिखाय था कि 6 कॉंग्रेस विधायकों की टिकेट कटेगी पहले चरण में और वो कड़ गये हैं और आप देखें कि मुख्यमंत्री भुपेज बगेल को पाटन से उतारा गया है अंभिकापूर से टीस्टी देव सीटापूर से मरी बगाद स्वाराब आपके पास सोटेंगे इस पर भी महिला अरक्षन को ध्यार में रखा गया है महिला उमीदवार कितने है इसमें अभी जो खूशी तो यह सीट में अब बिल्कुल देखी 144 की जो सूची जारी की गई है उसमें ज्यादा तर सेटिंग MLA को टिकेट यहां पर कॉंग्रेस ने दिया है हालकि बहुत कम सीटों पर यह देखने में आया है पूरी सूची में कि एक अद टिकेट कहीं काटा गया हो तो लेकिन ज़िए स तरीके से अगर महिलाओं की बात करें तो इस 144 की सूची में 16 महिलाओं को यहां पर फिलाल कॉंग्रिस ने टिकेट दिया है और 16 महिलाओं को टिकेट देकर यह भी बताने का प्रयास कॉंग्रिस की उसी किया गया है कि जो आरक्षन की बात लगातार राजनेते का गलियारों में गुंचती है और लगातार महिला आरक्षन को लेकर लगातार कयास लगाए जाते हैं उनको यहाँ पर कॉंग्रिस जो है वो भरपाई करती हुई नजर आ रही कॉंग्रिस जो बात कहती हुई नजर आई थी के महिलाओं को सम्मान देने का काम भी कॉंग्रिस करती है और लगातार कॉंग्रिस इस बात को बार-बार बोलती हुई पिछले दिनों में राजनेतिक गलियारों में नज़र आई है तो उसको यहां पर चरेतार्त भी कॉंग्रिस करती हुई नज़र आई, इस सूची में सूला महिलाओं को फिलाल टिकेट दिया गया है, अगर बोपा प्रभाइब लगातार काम करते हुए नजर आ रहे थे इस्थानिय बिधायक मद्द से मारिक मसूद को यहां पर फिर से कॉंग्रेस ने उम्मीदबार बनाया है और बीजेपी के दुरुबनाराण सिंग से उनको सीधी टकर जो है वो मिलने वाली है अगर बात की जाए बेरास अगर चत्या की जाए तो खासा जो राजनेतिक अनुवाब जो है वो यहां पर भी महसूस होगा साथी साथ कमलनाथ से लेकर अगर पूर मंत्रियों की बात करें तो कमलनाथ का भी नाम इस सूची में सामिल हो और उनके तकमाम सारे पूरे केविनेट को यहां पर कॉंग्रे इसने टिकेट दीया है और उसके साथ मैं अगर जो sitting MLA की बात करें तो sitting MLA को भी यहाँ पर तमाम सारे डिकेट है वह यहां पर जारी किये गए तो यह जरूर नहीं कहा जा सकता कि जो डामेज की बात Congress में निकल कर सामने आ रही थी कि यह जरूर कहा जाएगा कि जब टिकेट जारी होंगे तो कई सारे विरोत प्रदर्शने आपर देखने को मिलेंगे वो तो मिलने ही वाले है लेकिन ये जरूर कहा जा सकता है कि जिन उम्मीदों पर जो लोग खरे उत्रे जो लोग चुनाओ जीत कर कॉंग्रेस का पर्चम लहराते उनको एक बार फिर से कॉंग्रेस ने उम्मीदबार बनाए है और उन पर फिर से भरूरस जताया है कि 2023 के अंथ में जब यह चुनाओं होंगे विधान सवा करेंगे। तो वो 2018 में जरूर चुनाओ वार गए थे लेकिन इस बार चुनाओ जितने की प्रवल संभावना है तो ऐसे में कॉंग्रेस ने कोई भी कोर कसार 144 की सूची में नहीं छोड़ी है कि किसी प्रकास से कोई भी डेमेज पार्टी को हो सके और यही कारण है कि थोड़ा सा समय बिल्कुल देखे बिल्कुल सही सवाल है आपका देखे फहले फेस में चार साहूं को जगा दी गई है आप देखें कि तामर दस साहू है जो बीसी से आते हैं उनको जगह दी गई है इसी तरीके से जो दलेस्वर साहू है और भोला राम साहू है उनको जगह दी गई है आप देखें कि पहले फेस में जो है कुल 30 सीटों पर प्रत्यासी घोसित किये उस पर 14 सीट है अदिवासी टिकेट दिया गया जो इसी में आते हैं इसी तरीके से कॉंग्रिस ने चार महिला प्रत्यासी भी उतारे हैं और जैसे हम बहुत पहले से कह रहे थे कि आप देखें कि जो बस्तर है बस्तर संबाग की 12 सीटों की अगर बात करें तो बस्तर संबाग में जो काफी समय से नाम टिकेट दिया गया है जैसे कमलनात को भी मद्लप्रदेश से दिया गया है वैसी दीपाग भैस को भी दिया गया है आप ले만 सबसे प्रमुक्ण जाम जो राजनान गाउसे गिरिस देवांगन जो काफी समय से वहाँ पर सक्री थे और कहीं न कहीं जैसे करुणा सुकला को बाहर का प्रत्यासी बताय जाता था जब कॉंग्रेस ने 2018 में उता रहा था तो कहीं न कहीं 2023 में भी जब गिरिस देवांगन का नाम आया है तो कहीं न कहीं य क्या बयान बाजी कॉंग्रेस नेताव क्या आती है क्योंकि इससे पहले हम जो एक जूरा आपके पास आएंगे इस सवक्त नरेश मिश्रा हमारे सवगी इस सवक्त जिगदलपूर से लाइव जूट शुके हैं नरेश क्योंकि पहली चुरण में बस्तर में चुनाव होने हैं आप पर भी प्रत्याश्यों की घोष्टना आप यहां पर कॉंग्रेस ने कर दिये दीपाक बैज विक्रम अंडावी समित जो सीटों में पर एलान किया है किस तरीके का आप यहां पर मुकाबला देखने को मिल सकते हैं अंदरेश नरेश आपको मेरी आवाज मिल रही है बस्तर के पहले चरण में जो चुनाओ हुने उनमें अप प्रत्याश्यों की घोष्टना हो चुकी है किस तरीके का मुकाबला बीजेपी और कॉंग्रेस में देखने को मिल सकता और प्रत्याश्यों के लिए हाँ से कितना है मैं बिल्कुल देखिए जो बात पहले कहा जा रहा था कि मंत्रियों का नाम नहीं काटा जाएगा मंत्रियों के एक भी नाम नहीं कटे सभी मंत्रियों को यथावत दिया गया है केवल गुरुरुद्र कुमार जो आईवारा से थे उनको नवागर दिया गया है मुख्यमंत्री और डिप्टी सीम टीए सीदे को भी उनके जगा से दी गई है लेकिन आप देखे कि जो सबसे महत्रपूर्ण नाम था कि खुजी से जो महिला विधायक थी उनका नाम कार दिया गया चन्नी साउ का वहाँ से भोला राम साउ को टिकिट दी गई है और भोला रा जब एक समय आया था तब वो कही न कहीं सीदे तोर पर कहती थी कि मैं सीदे खेमे का हूँ और कहीं न कहीं उनको टिकिट नहीं मिल पाई है हाला कि ये कहा जाता है कि अंतिम वक्त तक इस नाम को लेकर जो है सीची में काफी चर्चा होई थी मुख्यमंत्री बुपेज बगेल की ओर से कहा गया कि भोला राम साउ को टिकिट दिया जाए वही दूसरी ओर जो चन्वी साउ को लेकर भी सीदे को ये दोराय नाम रखा गया था लेकिन फैनली जो है इनका नाम आया इसी तरीके से जो साबीतरी मंडावी है उनको यतारा बादी बाद करें अपसे लेंगे फिलाल हमारे समवादाता नरेश हमारे साथ एक बार फिर जूट चुके संपर्ख हमारा हो चुक है नरेश आपसे भी जानना चाहते है जब बीजेपी न अपनी पहली सूची जारी की थी उस समय हमने देखा था कि पूरी तरीके से आंकलन किये जा रहे थे क पार्टी कहाँ पर मजबूत और कहाँ पर कमजोर इस बार अगर कॉंग्रेस की बार करें तो क्या आंकलन कर सकने हैं इस बार दरेश सुन पार ने आप हमें जो लगातार जो कॉंग्रेस के कयास लगाया जा रहे थे और वही सूची लगबक फाइनल हुई है और उसी को मैं बता रहा था कि किस तरीके से कॉंग्रेस ने एक-एक नामों पर काफी एकसरसाइस किया है और ये बात भी आ रही थी कि जो गुरुरुद्र कुमार है उनको अईवारा से नवागर दिया जा लेकिन काफी उसके बाद उनको टिकेट दी गई है नवागर और नवागर में पहले से ही कॉंग्रिसी बैठे है कई जगा आप देखेगा कि जो जो नए नाम आए है या जिनकी टिकेट कटी है वो जो है कही ना कही अब विरोध प्रदर्सन करेंगे कि उनको टिकेट मिलनी चाहिए और जैसे मैं दो-तीन नाम बता रहा हूँ एक गिरिस देवांगन है राजनान गाउ से जिनको टिकेट दे गई है नवागर से गुरुरुद्र कुमार तो हो सकता है कि इनका विरोध हो क्योंकि दोनों बाहरी के नाम पर उन पर मुहर लगेगी और निशित रुप से जब प बड़े निताओं के नाम आ रहे थे वहां भी यह नहीं हो पाया तो ऐसे मैं आप देखेगा कि बहुत जल्ड जो कॉंग्रेस की जो यह टिकेट है कुछ कुछ सीटों को लेकर तो पर यह स्थिती देखने को मिलेगी लेकिन इस पर खास बात यह है कि लगबग चार चार चा किया था क्या इन सूची में वही सारे प्रित्याश्डी हैं जो 2018 में प्रित्याश्डी घुषित किये गए थे कुछ तो क्योंकि बागी होकर बीजेपी में चले गए तो इस तरीके से इस पूरे इस को लिस्ट को कैसे मैनेज किया कॉंग्रेस ने और क्या यह 2018 में जो प्र सोची में नाजर आ रहे हैं कंलाना Keeping it के 66 मंत्री यहाँ पर पूरी सोची में नजर आ रहे हैं इसके साथ में जो पूर मंत्री हैं उनको भी हमपर टिकेट आगया है 7ा 1 एसे को कुर आधकोtest को टिकेट दिया गया है लाखन यादाओ को गुलियर के बितरभार से टिकेट दिया गया है साती साती सिखरबार जो की बरतमान में ही कॉंग्रेस के विधायक उनको टिकेट दिया गया प्रभीन पाठक पिछली बार चुनाओ जीत कर आये थे कॉंग्रेस की ओर से अगर बात की जाए सुरेन चोधरी 2018 में चुनाओ हार गए थे लेकिन उनको एक बार फिस से टिकेट दिया ए पन्ना के पवई से मुकिस नायक को कॉंग्रेस ने उम्मीद बार बनाया मुकिस नायक 2018 में चुनाओ हार गए थे आजे सिंग राहुल पूर्विनेता पतिपक्ष हैं लेकिन वो भी 2018 में चुनाओ हा रहे थे और उनको भी यहाँ पर कॉंग्रिस ने चुरहट से एक बार फिर से उम्मीदबार बनाया है तो चेहरे लगभख वही चेहरे 2018 के ज्यादा तर नजदर आ रहे हैं लेकिन अगर कु आती साथ अफदेश नायक एक बड़ा नाम है दतिया से डॉक्टर नरुत्तम मिसरा मध्यप्रदेश के ग्रह मंत्री हैं उनके खलाप में यहाँ पर अफदेश नायक को कॉंग्रिस में उम्मीदबार बनाया है जो की अभी कुछ ही समय पहले कॉंग्रिस में सामेल हुए है अनुभा मुंजारे बारगाट जेले से आती हैं उनको यहाँ पर कॉंग्रिस ने उम्मीदबार बनाया है जिस तरीके से कई सारे ऐसे नाम है अगर उन पर चर्चा की जाए तो बहुत सारे कुछ ऐसे नाम जरूर निकल कर सामने आएंगे जो बहुत कम समय में ही कॉंग्रि की कोशिश करेंगे इस टुकेट वित्रण में लेकिन इस वक्त नरेश हमारे से होगी इस वक्त जगदलपूर से लाइफ जुड़े नरेश बस्तर में पहले चरण के चुनाओं है यहाँ पर मुकाबला काफी रोचा खोने जा रहा है पूरा फोकस इस दोरान बीजेपी ने बस्तर में रखा है क्योंकि यह माना जाता है कि बस्तर से जुड़ेत का रासा खुलता है अगर प्रत्याशों की बात करें तो वो पुराने बड़े प्रत्याशों को घोशित कर दिये हैं आपर कॉंगरेस ले जी यहाँ देखिए बिलकुल चार तीटे हैं जहाँ पर नाम बात चल रहे थी वहाँ यह नाम बदले भी गए हैं और ग्यारा बारा में से ग्यारा सीटों पर तो नाम सामने आ चुके हैं जग्दलपूर एक पात्र सीट है यह बस्तर की बारा सीटों में से एक अनरक्षित है तो यहाँ पर पहले यह चल रहा था कि यहाँ जो चेहरा है वो बदला जा सकता है या जो बाकी के दावेदार हैं वो अलग-अलग खेमों से काफी मजबूत है। इसी तरह से अंतागड में भी जो पर्फॉर्मेंस को लेकर के बात चल रही थी वहाँ पर भी एक नए चेहरे को मौका मिला है। तो उन्होंने एक मजबूत तरीके से अपने दावेदारी प्रस्तुत की और प्रदेश चद्यक होने का उनको फायदा भी मिला। पिछले चुनाओं में लगतार अभी जित रहे हैं। पिर से एक बार मंडावी परिवार की उपर गरुसा करते हुए। इस पूरी सुची में से एक मात्र महिला प्रत्याशी को मौका दिया गया है सावत्री मंडावी जो की लगतार सक्री भी रहीं। और एक तरह से माना जा रहा है कि भानुपरतापुर में आने वाले समय में कॉंग्रेस के लिए वो एक बड़ा चेहरा उत्तर बस्तर से हो सकती है। तो पहले चुनाओं में याँ पर सरगुजा में भी चुनाओं हैं। पिशेक, यहाँ पर टीएस सिंदेव की नाम के गोशना के साथ ही और कौन से बड़े चेहरे हैं जो की चुनाओं में होगी क्योंकि पहले चुनाओं में याँ पर वोटिंग होनी है। पिशेक, यहाँ जो चुनाओं होना है उसका चरण जो सत्रह तारीक को है, सत्रह तारीक को वोटिंग होगी। लेकिन जिस तरह से सीटों की गोशना की गई है, इसमें बात करें तो जो दो नामों पर चर्चा हो रही थी, दुनों जो मंत्री हैं, उनके नामों की गोशना हो गई है। परजीत भगत सीटापुर से चुनाओं लड़ते हैं, वो अब चुनाओं मैदानते होंगे। इसके अलावा टिये सिंग देव अंबिगापुर से जो उनकी नामों की गोशना होई है। लेकिन 14 संभाग की बात करें, जो संभाग की 14 सीटे हैं, उनको बात करें। तो कई ऐसे नाम हैं जहां पर संशे को इस्तिती है, यही कारण है कि बाकी नामों की गोशना नहीं की गई है। कॉंग्रेस यह पूरी स्थिती स्पस्ट करना चाहती है, चुकि भाजपा की बात करें, तो 14 में से 13 नामों की गोशना भाजपा ने कर दी है। और सभी जो प्रत्यासी हैं वो अपनी चुनावी तयारी में जुट चुके हैं। काफी समय से यह प्रतीक्षा थी थी, कब कॉंग्रेस अपने नामों की गोशना करेगी, कब प्रत्यासी होगा और उसके बाद जो कॉंग्रेस के प्रत्यासी हैं वो चुनावी मैदान में होगी। तो दो नामों पर मुहर लग चुके हैं लेकिन अभी भी सरगुजा संभा की जो बारा सीटे हैं वहाँ पर संसे के इस्तिती हैं और कई बार ये बड़े नेताओं ने कहा है कि कुछ जो विधायक हैं उनके स्थान पर दूसरों चोहरे को मौका दिया जा सकता है ऐसे में जो चुनावी मैदान पे जाएं और जीत दर्द करतकें ऐसे में लगतार कवायत जारी है लेकिन इस बीच जो सूची आई है उसमें दो नाम तैकर लिए गये हैं टीय सिंग देव और अमर जीत भगत जो दोनों बड़े नेता हैं दोनों मंत्री हैं वो अब चुनावी मैदान म होंगे दूसरे चड़ में यहां पर चुनाओ लेकिन दो बड़े चेरें यहां पर चुके टीयस से देव भी हैं और साथ ही आप अतारे अमर जीत भगत का भी नाम तैवा इसलिए अब चुकी यहां पर नाम तैव चुके इसलिए चर्चा में आई अब रुक करेंगे एक ब टिकेट दिये जाने थे या फिर यह कहें कि जो सिटिंग एमेले थे उनको एक बार फिर से यहां पर उम्मीदबार बनाया है लेकिन अगर बात की जाए जाबुआ की सीट की तो वहां पर पूर्व केंदरी मंत्री क्यांतिलाल भूरिया की जगे उनके बेटे डॉक्टर वि को यहां पर टिकेट दिया गया है इसके साथ ही तमाम सारे जो जाती हैं चाहे हम सेडील कास्ट की बात करें कि बात करें तो हर एक उम्मीदबार को यहां पर उसके जाती के आधार पर समीकरण को देखते हुए जात jeśli करें तो उसके साथ में यूवाओं का विसेज ध्यान रखा गया है महिलाओं का यहाँ पर इस सूची में विसेज ध्यान रखा गया है जातिकत सभी करणों की बात करें तो उनका यहाँ पर ध्यान रखा गया है सेडियूल कास्ट की सीटे हैं उस सेडियूल कास्ट की सीटों पर इस पर बिसेश ध्यान ये दिया गया है कि अगर जहां पर महिलाओं की आवश्यक्ता सेडियूल कास्ट की है वहां पर महिलाओं को यहां पर टेकेट कॉंगरिस ने दिया है लेकिन बहुत सारे ऐसे नाम हैं जिनको देखा जाए तो वो पहले चुनाओ लड़ चुके हैं लेकिन हार गए थे लेकिन कई चेहरे ऐसे भी हैं जो पहली बार चुनाओ लड़ेंगे जिस तरीके से अभी जी शाह की बात करें तो अभी जी शाह जो है सेडिल्ट ट्राइब स और मद्धर्प्रदेश के जो वन मंत्री है विजय शाह उनके भतीजे हैं उनके बड़े भाई के बेटे हैं तो ऐसे में यह जरूर कहा जाए कि बहुत सारे ऐसे नाम भी अगर पूरी सूची में देखा जाए 144 की सूची में तो बहुत सारे ऐसे नाम है जो लोगों को तो उससे ये भी कॉंग्रिस ने बताने का प्रयास किया है कि युवाओं का भी इस सूची में विसीज ध्यान रखा गया है, महिलाओं का भी इस सूची में विसीज ध्यान रखा गया है, ताकि किसी भी बर्ग से कहीं न कहीं कॉंग्रिस को जो है वो डेमेज की स्निती ना बन और सभी जो अलग-अलग वर्ग हैं चाहिए युवाओ की बात करें हैं महीलाओं की या फिर सीनियर्स लीडर की तो तमाम सारे वर्गों का भी दियान यहां पर रखा है कॉंग्रेस ने और 144 का जारी की है दूसरी सूची दो से तीन दिन में जरूर जारी हो सकती है क्योंकि बाद फिर से एक सूची जारी करेंगी और दोनों से मात्यम से 230 उमिद्वार जारी करेंगे लेकिन जब यह सूची यहां पर टिकेट दिया गया है साथी साथ महिलाओं की बात करें तो 16 महिलाओं को यहाँ पर टिकेट दिया गया है युवाओं की बात करें तो युवा कॉंग्रेस से भी यहाँ पर जो कोटा मांगा गया था उस कोटे की भरपाई यहाँ पर पूरी करने की कोशिश की गई है साथ ही साथ ST ST वर्ग की बात करें तो ST ST वर्ग से आने वाले चाहे पूर्बंत्री हों चाहे सिटिंग एमेले हों उन तमाम सारे लोगों को यहाँ पर कॉंग्रेस की उम्मीदबार बनाया है ताकि कहीं न कहीं चुनाओं से एन पहले कॉंग्रेस को डेमेज कंट्रोल जैसी स्थिती पर ध्यान न देना पड़े और डेमेज कंट्रोल में अगर कॉंग्रेस लगती है तो कहीं न कहीं डेमेज कंट्रोल की स्थिती को कंट्रोल करने में ही समय खराब हो जाएगा और प्रचार जो है वो पार्टी के पक्ष में नहीं हो पाएगा तो इस बात को भी कॉंग्रेश ने ध्यान रखा कि ज्यादा डेमेज की स्थिति ना बने ऐसी सूची जो है समतुल जारी की जाए और समीकरन तमाम सारे जो है वो उसमें शामिल की जाए अगर बात करें बीजेपी की पहले लिस्ट की तो दिन शेत्रों में बड़े नामों को बीजेपी ने उतारा था वहाँ पे कॉंग्रेस की सूची में किन प्रित्याशों को जगा मिली है नरेश आप सुन पा रहे हैं आप में महेश गागरा देख लिए यह जी तो इन दोनों ही जगह पर काफी जीत का अंतर कम रहा है तो यह मुकाबला इस बार भी रोचक होने जा रहा है और जिस तरह से भारती जनता पार्टी ने अपनी सूची में यह तैकिया कि कुछ पुराने चेहरों को भी फिर से बराबरी से मौका दिया जाएगा उसके लिहाद से लगता है कि पार्टी का जो इंटरनल जो एक तरह का सर्वे है या एक तरह की सूचनाई हैं उसके मुताबी ये सीटें दुबारा जीत सकते हैं अगर इसमें खास बात अगर आप गौर करें तो जो कॉंग्रिस में जो मोहन मरकाम कह लीजे विक्रम अंडावी कह लीजे या फिर जो किदार कश्यप की सीट पर पहली बार जरूर जीतने हैं लेकिन बाखी दो जगह पर जो कॉंग्रिस के प्रत्याशी हैं वो दो-दो टर्म अपना लगबक चुनाव के साथ पूरा कर चुके हैं और इस बार वे तीसरे टर्म के लिए इलेक्ट होने के इस बाए पर ने भारती चंता पार्टी ये तरफ इस वरजे से उन्होंने उन पुराने और चैरों को उता रहा है एक भाजपा के पास आधिवासी चैरों के तौर पर या आदिवासियों के लिए नई politics के एंगल पर कोई खास space नहीं था जिसकी वज़े से मजबूरन उन्हें उन चेहरों को जगा देनी पड़ी और इस मामले में अगर देखें तो 2018 के जो नतीजे रहे खासतोर पर 12 की 12 विधान सभा सीटों पर आदिवासी भूटरों ने एक तरफ कांगरेस के तरफ जाने का फैसला किया इस ते इस मामले में कांगरेस को बढ़ता और इस वज़़े से उसके प्रत्याशी चैन की प्रक्रिया उसको बहुत ज़ादा दूइदा नहीं थी केवल जो संगटन के समाज के इस तरफ पर जो राज्य सरकार के जरिये जो मुद्व से तैकिये हैं कुछ कद्दावर चैरों को भी मौका मिला है जिसमें अगर आप देखें तो मोहन मरकाम कम मार्जन से जीते हैं लेकिन क्योंगी वह प्रदेश रद्यक्ष रह चुके हैं इसलिए बहुत बुन जाइश नहीं दूसरे दावेदार वहां वैसे है नहीं चित्र चीज देख सकते हैं कि यहां इन सब चीजों को छोड़कर दीपक बैच को प्रात्मिक्ता दे गई प्रदेश ने बनाया है बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं चुटीज गड़के सूची बता रहे हैं सीतापूर से मर्जित भगत उमीदवार हैं जो यह सूची देख रहे हैं आप यह सूची जारी हुई है दूर्ग ग्रामिर से ताम रदस साहू को कॉंग्रेस ने अप पक बैज सांसत और प्रदेश कॉंग्रेस के अध्धक्ष है इस वक दीपक बैज चित्रकोट से उमीदवार कॉंग्रेस ने बनाया है और उसके साथ ही तमाम नाम जारी हुए हैं आपको बताते हैं कि 6 विधायकों के सिटिंग मेले के टिकेट कार्ट दे गया है दो ऐसी सी प्रत्याशों को भी कॉंग्रेस ने मौका दिया है इस सवक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं कॉंग्रेस की सूची जारी हो गए बत्मिदेश और चीप्रहरा में कॉंग्रेस प्रत्याशों की घोषित हुए हैं इस वक्त की बड़ी खबर, 36 गड़ के लिहाद से ये बता रहे हैं आपको कि किस तरीके से आप पर प्रत्याश्यों के गोशना हुई है, 30 नाम गोशित के हैं, कॉंग्रिस ने 20 वो नाम है, जो के 20 सीटों पर पहले चुनाओ होने इसके लावा 10 और नाम है, इसे गोशित कर द कि उसमें शिशुपाल सोरी भी हैं, जहां पहले चैन में चुनाओ होने, तो चार महिला प्रत्याश्यों को यहां मौका दिया है, कॉंग्रिस ने, आपको बता दे, मद्विदेश और 36 गड़ में कॉंग्रिस प्रत्याश्यों के सूची जारी होने के बाद ही, अब सियासत तेजी से बढ़ी है क्योंकि आप चुनाओ नस्दीक हैं, पहला नाम दीपक बैज, दूसरा नाम विक्रम मंडावी बीजापूर से ने मौका दिया है, कॉंग्रिस ने, भुपेश बगेल पाटन से और टीए सिदेव अंबिकापूर से अपनी परंपरागत सीट से तमाम ब मंत्री और एक बार फिर से अपनी सीट से ही चुनाओ लड़ेंगे, तो कॉंग्रेस प्रत्याशियों की पहली लिस्ट जारी होने के साथ हम आपको नाम भी बता रहें, इंदर शाह, मंडावी, मानपूर, मोहला से कॉंग्रेस के प्रत्याशियों होंगे, मौम्मद अक्बर कवर्धा से जो कि अपनी पहली जिस सीट पर जी चुके हैं, और डोंगर गाउं से दरेशर साहू, चुनाओ की मैदान पर होंगे, तो इस तरीके से कॉंग्रेस की सूजी हम आपको बता रहें, बहुन मरकाम कॉंडा गाउं से, जहां से वो पिछली बार भी जीते थे, लता इस दरे चंदन का शेप नराणपूर से चुनाओ मैदान पर होंगे, तब को बता दे, पहले चलण के 20 सीटों पर घुशित करने के साथ दस और दूसरे सीटों पर भी कॉंग्रेस से अपने पित्याशी घुशित किये, नासिर गौरी हमारे सवकेस कबर पर हमारे साथ लाइ मैनेज कंट्रोल की भी संभावनार अगर होता है, तो कैसे मैनेज करेगी पार्टी? इन सीटों पर कहीं ना कहीं पैश फसा हुआ या फिर बीजेपी से भी कुछ लोग हैं जो कहा जा सकता है कि जिनके नाम बड़ा तेजी से चल रहा है कि उनको अगर बीजेपी अपने ठिकेट नहीं देती है, तो वो यहां से आ सकते हैं, तो ऐसे नामों को लेकर भी शायद उन सीटों पर होल्ड किया गया है, आठ ऐसी सीटे हैं, जैसे अगर गौालियर जिले की बात करें तो गौालियर में अच्छा विदानसुबा सीटे हैं, लेकिन एक सीट पर होल्ड कर दिया गया है, यानि कि गौालियर विदानसुबा है, वहां पर होल्ड कर दिया गया है, उस seat से प्रदुमन सिंह तोमर प्रतियाशी थे बीजेपी के प्रतियाशी है लेकिन कॉंग्रेस के प्रतियाशी के तौर पर वहाँ पर होल्ड किया गया है क्योंकि वहाँ पर दावेदारों को संक्या बहुत है लेकि कॉंग्रेस के पास कोई अच्छा winning candidate नहीं है जिसके करण नेता परतिपक्षा है डाक्टर गोविन सिंह उनके भांजे को टिकेट दिया गया है यानि कि परिवाल वात का भी बढ़ावा यहां देखने को मिल रहा है उनको महगाओं से प्रतियाशी बनाए गया है तो ऐसे कई नाम है जहां पर चौकाने वाली चीज़े आई है जैसे फूल सिंग बरहिया है उनको फिर दुबारा से पार्टी ने परतियाशी बनाए उनको भांडेर से परतियाशी बनाए एपी सिंग काजी है छेवार के विदायक है उनको पार्टी ने दुबारा से फिर से मैदान मुतारा है तो कुल मिलाकर देखा जाए तो जो कॉंग्रेस के जो प्रत्याशी थे जो उम्मीद लगा हुए थे उनको एक बड़ी खुशकवरी दी है लेकिस सबसे बात यही है कि उपचुनाओं के दौरान जो जीत करा आये थे कॉंग्रेस के प्रत्याशी भले ही उनके खिलाप माहौल खराब रहा कहा जा रहा है था कि उनकी इस्तिती अच्छी नहीं है पार्टी उनका टेकेट काट सकती है जैसी डवरा विदानसभा की बात करें सुरेश राजे सुरेश राजे को लेकर विरोध भी देखने को बिला था तीन दिन दो दिन पहले हम देखें तो एक वीडियो वाइरल होता जिसमें दिगवेजे से कुछ लोग पॉंग्रेसी मिलने जाते हैं उनका विरोध करते हैं लेकिन दिगवेजे से उनको भगा देते हैं तो लेकिन विरोध भी उठ रहा था लेकिन उसके बावजूद भी पार्टी ने ऐसे पर प्रतियाशों पर अपना रुख साफ किया है उनको ही अपना प्रतियाशों पर ही सब्सक्राइब बात करें तो 14 ऐसी सीटों पर कॉंग्रेस ने प्रत्याशी गुशित के कौन-कौन से वो नाम है जिन पर नाम तै किये गए है बिल्कुल देखिए सबसे पहले तो यहीं बता दें कि आई बीसी 24 ने जिन जिन नामों पर मुहल लगाई थी उन्हीं कोई टिकेट मिली है और दूसरी बात की जिन विधायकों की टिकेट कटी थी टिकेट कटनी है यह हमने बताया था उन विधायकों की टिकेट कट गई है आठ जगों पर जो है आठ नए प्रत्यासी उतारे गए है अर्थात नए विधाय को छोड़ मौका दिया गया है इसी तरीके से आप देखिए कि जो दीपक वैज है उनको भी प्रदेश सद्यक्ष है उनको उतारा गया है आप पांच राज्यों में देखिएगा तेलंगाना, राजस्थान, मत्र प्रदेश, 36 गड़ जाचुना होने वापर प्रदेश सद्यक्षों को टिकेट दी गई है इसी तरीके से आप देखिए कि जो पूरे मंत्री हैं मुख्यमंत्री भुपेज बगेल समेत कुल 13 जो मंत्री है उन्हें पूरी टिकेट दे गई है विदान सभाध्यक्ष और उपाध्यक्ष उन्हें टिकेट दी गई है और सबसे महत्रपूर जो है दो तीन नाम है जिस प नाँके वक्त जो हो इनको कोई नुकसान ना हो इसे लेकर और निश्चित रूप से एक बात ये देखा जा रहा है कि कॉंग्रेस ने काफी एकसरसाइस किया है इन नामों को लेकर काफी समय से ये देखा गया है कि कॉंग्रेस ने लगबग 6-7 दोर की बैटक की है उसके बा जो है सेंटरल इलेक्शन कमीटी की बैठा खोई और फिर इन नामों को फाइनल किया गया है और निश्चित रूप से कॉंग्रेस को लगता है जैसे बार बार कह रहे थे हैं कि जब तक कॉंग्रेस के विदायकों की टिकेट नहीं काटेगी तब तक जो है कॉंग्रेस की जी अलावा जो है और कहीं से लड़ सकते हैं लेकिन सीव डहरिया को ही टिकेट दी गई है और इसी तरीके से मंतरी मुहमद अकबर कमरदा जो केवल एक ही मंतरी को जो है अलग विदान सभा दिया गया है अहिवारा की जगा नवागर दिया गया है और वहाँ पर पहले से जो द टिकेट काटी गई है ममता चंद्राकर जिनकी टिकेट काटी गई है इसी तरिके से और सिसुपाल सोरी उनकी टिकेट काटी गई है राजमन बेंजाम उनकी टिकेट काटी गई है अन्तागर से अनुप डाब उनकी टिकेट काटी गई है दंतेवाडा से जो देवती करमा है उन सबसे प्रत्यासिट जो है दो ती नाम जिरूर आ रहे हैं जैसरे गिरिश देवांगण को लेकर ही जो है राजनानगाउ से और सीवधारिया के नाम को लेकर भी ताकि सीवधारिया आरंग से उत्रेंगे और निश्यूत रूप से हम सभी निताओं से बातीद करने की कोशिस करेंगे और इससे पहले कि एक बार फिर से बता दूं की कॉंगरेस दूसरी सूची भी आज या रा गल में जारी कर सकती है ये अभी की एक बार आपको नई ब्रेकिंग बता रहा हूं कि कॉंगरेस केवल अभी 30 नामों की सूची जा किया है कुछ नाम और जारी जो है कॉंग्रेस कर सकती है और इसके अलावा जो है ये भी देखा जा रहा था कि कॉंग्रेस जो है और जो नए फ्रेस चेहरे हैं उनको देने जारी है और जैसे हमने बताया कि था कि चालीस जो चेहरे हैं वो नए उतार रही है कॉंग्रेस जो है और अब देखना होगा कि किस तरीके से कॉंग्रेस यह पूरी स्टेर्ट जी बनाई है उसके इसाब से कॉंग्रेस को लगता है कि उनकी जीत होगी और जो 75 प्लस का नारा दिया है वो पारकर पाएंगे या जो है जो बीजेपी ने टिकेट दिै उसके इसमें जो है फस्ते हुए नजर आएंगे यह देखना होगा बीतर पक्ष खतम होते ही और सांती नवरात्री के पहले दिन इन नामों की गोश्णा कर दी जाएगी अब मद्विदेश में 144 नामों की सुची जारी की गई है बड़ी कबर आपको बताने हैं कॉंग्रेस की पहली सुची मद्विदेश और 36 गड़ की सभी को इंतजार था वि और रहे इसकी बड़ी कबर मद्विदेश और 36 गड़ में postpone प्रत्याषों की पहली सुची जारी कर दी गई है तो नौरात्री के पहले दिन की बात या पर गेले के थी सबी बड़े नेता ये बात कहे रहे थिए बार बार कि नौरात्री के पहले दिन प्रत्याषों की गोष्णा कॉंगरेस ने कर दिया है बड़ी खबर आपको बता रहे हैं इस वक्त की बड़ी खबर मद्विदेश में 144 नामों की सूची जारी हुई है श्योपूर से बाबु जंडेल को टिकेट दिया गया है विजयपूर से राम निवास रावत को टिकेट दिया गया है दुशियंत पराशर हमारे से की फोल लाइन पर जे चुके दुशियंत 144 नामों की गोष्णा मतिविदेश में हुई है क्या नाम सामने आए अब तक अब दुशियंत पराशर हमारे से राम निवास रावत इसमें अगर गोष्णा मतिविदेश को टिकेट दिया अगर दगरा से बात करें तो लाम निवास रावत इसमें शामिल किया गया है लगातार गुरू दोराता लेकिन कॉंग्रिस में तुरिस राजी पोई रज़ा से उमीदवार बनाया है इससे बात अगर बात कुछा है वाइंडेर की स्कूर्टिंग बरहिया को यहां पर कॉंग्रिस के अपना उमीदवार इकवास से बनाया है 2018 में भी इस तुछी बोस्तरम को आई का सामना करना पड़ा था ते हमें बहुत सारी इल्डाव की बात अगर चरें तो उमका की मरकान के की सिर्टिंग और यह तरी से बदो इस कॉंग्रिस में अभी हाली में सामिल जाओ यहां बेंड इसिंग ओगा उनी से बनाया है तो अगर्ण वास नाम है तो आपके आड़ो को इस बार ने टिकिल की आए अगर्ण और पर नाम है रखे जा रही जा रहे जा रही जा रहे जा रहे जा रहे तो चालीत नावों पर अधार अभी जारी जाए कि यूच्वराइब कर Caleb लेगाए कुछी जारी जारी पर भी जाएगी है लिट्व करह सब्सक्राइब कोशेच करें इस थे को स्था कि वैश्ट पंड़राइब को में लगड़ी का आफिरवादी नबराइब तब लुद्द में तक सेक्ति की आरागम मॉदमिय के सुपने जारी होगी हुगी यायसे में इस अपर झूल सोभा खरें कर यहां पर उपिद्वार बनाए गया है पर उपिद्वार बनायाँ गया है पूर्म मंत्री गुजयन सुन राटवर के सुकुत्र उप्तुनाव में सिस्पाइब की यादों पिस आहर जाए थे उनको यहाँ पर वह सीकित यहाँ पर कॉंगोर्शिय दिया है तो यहाँ पर कॉंगोर्शिय दिया है नाति आजरा है वह अपनी पीश्य से चुनाव सकते हैं लिकिन बड़ा मलेरा तेरे इस बार से साथ जी रामसी अखार्शिय पर कॉंगोर्शिय दिया जिनको पहें तेरे कर्दूम सीक्वी भी से सिकर्ष्य का सामना करना पड़ा था हूं अगर उर्द की लावों पर बात की जाए उसकरी सारी इसे लाव में जो मर्तमाल में जो इसकी बिदाएक हैं कल्पना बर्मा की बात करें की बात करें अगर्शिय प्रत्याशियों की पहली सूची जारी हो गई है विदान सबा चुनाओं से जोड़ी बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं बीजेपी ने पहले ही अपनी प्रत्याशियों की घोशना कर रखी लेकिन अब कॉंग्रेस ने अपने प्रत्याशियों की सूची जारी की है तो टी ठीकित दिया गया वहीं अप दूनों जगहां की ट्रिक्टें किसको किसको मिली है आपको बतारहें लगतार हम अबडेट बता रहें आपको क्योंकि विदान समद चुनाव सीयुटी बड़ी खबर आपको बता रहें कॉंग्रेस से दिसी जारी कि है सौरब परियार हमारे स्वेक्स पॉल एंट पर जुड़े सौरब 30 नाम जिस पर तैह हो चुका है कौन को चुना लड़ने वाले कौन कौन से वो बड़े नाम है बिल्कुल देखे राउल कुछ देर पहले ही हमने बताया था किस तरीके से कॉंग्रस प्रत्यासियों के लिस्ट जारी हो सकती है और आज जो 20 सीट प्रतंत यड़न के मसदान होने है उसको लेकर वो 20 प्रत्यासि के नाम तो हुए है उसके लाबा 10 जो अत्रिक्त है जो मंतरी के नाम है मुक्हमंतरी के नाम है तो सबसे प्रमुक जुबाद में बताऊ की लेगे मंतरी के जो सीट है वो तो सबी है जैसे मुख्यमंद्री पाटन से, टियसी देवंदिकापूर से, अमरीद बगास सिटापूर से, स्रीव डारिया आरंग से, लेकिन गुरुरुरुद्र कुमार को नवागर सी दिया गया, जो सबसे पहले IBC 24 में जो दिखाया था कि मंद्री रुद्र कुमार को जो नवागर की ही टिकेट दी जाएगी और अईवारा वो छोड़ दी है, और ये उसके बाद आप देखें कि रमिंद्र चौबे को साजया से, सामेदर साओ को दुरु ग्रामीर से, पंडेरिया से, लेकिन गोशित हैं, हम लिस्ट दिखाने सूची है, देखें आप, ये व जो चना का, और अब 144 नामों की घोशना कांगरस ने कर दी है मद्धिदेश में, वहीं 30 नाम 34गठ में गोशित हैं, तस्वीर जो आप देख रहे हैं, उसी सूची की है, उसमें 144 नाम आप देख सकते हैं, इने 144 नामों को फाइनल कर दिया है मद्धिदेश ने, यानि सभ नवरात्त्री के पहले दिन हम शुमूर्थ पर इन नामों की घोशना करेंगे 144 नाम मद्विदेश में और 30 नाम 36 गड़ में घोशित कर देगें चलिए जादा जानकारी के साथ हमारे दो स्योप्स हमारे साथ लाइब जुड़े हैं मद्विदेश से दुश्यंत और राइपूर से 118 साथ लाइब जुड़े हैं सीधे रूख करेंगे दुश्यंत का दुश्यंत 144 वाले इस नामों के अगर बात करें तो कौन-कौन से ऐसे नाम है जिस पर लग सकता है कि डेमेज हो और इस डेमेज को कंट्रोल करने के लिए कॉंग्रेस को मशक्कत भी करनी पड़े बड़े नाम कौन-कौन से इस सुची मे दुश्यंत जो की मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री हैं उनकी सीट से यहां पर कोई बड़ा चेहरा उतारने की बात यहां पर कौंग्रेस करती हुई नजार आ रही थी लेकिन इस बार बिक्रम मस्ताल को वहां से टिकेट जो है वो कौंग्रेस ने दिया है जो की जो कही नकर जो रामा कारिकरम भी चला रहे थे कौंग्रेस के माद्यम से तो ऐसे में कही ने कहीं कौंग्रेस ने एक ऐसा चेहरा उतारा है जो युवा है और नया चेहरा है जो जिसका राजनेतिक प्रस्ट भूमी में अभी कोई भी बेक्राउंड नहीं है तो ऐसे में नया चेहरा होने के चलते कहीं न कहीं यहाँ पर कड़ी मशक्कत इस सीट पर कॉंग्रिस को करनी पड़ सकती है क्योंकि मुख्यमंत्री का छेत्र है और मुख्यमंत्री के छेत्र में कहीं न कहीं जिस तरीके से एक नए चेहरे को उतारना कॉंग्रिस का कहीं न कहीं एक्सपेरिमेंट भी हो सकता है और जिस तरीके से अगर और भी नामों की बात करें तो बैतूल से सुखदे पासे को यहां पर टिकेट दिया गया है चिंदवारा से खुद कमलनात का नाम भी सूची में सामिल है तो यह ज़ूप आगे भी नामों की सूची हम लेंगे और आग इतनी बैंसिंग है यह सूची यह भी समझना चाहते हैं आपसे अब बिल्कुल देखिए सबसे पहले तो जो तीस नाम गोसित किये गया है उस पे 6 कॉंग्रेस विदायकों की टिकेट कड़ गई है सबसे बड़ी खबर यही है और जो आई बीसी 24 ने बड़ी प्रमुकता से दिखाया था कि कॉंग्रेस की जो पहली लिष्ट जारी होने वाले उस पे 6 कॉंग्रेस विदायकों की टिकेट कड़ गई है और 4 महिला प्रत्यासी को मौका दिया गया है कॉंग्रेस यो 4 विदान सबाय में महिला उमीद्वार दिया गया है लेकि सबसे महत्तपूर नाम आ खरोरा से इसलिए कहा जा रहा था कि गिरिस देवांगन को नहीं लड़ाय जाएगा लेकिन आप देखे कि राजनान गाव से गिरिस देवांगन को जगा दी गई है आपको याद होगा कि गिरिस देवांगन जो है अभी एक निगम के अध्यक्ष है और बुख्यमंत्री विदाया के उनकी टिकेट जो है काड़ दी गई है नीलू चंद्रवंसी को टिकेट दी गई है जो पूरवे जीला कॉंग्रेस कवर्दा के अध्यक्ष रह चुके हैं इसी तरीके से जो डूंगरगर से हमने बताया था कि जो भुनेस्वर बगेल है उनकी टिकेट काड़ दी ही है और वहाँ पर महिला प्रत्यासी उतारा गया है हरसीता स्वामी बगेल को उतारा गया है ये पूरी तरीके से फ्रेस के अडिडेट है इसी तरीके से जो हमने और बताया था कि खुजी में जो है जो चन्नी साहू था उनका नाम काड़ दिया गया है और उनके जगा भोल रूप सिंगपोटाई है उनको जगा Suga दी गई है अनतागड के जो विधायक है उनको उनकी टिक्यक्त कार दी गई है इसीतरीक से जो एक और नाम हम जो पहले से बता रहें थे कांकेश सिजु Absol press Хortui की टिक्यर कार दी गई है और संक profoundly सामिल के गए उनको जगा दी गई है ऊ- ये अनुपनाक थे जिनको रूप सिंग पोटाई की जगा दी गई है अनुपनाक की टिकेट कट गई है तो आप देखिए कि चार महिला है उसमें कौन-कौन से वो बता देता हूं मैं आपको सबसे पहले जो है नाम है डॉंडी लोहारा से जो मंतरी अनीला भेडिया है उनको उतारा गया है खैरागडी असोधा जो वर्मा है उनको उतारा गया है जो विक्रम जो सिंग है उनके पोजिशन में रहेंगे और आपको याद होगा कि पिछले दिनों जब देवरत सिंग का न उंगरगर से हरशिता स्वामी बगेल है उनको दिया गया है और चोफा नाम सावित्री मंदावी ये भी उपचुना में भानूपरतापूर में उपचुना में जीती थी जो इनके पती है मनोज मंदावी उनके निधन के बाद ये उतरी थी तो ये काफी बैलेंसिंग सीट है और जो IBC 24 ने बड़ी प्रमुक्ता से दिखाया था कि 6 कॉंग्रेस विधायकों की टिकेट कटेगी पहले चरण में और वो कट गए हैं और आप देखें कि मुख्यमंत्री भुपेज बगेल को पाटन से उतारा गया है अम्भिकापूर से TST दे और सीटापूर से मरी भगाद स्वराब आपके पाट सोटेंगे इस वक्तुर करेंगे मध्यविदेश का मध्यविदेश में भी क्या है ऐसे ही डिकलियर किये गया है प्रित्याशी जैसे दुश्यंत माना जा रहा था जैसे स्वराब बता रहे कि कुछ विधायकों के सिटिंग है मेले के टिकेट काटे ग गई है उसमें ज्यादा तर सिटिंग एमेले को टिकेट यहां पर कॉंग्रिस ने दिया है हाला कि बहुत कम सीटों पर यह देखने में आया है पूरी सूची में कि एकाद टिकेट कहीं काटा गया हो तो लेकिन जिस तरीके से अगर महिलाओं की बात करे तो इस 144 की सूची मे 16 महिलाओं को यहां पर फिलाल कॉंग्रिस ने टिकेट दिया है और 16 महिलाओं को टिकेट दे कर यह भी बताने का प्रयास कॉंग्रिस की और से किया गया है कि जो आरक्षन की बात लगातार राजनतेक गलियारों में गुंचती है और लगातार महिला आरक्षन को लेकर लगा बार बार बोलती हुई पिछले दिनों में राजनेतिक गलियारों में नजर आई है तो उसको यहां पर चरेतार्त भी कॉंग्रिस करती हुई नजर आई इस सूची में सूला महिलाओं को फिलाल टिकेट दिया गया है अगर बोपाल की बात करें तो बोपाल से किवल तीन सीटो कर चुकी थी कि उनको ही कॉंग्रिस जो है अपना उम्मीदबार बनाएगी तो वो लगातार काम करते हुए नजर आ रहे थे स्थानिय बिधायक मद्द से मारिफ मसूद को यहाँ पर फिर से कॉंग्रिस ने उम्मीदबार बनाया है और बीजेपी के दुरुबनारेंट सिंग से उनको सीधी टक्कर जो है वो मिलने वाली है अगर बात की जाए बेरसिया की तो बेरसिया में एक बार फिर से साथी साथ कमलनाथ से लेकर अगर पूर मंत्रियों की बात करें तो कमलनाथ का भी नाम इस सूची में सामिल हो और उनके तमाम सारे पूर मंत्रियों के नाम भी इसी सूची में सामिल है तो यह जरूर कहा जाया है कि कमलनाथ के पूरे केविनेट को यहाँ पर कॉंग्रिस न निकल कर सामने आ रही थी कि ये जरूर कहा जाएगा कि जब टिकेट जारी होंगे तो कई सारे बिरोत प्रदर्शन आप पर देखने को मिलेंगे वो तो मिलने ही बाले है लेकिन ये जरूर कहा जा सकता है कि जिन उम्मीदों पर जो लोग खरे उतरे जो लोग चुनाओ जीत कर कॉंग्रेस का पर्चम लहराते नज़र आए उनको एक बार फिर से कॉंग्रेस ने उम्मीदबार बनाया है और उन पर एक बार फिर से भरूसा जताया है कि 2023 के अंत में जब ये चुनाओं होंगे विधान सवा तो उनके जो उम्मीदबार है एक बार फिर से वो जीत कर आए या फिर कई ऐसे और भी नाम है जिन पर अगर चर्चा की जाए तो वो 2018 में जरूर चुनाओ हार गए ते लेकिन इस बार चुनाओ जीतने की प्रवाल संभाव ना है तो ऐसे में कॉंग्रेस ने कोई भी कोर कसार 144 की सूची में नहीं छोड़ी है कि किसी प्रकार से कोई भी डेमेज पार्टी को हो सके और यही कारण है कि थोड़ा सा समय जरूर लगा, थोड़ा सा मन्थन जरूर कॉंग्रिस को अधिक करना पड़ा, लेकिन जो कॉंग्रिस ने रणीती बनाई थी, कि नवरात्री के पहले दिन ही पहली सूची जारी की जाएगी, तो वो आज जारी की गई है। पहले फेस में चार साहूं को जगा दी गई है, आप देखें कि तामर दस साहू है, जो वीसी से आते हैं, उनको जगा दी गई है। आरंग से टिकेट दिया गया है, जो इसी में आते हैं। इसी तरीके से कॉंग्रिस ने चार महिला प्रत्यासी भी उतारे हैं। और जैसे हम बहुत पहले से कह रहे थे कि आप देखें कि जो बस्तर सम्माग की बारा सीटों की अगर बात करें। बस्तर संभाग में जो काफी समय से नाम आ रहा था कि इन विदायकों को टिकिट नहीं दिया गया है और चीतर कोर्ट से प्रदेश कॉंग्रे सद्यक्ष दीपक बैज को उतारा गया है क्योंकि पूरे जो पाँच राज्यों में जो चुना हो रहा है वहां के प्रदेश कॉंग्रेस सद्यक्षों को भी टिकिट दिया गया है जैसे कमलनाथ को भी मद्द प्रदेश से दिया गया है वैसी दीपाक भैस को भी दिया गया है आप लेकिन सबसे प्रमुक्न जाम जो र बाहरी प्रत्याशी के रूप में वहाँ पर जाने जाएंगे चुकि उनका कोई वहाँ पर कोई ऐसा छेत्र नहीं रहा है वो खरोरा से आते हैं लेकिन कहीं न कहीं अब देखना होगा कि इस पर क्या बयान बाजी कॉंग्रेस नेताव के आती है क्योंकि इससे पहले हम जो एक आपके पास आएंगे इस वक्त नरेश मिश्रा हमारे से होगी इस वक्त जिगदलपूर से लाइव जूट चुके हैं नरेश क्योंकि पहली च्रण में बस्तर में चुनाओ होने हैं यहां पर प्रत्याश्यों की घोष्णा अब यहां पर कॉंग्रेस ने कर दिये दीपाक ब लगता है हमारा संपर्ट नरेश से नहीं उपार है सोरब आप बताईए सूची के बारे में क्योंकि पहले चरण में चुनाओ होने उनमें अब प्रत्याश्यों की घोष्णा हो चुकिए किस तरीके का मुकाबला बीजेपी और कॉंग्रेस में देखने को मिल सकता और प्रत मंत्रियों का नाम नहीं काटा जाएगा मंत्रियों के एक भी नाम नहीं कटे सभी मंत्रियों को यतावत दिया गया है केवल गुरुरुद्र कुमार जो अईवारा से थे उनको नवागर दिया गया है मुख्यमंत्री और डिप्टी सीम्टी सीदे को भी उनके जगा से दी ग गई है और भोलाराम साहू भी काफी समय थे और खुज जो छनी साहू थी वो आपको याद होगा कि इनके खेमे के बताया जाता था टीए सीधे के खेमे के बताया जाता था जब एक समय आया था तब वो कहीं न कहीं सीधे तोर पर कहती थी कि मैं सीधे खेमे का हूँ और कहीं कहीं उनको टिकेट नहीं मिल पाई है हाला कि ये कहा जाता है कि अंतिम वक्त तक इस नाम को लेकर सीशी में काफी चर्चा होई थी मुख्यमंत्री बुपेज बगेल की ओर से कहा गया कि भोला राम साउ को टिकेट दिया जाए वहीं दूसरी ओर चन्वी साउ को लेकर सीधे को ये दोराय नाम रखा गया था लेकिन फाइनली जो है इनका नाम आया इसी तरीके से जो साभीत्री मंडावी है उनको इस सवरा बादी बाद करें अब सुलेंगे फिलाल हमारे समवादाता नरेश हमारे साथ एक बाद फिर जोट चुके संपर्ख हमारा हो चुक है नरेश आपसे भी जानना चाहते है जब बीजेपी न अपनी पहली सुची जारी की थी उस समय हमने देखा था कि पूरी तरीके से आंकलन किये जा रहे थे कि पार्टी कहाँ पे मजबूत और कहाँ पे कमज़ोर इस बार अगर कॉंग्रेस की बात करें तो क्या अंकलन कर सकने इस बार नरेश सुनपार ने आप हमें तो लेक बात से संपर्ख करने की कोशिश करेंगे स्वरब आपके पास एक बर फिर चलते हैं स्वरब क्या जानकाई देते विसार से बताई आप गर फिर बिल्कुल देखे मैं वही जानकारी दे रहा था कि लगातार जो कॉंग्रेस के कयास लगाया जा रहे थे और वही सूची लगबख फाइनल होई है और उसी को मैं बता रहा था कि किस तरीके से कॉंग्रेस ने एक एक नामों पर काफी एकसरसाइस किया है और ये बाद भी आ रही थी कि जो गुरुरुद्र कुमार है उनको अईवारा से नवागर दिया जा लेकिन काफी उसके बाद उनको टिकेट दी गई है नवागर और नवागर में जो है पहले सही कॉंग्रेसी बैठे है कई जगा आप देखेगा कि जो जो नए नाम आए है या जिनके टिकेट कटी है वो जो है कही ना कही अब विरोध प्रदर्शन करेंगे कि उनको टिकेट मिलनी चाहिए और जैसे मैं दो-तीन नाम बता रहा हूँ एक गिरिस द्यमांगन है राजनान गाउसे जिनको टिकेट दे गई है नवागर से गुरुनुद्र कुमार तो ह हो सकता है कि इनका विरोध हो क्योंकि दोनों बाहरी के नाम पर जो उन पर मुहर लगेगी और निशीत रूप से जब पहले ही जब नवागर को लेकर चर्चा हो रही थी तो अभी कॉंग्रेस के तमाम जो दावेदार है वो भी जो है यहां के वरिश नेताओं से मुलाकात क आया है तो ऐसे में आप देखेगा कि बहुत जल्ड जो है कॉंग्रेस की जो यह टिकेट है कुछ कुछ सीटों को लेकर चीक है उस पर यह स्थिती देखनें को मिलेगी लेकिन इस पर खास बात यह है कि लगबख चार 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 आप बिंदुवार आकलन करें सीट के गयते कुछ तो क्योंकि बागी होकर बीजेपी में चले गयते तो इस तरीके से इस पूरे इसको लिस्ट को कैसे मैनेज किया कॉंग्रेस ने और क्या यह 2018 में जो प्रित्याशिये जिन लोंने बैतर प्रदर्शन किया क्या उनको प्रात्मिकता है आप बिलकुल देखिए वही सूची जो है अधिकतर नाम वही नाम जो यहाँ पर है सूची में नज़र आ रहे हैं कमल्नात के विनिट के सूला मंतृ यहां पर पूरी सूची में नज़र आ रहे हैं इसके साथ में जो पूर मंतरी हैं उनको भी हाँ पर टिकेट दिया गया है। इसके साथ में जो पर टिकेट दिया गया है। इसके साथ में जो पर टिकेट दिया गया है। इसके साथ में जो पर टिकेट दिया गया है। लेकिन इसके नरेश हमारे से होगी है, इसके जगदलपूर से लाइब जुड़े। नरेश बस्तर में पहले चरण के चुनाओं है, यहाँ पर मुकाबला काफी रोचा कोने जा रहा है। पुरा फोकस इस दोरान बिजेपी ने बस्तर में रखा है, क्योंकि यह माना जाता है कि बस्तर से जीत का रासा खुलता है। अगर प्रत्याशों की बात करें तो वो पुराने बड़े प्रत्याशों को घोशित कर दिये हैं आपर कॉंगरिस ले। जी यहाँ देखिए बिलकुल चार फीटे हैं जहाँ पर नाम बदलने की बात चल रहे थी, वहाँ यह नाम बदले भी गए हैं। है यहां पर पहले ही चल रहा था कि यहां जो चेहरा है वो बडला जा सक Satya यह जो बागी कि दावेदार है वो अलगला खेमहों काफी 3 हे लेकिन अगर आप देक हैं तो परिवर्तन कंग्रिस ने भी किया अंधिप किता है 2018 में बहतर प्रदर्शन के बावजूद भी साउधानी कॉंग्रेस की तरफ ते बढ़ती गई है इसमें विशेश तौर पर शुपाल सोरी जो की एक बड़ा आदिवासी चेहरा थे डांकेर में उनका ये चल भी रही थे कि उनकी टिकेट शायद काटी जा सकती है कोट में भी जो दीपक बैज है लगतार जीत रहे हैं वो चुनाओं इसलिए उनको मौका दिया गया है क्योंकि वो प्रदेश रद्यक्ष भी हो गए थे और जब उन्होंने अपने दावेदारी प्रस्तुत की और प्रदेश रद्यक्ष होने का उनको फायदा भी मिला भूत कदावर नेता के दौर पर उनकी चवी लगतार बढ़ते रही कॉंग्रेस के भीतर तो उन्हें यहां पर पार्टी ने मौका दिया है दंते वाड़ा कॉंग्रेस के लिए परिशानी का सबब रहा है हमेशा ही रहा है क्योंकि परिवार में बहुत से दावेदार परिवार में परिवार की उपर बरुसा करते हुए इस पूरी सुची में से एक मात्र महीला प्रत्याशी को मौका दिया गया है सावत्री मंडावी जो कि लगातार सक्री भी रही और एक तरह से माना जा रहा है कि भानुप्रतापुर में आने वाले समय में कॉंग्रेस के ल और कौन से बड़े चेरे हैं जो क्या पहले चुनाव में पर वोटिंग होनी है लेकिन 14 संभाग की बात करें जो संभाग की 14 सीटे हैं उनको बात करें तो कई ऐसे नाम है जहां पर संशे को इस्तिती है यही कारण है कि बाकी नामों की घोशना नहीं की गई है। प्रत्याशियों का चैन होगा और उसके बाद जो कॉंग्रेस के प्रत्याशियों हैं वो चुनावी मैदान में होगी। यानि उनके इस्तिती उस लाइक नहीं है कि वो चुनावी मैदान पे जाएं और जीत दर्द करतकें। ऐसे में लगतार कवायद जारी है लेकिन इस बीच जो सूची आई है उसमें दो नाम तैय कर लिए गये हैं टिया सिंग्देव और अमर जीत भगत जो दोनों बड़े नेता हैं दोनों मंत्री हैं वो अब चुनावी मैदान में होंगे और अब एक तरह से कवायद शुरू ह हो जाएगे कि बाकी सीटों पर आखिर कॉंग्रेस कब अपने प्रत्यास्यों की गोश ना कर पाती हैं बिल्कुल चुकी बस्तर की बात हो रही थी इसलिए उसके बाद तुरंस तुरूजा की बात हुई इसलिए अभिशेक तुल्टी वर्ष यह बात मैंने कह दी कि सत्तरा पहले चरड़ में चुनाओंगे सत्तरा को होंगे दूसरे चरड़ में यहाँ पर चुनाओ लेकिन दो बड़े चेरे यहाँ पर चुके टी एस से देओ भी हैं और साथ ही आप अतारे अमरजीत भगत का भी नाम तैवा इसलिए अब चुकी यहाँ पर नाम तैव चुके इस लिए चर्चा में आई अब रुक करेंगे एक बार फिर से मद्विदेश का जाती समीकरण के हम बात करें ते दुश्यनत यहाँ पर किन-किन जाती समीकरण का ख्याल यहाँ पर रखा गया है इस सूची में अब बिल्कुल देखी एस सी और एस टी के जो विधायक जहाँ पर टिकेट दिये जाने थे या फिर यह कहें कि जो सिटिंग एमेले थे उनको एक बार फिर से यहाँ पर उम्मीदबार बनाया है लेकिन अगर बात की जाए जाबुआ की सीट की तो वहाँ पर पूर्व यहाँ पर टिकेट दिया गया है अगर सिवनी से बात करें तो सिवनी से भी अलग-अलग जो सिंधी समाज से आने वाले आनंद पंजवानी को यहाँ पर टिकेट दिया गया है इसके साथ ही तमाम सारी जो जातिया हैं चाहे हम सेडिल कास की बात करें सेडिल ट्राइप्स की बात करें तो हर एक उम्मीदवार को यहां पर उसके जाती के आधार पर समीकरण को देखते हुए यहां पर टिकट दिया गया है और बहुत सारे ऐसे नाम हैं जिन पर अगर चर्चा करें तो उसके साथ में यूबाओं का विसेज ध्यान रखा गया है, महिलाओं का यहाँ पर इस सूची में विसेज ध्यान रखा गया है, जातिकत सभी करणों की बात करें तो उनका यहाँ पर ध्यान रखा गया है, सेडूल कास्ट की सीटें हैं, सेडूल कास्ट की सीटों पर इस पर विसेज ध्यान हैं लेकिन हार गए थे लेकिन कई चेहरे ऐसे भी हैं जो पहली बार चुनाओ लड़ेंगे जिस तरीके से अभी जी शाह की बात करें तो अभी जी शाह जो है सेडिल्ट ट्राइब से आते हैं और मद्धप्रदेश के जो वन मंत्री है विजय शाह उनके भतीजे हैं उनके पिवार के जो लोगों को टिकेट ना देकर अब नई पीडी के लोगों को यहां पर टिकेट दिया गया है तो उससे ये भी कॉंग्रिस ने वताने का प्रयास किया है कि यूवाओं का भी सूची में विसीज ध्यान रखा गया है मैलाओं का भी इस सूची में विसीज ध्या से यह रहा है कि 144 नाम जो जारी किये गहें उन 144 नामों में सभी जाती वर्ग और सभी जो अलग अलग वर्ग हैं चाहिए युवाओं की बात करें या महिलाओं की या फिर senior leader की तो तमाम सारे वर्गों का भी दियान यहां पर रखा है कॉंग्रेस ने और 144 का जारी की है दूसर से एक सूची जारी करेंगे और दोनों ही सूची के माद्यम से 230 उम्मीदबार जारी करेंगे लेकिन जब यह सूची जारी हुई तो उसमें यह देखा गया है कि कमलनाथ का नाम भी इस सूची में शामिल किया गया है छिदवारा से कमलनाथ जो हैं वो चुनाओं और उसके साथ में अगर पूर्मंत्रियों की बात करें तो 16 महिलाओं को यहां पर टिकेट दिया गया है युवाओं की बात करें तो युवा कॉंग्रेस से भी यहां पर जो कोटा मांगा गया था उस कोटे की भरपाई यहां पर पूरी करने की कोशिश की गई है साथी साथ स्ट एस्ट वर्ग की बात करें तो स्ट एस्ट वर्ग से आने वाले चाहे पूर्बंत्री हों चाहे सिटिंग एमले हों उन तमाम सारे लोगों को यहाँ पर कॉंग्रिस न उम्मीदबार बनाया है ताकि कहीं न कहीं चुनाओं से एन पहले कॉंग्रिस को डेमेज कंट्रोल ज कि ज्यादा डेमेज की स्थिति ना बने ऐसी सूची जो है समतुल जारी की जाए और समीकरन तमाम सारे जो हैं वो उसमें शामिल की जाए नरेश अगर बात करें बीजेपी की पहले लिस्ट की तो दिन शेत्रों में बड़े नामों को बीजेपी ने उतारा था वहां पे कॉ कि अगरेश की सूची में किन प्रित्याशों को जगा मिली है नरेश आप सुन पा रहे हैं आप में महेश गागरा देख लिए या जी केदार कशप हैं महेश गागरा हैं लता हुसेंडी हैं इन सभी के मुकाबले वो 2018 में जो लोग चुनावी मैदान में थे वे ही लोग चुनावी मुकाबले में होंगे और क्योंकि अगर आप देखें तो अगर वीजापूर की बात दोनों ही जगा पर काफी जीत का अंतर कम रहा है तो ये मुकाबला इस बार भी रोचक होने जा रहा है और जिस तरह से भारती जनता पार्टी ने अपनी सूची में ये तैकिया कि कुछ पुराने चेहरों को भी फिर से बराबरी से मौका दिया जाएगा उसके लिहाद से ल पर पहली बार जरूर जीतने हैं लेकिन बागी दो जगह पर जो कॉंग्रिस के प्रत्याशी है वो दो दो टर्म अपना लगबग इस चुनाव के साथ पूरा कर चुके हैं और इस बार वे तीसरे टर्म के लिए इलक्ट होने के लिए चुनावी मैदान में हैं तो इस तरह क जो सर्वे में यह बात है कि हो सकता इस्थानी जनीता नहें चहरों को या पुराने भारती जनता पार्टी के चहरों को मौक़ा दे इसके बीच में भारती जनता पार्टी एक experience लेए इसवादे से उन्होंने अपने पुराने कर दावर Ryan Qad आदिवासी चेहरों के तौर पर या आदिवासियों के लिए नई पॉलिटिक्स के एंगल पर कोई खास स्पेस नहीं था जिसकी वज़े से मजबूरन उन्हें उन चेहरों को जगा देनी पड़ी और इस मामले में अगर देखें तो 2018 के जो नतीजे रहे खास तौर पर 12-12 वि समाज के इस तरफ जो राज्य सरकार के जरिये जो मुद्वे आये जिसकी वज़े से आदिवासी समाज की नाराजगी थी उनके जो प्रतिनिती चेहरे बने और संगटन में इस थानी इस तरफ पर जिनकी समस्य थी आपसे गुड़बाजी जिनकी वज़े से बढ़नी के दाविदार वहाँ वैसे है नहीं चित्र कोट में परदेश रद्यक्ष वर्तमान दीपक बैच के लिए ये इस दिती थी कि वहाँ पर चेहरे थे पिछली बार राजमन में जाब वहाँ से जीते थे और इसके अलावा बलराम और ये तीनों लगब एकी उमर के हैं और एक सा बने रही है और तमाम रिपोर्टर से भी एम के ने बने रही है आप मने सद लेगनी सुख की बड़ी ख़बर आपको बता दे मद्विदेश और चतिस गड़ में कॉंग्रेस टे अपनी लिस्ट जारी कर दिये है दीपक बैच को चित्र कोट से चिकिट दिये गए सुख की पहली सुखी जारी हो चुक्किया है मद्विदेश और चतिस गड़ के लिहाज से प्रत्याशियों की गोश्टा कॉंग्रेस ने कर दिये आज आजए नौरात्री के पहले दिन गोश्टा की बात कॉंग्रेस ने कही थी सीतापूर से अमर्जीत भगत को उमीदवार कॉंग् कॉंग्रेस ने अपनों प्रत्याशी बनाया है तो दीपक बैज सांसद और हैं और मैदान में चुनावी मैदान में चंदन कश्य अप नराणपूर से उमीदवार है यानि पहले चुरण में जहां पर वोटिंग होनी है वहां की हम जानकारी आप तक पहुँचा रहे चुत के सिटिंग एमेले के चुकिट कार्ट दे गए दो ऐसी सीटों पर कॉंग्रेस के प्रत्याश्यों का एलान हुआ है और कॉंग्रेस ने च्छे वरतमान विधायकों की ट्रिकिट कार्ट दिये जैसकी ये दावा किया जा रहा था कॉंग्रेस के और से बार बार का जा जा रह इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। इसके लावा 10 और नाम है इसे घुशित कर दिया है। आपको बता दे मद्विदेश और 36 गड़ में कॉंग्रेस प्रत्याशों की सूची जारी होने के बाद ही अब सियासत तेजी से बढ़ी है क्योंकि अब चुनाओ नस्दीक हैं। पहला नाम दीपक बैज, दूसरा नाम विक्रम मंडावी बीजापूर से ने मौका दिया है कॉंग्रेस ने। बुपेश बगेल पाटन से और टीए सिदेव अंबिकापूर से अपनी परंपरगत सीट से तमाम बढ़े नेता चुनाओ लड़ेंगे। अमरजीत बगत सीतापूर से प्रत्याशियों के कॉंग्रेस के पूर मंत्री और बहुत बड़ा चेहरा सरगुजा का दामरतर और एक बार फिर से अपनी सीट से ही चुनाओ लड़ेंगे। तो कॉंग्रेस प्रत्याशियों की पहली लिस्ट जारियोंने के साथ हम आपको नाम भी बता रहें। इंदर शा, मंडावी, मानपूर, मोहला से कॉंग्रेस के प्रत्याशियों होंगे। मौहमद अकबर कवरधा से जो कि अपनी पहली जिस सीट पर जी चुके हैं और डोंगर गाउं से दलेशर साहू चुनाओ की मैदान पर होंगे। तो इस तरीके से कॉंग्रेस की सूजी हम आपको बता रहें बहुन मरकाम कॉंटा गाउं से जहां से वो पिछली बार भी जीते थे। लता उसेंडिक उन्हों ने दो बार इस सीट से आराया कवासी लखमा कॉंटा से उनकी परमपरा का सीट से ही चुनाओ लड़ेंगे। संतराम निताम केशकाल से चुनाओ मैदान में होंगे, कॉंग्रेस के प्रत्याशी होंगे, इस तरी रचंदन का शेप नरानपूर से चुनाओ मैदान पर होंगे। अरे जो ये सूची जा रही हुए कॉंग्रेस की, कितनी संतुलीत नजरा रही, कितनी क्या यहां पर डेमेज कंट्रोल की भी संभावनार अगर होता है, तो कैसे मैनेज करेगी पार्टी। सीटे ऐसी हैं, यानि कि आठ सीटे ऐसी हैं, जहां पर होल्ड किया गया है, और ऐसी संभवनार व्यक्त की जा रही हैं थी, कि इन सीटों पर कहीं न कहीं पैश फसा हुआ, या फिर बीजेपी से भी कुछ लोग हैं, जो कहा जा सकता है कि जिनके नाम बड़ा तेजी से चल है कि उनको अगर बीजेपी अपने टिकेट नहीं देती है, तो वो यहां से आ सकते हैं, तो ऐसे नामों को लेकर भी शायद उन सीटों पर होल्ड किया गया है, आठ ऐसी सीटे जैसे अगर गौालियर जिले की बात करें तो गौालियर में च्छा विदानसुबा सीटे हैं, लेकिन एक सीट पर होल्ड कर दिया गया है, यानि की गौालियर में च्छा विदानसुबा है, वहां पर होल्ड कर दिया गया है। को लेकर वहां पर होल्ड किया गया इसके साथ ही नेता प्रतिपक्षाय डाक्टर गोविन सिंग उनके भांजे को टिकेट दिया गया यानि कि परिवाल वात का भी बढ़ावा यहां देखने को बिल रहा है उनको महगाओं से प्रत्याशी बनाए गया है तो ऐसे कई नाम है ज जो होल्ड की गई थी काफी लंबे समय से लोगों को इंतजार था कि आने वाली है आने वाली है और जैसे आज नवरात्री का पहला देन हो और अलसुभा यानि कि सुभा की पहली सुभा के साथ ही एक जो कॉंग्रेस के प्रत्याशी थे जो उम्मीद लगा हुए थे उनको एक बड़ी खुशकबरी दी है लेकि सबसे बात यही है कि उपचुनाओं के दौरान जो जीत करा है थे कॉंग्रेस के प्रत्याशी भले ही उनके खिलाब महौल खराब रहा कहा जा रहा है था कि उनकी इस्तिती अच्छी नहीं है पार्टी उनका टिकेट काट सकती है जैसी दवरा विदानसभा की बात करें सुरेश राजे सुरेश राजे को लेकर विरोध भी देखने को बिला था तीन दिन दो दिन पहले हम देखें तो एक वीडियो वाइरल होता जिसमें दिगवेजे सिंग से कुछ लोग कॉंग्रेसी मिलने जाते उनका विरोध करते हैं लेकि लेकिर हाला कि गौहद जो विदानसभा है उस पर थोड़ा सा संचे है उस पर होल्ड किया गया है चली नासिर आपके पास लौटेंगे लगतार अपडेट हम अपने दर्शिकों तक पोचा रहें सौरब हमारे संबादाता एक बास पर हमारे संचे जोटी के हैं सौरब 37 करके अगर बात करे तो 14 ऐसी सीटों पर कॉंग्रेस ने प्रत्याशी गुशित के कौन-कौन से वो नाम है जिन पर नाम तै किये गए है बिल्कुल देखिए सबसे पहले तो यही बता दें कि आइबी सु ट्विंटी फोर ने जिन जिन नामों पर मुहल लगाई थी उन्हीं कोई टिकेट मिली है और दूसरी बात की जिन विधायकों की टिकेट कटी थी टिकेट कटनी है यह हमने बताया था उन विधायकों की टिकेट कट गई है आठ जगों पर जो है आठ नए प्रत्यासी उतारे गए है अर्थात नए विधायकों छोड़ मौका दिया गया है इसी तरीके से आप देखिए कि जो दीपक वैज है उनको भी प्रदेश इसी तरीके से आप देखिए कि जो पूरे मंतरी है उन्हें पूरी टिकेट दे गई है विधानस फ़ाद्यक्स और उपाद्यक्स उन्हें टिकेट दी गई है और सबसे महत्रपूर जो है दो तीन नाम है जिस पर आने वाले समय में आप देखेगा कि जरूर विवाज जैसी इस्थिती रहेगी लेकिन कॉंग्रेस इससे पहले की डेमेज कंट्रोल एक कमिटी जो है वो बनाने जा रही है ताकि ऐसे लोग है ऐसे जो दावेदार है उनको जो सांथ कराए जा सके चुनाओं के वक्त जो हो उनको कोई जो है नुकसान ना हो इसे लेकर निशित रूप से एक बात ये देखा जा रहा है कि कॉंग्रेस ने काफी एकसर साइस किया है इन नामों को लेकर काफी समय से ये देखा गया है कि कॉंग्रेस ने लगबख छे से साथ दोर की बैटक की है उसके बाद फिर स्क्रीनिंग कमीटी की बैटक हुई है और उसके बाद जो है सेंटरल election committee की बैठा खोई और फिर इन नामों को final किया गया है और निश्चित रूप से Congress को लगता है जैसे बार-बार कह रहे थे कि जब तक Congress के Congress विदायकों की टिकेट नहीं काटेगी तब तक Congress की जीत नहीं होगी ये बार-बार कहा जा रहा था और निश्चित रूप से सीवडरिया जो है उनको भी टिकेट दी गई है आरंग से और जैसे ये कहा जा रहा था कि आरंग के अलावा और कहीं से लड़ सकते हैं लेकिन सीवडरिया को ही टिकेट दी गई है और इसी तरीके से मंत्री मुहम्माद अक्बर कमर्दा केवल एक ही मंत्री को अलग विधान सभा दिया गया है अहिवारा की जगा नवागर दिया गया है और वहाँ पर पहले से जो दयाल दास बगेल है उनको टिकेट भाजपा ने दिया है जो काफी समय से वहाँ पर एक टीम है हाला कि 2018 में उनकी हार ह हुई थी गुर्दयाल बंजारे जिनकी टिकेट काटी गई है ममता चंदराकर जिनकी टिकेट काटी गई है इसी तरिके से और सिसुपाल सोरी उनकी टिकेट काटी गई है राजमन बेंजाम उनकी टिकेट काटी गई है अन्तागर से अनुप डाब उनकी टिकेट काटी गई है दंतेवाडा से जो देवती कर्मा है उनके बेटे को जो है छबिन कर्मा को टिकिट दी गई है तो आप देखे कि ऐसे नाम है जिन नामों को लेकर काफी समय से जो है एकसरसाइज चल डी थी और लग रहा था कि कॉंग्रेस जो है इन विदायकों की टिकिट काटेंगी लेकि सबसे प्रत्यासित जो है दो तीन नाम जरूर आ रहे हैं जैसे गिरिस देवांगन को लेकर ही जो है राजनान गाउ से और सिवड़िया के नाम को लेकर भी ताकि सिवड़िया आरंग से उतरेंगे और निश्यू दूप से हम जो है सभी इन नेताउं से बातचीत करने की कॉंग्रेस के वाद भी 30 नामों की सुचि जारी किया है कुछ नाम और जारी कर सकती है और इसके अलाव़ा यह देखा जारह था कि कॉंग्रेस जो पूरी श्रेटी हैं उनको देने ज जारी है कि उनकी जीत होगी और जो 75 प्लस का नारा दिया है वो पार कर पाएंगे या जो है जो बीजेपी ने टिकेट दिया है उसके इसमें फस्त हुए नजर आएंगे ये देखना होगा पाल से बड़ी खबर जहां पर कॉंग्रेस की पहली सूची जारी हो गई है मदवदेश चतिसगर में भी पहली सूची जारी हो गई जिसका सभी कुंतिजार था बड़ी खबर आपको बता रहे हैं लगतार ये जानकारी मिल रही थी और कॉंग्रेस की और से बार-बार ये कहा जा रहा था कि पीतर पक्ष खतम होते ही और सांती नवरात्री के पहले दिन इन नामों की घोश्णा कर दी जाएगी अब मदवदेश में 144 नामों की सूची जारी की गई है बड़ी कबर आपको बता रहे हैं कॉंग्रेस की पहली सूची मदवदेश और 36 गड़ की पहली सूची जारी हो गई है बड़ी खबर आपको बता रहे हैं इस वख की बड़ी खबर मद्वदेश और 36 गड़ में कॉंग्रेस प्रत्याश्यों की पहली सूची जारी कर दी गई है बड़ी खबर आपको बता रहे हैं इस वख की बड़ी खबर मद्वदेश में 144 नामों की सूची जारी हुई है शोपूर से बाबू जनडेल को टिकेट दिया गया है, विजयपूर से राम दिवास रावत को टिकेट दिया गया है दुशियन्थ पराशर हमाने से की फोल लाइन पर जो चुके हैं दुशियन्थ 144 नामों की गोश्टा मतिप्रदेश में हुए ये क्या नाम सामने आए अब तक अब दुशियन्थ पराशर हमाने से कोंग्रेस ने जारी कि अब बड़ी नामों की बात करें तो लाम निवास राबत इसने शामिल के गहें दॉक्तर गुविसी कर चिकिए यहां पर कर लियका घराजर गुर्ण वारजिक का लगातर गुरूद हो ने लिकिन कॉव्रेस ने तुरिस राजिक गुवर्याद में उमीदवार बनाया है इसके बात अगर बात की जाए बाइल की स्कूर्टिंग ब्रहिया को यहाँ पर कॉंगर की अचला उमीदवार इस बात पर से बनाया है जो अगर 18 में भी इस कुछी बोट से उनको आई का सामदा करना परा था परहती में बहुत सारी इल्डाव की बात अगर चरे तो उनका तुमर्टान के पीशी और यह तरीचे से बगर इस कॉंगर के अभी हाली में सामिल राओ या अबगें रूसिंग जो की होगा उनी सी जिसको आप फिर पात करें तो आप च्चामन के बात करें तो यहां पर नश्कमन सिंग यहां पर कॉंगर से वाक्रीचे से करें तो यहां पर नश्कमन से जारी कि और आप तो तो यहां पर नावों पर लगातार चर्चा अस्टिकली में की जा रहे हैं के तो इसा पर निश्कमन पर अди जाएं वर नश्कमन से करें तो यहां पर निश्कमन से जारा कॉवर्ट से ऐखन तो दयाैन coming में जब 9 दिन तक शक्ति की आरतना होती हो उन 9 दिन के शीच में शीच में शीच जारी होगी तो इसके सुझे सुझे तो पर चाही में चाही करें की तो होगी। आजके अगर बात करें तो पूर मंत्री जोजयन सुझा राटवर की सुसुट्र भी उक्तिनाव में शिच्पाइब की यादों से शिच आख गयाएते हैं को यहां पर और तो है वो होगी। वो अपनी तीस से ही तुनाओं ज़ल सकते हैं लिकिन बड़ा मलेरा तेरे इजबार से तेस्थाज़ी रामशीय भार्टी को यहापर पॉंगे तुनाओं करना है जिनको तहीं के तहीं कर्दूम सिंगी भी सिकस्थ का सामना करना पड़ाता हूं जो हजनार उलीस के चुनाओं कि फिर गाते हैं जाए पर विदाया है की तो इनको ने को है तुनाओं के भी लाट को लिकिकार दोगी से ऊंदाओं लिकिंदार नाको व्यूंगे तरफे सिसग्सिक्राइब करते हैं वे इस तो बात करें कल्पना भर्मां की बात करें हमारे दर्शकों को अपडेट कर रहे थे सब्सक्राइब में और मद्वदेश में कॉंग्रेस प्रत्याश्यों की पहली सूची जारी हो गई है विदान सब चुनाओ से जोड़ी बड़ी ख़बर आपको बतारे हैं बीजेपी ने पहले ही अपनी प्रत्याश्यों के गोश्णना कर रखी लेकिन अब कॉंग्रेस ने अपने प्रत्याश्यों की सूची जारी की है आपको बता दे मद्वेदेश में 144 नामों की सूची जारी हुई है 34 गड़ में 30 नामों की सूची जारी हुई है तो टीए सीदेव का पूर्स टिकेट दिया गया है वहीं अप दुनों जगह की टिकेटें किसको किसको मिली है आपको बता रहे है लगतार हम अपडेट बता रहे हैं आपको कि विदान समय चुनाओ से लिए बड़ी ख़बर आपको बता रहे है कॉंग्रेस से प्सूची जारी कि है सौरब परियार हमारे सुची जारी है सौरब तीस नाम जिस पर तै हो चुका है कौन को चुनाओ लड़ने वाले कौन कौन से वो बड़े नाम है स्रीव डारिया अरंग से लेकिन गुरुरुरुद्र कुमार को नवागर सी दिया गया जो सबसे पहले आईदिसी 24 में जो है दिखाया था कि मंत्री रुद्र कुमार को जो है नवागर की ही टिकिट दी जाएगी और अईवारा वो चोड़ दी है और ये उसके बाद आप देखे कि रमींद चौबे को सालिया से सामेदर साओ को जुर ग्रामीर से पंडेरिया से सौरब याँ पर आपको रोकिए कि स्वक्षे जो मत्रदेश में भी जो प्रत्याश्यों के नाम गोशित हुए हम लिस्ट दिखाने सूची है देखें आप यह वो नाम है जो कि गोशित कियाulator को कॉंग्रस ने कर दिया मत्रदेश में वहीं 30 नाम चत्तिस गड़ में लिस्त दिखने वह सी सूची कि यह इसमें 1444 नाम आप देख सकते हैं ने 1444 नामों को फाइनल कर दिया है मद्धिपदेश ने यानि सभी को इंतजार था और आज नौरात्री को पहला दिने बार बार ये कॉंग्रेस कह रही थी लेकि नौरात्री के पहले दिन हम शुमूर्थ पर इन नामों की घोशना करेंगे 144 नाम मद्धिपदेश में और 30 नाम 36 गड़ में घोशित कर देगें चलिए जादा जानकारी के साथ हमारे दो सभी के सवक्त हमारे साथ लाइफ जुड़े हैं मद्धिपदेश से दुशियंत और राइपुर से सौरा विस्वक्त हमारे साथ लाइफ जुड़े सीरे रूख करेंगे दुश्यंत का दुश्यंत 144 नामों के अगर बात करें तो कौन-कौन से ऐसे नाम है जिस पर लग सकता है कि डेमेज हो और इस डेमेज को कंट्रोल करने के लिए कौंग्रेस को मशक्कत भी करनी पड़े बड़े नाम कौन-कौन से इस सूची में दुश्यंत चोकाने वाला नाम ये है कि सिवराज सिंग चोहान जो की मद्रदेश के मुख्य मंत्री है उनकी सीट से यहाँ पर कोई बड़ा चेहरा उतारने की बात यहाँ पर कौंग्रेस करती हुई नजार आ रही थी से लिए यात्राइं भी निकाल रही थे और तमाम सारे जन जागरण कारिक्रम भी चला रहे थे कौंग्रेस के माद्यम से तो ऐसे में कहीं ने कहीं कोंग्रेस ने एक ऐसा चेहरा उता रहा है जो युवा है कि एक एक्सपेरिमेंट भी हो सकता है और जिस तरीके से अगर और भी नामों की बात करें तो बैतूल से सुखदे पासे को यहाँ पर टिकेट दिया गया है चिंदवाडा से खुद कमलनात का नाम भी सूची में सामिल है तो यह जरू कहा लेंगे फिलाल 36 कर की बात करते हैं क् सूची यह भी समझना चाहते हैं आपसे बिल्कुल देखिए सबसे पहले तो जो तीस नाम गोसित किये गया है उसमें 6 कॉंग्रेस विदायकों की टिकेट कड़ गई है सबसे बड़ी खबर यही है और जो आई बीसी 24 ने बड़ी प्रमुकता से दिखाया था जी कॉंग्रे अभर दिया गया है लेकिन सबसे महत्पूर् नाम आप देखें कि गिरिस देवांगन गघ humans sj aге से उतार गया है यह और आपको याद हो मित्र है उनको ये टिकेट दी गई है पिछले समय जो है प्रभारी महामंत्री भी रह चुके हैं तो एक ये बड़ा नाम दिया गया है सबसे पहले और बता दे कि पंडरिया से जो है ममत्या चंद्राकर जो विदायक है उनकी टिकेट जो है काड़ दी गई है नीलू स्वामी बघेल को उतारा गया है ये पूरी तरीके से फ्रेस केंडिडेट हैं इसी तरीके से जो हमने और बताया था कि खुच्जी में जो है जो चंद्री साहू था उनका नाम काड़ दिया गया है और उनके जगा भोला राम साहू जो पूरविदायक भी रह चुके हैं और जो है जगा दी गई है अनतागर के जो विदायक हैं उनको उनकी टिकेट काड़ दी गई है इसी तरीके से जो एक और नाम हम जो पहले से बता रहे थे कांकेर से सिसुपाल सोरी की टिकेट जो है काड़ दी गई है और संकर धुरवक को जो है ये नाम सामिल किये गया है उनक जगह दी गई है तो यह अन्द्यकर से अनुपनाक थे जिनको रूप सिंग को उतारा गया है अनुपनाक की टिकेट कट गई है तो आप देखे हैं चार महिला है उसमें कौन-कौन से वो बता दिता हूँ मैं आपको सबसे पहले जो है नाम है डॉंडी लोहारा से जो मंतरी अनीला भेडिया है उनको उतारा गया है खैरागाडी यह सोधा जो वर्मा है उनको उतारा गया है जो विक्रम जो सिंग है उनके पोजिशन में रहेंगे और आपको याद होगा कि पिछले दिनों जब देवरत सिंग का निधान हुआ था उसके बाद उप्चुना में वो जीती थी और उनके कयास पूरी लगाए जा रहे थे कि यह सोधा वर्मा को टिकिट मिलेगी चुकी वो जो है लोदी समास से आते है और वो टिकिट उने मिल गई है तो यह दूसरा नाम है तिसरा नाम इसी तरीके से डोंगरगर से हरसीता स्वामी जो बगेल है उनको दिया गया है और चौता नाम जो है सावीत्री मंडावी यह भी जो है उपचुना में भानुपरतापूर में उपचुना में जीती थी जो इनके पती है मनोज मंडावी उनके निधन के बाद यह उतरी थी तो यह काफी बैलेंसिंग सीट है और जो IBC 24 ने बड़ी प्रमुक्ता से दिखाया था कि 6 कॉंग्रेस विदायकों की टिकेट कटेगी पहले चरण में और वो कट गए हैं और आप देखें कि बुख्यमंत्री भुपेज बगेल को पाटन से उतारा गया है अमभीकापूर से टी एसी दे ऊसीटापूर से मरी भगाट के पास वार्टेंगे हाँ इस वक्त रूप करेंगे मद्विदेश का मद्विदेश में भी क्या है ऐसे ही डिकलियर किये गए प्रित्याशी जैसे दुश्यांत्माना जारत है जैसे सौरब बता रहें कि कुछ विदायकों के सिटिंग एमेले के टिकेट काटे गए है चुटीस गड़ में क्या मद्विदेश में भी कुछ वैसे हाला आते क्या है या पर भी मैला अरक्षन को ध्यार में रखा गया है मैला उमीदवार कितने है इसमें अभी जो खूशी तो ये सिट में अब बिल्कुल देखी 144 की जो सूची जारी की गई है उसमें ज्यादा तर सिटिंग एमेले को टिकेट यहां पर कॉंग्रिस ने दिया है हाला कि बहुत कम सीटों पर यह देखने में आया है पूरी सूची में कि एकाद टिकेट कहीं काटा गया हो तो लेकिन जिस तरीके से अगर महिलाओं की बात करें तो इस 144 की सूची में 16 महिलाओं को यहां पर फिलाल कॉंग्रिस ने टिकेट दिया है और 16 महिलाओं को टेकेट देकर ये भी बताने का प्रयास कॉंग्रिस की उसी किया गया है कि जो आरक्षन की बात लगातार राजनेतिक गलियारों में गुंचती है और लगातार महिला आरक्षन को लेकर लगातार कयास लगाए जाते हैं उनको यहाँ पर कॉंग्रिस जो है वो भरपाई करती हुई नजर आ रही है कॉंग्रिस जो बात कहती हुई नजर आई थी कि महिलाओं को सम्मान देने का काम भी कॉंग्रिस करती है और लगातार कॉंग्रेस इस बात को बार-बार बोलती हुई पिछले दिनों में राजनेतिक गलियारों में नजर आई है तो उसको यहाँ पर चरितारत भी कॉंग्रेस करती हुई नजर आई इस सूची में सूला महिलाओं को फिलाल टिकेट दिया गया है अगर बोपाल की बात करें तो बोपाल से किवल तीन सीटों पर यहाँ पर टिकेट जो है वो जारी किये गए हैं जिनमें नरेला से मनुष युकला को यहाँ पर उमीदबार यहाँ पर कॉंग्रिस ने बनाया है स्थानिय बिधायक मद्द से मारिफ मसूद को यहाँ पर फिर से कॉंग्रिस ने उमीदबार बनाया है और बीजेपी के दुरुबनारेंड सिंग से उनको सीधी टकर जो है वो मिलने वाली है अगर बात की जाए बेरासिया की तो बेरासिया में एक बार फिर से 2018 की बाती ही जैसरी हरी करंड को यहाँ पर कॉंग्रिस ने अपना उमीदबार बनाया है तो ऐसे में बहुत सारे ऐसे नाम है जिन पर अगर चर्चा की जाए तो खासा जो राजनेतिक अनुभव जो है वो यहाँ पर भी महसूस होगा साथी साथ कमलनाथ से लेकर अगर पू सूची में सामिल हो और उनके तमाम सारे पूर मंत्रियों के नाम भी इसी सूची में सामिल है तो यह जरूर कहा जाए कि कमलनाथ के पूरे केविनेट को यहाँ पर कॉंग्रिस ने टिकेट दिया है और उसके साथ मैं अगर जो सिटिंग MLA की बात करें तो सिटिंग MLA को भी यांपर तमाम सारे जो टिकट है वो यहांपर जारी कि ये गए हैं तो ये जरूर नहीं कहा जा सकता कि जो डैमेज की बात कॉंग्रेस में निकल कर सामने आ रही थी कि ये जरूर कहा जाएगा कि जब टिकेट जारी होंगे तो कई सारे विरूत प्रदर्शन या पर देखने को मिलेंगे वो तो मिलने ही वाले है लेकिन ये जरूर कहा जा सकता है कि जिन उम्मीदों पर जो लोग खरे उत्रे जो लोग चुनाओ जीत कर कॉंग्रेस का पर्चम लहराते नजर आए उनको ए इस तरीके से 144 नामों की अगर पूरी बात करें तो कुछ ऐसे नाम भी है जो 2018 में चुनाओ हार गयते लेकिन बड़े नाम है रामनेबास रावत की बात करें आजे सिंग राहूल की बात करें या फिर कई ऐसे और भी नाम है जिन पर अगर चर्चा की जाए तो वो 2018 में दोड़ा सा समय जरूर लगा दोड़ा सा मंथन जरूर कॉंग्रेस को अधिक करना पड़ा लेकिन जो कॉंग्रेस ने रनीती बनाई थी कि नवरात्री के पहले दिन ही पहली सुची जारी की जाएगी तो वो आज जारी की गई है बिल्कुल दुशंत एक बार फेस सटी सरका रूप करते हैं हमारे समादाता सौरभ हमारे सा जुड़े हुए सौरभ जाती गज़ समय करनों की बात करें तो इस लिहां से सुची को कैसे देख सकते हैं बिल्कुल देखे बिल्कुल सही सवाल है आपका देखे पहले फेस में चार साहूं को जगा दी गई है आप देखे कि ताम रदा साहू है जो बीसी से आते हैं उनको जगा दी गई है इसी तरीके से जो दलेस्वर साहू है और भोला राम साहू है उनको जगा दी गई है आप द उपर प्रत्यासि उतारे गये गये हैं दो सी सीट उस पर नवागाभ से गुरुरुत्र पहले से कह रहे थे कि आम देखें कि जो बस्तर संभाग की 12 Сीटों देने पासे बात करें गया इन विदायकों को टिकिट नहीं दी जाएगी और उन विदायकों को टिकिट नहीं दिया गया है और चीतर कोड से प्रदेश कॉंग्रेस सद्यक्ष दीपक बैज को उतारा गया है क्योंकि पूरे जो 5 यह जो चुना हो रहा है वहाँ के प्रदेश कौंगरेस सद्यक्षों को भी टिकिट दिया गया है जैसे कमल नात को भी मद्द प्रदेश से दिया गया है वैसी दीपंग भैस को भी दिया गया है आप लेकिन सबसे प्रमुक नुजाम जो राजनान गाउसे गिरिस देवांगन जो काफी समय से वहाँ पर सक्री थे और कही न कहीं जैसे करुणा सुकला को बाहर का प्रत्यासी बताय जाता था जब कॉंग्रेस ने 2018 में उता रहा था तो कहीं न कहीं 2023 में भी जब गिरिस बाहरी प्रत्यासी के रूप में वहां पर जाने जाएंगे चुकि उनका कोई वहां पर छेत्र नहीं रहा है वो खरोरा से आते हैं लेकिन कई न कहीं अब देखना होगा कि इस पर क्या बयान बाजी कॉंग्रेस ने ताव के आते हैं क्योंकि इस सवरा बाब के पास आएके इस वक्त नरेश मिश्रा हमारे स्योगी इस वक्त जिगदलपूर से लाइव जूट शुकें नरेश क्योंकि पहली चुनड़ में बस्तर में चुनाओ होने हैं यहाँ पर भी प्रत्याश्यों की घोष्टना अब यहाँ पर कॉंग्रेस ने कर दिये नरेश आपको मेरी आवाज मिल रही है लगता हमारा संपक नरेश से नहीं उपार है आप बताईए इस सूची के बारे में क्योंकि पहले चुनाओ होने हैं उनमें अप प्रत्याश्यों की घोष्टना हो चुकी है किस तरीके का मुकावला बीजेपी और कॉंग्रेस में देखने को मिल सकता है और प्रत्याश्यों के लिए हैसे कितना है में बिल्कुल देखिए जो बात पहले कहा जा रहा था कि मंतरियों का नाम नहीं काटा जाएगा मंतरियों के एक भी नाम नहीं कटे सभी मंतरियों को यथावत दिया गया है केवल गुरुरुद्र कुमार जो अईवारा से थे उनको नवागर दिया गया है मुख्यमंत्री और डिप्टी सीम्टी सीद्यक भी उनके जगह से दी गई है लेकिन आप देखें कि जो सबसे महत्यपूर्ण नाम था कि खुजी से जो महिला विधायक थी उनका नाम कार दिया गया चन्नी साउ का महा से भोला राम साउ को टिकेट दी गई है और भोला राम साउ भी काफी समय थे और खुजी जो चन्नी साउ थी वो आपको याद होगा कि इनके खेमे का बताया जाता था टीए सीदे के खेमे का बताया जाता था जब एक समय आया था तब वो कही न कही सीदे तोर पर कहती कि मैं सीदेव खेमे का हूँ और कहीं न कहीं उनको टिकेट नहीं मिल पाई है हाला कि ये कहा जाता है कि अंतिम वक्त तक इस नाम को लेकर जो है सीजी में काफी चर्चा होई थी मुख्यमंतरी बुपेज बगेल की ओर से कहा गया कि भोला राम साउ को टिकेट दिया जाए वह नरेश आपसे भी जानना चाहते है जब बीजेपी ने पहली सुची जारी की थी उस समय हमने देखा था कि पूरी तरीके से आंकलन किये जा रहे थे कि पार्टी कहा पे मजबूत और कहां पे कमजोर इस बार अगर कॉंग्रेस की बात करें तो क्या आंकलन कर सकते हैं इस बा बिल्कुल देखे मैं वही जानकारी दे रहा था कि लगातार जो कॉंग्रेस के कयास लगाया जा रहे थे और वही सुची लगबक फाइनल हुई है और उसी को मैं बता रहा था कि किस तरीके से कॉंग्रेस ने एक-एक नामों पर काफी एकसरसाइस किया है और ये बात भी आ पहले से ही कॉंग्रेसी बैठे है कई जगा आप देखेगा कि जो जो नए नाम आये है या जिनकी टिकेट कटी है वो जो है कही ना कही अब विरोध प्रदर्शन करेंगे कि उनको टिकेट मिलनी चाहिए और जैसे मैं दो-तीन नाम बता रहा हुँ एक गिरिस द्यमांगन है राजनान गाउ से जिनको टिकेट दे गई है नवागड से गुरुनुद्र कुमार तो हो सकता है कि इनका विरोध हो क्योंकि दोनों बाहरी के नाम पर जो उन पर मुहर लगेगी और निश्य दुरुप से जब पहले ही जब नवागड को लेकर चर्चा हो रही थी तो अभी कॉंग्रेस के तमाम जो दावेदार है वो भी जो है यहां के वरिश्ट नेताओं से मुलाकात किये थे प्रबारी कुमारी सहल्या से मिलने आये थे और जिस तरीके से हेमा देश्मूक जितेन मुदलियार जैसे और अन्य बड़े नेताओं के नाम आ रहे थे वहां भी यह न करें सीटों का लेकिन इस वक्त रूप करेंगे मद्विदेश का दुश्यांत हमारे साथ हमारे से लगातार बने हुए दुश्यांत अगर 2018 के चुनौव की बात करें कॉंग्रेस ने बहतर प्रदर्शन किया था क्या इन सूची में वही सारे प्रत्याश्य हैं जो 2018 में प्र आत्मिकता है आप बिल्कुल देखिए वही सूची जो है वो अधिकतर नाम वही नाम जो यहां पर है सूची में नज़र आ रहे हैं कमलनाथ के विनिट के सूला मंत्री यहां पर यहां पर इस पूरी सूची में नज़र आ रहे हैं इसके साथ में जो पूर मंत्री हैं उनको पर टिकेट दिया गया है साथी साथ टिकेट ऐसे लोगों को दिया गया है जो नून चेहरे हैं अगर डबरा की बात करें तो सुरिस राजेज को टिकेट दिया गया है लाखन यादाओ को वलियर के बितरभार से टिकेट दिया गया है साथी साथ सती सिखरबार जो की बरतमान म प्रभीन पाथक पिछली बार चुनाओ जीत कर आये थे कॉंग्रेस की ओर से तो उनको भी हाँपर टिकेट दिया गया है अगर बात की जाए सागर जिले की तो हर श्यादों को एक बार फिर से टिकेट दिया गया है सुरेन चोदरी 2018 में चुनाओ हार गये थे लेकिन उनको एक उहारे थे और उनको भी यहाँ पर कॉंग्रेस ने चुरहट से एक बार फिर से उम्मीद बार बनाया है तो चेहरे लगभख वही चेहरे 2018 के ज्यादा तर नज़र आ रहे हैं लेकिन अगर कुछ चेहरों की बात करें तो कुछ चेहरे यहाँ पर नहीं भी सामिल किये गए है बुधनी से विक्रम मस्ताल को यहाँ पर टीवी एक्टर हैं उनको यहाँ पर उम्मीद बार कॉंग्रेस ने बनाया है हनुमान का किरदार वो जो रामायन दो में निभाच चुके हैं साथी साथ अफधेश नायक एक बड़ा नाम है दतिया से डॉक्टर नरुत्तम मिसरा उनको यहाँ पर कॉंग्रेस ने उम्मीद बनाया है जिस तरीके से कई सारे ऐसे नाम है अगर उन पर चर्चा की जाए तो बहुत सारे कुछ ऐसे नाम जरूर निकल कर सामने आएंगे जो बहुत कम समय में ही कॉंग्रेस का टेकेट पा गए है क्योंकि पहले वो कॉंग्रेस में नहीं थे और कॉंग्रेस की बहुत सामिल हुए तो उसके बाद एक बार फिर इस तरीकेट वित्रण में लेकिन इस वक्त नरेश हमारे से होगी इस वक्त जगदलपूर से लाइब जुड़े नरेश बस्तर में पहले चरण के चुनाओ है यहाँ पर मुकाबला काफी रो पुश्चित कर दिया आपर कॉंगरेस के बिलकुल चार जो चार तीटें जहां पर नाम बदलने की बाद चल रहे थी वहाँ यह नाम बदले भी गया हैं और गयारा बारा में से गयारा सीटों पर तो नाम सामने आ चुके हैं जग्तलपूर एक पातर सीट है यह बस्तर की ब पी नामाना बागी है लेकिन अगर आप देखें तो परिवर्तन कॉंग्रिस ने भी किया है रड़नीती किता है 2018 में वहतर प्रदर्शन के बहुद भी साउधानी कॉंग्रिस की तरफ तो बढ़ती गई है इसमें विशेश तौर पर शिशुपाल सोरी जो की एक बड़ा आदि पर भी एक नए चेहरे को मौका मिला है चित्रकोट में भी जो दीपक बैज है लगतार जीपते रहे हैं वो चुनाओं इसलिए उनको मौका दिया गया है क्योंकि वो प्रदेश अध्यक्ष भे हो गए थे और जब उन्होंने अपने दावेदारी प्रस्तुत की तो खास बा चुनाओं में लगतार अभी जित रहे हैं मजबूत का दावर नेता के दौर पर उनकी चवी लगतार बढ़ते रहे ये कॉंग्रेस के भीतर तो उन्हें यहां पर पार्टी ने मौका दिया है दंते वाड़ा कॉंग्रेस के लिए परिशानी का सबब रहा है हमेशा ही रहा ह इसलिए लगतार जो बागी रहे उनको मौका दिया गया है चाविंद्र कर्मा को जिने बार बार समझाईश दी जा रहे थी और एगली बार लड़ने के लिए कहा जा रहा है तो उनको मौका मिला है लेकिन सबसे जो मुझे लगता है कि जहां पर सबसे ज़्यादा लोगों क शंका थी जहां पर फिर से एक बार मंडावी परिवार की उपर बरुसा करते हुए इस पूरी सुची में से एक मात्र महीला प्रत्याशी को मौका दिया गया है सावत्री मंडावी जो कि लगतार सक्री भी रही और एक तरह से माना जा रहा है कि भानुपरतापुर में आने वाले समय में कॉंग्रेस के लिए वो एक बड़ा चेहरा उतर बस्तर से हो सकती है तो पहले चरण में यहां पर सरगुजा में भी चुनाव है अभिशेक हमारे स्वेकी जुड़ चुके हैं अभिशेक यहां पर टी-एस सीदेव के नाम के घोशना के साथ ही और कौन से बड गोशना की गई है इसमें बात करें तो जो दो नामों पर चर्चा हो रही थी दुनों जो मंत्री हैं उनके नामों के घोशना हो गई है अमरजीत भगत सीतापुर से चुनाव लड़ते हैं वो अब चुनावी मैदान के होंगे इसके अलावा टी-एस सिंग देव अंबिगा की गोशना नहीं की गई है कॉंग्रेस ये पूरी स्थिति स्पस्ट करना चाहती है चुकि भाजपा की बात करें तो 14 में से 13 नामों की गोशना भाजपा ने कर दी है और सभी जो प्रत्यासी हैं वो अपनी चुनावी तयारी में जुट चुके हैं ऐसे में काफी समय से ये अब भी सरगुजा संभा की जो बारा सीटे हैं वहाँ पर संसे की स्थिति है और कई बार ये बड़े नेताओं ने कहा है कि कुछ जो विधायक हैं उनके स्थान पर दूसरों चुहरे को मौका दिया जा सकता है ऐसे में जो कॉंग्रेस की कवायत अब भी जारी है और जो टि जो थे जिन विधायकों को डेंजर जोन में रखा गया था यानि उनके स्थिति उस लाइक नहीं है कि वो चुनावी मैदान पे जाए और जीत दर्द करतकें ऐसे में लगतार कवायत जारी है लेकिन इस बीच जो सूची आई है उसमें दो नाम तैकर लिए गये हैं टीय सिं प्लूटी वर्श ये बात मैंने कह दी कि सत्त्रा पहले चरड़ में चुनाओंगे, 17 को होंगे, दूसरे चरड़ में यापर चुनाओंगे, दो बड़े चेरे हैं याँ पर चुकि टीयस से देखो भी है और साथ ही आप अतारे अमरजीत भगत का भी नाम तैवा इसलिए अ अब रुख करेंगे एक बार फिर से मद्विदेश का जाती समीकरण के हम बात करें थे दुश्यनति यहाँ पर किन-किन जाती समीकरण का ख्याल यहाँ पर रखा गया है इस सूची में। मंत्री क्यांतिलाल भुरिया की जगे उनके बेटे डॉक्टर विक्रांद भुरिया जो की यूद कॉंग्रेस के अध्यक्ष भी हैं उनको यहाँ पर टिकेट दिया गया है अगर सिवनी से बात करें तो सिवनी से भी अलग-अलग जो सिंधी समाज से आने वाले आनंद को यहाँ पर टिकेट दिया गया है इसके साथ ही तमाम सारी जो जातिया है चाहे हम सेडिल कास की बात करें सेडिल ट्राइब्स की बात करें तो हर एक उम्बीदवार को यहाँ पर उसके जाती के आधार पर समीकरण को देखते हुए यहाँ पर टिकेट दिया गया है और बह सेडूल कास्ट की जो सीटे हैं उस सेडूल कास्ट की सीटों पर इस तोर इस पर बिसेश ध्यान ये दिया गया है कि अगर जहां पर महिलाओं की आवशक्ता सेडूल कास्ट की है वहां पर महिलाओं को यहां पर टेकेट कॉंग्रिस ने दिया है लेकिन बहुत सारे ऐसे नाम ह जिनको देखा जाए तो वो पहले चुनाओ लड़ चुके हैं लेकिन हार गए थे लेकिन कई चेहरे ऐसे भी हैं जो पहले बार चुनाओ लड़ेंगे जिस तरीके से अभीजी शाह की बात करें तो अभीजी शाह जो है सेड्यूर्ट ट्राइब से आते हैं और मद्य है तो उसे यह भी कोंग्रिस ने वताने का प्रयास कि युवाओं का भी से सुची में मयिलाओं का भी से सुची में विशेज और रखा गया से यह रहा है कि जो 144 नाम जो जारी किये गए हैं उन 144 नामों में सभी जाती वर्ग और सभी जो अलग अलग वर्ग हैं चाहिए युवाओं की बात करें हैं महिलाओं की या फिर सीनियर्स लीडर की तो तमाम सारे वर्गों का भी ध्यान आपर रखा है कॉंग्रेस ने और 144 का जारी की है दूसरी सूची दो से तीन दिन में जरूर जारी हो सकती है क्योंकि कॉंग्रेस ये फिलाल साफ कर चुकी थी कि एक सूची देने के बाद एक दिन या दो दिन का गैप लेने के बाद फिर से एक सूची जारी करेंगे और दोनों ही सूची के मात्यम से 230 उमीदबार जारी करेंगे लेकिन जब ये सूची जारी हुई तो उसमें ये देखा गया है कि कमलनाथ का नाम भी इस सूची में शामिल किया गया है छिदवारा से कमलनाथ जो हैं वो पर जो कोटा मांगा गया था उस कोटे की भरपाई यहां पर पूरी करने की कोशिश की गई है साथ ही साथ स्टी स्टी वर्ग की बात करें तो स्टी स्टी वर्ग से आने वाले चाहे पूर्बंत्रियों चाहे सिटिंग में में लेहो उन तमाम सारे लोगों को यहां पर कॉंग्रिस के ऐन פहले को टेमेज कंट्रोल करने में ही समय खराब हो जाएगा और प्रचार पार्टी के पक्ष में नहीं हो पाएगा तो इस बात को भी कॉंग्रेश ने ध्यान रखा कि ज्यादा डेमेज की स्थिति ना बने ऐसी सूची जो है सम्तुल जारी की जाए और समीकरन तमाम सारे जो है वो उसमें शामिल की जाए वेकुल नरेश अगर बात करें बीजेपी की पहले लिस्ट की तो दिन शेत्रों में बड़े नामों को बीजेपी ने उतारा था वहाँ पे कॉंग्रेस की सूची में किन प्रत्याशों को जगा मिली है नरेश आप सुन पा रहे हैं आप में महेश गागरा देख लीजेए जी केदार कशप हैं महेश गागरा हैं लता हुसेंडी हैं इन सभी के मुकाबले वो 2018 में जो लोग चुनावी मैदान में थे वे ही लोग चुनावी मुकाबले में होंगे और क्योंकि अगर आप देखें तो अगर वीजापूर की बात छोड़ दें तो इन दोनों ही जगा पर काफी जीत का अंतर कम रहा है तो ये मुकाबला इस बार भी रोचक होने जा रहा है और जिस तरह से भारती जनता पार्टी ने अपनी सूची में ये तैकिया कि कुछ प परकाम कह लीजे विक्रम अंडावी कह लीजे या फिर जो किदार कश्यप की सीट पर पहली बार जरूर जीतने हैं लेकिन बाखी दो जगह पर जो कॉंग्रिस के प्रत्याशी है वो दो दो टर्म अपना लगबग चुनाव के साथ पूरा कर चुके हैं और इस बार वे तीस को उतारा है एक भाजपा के पास समस्या ये भी थी कि भाजपा के पास आदिवासी चेहरों के तौर पर या आदिवासियों के लिए नई पॉलिटिक्स के एंगल पर कोई खास स्पेस नहीं था जिसकी वज़े से मजबूरन उन्हें उन चेहरों को जगह देनी पड़ी और इस मामले में अगर देखें तो 2018 के जो नतीजे रहे खास तोर पर 12 की 12 विधान सवा सीटों पर आदिवासी भूटरों ने एक तरफा कॉंग्रेस के तरफ जाने का फैसला किया इस मामले में कॉंग्रेस को बढ़ता और इस वज़े से उसके प्रत्याशी चैन के प्रक्रिया इसमें उसको बहुत ज़ादा दुविदा नहीं थी केवल जो संगटन के इस तरफर समाज के इस तरफर जो राज्य सरकार के जरिये जो मुद्बे आये जिसकी वज़े से आधिवासी समाज की नाराजगी थी उनके जो प्रतिनीती चेहरे बने और संगटन में इस थानी इस तुकि इसलिए महां बदलाओगी बहुत बुन जाइश नहीं दूसरे दावेदार वहां वैसे है नहीं चितर कोट में परदेश अध्यक्ष वर्तमान दीपक बहच के लिए यह इस दिती थी कि वहां पर चेहरे थे पिछली बार राजमन में जाम वहां से जीते थे और इस सब चीजों को छोड़कर दीपक बहच को प्रात्मिकता दे गई 36 गड़ के सूची बतारे है सीतापूर से मर्जित भगत उमीदवार है जो यह सूची देख रहे हैं आप यह सूची जारी हुई है दूर्ग ग्रामिर से तामरदस साहू को कॉंग्रेस ने अपना प्रत्याश्य बनाया है तो दीपक बैज सांसद और हैं और मैदान में चु पक बैज चित्र कोट से उमीदवार कॉंग्रेस ने ने बनाया है और उसके साथ ही तमाम नाम जारी हुए हैं आपको बताते हैं कि 6 विधायकों के सिटिंग एमेले के टिकेट कार्ट दे गए दो ऐससी सीटों पर कॉंग्रेस के प्रत्याश्यों का एलान हुआ है और बबाक किया जा रहा था कॉंग्रेस की बारबर का जा रहा था चार मेला प्रत्याश्यों को भी कॉंग्रेस ने मौका दिया है इस वक्त कि बड़ी Ugh पर आपको बता रहे हैं कॉंग्रेस की सूची जारी हो गए मत्विदेश और चार महिला प्रत्याशियों को कॉंग्रेस ने मौका दिया है इस वक्त की बड़ी खबर 36 गड़ के लिहाद से ये बताने हैं आपको कि किस तरीके से आप पर प्रत्याशियों के गोशना हुई है 30 नाम गोशित के हैं कॉंग्रेस ने 20 वो नाम है जो के 20 सीटों पर जो हाँ पहले चरण में चुनाओ होने इसके लावा 10 और नाम है इसे गोशित कर दिया है कॉंग्रेस ने आपको बता दे दो सीटों पर कॉंग्रेस के प्रत्याशियों का एलान हुआ है 14 सीटों पर भी कॉंग्रेस के प्रत्याशियों गोशित हुए कॉंग्रेस से ने 6 वरतमान विधागों के टिकेट भी काटे हैं जिसमें शिशुपाल सोरी भी है जहां पहले चण में चुनाओं होने तो 4 महिला प्रत्याच्चों को यहां मौका दिया है कॉंग्रेस ने आपको बता दे मद्वदेश और 36 गड़ में कॉंग्रेस प्रत्याच्चों के सूची जारी होने के बाद ही अब सियासत तेजी से बढ़ी है क्योंकि अब चुनाओं नस्दीक हैं पहला नाम दीपक बैज दूसरा नाम मिक्रम मंदावी बीजापूर से ने मौका दिया है कॉंग्रेस ने भुपेश बगेल पाटन से और टीएस सिदेव अंबिकापूर से अपनी परंपरागत सीट से तमाम बढ़े नेता चुनाओं लड़ेंगे अमरजीत बगत सीतापूर से प्रत्याचियों के कॉंग्रेस के पूरु मंत्री और बहुत बड़ा चेरा सरगुजा का दामरदर साहु दुरु का ग्रामिर से वर्दमान में ग्री मंत्री और एक बर फिर से अपनी सीट से ही चुनाओ लड़ेंगे तो कॉंग्रेस प्रत्याचियों की पहली लिस्ट जारी होने के साथ हम आपको नाम भी बता रहें इंदर शाह मंडावी मानपूर मोहला से कॉंग्रेस के प्रत्याचियों होंगे मौहमद अक्बर कवरधा से जो कि अपनी पहली जिस सीट पर जी चुके हैं और डोंगर गाउं से दरेशर साहू चुनाओ की मेदान पर होंगे तो इस तरीके से कॉंग्रेस की सूजी हम आपको बता रहें बहुन मरकाम कॉंडा गाउं से जहां से वो पिछली बार भी जीते थे लताउसेंडी को उन्हों ने दो बार इस सीट से हराया कवासी लखमा कॉंडा से उनकी परंपरा का सीट से ही चुनाओ लड़ेंगे संत्राम निताम केशकाल से चुनाओ मैधान में होंगे कॉंगर्स के प्रत्याशी होंगे इसदर रचंदन का शेप नराणपुर से चुनाओ मैधान पर होंगे तब को बतादे 20 पहले चरण के 20 सीटों पर घुशित करने के साथ दस और दूसरे सीटों पर भी कॉग्रेस से अपने पित्याशी घुशित किये नसिर गौरी हमारे सवगेस कबर पर हमारे साथ लाइब जूड़े नासिर गौल्यर की लिहास से बात करे जो यह सूची जा रही हूँ कितनी संतुलित नजर आ रही कितनी क्या यहां पर डेमिज कंट्रोल की भी संभावनार अगर होता है तो कैसे मेनेज करेगी पार्टी देखिए ग्वालिय चंबर सम्भा की 34 विदा सम्भा सीटों में से 26 सीटों पर कॉंग्रेस के परत्याशियों का एलान कर दिया गया है जिसमें जो सिटिंग विदायक हैं उनके नाम किसी के भी नहीं काटे गया है उनको परत्याशी बनाए गया इसके साथ ही कुछ सीटे ऐसी हैं यानि कि आठ सीटे ऐसी है जहां पर होल्ड किया गया है और ऐसी संभावना व्यक्त की जा रहे हैं थी कि इन सीटों पर कहीं ने कहीं पैश फसा हुआ या फिर बीजेपी से भी कुछ लोग हैं जो कहा जा सकता है कि जिनके नाम बड़ा तेजी से चल रहा है कि उनको एक सीट पर होल्ड कर दिया गया है यानि कि ग्वालियर वदान सुभा है वहां पर होल्ड कर दिया गया है वहां उस सीट से प्रदुमन सिंग तोमर प्रतियाशी थे बीजेपी के प्रतियाशी है लेकिन कॉंग्रेस के प्रतियाशी के तौर पर वहां पर होल्ड किया गया ह लेकि कॉंग्रेस के पास कोई अच्छा विनिंग केंडिगेट नहीं है जिसके कारण शायद उस सीट को होल्ड किया गया ऐसी कई सारी सीटे यानि कि सुभावली सीट की बात करें तो वहाँ पर भी पैश फसा हुआ है वहाँ पर भी बड़ा नामों को लेकर चर्चा चल रही तो ऐसे कई नाम है जहां पर चौकाने वाली चीज़े आई हैं जैसे फूल सिंग बरहिया है उनको फिर दुबारा से पार्टी ने परत्याशी बनाए उनको भांडेर से परत्याशी बनाए एपी सिंग करजी है छेवार के विदायक है उनको पार्टी ने दुबारा से फिर प्रत्याशी थे जो उम्मीद लगाए हुए थे उनको एक बड़ी खुशकबरी दी है लेकिन सबसे बात यही है कि उपचुनाओं के दौरान जो जीत कराये थे कॉंग्रेस के प्रत्याशी भले ही उनके खिलाप महौल खराब रहा कहा जा रहा है था कि उनकी इस्तिती प्रत्याशी उनका टिकेट काट सकती है जैसी डवरा विदानसभा की बात करें सुरेश राजे सुरेश राजे को लेकर विरोध भी देखने को बिलाता तीन दिन दो दिन पहले हम देखें तो एक वीडियो वाइरल होता जिसमें दिगवेजे सिंग से कुछ लोग कॉंग्र दोसर जताय जिन्होंने उप चुराओं के दोरान पार्टी को जीत दिलाने की कोशिश किये लेकिन हाला कि गौहद जो विदानसभा है उस पर थोड़ा सा संचे है उस पर होल्ड किया गया है चलिए नासिर आपके पास लौटेंगी लगतार अपडेट हम आपने दर्शिको गया है बिल्कुल देखिए सबसे पहले तो यहीं बता दें कि आइबी सु ट्वेंटी फोर ने जिन जिन नामों पर मुहल लगाई थी उन्हीं कोई टिकेट मिली है और दूसरी बात की जिन विदायकों की टिकेट कटी थी टिकेट कटनी है यह हमने बताया था उन विदायक कि जो दीपक बैज है उनको भी प्रदेश सद्यक्ष है उनको उतारा गया है आप पांच राज्यों में देखेगा तेलंगाना, राजस्थान, मत्रदेश, शक्तिसगर जाचुना होने वापर प्रदेश सद्यक्षों को टिकेट दी गई है इसी तरीके से आप देखेए कि जो पूरे मंत्री है, मुख्यमंत्री भुपेज बगेल समेत कुल 13 जो मंत्री है उन्हें पूरी टिकेट दे गई है विदान सभाध्यक्ष और उपाध्यक्ष उन्हें टिकेट दी गई है और सबसे महत्रपूर जो है दो तीन नाम है जिस पर आने वाले समय में आप देखे रहेगी लेकिन कॉंग्रेस इससे पहले की डेमेज कंट्रोल एक कमिटी जो है वो बनाने जा रही है ताकि ऐसे लोग है ऐसे जो दावेदार है उनको जो सांथ कराए जा सके चुनाओं के वक्त जो हो उनको कोई जो है नुकसान ना हो इसे लेकर और निशित रूप से एक बात ये देखा जा रहा है कि कॉंग्रेस ने काफी exercise किया है इन नामो को लेकर काफी समय से ये देखा गया है कि कॉंग्रेस ने लगबख छे से साथ दौर की बैटक की है उसके बाद फिर screening committee की बैटक हुई है और उसके बाद जो है central election committee की बैटक होई और फिर इन नामो को final किया है और निश्चित रूप से कॉंग्रेस को लगता है जैसे बार-बार कह रहे थे हैं कि जब तक कॉंग्रेस के कॉंग्रेस की विदायकों की टिकेट नहीं काटेगी तब तक जो है कॉंग्रेस की जीत नहीं होगी ये बार-बार कहा जा रहा था और निश्चित रूफ से सीव डहरिया जो है उनको भी टिकिट दी गई है आरंग से और जैसे ये कहा जा रहा था कि आरंग के अलावा जो है और कहीं से लड़ सकते हैं लेकिन सीव डहरिया को ही टिकिट दी गई है और इसी तरीके से मंतरी मुहमद अकबर कमर जो मंत्री केवल एक ही मंत्री को जो है अलग विधान सभा दिया गया है अहिवारा की जगा नवागर दिया गया है और वहाँ पर पहले से जो दयालदास बगेल है उनको टिकेट दी भाजपा ने दी है जो काफी समय से वहाँ पर एक टीम है हलाकि 2018 में उनकी हार हुई थी चंद्राकर जिनकी टिकेट काटी गई है इसी तरिके से और सिसुपाल सोरी उनकी टिकेट काटी गई है राजमन बेंजाम उनकी टिकेट काटी गई है अन्तागर से अनुप नाब उनकी टिकेट काटी गई है दंतेवाडा से जो देवती कर्मा है उनके बेटे को जो है छब 83 जो है दो-тी नाम जरूर आ रहे हैं जैसे घिरिष देवांगन को लेकर ही जो है राज नांगाँ से और सिव ड़ईया के नाम को लेकर भी ताकि सिव ड़ईया आरंग से उतरेंगे और निश्यू दुरुप से हम जो है सभी नेताओं से बाह्चीत करने की कोशिश करेंगे औ एक बार फिर से बतादों की कॉंग्रेस जो है दूसरी सूची भी जो है आज या कल में जारी कर सकती है ये अभी की एक बार आपको नई ब्रेकिंग बता रहा हूं कि कॉंग्रेस जो है केवल अभी 30 नामों की सूची जारी की है कुछ नाम और जारी जो है कॉंग्रेस कर सकती ह और इसके अलावा जो है ये भी देखा जा रहा था कि कॉंग्रेस जो है और जो नए फ्रेस चेहरे हैं उनको देने जा रही है और जैसे हमने बताया कि था कि 40 जो चेहरे हैं वो नए उतार रही है कॉंग्रेस जो है और अब देखना होगा कि किस तरीके से कॉंग्रेस जो है य या जो है जो बीजेपी ने टिकेट दी है उसके इसमें फस्ते हुए नजर आएंगे ये देखना होगा उपाल से बड़ी खबर जहाँ पर कॉंग्रेस की पहली सूची जारी हो गई है इस सक्की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं लगतार ये जानकारी मिल रही थी और कॉंग्रेस की और से बार-बार ये कहा जा रहा था कि पीतर का पीतर पक्ष खतम होते ही और सांती नवरात्री के पहले दिन इन नामों की गोश्टना कर दी जाएगी अब मद्विदेश में 144 नामों की सूची जारी की गई है बड़ी कबर आपको बताने कॉंग्रेस की पहली सूची मद्विदेश और 36 गड़ की पहली सूची जारी हो गई है बड़ी खबर आपको बता रहे है इस वख की बड़ी खबर मदवदेश और 36 गड़ में कॉंग्रेस प्रत्याश्यों की पहली सूची जारी कर दी गई है तो नौरात्री के पहले दिन की बात यहाँ पर कॉंग्रेस ने कही थी सभी बड़े नेता ये बात कह रहे थे बार बार कि नौरात्री के पहले दिन प्रत्याश्यों की सूची जारी होगी और इस वख की बड़ी खबर आपको बता रहे है इस वख की बड़ी खबर इस नामों की सुची जारी हुई है। पर बढ़ी नामों की बात करें तो राम निवास रावत इतने शामिर के गए जाया है। पर बढ़ी नामों की बात करें तो रावत इतने शामिर के गए जाया है। पर बढ़ी नामों की बात करें तो रावत इतने शामिर के गए जाया है। पर इतने शामिर के गए जाया है। पर इतने शामिर के गए जाया है। पर इतने शामिर के गए जाया है। पूर्व मंत्री यागेंद सिंग गुदेला के यापर टी कंगर से उमीदार कंगर से बनाया है। पर इतने शामिर के गए जाया है। पर इतने शामिर के गए जाया है। क्यों साहर के गाइज गयाएं की रही जाया है। इतने शाम चहते वह ते लहामिर के वह प्रिसे के गए जाया। आदर के द़ी जूरा के गए जाया है। अगर औरब की नामों पर बात की जाये तो फेयर बिदाये के चल्पना बर्मा की बात करें कि बात करें शुष्वाद की बात करें लिज फीजेति की उम्मीदवार है प्रतियाश्यों को प्रतियाश्यों की प्रतियाश्यों की पहली सूची जारी हो गई है विधान सबस्वा चुनाव से जोड़ी बड़ी खबर आपको बतारे है बिजेपी ने पहले ही अपनी प्रतियाश्यों की खोष्णा कर रखे लेकिन अब कॉंग्रेस ने अपने प्रतियाश्यों की सूची जारी की है आपको बता दें मत्रदेश में 144 नामों की सूची जारी हुई है भी इnew ऑम्रीका पुर्से टिकेट दिया गया है सौरब परियार हमारे स्टों के सौरफ़ एंपर जुड़े सौरब तीस नाम जिस पर तैह हो चुका है कौन को चुनाओ लड़ने वाले कौन कौन से वो बड़े नाम है बिल्कुल देखे राउल कुछ देर पहले ही हमने बताया है किस तरीके से कॉंगर्स प्रत्यासियों के लिस्जारी हो सकती है और आज जो 20 सीट प्रत्यासियों के मर्दान होने है उसको लेकर जो है वो 20 प्रत्यासियों के नाम तो हुए है उसके रावाद 10 जो अत्रिक्त है जो मंत्रियों के नाम है उनके नाम है तो सबसे प्रमुग जो बाता है बताओं की देखें मंद्रियों के जो सीट है वो तो सभी है जैसे मुख्यमंद्री पाटन से पीसी देवंदिकापूर से अमरीद्वगा सीटापूर से सीवडारिया आरंग से लेकिन गुरुरुंद्र कुमार को नवागर सीट गया जो सबसे पहले IBC 24 में दिखाया था कि मंद्री रूति कुमार को नवागर की ही टिकित दी जाएगी और अईवारा वो तोड़ दी है और ये उसके बाद आप देखें कि रमिंद्र चौबे को साजिया से सामेदर साओ को दुर ग्रामीर से पंडेरिया से सब्सक्राइब यहाँ पर आपको रोकिंगे स्वक्षे में भी जो प्रत्याशियों के नाम गोशित हुए हम लिस्ट दिखाने सूची है देखे आप ये वो नाम है जो कि गोशित के का 144 नाम मद्री प्रत्याशियों के और उसे गोशित कर दिया गया है क्योंकि लगातार इ देख सकते हैं ने 1444 नामों को फाइनल कर दिया है मद्री प्रत्याश ने यानि सभी को इंतजार था और आज नौरात्तरी को पहला दिन ने बार बार कि कॉंग्रेस कह रही थी कि नौरात्तरी के पहले दिन हम शुब मूर्थ पर इन नामों की घोशना करेंगे 144 नाम मद्र विदेश से दुश्यंत और रायपुर से सौरा विस्वक्त हमारे साथ लाइव जुड़े सीरे रूख करेंगे दुश्यंत का दुश्यंत 144 नामों के अगर बात करें तो कौन-कौन से ऐसे नाम है जिस पर लग सकता है कि डेमेज हो और इस डेमेज को कंट्रोल करने क्लिक कौंग्रेस को मशक्कत भी करनी पड़े बड़े नाम कौन-कौन से सुची में? चोकाने वाला नाम ये है कि सिवराज सिंग चोहान जो की मद्दप्रदेश के मुख्य मंत्री हैं उनकी सीट से यहां पर कोई बड़ा चेहरा उतारने की बात यहां पर कौंग्रेस करती हुई नजार आ रही थी लेकिन इस बार बिक्रम मस्ताल को वहां से टिकेट जो है वो कौंग्रेस ने दिया है जो की जो कहीं न के जो रामानन सागर की दूसरी रामायन है उसमें हनुमान का किरदार ने बाच चुके हैं और लगातार जैसे ही उन्होंने कौंग्रेस का दामन थामा था उसके बाद लगातार वो नर्वदा को बचाने के लिए यात्राएं भी न पर कडी मशक्त और कॉंग्रेस को करनी पड़ सकते हैं और और बी मांगों और भी नामों की बात करें तो बैतूल से सुखदेपासे को यहाँ पर टिकेट दिया गया है चिंदवारा से खुद कमलनात का नाम भी इस सूची में सामिल है तो यह ज़रू कहालिया सकता है दुख करते हैं अगे भी नामों की सूची हम लेंगे और आगे भी जानकारे लेंगे बिल्कुल देखिए सबसे पहले तो जो तीस नाम गोसित किये गया है उस पे छे कॉंग्रेस विदायकों की टिकेट कड़ गई है सबसे बड़ी खबर यही है और जो आईबीसी 24 ने बड़ी परमुकता से दिखाया था कॉंग्रेस की जो पहली लिष्ट जारी होने वाले उस पे 6 कॉंग्रेस विदायकों की टिकेट कड़ गई है और 4 महिला प्रत्यासी को मौका दिया गया है कॉंग्रेस यो 4 विदान सबाय में महिला अमिद्वार दिया गया है लेकिन सबसे महत्वपूर नाम आप देखे कि गिरिश देवांगन को राजनान गाउ से उतारा गया है ये नाम काफी पहले से आ रहा था लेकिन कहीं न कहीं हो सकता है कि ये चुकी ये हैं खरोरा से इसलिए काज आ रहा था कि गिरिश देवांगन को नहीं लडाय जाएगा लेकिन आप देखें कि राजनान गाउसे गिरिश देवांगन को जगाद दी गई है आपको याद होगा कि गिरिश देवांगन जो है अभी एक निगम के अध्याक्ष है और बुख्यमंत्री आया कि उनकी टिकेट जो है काड दी गई है नीलू चंद्रवंसी को टिकेट दी गई है जो पूरवे जीला कॉंग्रेस कवर्दा के अध्यक्ष रह चुके हैं इसी तरीके से जो डुंगरगर से हमने बताया था कि जो भुनेस्वर बगेल है उनकी टिकेट गई है और गया है और उनके जगा भोला रामसाओ जो पूरो विदायक भी रह चुके हैं और सांसत का चुना भी तो है 2019 में लड़े थे उनको एक बार फिर से कॉंग्रेस पार्टी ने टिकेट दिया है उनका भरोसा जताया है इसी तरीके से एक और नाम जो है अंतागर से जो रूप सिं जो है ये नाम सामिल किये गया है उनको जगा दी गई है तो ये अंतागर से अनूप नाक थे जिनको रूप सिंग पोटाई की जगा दी गई है रूप सिंग पोटाई को उतारा गया है अनूप नाक की टिकेट कट गई है तो आप देखिए कि चार महिला है उस पे कौन-कौ पूर्मा को टिकेट मिलेगी चुकि वो जो है लोदी समास से आते हैं और वो टिकेट उने मिल गई है तो ये दूसरा नाम है तिसरा नाम इसी तरीके से डोंगरगर से हरसीता स्वामी जो बगेल है उनको दिया गया है और चोथा नाम जो है सावीतरी मंडावी ये भी जो है उपचुना में भानुकरतापूर में उपचुना में जीती थी जो इनके पती है मनोज मंडावी उनके उनके निधन के बाद यह उत्री थी तो यह काफी बैलेंसिंग सीट है और जो IBC 24 ने बड़ी प्रमुक्ता से दिखाया था कि 6 कॉंग्रेस विधायकों की टिकेट कटेगी पहले चरण में और वो कट गए है और आप देखें कि मुख्यमंत्री भुपेज बगेल को पाटन से उतारा गया है अंभिकापुर से टीसी दे सीटापुर से मरी ठीक आपके पास उटेंगे हाँ इस वक्त रुक करेंगे मद्विदेश का मद्विदेश में अच्छा इसे ही डिकलियर कि गये प्रित्याशी जैसे दुश्य उन्थ माना जा रहा था जैसे स्वहरा बता रहें क कुछ विदायकों के सिटिंग एमेले के टिकेट काटे गया है चुतिस गड़ में क्यामत्विदेश में भी कुछ वैसी हाला आते क्या है यहाँ पर भी मैला अरक्षन को ध्यार में रखा गया है मैला उमीदवार कितने है इसमें अभी जो खूशी तो यह सीट में अब बिल्कुल देखी 144 की जो सूची जारी की गई है उसमें ज्यादा तर सिटिंग एमेले को टिकेट यहाँ पर कॉंग्रिस ने दिया है हाला कि बहुत कम सीटों पर यह देखने में आया है पूरी सूची में के एक आद टिकेट कहीं काटा गया हो तो लेकिन जिस तरीके से अगर महिलाओं की बात करें तो 144 की सूची में 16 महिलाओं को यहाँ पर फिलाल कॉंगरिस ने टिकेट दिया है और 16 महिलाओं को टिकेट दे कर यह भी बताने का प्रयास कंउग्रिस की उससे किया गया है कि जो आरक्षन की बात लगातार राज्नैतिक गलियारों में गुंच बट को बात को बार बार बोलती हुई पिछले दिनों में राजनेतिक गल्यारों में नज़र आई तो उसको यहां पर चरितार्त भी कोंग्रिस करती हुई नज़र आई इस सूची में सूला महिलाओं को फिलाल टिकेट दिया गया है अगर बोपाल की बात करें तो बोपाल से किवल तीन सीटों पर यहाँ पर टिकेट जो है वो जारी किये गए हैं जिनमें नरेला से मनुष युकला को यहाँ पर उमीदबार यहाँ पर कॉंग्रिस ने बनाया है जो लगबग डेर साल से दो साल से पहले से लगातार काम कर रहे और बीजेपी के दुरुबनारेंट सिंग से उनको सीधी टकर जो है वो मिलने वाली है अगर बात की जाए बेरसिया की तो बेरसिया में एक बार फिस से दोहजार अठारा की बाती ही जैसरी हरी करन को यहाँ पर कॉंग्रिस ने अपना उमीदबार बनाया है तो ऐसे में बह तमाम सारे पूर मंत्रियों के नाम भी इसी सूची में सामिल है तो यह जरूर कहा जाए कि कॉमलनाथ के पूरे केविनेट को यहाँ पर कॉंग्रिस ने टिकेट दिया है और उसके साथ मैं अगर जो सिटिंग MLA की बात करें तो सिटिंग MLA को भी यहाँ पर तमाम सारे जो यहाँ पर जारी किये गए हैं तो यह जरूर नहीं कहा जा सकता कि जो डेमेज की बात कॉंग्रिस में निकल कर सामने आ रही थी कि यह जरूर कहा जाएगा कि जब टिकेट जारी होंगे तो कई सारे बिरूत प्रदर्शन यहाँ पर देखने को मिलेंगे वो तो मिलने ही बाल जताया है कि 2023 के अंत में जब यह चुनाओं होंगे विधान सवा तो उनके जो उम्मीदवार है एक बार फिर से वो जीत कर आएंगे और विधान सवा में वो सरकार बनाते हुए नजर आएंगे लेकिन जिस तरीके से 144 नामों की अगर पूरी बात करें तो कुछ ऐसे नाम भी ह लेकिन इस बार चुनाओं जीतने की प्रवाल संभाव ना है तो ऐसे में कॉंग्रिस ने कोई भी कोर कसार 144 की सूची में नहीं छोड़ी है कि किसी प्रकार से कोई भी डेमेज पार्टी को हो सके और यही कारण है कि थोड़ा सा समय जरूर लगा थोड़ा सा मन्थन जरूर क कोंग्रिस को अधिक करना पड़ा लेकिन जो कोंग्रिस ने रणनीदी बनाई थी कि नवरात्री के पहले दिन ही पहली सूची जारी की जाएगी तो वो आज जारी की गई है बिल्कुल दुशन्त एक बार फेश शतिसर का रूप करते हैं हमारे समादाता सौरभ हमारे सा जुड़े हुए सौरभ जाती गर्ट समय करनों की बात करे तो इसलिहां से सूची को कैसे देख सकते हैं बिल्कुल देखें बिल्कुल सही सवाल है आपका देखें फैले फेस में चार साहूं को जगह दी गई है आप देखे कि तामरदस साहू है जो वीसी से आते हैं उनको जगह दी गई यह इसी तरीके से जो दलेश्वर साहू है और भोलाराम साहू है उनको जगह दी गई है आप देखे कि पहले फेस में जो है कुल 30 सीटों पर प्रत्यासी गोसित किये उसमें 14 सीट है अदिवासी सीट उस पर प्रत्यासी उतारे गए हैं दो इसी सीट है उस पर नवागड से गुरुरुद्र कुमार जो पहले युवारा में थे अब नवागड चेंज कर दी हैं और मंत्री सीव डारिया को आरंग से टिकेट दिया गया जो इसी में आते हैं इसी तरीके से कॉंग्रिस ने चार मह दैकों को टिकिट नहीं दी जाएगी और उन्हें दैकों को टिकिट नहीं दिया गया है और चीत्र कोड से प्रदेश कॉंग्रेस सद्यक्ष दीपक बैज को उतारा गया है क्योंकि पूरे जो पांच राज्यों में जो चुना हो रहा है वहां के प्रदेश कॉंग्रेस सद्यक और कहीं न कहीं जैसे करुणा सुकला को बाहर का प्रत्यासी बताया जाता था जब कॉंग्रेस ने 2018 में उता रहा था तो कहीं न कहीं 2023 में भी जब गिरिस देवांगन का नाम आया है तो कहीं न कहीं ये भी बाहरी प्रत्यासी के रूप में वहाँ पर जाने जाएंगे चुकि उनका कोई वहाँ पर कोई ऐसा छेत्र नहीं रहा है वो खरोरा से आते हैं लेकिन कहीं न कहीं अब देखना होगा कि इस पर क्या बयान बाजी कॉंग्रेस नेताव के आती है क्योंकि इससे पहले हम जो एक जूरा बाब के पास आएंगे इस सवक्त नरेश मिश्रा हमारे को मिल सकता है अनरेश आपको मेरी आवाज मिल रहे हैं लगता है हमारा संपर्ट नरेश से नहीं उपार है सोरब आप बताइए इस सूची के बारे में क्योंकि बस्तर क्योंकि पहले चरण में चुनाव हुने उनमें अप प्रत्याश्यों की घोश्टना हो चुकि एक इस त प्रत्याश्यों के लिए असर कितना है में? जो सबसे महत्यपूर्ण नाम था कि खुजी से जो महिला भी धायक थी उनका नाम कार दिया गया चनिसाओ का वहां से भोला राम साओ को टिकिट दी गई है और भोला राम साओ भी काफी समय थे और खुजी जो चनिसाओ थी वो आपको याद होगा कि इनके खेमे के बताया जाता था टीए सीदे को खेमे का बताया जाता था जब एक समय आया था तब वो कहीं न कहीं सीदे तोर पर कहती थी कि मैं सीदे खेमे का हूं और कहीं न कहीं उनको टिकिट नहीं मिल पाई है हाला कि ये कहा जाता है कि अंतिम वक्त तक इस नाम को लेकर जो है सीशी में काफ इसी तरीके से जो साबीतरी मंदावी है उनको यथा वागी भी बाग करेंगे फिलाल हमारे समवाद दाता नरेश हमारे साथ एक बफी जूट चुके संपर्खमार हो चुक है नरेश आपसे भी जाना चाहते हैं जब बीजेपी ने पहली सुची जारी की थी उस समय हमने देख इस संपर्ख करने की कोशिश करेंगे सौरब आपके पास एक बर फिर चलते हैं सौरब क्या जानकाई देते विस्तार से बताई आइब गर फिर बिल्कुल देखे मैं वही जानकारी दे रहा था कि लगातार जो कॉंग्रेस के कयास लगाया जा रहे थे और वही सुची लगबख फाइनल होई है और उसी को मैं बता रहा था कि किस तरीके से कॉंग्रेस ने एक-एक नामों पर काफी एकसरसाइस किया है और ये बात भी आ रही थी कि जो गुरुरुद्र कुमार है उनको अईवारा से नवागर दिया जा लेकिन काफी उसके बाद उनको टिकेट दी गई है नवागर और नवागर में पहले से ही कॉंग्रेसी बैटे है कई जगा आप देखेगा कि जो जो नए नाम आए है या ज इनको टिकेट दे गई है नवागर से गुरुरुद्र कुमार तो हो सकता है कि इनका विरोध हो क्योंकि दोनों बाहरी के नाम पर जो उन पर मुहर लगेगी और निशित रूप से जब पहले ही जब नवागर को लेकर चर्चा हो रही थी तो अभी कॉंग्रेस के तमाम जो नहीं हो पाया तो ऐसे में आप देखेगा कि बहुत जल्ड जो है कॉंग्रेस की जो यह टिकेट है कुछ कुछ सीटों को लेकर तो उस पर यह स्थिती देखने को मिलेगी लेकिन इस पर खास बात यह है कि लगबग चार चार चारे जो है तो आप बिंदुवार आकलन करें स सीटों का लेकिन इस वक्त रूप करेंगे मद्विदेश का दुश्यंत हमारे साथ हमारे स्विक लगातार बने हुए दुश्यंत अगर 2018 के चुनाओं की बात करें कॉंग्रेस ने बहतर प्रदर्शन किया था क्या इन सूची में वही सारे प्रत्याश्य हैं जो 2018 में प्रत् अब बिल्कुल देखिए वही सूची जो है वो अधिकतर नाम वही नाम जो यहां पर है सूची में नजर आ रहे हैं कमलनाथ केविनिट के सूला मंत्री यहां पर इस पूरी सूची में नजर आ रहे हैं इसके साथ में जो पूर मंत्री है उनको भी हां पर टिकेट दिया गय अगर सब्सक्राइब को पंतलों को सबस्क्राइब excited दिया गया है अगर बात की यह आधों को एक वार फिर सटेकेट दिया पन्ना के पवई से मुकिस नायक को कॉंग्रिस ने उम्मीदबार बनाया है, मुकिस नायक 2018 में चुनाओ हार गए थे, आजय सिंग राहुल पूर्वनेता पतिपक्ष हैं लेकिन वो भी 2018 में चुनाओ हारे थे और उनको भी यहाँ पर कॉंग्रिस ने चुरहट से एक बार फि कॉंग्रिस ने बनाया है, हनुमान का किरदार वो जो रामायन दो में निभाच चुके हैं, साथी साथ अफदेश नायक एक बड़ा नाम है, दतिया से, डॉक्टर नरुत्तम मिस्रा मत्रदेश के ग्रह मंत्री हैं, उनके खलाप में यहाँ पर अफदेश नायक को कॉंग्र पर अच्छा की जाए, तो बहुत सारे कुछ ऐसे नाम जरूर निकल कर सामने आएंगे, जो बहुत कम समय में ही कॉंग्रिस का टेकेट पा गए हैं, क्योंकि पहले वो कॉंग्रिस में नहीं थे और कॉंग्रिस की बेपक्षी पार्टी में थे, और जब आप कॉंग्रिस में सामिल हुए, तो उसके बाद एक बार फिर से कॉंग्रिस में, पूरा फोकस इस दोरान बीजेपी ने बस्तर में रखा है, क्योंकि यह माना जाता है कि बस्तर से जीत का रासा खुलता है, अगर प्रत्याशों की बात करें, तो वो पुराने बड़े प्रत्याशों को घोशि जो चार ठीटे हैं, जहां पर नाम बदलने की बाद चल रही थी, वहां यह नाम बदले भी गए हैं, और ग्यारा, बारा में से ग्यारा सीटों पर तो नाम सामने आ चुके हैं, जग्तलपूर एक पात्र सीट है, यह बस्तर की बारा सीटों में से, रक्षित सीटों में से ए अनरक्षित है तो यहां पर पहले यह चल रहा था कि यहां जो चहरा है वो बदला जा सकता है या जो बाकी के दावेदार हैं वो अलग-अलग खेमों से काफी मजबूत है इसलिए सीट पर शायद अभी नामाना बाकी है लेकिन अगर आप देखें तो परिवर्तन कॉंग्रिस साउधानी कॉंग्रिस की तरफ बढ़ती गई है इसमें विशेश तौर पर शिशुपाल सोरी जो की एक बड़ा आदिवासी चैरा थे टांकेर में उनका यह चल भी रही थे कि उनकी टिकेट शायद काटी जा सकती है संगठन से जो सर्वे हुआ था उसके मुताबिक तो यह चैरा बदला गया यहां शंकर दुर्वा जो पहले जीच चुके थे उनको मौका मिला इसी तरह से अंतागड में भी जो पर्फॉर्मेंस को लेकर के बात चल रही थी वहां अनुत नाक की वहां पर भी एक नए चैरे को मौका मिला है चित्रकोर्ट में भी जो पीपक बैज ह हैं वह चुनाओं इसलिए उनको मौका दिया गया है क्योंकि वह प्रदेश अध्यक्ष भे हो गए थे और जब उन्होंने अपने दावेदारी प्रस्तुत की और प्रदेश अध्यक्ष होने का उनको फायदा भी मिला पिछले चुनाओं में लगतार अभी जित रहे हैं मज सब्सक्राइब के लिए परिशानी का सब रहा है हमेशा ही रहा है क्योंकि परिवार में बहुत से दावेदार खुद अंदर है इसलिए लगतार जो बागी रहे उनको मौका दिया गया है चविंद्र कर्मा को जिने बार-बार समझाईश दी जा रहे थी और एगली बार परिशा करते हुए इस पूरी सुची में से एक नात्र महीला प्रत्याशी को मौका दिया गया है सावत्री मंडावी जो कि लगातार सक्री भी रही और एक तरह से माना जा रहा है कि भानुप्रतापुर में आने वाले समय में कॉंग्रेस के लिए वो एक बड़ा चेहरा उत परिशा की गोशना की गई है इसमें बात करें तो जो दो नामों को पर चर्चा हो रही थी दुनों जो मंत्री हैं उनके नामों की घोशना हो गई है अमरजीत भगत सीतापुर से चुनाव लड़ते हैं वो अब चुनावी मैदानते होंगे इसके अलावा टिये सिंग देव अंबिगापुर से जो उनकी नामों की घोशना होई है लेकिन 14 संभाग की बात करें जो संभाग की 14 सीटे हैं उनको बात करें तो कई ऐसे नाम है ज सभी जो प्रत्यासी हैं वो अपनी चुनावी तैयारी में जुट चुके हैं ऐसे में काफी समय से ये प्रतिक्षा थी थी कब कॉंग्रेस अपने नामों की घोशना करेगी कब प्रत्याशियों का चैन होगा और उसके बाद जो कॉंग्रेस के प्रत्यासी हैं वो चुनावी मैदान में होंगी तो दो नावों पर मुहर लग चुके है लेकिन अभी भी सरगुजा संभा की जो बारा सीटे हैं वहाँ पर संसे की स्तिती है और कई बार ये बड़े नेताओं ने कहा है कि कुछ जो विधायक हैं उनके स्थान पर दूसरों चोहरे को मौका दिया जा सकता है ऐसे में जो कॉंग्रेस की कवायत अभी जारी है और जो टिक्टो को लेकर मंथन है उस पर विचार किया जा रहा है कई ऐसे नाम जो थे जिन विधायकों को डेंजर जोन में रखा गया था यानि उनके स्तिती उस लायक नहीं है कि वो चुनावी मैदान पे जाएं और जीत दर्द कर सकें ऐसे में लगतार कवायत जारी है लेकिन इस बीच जो सूची आई है उसमें दो नाम तैय कर लिए गये हैं टीय सिंग देव और अमर जीत भगत जो दोनों बड़े नेता हैं दोनों मंत्री हैं वो अब चुनावी मैदान में होंगे और अब एक तरह से कवायत शुरू हो जाएगे कि बाकी सीटों पर आखिल कॉंग्रेस कब अपने प्रत्यास्यों की गोश्णा कर पाती हैं बिल्कुल चुकी बस्तर की बात हो रही थी इसलिए उसके बाद तुरंस तुर्ण गुजा की बात हुई इसलिए अब शेक तुल्टी वर्ष ये बात मैंने क करेंगे एक बार फिर से मद्विदेश का जाती समीकरण के हम बात करें थे दुश्यनति यहाँ पर किन-किन जाती समीकरण का ख्याल यहाँ पर रखा गया है इस सूची में अब बिल्कुल देखिए स्सी और स्टी के जो विधायक जहाँ पर टिकेट दिये जाने थे या फिर यह कहें कि जो सिटिंग एमेले थे उनको एक बार फिर से यहाँ पर उम्मीदबार बनाया है लेकिन अगर बात की जाए जाबुआ की सीट की तो वहाँ पर पूर्व केंदरी मंत्री केंतिलाल भूरिया की जगे उनके बेटे डॉक्टर विकरांद भूरिया जो की यूद कॉंग्रेस के अध्यक्ष भी है उनको यहाँ पर टिकेट दिया गया है अगर सिवनी से बात करें तो सिवनी से भी अलग-अलग जो सिंधी समाज से आने वाले आननद पंजवानी को यहाँ पर टिकेट दिया गया है इसके साथ ही तमाम सारी जो जाती हैं चाहे हम सेड्यूल कास्ट की बात करें सेड्यूल ट्राइपस की बात करें तो हर एक उम्भीदवार को यहांपर उसके जाती के आधार पर समीकरण को देखते हुए यहांपर टिकेट दिया गया है और बहुत सारे ऐसे नाम हैं जिन पर अगर चर्चा करें तो उसके साथ में यूवाओं का विसेज ध्यान रखा गया है, महिलाओं का यहाँ पर इस सूची में विसेज ध्यान रखा गया है, जातिकत सभी करणों की बात करें तो उनका यहाँ पर ध्यान रखा गया है, schedule cast की सीटे है उस schedule cast की सीटों पर इस तोर इस पर बिसीज धियान ये दिया गया है कि अगर जहांपर महिलाओं की आवश्यक्ता schedule cast की है वहांपर महिलाओं को यहांपर ticket congress ने दिया है लेकिन बहुत सारे ऐसे नाम हैं जिनको देखा जाए तो वो पहले चुनाओ लड़ चुके हैं लेकिन हार गए थे लेकिन कई चेहरे ऐसे भी हैं जो पहली बार चुनाओ लड़ेंगे जिस तरीके से अभी जी शाह की बात करें तो अभी जी शाह जो है सेडिल्ट ट्राइब स आते हैं और मध्यप्रदेश के जो वन मंत्री है विजयशाह उनके भतीजे हैं उनके बड़े भाई के बेटे हैं तो ऐसे में यह जरूर कहा जाए कि बहुत सारे ऐसे नाम भी अगर पूरी सूची में देखा जाए 144 की सूची में तो बहुत सारे ऐसे नाम है जो कहीं न कहीं परिवार के जो लोगों को टिकेट ना देकर अब नई पीडी के लोगों को यहां पर टिकेट दिया गया है तो उससे ये भी कॉंग्रिस ने बताने का प्रयास किया है कि युवाओं का भी सूची में विसीज ध्यान रखा गया है महिलाओं का भी इस सूची में विसीज ध्या अब्दम से यह रहा है कि जो 144 नाम जो जारी किये हैं उन 144 नामों में सभी जाती वर्ग और सभी जो अलग अलग वर्ग हैं चाहिए युवाओं की बात करें हैं महिलाओं की या फिर senior leader की तो तमाम सारे वर्गों का भी दियान यहां पर रखा है कॉंग्रेस ने और 144 का जारी क सकती है क्योंकि प्लाल साफ कर चुकी थी एक सूची देने के बाद फिर से एक सूची Jारी करेंगे और दोनों सी के मातियं से 230 अमिद्वार जारी करेंगे लेकिन जब ये सूची जारी हुई तो उसमें ये देखा गया है कि कमलनाथ का नाम भी इस सूची में शामिल किया गया है, छिदवारा से कमलनाथ जो हैं वो चुनाओ लड़ेंगे उस कोटे की भरपाई यहां पर पूरी करने की कोशिश की गई है, साथ ही साथ स्टी एस्टी वर्ग की बात करें तो स्टी एस्टी वर्ग से आने वाले चाहे पूर्बंत्री हों, चाहे सिटिंग अमेले हों, उन तमाम सारे लोगों को यहां पर कॉंग्रेस की उम्मीदबार में ही समय खराब हो जाएगा और प्रचार जो है वो पार्टी के पक्ष में नहीं हो पाएगा तो इस बात को भी कॉंग्रेश ने ध्यान रखा कि ज्यादा डेमेज की स्थिति ना बने ऐसी सूची जो है समतुल जारी की जाए और समीकरन तमाम सारे जो हैं वो उसमें शामिल की जाएगा नरेश अगर बात करें बीजेपी की पहले लिस्ट की तो दिन शेत्रों में बड़े नामों को बीजेपी ने उतारा था वहां आपे कॉंग्रिस की सूची में किन प्रित्याशों को जगा मिली है नरेश आप सुन पा रहे हैं आप में महेश गागरा देख लिए या जी केदार कशप हैं महेश गागरा हैं लता हुसेंडी हैं इन सभी के मुकाबले वो 2018 में जो लोग चुनावी मैदान में थे वे ही लोग चुनावी मुकाबले में होंगे और क्योंकि अगर आप देखें तो अगर वीजापूर की बात दोनों ही जगा पर काफी जीत का अंतर कम रहा है तो ये मुकाबला इस बार भी रोचक होने जा रहा है और जिस तरह से भारती जनता पार्टी ने अपनी सूची में ये तैकिया कि कुछ पुराने चेहरों को भी फिर से बराबरी से मौका दिया जाएगा उसके लिहाद से ल पर पहली बार जरूर जीतने हैं लेकिन बागी दो जगह पर जो कॉंग्रिस के प्रत्याशी है वो दो दो टर्म अपना लगबग चुनाव के साथ पूरा कर चुके है और इस बार वे तीसरे टर्म के लिए इलक्ट होने के लिए चुनावी मैदान में हैं तो इस तरह के जो सरवे में ये बात है कि हो सकता इस्तानी जनता ने चहरों को या पुराने भारती जनता पार्टी के चहरों को मौका दे इसके बीच में ऑरती जनतापा। कि एक स्पेस लेख रही है इस वज़े से उन्हें पुराने और करदावर्थ चहरों को उतारा है एक भाजपा के पास समझा ये भी थी कि भाजपा के पास आदिवासी चहरों के तौर पर या आदिवासियों के लिए नई पॉलिटिक्स के एंगल पर कोई खास स्पेस नहीं था जिसकी वज़े से मजबूरन उन्हें उन चहरों को जगा देनी पड़ी और इस मामले में अगर देखें तो 2018 के जो नतीजे रहे खास तोर पर बारा की बारा विदान सभा सीटों पर आदिवासी भूटरों ने एक तरफ कांग्रेस के तरफ जाने का फैसला किया इस मामले में कॉंग्रेस को बढ़ता और इस वज़े से उसके प्रत्याशी चैन की प्रक्रिया उसको बहुत ज़ादा दूबिदा नहीं थी केवल संगटन के इस तरफ पर समाज के इस तरफ जो राज्य सरकार के जरीये जो दावर चैरों को भी मौका मिला है जिसमें अगर आप देखें तो मोहन मरकाम कम मार्जन से जीते हैं लेकिन क्योंगी वह प्रदेश रद्यक्ष रह चुके हैं इसलिए बहुत बुन जाइश नहीं दूसरे दावेदार वहां वैसे है नहीं चित्र कोर्ट में प्रदेश प्रदी होने के साथ साथ राजनेतिक सहियों की भी रहें तो यहां पर जरूर आप ये चीज़ देख सकते हैं कि यहां इन सब चीजों को छोड़कर दीपक बैच को प्रात्मिक्ता दे गई चलिए नरेश आप हमारे साथ बने रहे हैं और तमाम रिपोर्टर से भी एमके ने बने रहे हैं आप मने सब लेगने सकत की बड़ी ख़बर आपको बता दे हैं मद्विदेश और 36 गड़ में कॉंग्रेस टे अपनी लिस्ट जारी कर दिये हैं दीपक बैच को चित्र कॉंग्रेस ने बनाया है बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं 36 गड़ के सूची बता रहे हैं सीतापूर से मर्जित भगत उमीदवार हैं जो यह सूची देख रहे हैं आप यह सूची जारी हुई है दूर्ग ग्रामिर से ताम रदस साहू को कॉंग्रेस ने अपना प्रत प्रदेश कॉंग्रेस के अध्धक्ष है इस वक दीपक बैज चित्रकोट से उमीदवार कॉंग्रेस ने बनाया है और उसके साथ ही तमाम नाम जारी हुए हैं आपको बताते हैं कि 6 विधायकों के सिटिंग मेले के टिकेट कार्ट दे गया है दो ऐसी सीटों पर कॉंग्रे इस वक दीपको बता रहे हैं कॉंग्रेस की सूची जारी हो गए मत्मिदेश और चार महिला प्रतियाशियों को कॉंग्रेस ने मौका दिया है इस वक्त की बड़ी खबर 36 गड़ के लिहाद से ये बता रहे हैं आपको कि किस तरीके से आप पर प्रत्याशों के गोशना हुई है 30 नाम गोशित के हैं कॉंग्रिस ने 20 वो नाम है जो के 20 सीटों पर जो हाँ पहले चरण में चुनाओ होने इसके लावा 10 और नाम है जिसे गोशित कर दिया है कॉंग्रिस ने आपको बता दे 2 सीटों पर कॉंग्रिस के प्रत्याशों का एलान हुआ है 14 सीटों पर भी कॉंग्रिस के प्रत्याशों गोशित हुए कॉंग्रेस से ने 6 वरतमान विधागों के टिकेट भी काटे हैं जिसमें शिशुपाल सोरी भी है जहां पहले चैन में चुनाओ उने तो 4 महिला प्रत्याश्यों को यहां मौका दिया है कॉंग्रेस ने आपको बता दे मद्विदेश और 36 गड़ में कॉंग्रेस प्रत्याश्यों के सूची जारी होने के बाद ही अब सियासत तेजी से बढ़ी है क्योंकि अब चुनाओ नस्दीक हैं पहला नाम दीपक बैज दूसरा नाम विक्रम बंडावी बीजापूर से ने मौका दिया है कॉंग्रेस ने भुपेश बगेल पाटन से और टीए सिदेव अंबिकापूर से अपनी परंपरागत सीट से तमाम बढ़े नेता चुनाओ लड़ेंगे अमरजीत भगत सीतापूर से प्रत्याशियों के कॉंग्रेस के पूर मंत्री और बहुत बड़ा चेरा सरगुजा का दामरतर साओ दुरु का ग्रामिर से वर्दमान में ग्री मंत्री और एक बार फिर से अपनी सीट से ही चुनाओ लड़ेंगे तो कॉंग्रेस प्रत्याशियों की पहली लिस्ट जारी उने के साथ हम आपको नाम भी बता रहें इंदर शा, मंडावी, मानपूर, मोहला से कॉंग्रेस के प्रत्याशियों होंगे मौहमद अक्बर कवरधा से जो कि अपनी पहली जिस सीट पर जी चुके हैं और डोंगर गाउं से दरेशर साहू चुनाओ की मैदान पर होंगे तो इस तरीके से कॉंग्रेस की सूजी हम आपको बता रहें बहुन मरकाम कॉंडा गाउं से जहां से वो पिछली बार भी जीते थे लता उसेंडिक उन्हों ने दो बार इस सीट से हराया कवासी लखमा कॉंडा से उनकी परंपरा का सीट से ही चुनाओ लड़ेंगे संतराम निताम केशकाल से चुनाओ मैदान में होंगे कॉंग्रेस के प्रत्याशी होंगे इस तरह चंदन का शेप नराणपूर से चुनाओ मैदान पर होंगे तब को बता दे 20 पहले चरण के 20 सीटों पर घुशित करने के साथ दस और दूसरे सीटों पर भी कॉंग्रेस में अपने प्रत्याशी गुशित किये नासिर गौरी हमारे सवकेस कबर पर हमारे साथ लाइब जूरे नासिर गौलियर की लिहाज से बात करे गौलियर संभाग की लिहाज से बात करे जो ये सूची जा रही हुए कॉंग्रेस की कितनी संतुलीत नज़रा रही कितनी क्या यहां पर डेमेज कंट्रोल की भी संभावनार अगर होता है तो कैसे मैनेज करेगी पार्टी देखिए ग्वालिय चंबल संभा की 34 विदासभा सीटों में से 26 सीटों पर कॉंग्रेस के परत्याशियों का एलान कर दिया गया है जिसमें जो सिटिंग विदायक हैं उनके नाम किसी के भी नहीं काटे गया है उनको परत्याशी बढ़ाए गया इसके साथ ही कुछ सीटे ऐसी है यानि की 8 सीटे ऐसी है जहां पर होल्ड किया गया है और ऐसी संभावना व्यक्त की जा रहे हैं थी कि इन सीटों पर कहीं न कहीं पैश फसा हुआ या फिर बीजेपी से भी कुछ लोग हैं जो कहा जा सकता है कि जिनके नाम बड़ा तेजी से चल रहा है कि उनको अगर बीजेपी अपने ठिकेट नहीं देती है तो वो यहां से आ सकते हैं तो ऐसे नामों को लेकर भी शायद उन सीटों पर होल्ड कि या जिसा अगर तो रेकिर लेकिन एक सीट पर हो छु़ 1975 कहीं था लेकिन के पर दाविदारों को संक्या बहुत है लेकिं स्थ कोई अच्छा विनिंग कर नहीं है जिसकि क İs फक पर बढ़ावा, देखने को मिल और पर बिल रहा है, उनको महगाउं से प्रत्याशी बनाए गया गया, तो ऐसे कई नाम है जहांался चौकाने वाली सिंकाजी है छेवार के विदायक है उनको पार्टी ने दोबारा से फिर से मैदान मुतारा है तो कुल मिलाकर देखा जाए तो जो कॉंग्रेस की सूची जो होल्ड की गई थी काफी लंबे समय से लोगों को इंतजार था कि आने वाली है आने वाली है और जैसे आज नवरात्र कहा जाना है था कि उनकी इस्तिती अच्छी नहीं है पार्टी उनका टिकेट काट सकती है जैसी डवरा बिदानसभा की बात करें सुरेश राजे सुरेश राजे को लेकर विरोध भी देखने को बिला था तीन दिन दो दिन पहले हम देखें तो एक वीडियो वाइरल होता ज रोसा जताय जिन्होंने उप चुराओं के दोरान पार्टी को जीत दिलाने की कोशिश किये लेकिन हाला कि गौहद जो विदानसभा है उस पर थोड़ा सा संचे है उस पर होल्ड किया गया है चलिए नासिर आपके पास लौटेंगे लगतार अपडेट हम अपने जरुशिक टुशु ट्वंटीफ़ carbohydrate जिन जिन नामों पर मुहल लगाई थि उन्हीं कोई टिकेट मिली है और दूसरी बात की जिन विदायकों की टिकेट कटी थी टिकेट कटनी हीये हमने बताया था उन विदायकों की टिकेट कट गई है आठ जगो पर जो इन्य प्रत्यासी उतारे गए हैं अर्थात ने विधाय को छोड़ मौका दिया गया है इसी तरीके से आप देखिए कि जो दीपक वैज है उनको भी प्रदेश सद्यक्ष है उनको उतारा गया है आप पांच राज्यों में देखेगा तेलंगाना राजस्थान मत्रदेश 36 गड़ जाचुना होने वाप पर प्रदेश अध्यक्षों को टिकेट दी गई है इसी तरीके से आप देखिए कि जो पूरे मंत्री है मुख्यमंत्री भुपेज बगेल समेत कुल 13 जो मंत्री है उन्हें पूरी टिकेट दे गई है विधान सभाध्यक्ष और उपाध्यक्ष उन्हें टिकेट दी गई है और सबसे महत्रपूर जो है दो तीन नाम है जिस पर आने वाले समय में आप देखेगा कि जरूर विवाज जैसी स्थिती रहेगी लेकिन कॉंग्रेस इससे पहले कि डेमेज कंट्रोल एक कमिटी जो है वो बनाने जा रही है ताकि ऐसे लोग हैं ऐसे जो दावेदार हैं उनको जो सांथ कराय जा सके चुनाओं के वक्त जो हो इनको कोई जो है नुकसान ना हो इसे लेकर और निश्यत रूप से एक बात ये देखा जा रहा है कि कॉंग्रेस ने काफी एकसरसाइस किया है इन नामों को लेकर काफी समय से ये देखा गया है कि कॉंग्रेस ने लगबख छ से साथ दोर की बैटक की है, उसके बाद फिर स्क्रीनिंग कमीटी की बैटक हुई है, और उसके बाद जो है सिंटरल इलेक्षन कमीटी की बैटक होई और फिर इन नामों को final किया गया है, और निश्चित रूप से कॉंग्रेस को लगता है जैसे बार बार कह रहे थे हैं कि जब तक कॉंग्रेस के विदायकों की टिकेट नहीं काटेगी तब तक जो है कॉंग्रेस की जीत नहीं होगी ये बार बार कहा जा रहा था और निश्चित रूप से सीव डहरिया जो है उनको इसी तरीके से मंत्री मुहम्माद अकबर कमरदा जो केवल एक ही मंत्री को जो है अलग विधान सभा दिया गया है अहिवारा की जगा नवागर दिया गया है और वहाँ पर पहले से जो दयालदास बगेल हैं उनको टिकेट दी भाजपा ने दी है जो काफी समय से वहाँ पर ए सोरी उनकी टिकेट काटी गई है राजमन बेंजाम उनकी टिकेट काटी गई है अन्तागर से अनुप नाब उनकी टिकेट काटी गई है धन्तेवाडा से जो देवती करमा है उनके बेटे को जो है छबिन करमा को टिकेट दी गई है तो आप देखें कि ऐसे नाम है जिन नाम सब्सक्राइब करिए और निश्चित रूप से अब जो है इन नेताओं से बातचीत करने की कोशिस करेंगे और इससे पहले की एक बार फिरसे बदादों की कॉंग्रेस जो है दूसरी सूची भी जो है आज या कल में जारी कर सकती है यह अभी की एक बार आपको नए ब्रेकिं कॉंग्रेस कर सकती है और इसके अलावा जो है ये भी देखा जा रहा था कि कॉंग्रेस जो है और जो नए फ्रेस चेहरे हैं उनको देने जारी है और जैसे हमने बताया कि था कि चालीस जो चेहरे हैं वो नए उतार रही है कॉंग्रेस जो है और अब देखना होगा कि किस तरी ठीके से कॉंग्रिस जो है ये पूरी स्टेट जी बनाई है, उसके इसाब से कॉंग्रिस को लगता है कि उनकी जीत होगी और जो 75 प्लस का नारा दिया है, वो पार कर पाएंगे, या जो है जो बीजेपी ने टिकेट दी है, उसके इसमें फस्ते हुए नजर आएंगे, ये दे बढ़ी खबर आपको बता रहे हैं मदवदेश और 36 गड़ में कॉंग्रेस से अपनी पहली सूची जारी कर दी है इस वक्त की बढ़ी खबर आपको बता रहे हैं लगतार जानकारी थे और कॉंग्रेस की और से बार-बार ये कहा जा रहा था कि पीतर का पीतर पक्ष खतम होते ही और सांती नौरात्तिर के पहले दिन इन नामों की गोश्णा कर दी जाएगी अब मद्विदेश में 144 नामों की सूची जारी की गई है बड़ी खबर आपको बताने है कॉंग्रेस की पहली सूची मद्विदेश और चत्तिस गड़ की पहली सूची जारी हो गई है इस सुफ की बड़ी खबर आपको बताने है तो कॉंग्रेस की पहली सूची मदवदेश और 36 गड़ की सभी को इंतजार था विदान सवर्चिनौव को लेकर प्रत्याश्यों की गोश्टा में तक कॉंग्रेस नहीं की थी पहली सूची जारी हो गई है बड़ी खबर आपको बता रहे हैं इस वख की बड़ी खबर मदवदेश और 36 गड़ में कॉंग्रेस प्रत्याश्यों की पहली सूची जारी कर दी गई है तो नौरात्री के पहले दिन की बात यहाँ पर कॉंग्रेस ने कही थी सभी बड़े नेता ये बात कह रहे थी बार बार कि नौरात्री के पहले दिन प्रत्याश्यों की सूची जारी होगी और इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं इस वक्त की बड़ी खबर मद्वदेश में 144 नामों की सूची जारी हुई है इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे है विजयपूर से राम निवास रावत को टिकेट दिया गया है दुश्यंत पराशर अमाने से की फोल लाइन पर जो चुके हैं दुश्यंत 144 नामों की गोश्टा मद्वदेश में हुई है क्या नाम सामने आए अब तक अब दुश्यंत पराशर नामों की बात करें तो राम निवास रावत इसने चामिल किये गए दुश्यंत पराशर नामों की बात करें दुश्यंत पराशर नामों की बात करें तो उनका की मर्चान पराशर नामों की बात करें तो आपके आदव को इस बात करें ते से जयवर्दन सिंग कि बात करेशनके से जयवर्दन सिंग की आपके शामट के लिए तो मेनघ शेषनकेस गांतर सिरित तुर्की शेषान के राजबूत का जेट्र है है जिसमेड राजबूत है जिसमेड शेमा को यहाँ गोवर्ण लगना उमीदवार गनाया है कर दो है तो इस नावों पर लगातार क्रचा सिखल्य जारी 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 तो चारीष नावों पर बना हुए अधर उसके बाद बात करी गई तो तंड़ा तारी को प्रफी जारी पर नहीं है परव में आपके सागर के बढ़ना से उना पर बनाए गए है पूर्म मंत्री याद्वीन सिंग बोड़ेला के उमीद्वार कोंगोर्स ने बनाया है पूर्म मंत्री जोजयन सुन राटवर के सुकुत्र जोकी उप्तुनाव में सिस्पाइटी यादों पे शिक आहर गाई थे उनको यहाँ पर कॉंगोर्स के दिया है पूर्म में सिस्पाइटी यादों पर कॉंगोर्स ने दिया है तो यहाँ भाजा सकता है कि नापी नाजा है जो अपनी पीस से ही तुनाओ गर सकते हैं लिकिन बड़ा मलेरा तेरे उजबार से साथ भी रामचिया भार्टी को यहाँ पर कॉंगोर्स ने जबार करना है जिसको पहिए कर्दूम सीफिशी से सिकस्टी का सामना करना पराता है और नार उन्लीज की चुनाओं माथ भी जगा उस चुनाओं में उस चुनाओं में उसके चल्पना बर्मा की बात करें दाथ को तो आजिए की बात करें यहां पर करते ही इसनी तुमाओं में इसनी चुनाओं में प्रत्याश्यों की पहली सूची जारी हो गई है विधान सबस चुनाओं से जुड़ी बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं अब कॉंग्रेस ने अपने प्रत्याश्यों की सूची जारी हुई है जगह की टिक टे किसको इसको मिली है आपको बता रहे हैं लगतार हम अपडेट बतारे हैं आपको क्यों के विधान सबंदेश बड़ी खेस क benefici जारी है सौरब परियार हमारे स्टों के सौरफ पर जुड़े सौरब तीस नाम जिस पर तैह हो चुका है कौन को चुना लड़ने वाले कौन कौन से वो बड़े नाम है बिल्कुल देखे राउल कुछ देर पहले ही हमने बताया था किस तरीके से कौन्गर्स पर तैहासों के लिड़् जारी हो सकती है और आज यो बीस सीट पर तंचन के मदान होने है उसको लेकर जो है वो बीस क्रत्यासी के नाम तो हुय है उसके अलाब दस जो अत्रिक्त है जो मंत्रियों के नाम है सबसे प्रमुक बात बाता है, बताओं कि मंद्रियों के सीट है, वो तो सभी है, जैसे मुख्यमंद्री पाटन से, टीए सिदय। उंभीकापुर से, मरीड़गा सीटापुर से, सुड़ारिया अरंग से, लैगिन दुरुरुरुरुदर कुमार को नवागर सीट दिया गया, जो सबसे पहले IBC 24 में दिखाया था कि मंत्री रूत कुमार को नवागड की ही टिकिट दी जाएगी और अईवारा वो छोड़ दी है और ये उसके बाद आप देखें कि रमिंद चौबे को साजिया से, सामेद और साउ को दुर ग्रामीर से, पंडेरिया से यहां पर आपको रोक्री शवक् Columb Nature में भी जो प्रत्याशों के नाव और यह वुषित खेंगे, ऑप यह वो नाम है जोकी गोशित के कर दियाए गया है क्योंकि लगातार इंतजार हो रहा था इन प्रत्याशियों के गोशना का और अब 144 नामों की गोशना कॉंग्रेस ने कर दी है मध्यवदेश में वहीं 30 नाम चतिस गड़ में गोशनी तस्वीर जो आप देखने हैं वो उसी सूची की है इसमें 144 नाम आप देख सकते हैं ने 144 नामों को फाइनल कर दिया है मध्यवदेश ने यानि सबी को इंतजार था और आज नौरात्री को पहला दिने बार बार ये कॉंग्रेस कह रही थी कि नौरात्री के पहले दिन हम शुमूर्थ पर इन नामों की गोशना करेंगे 144 नाम मध्यवदेश में और 30 नाम 36 गड़ में गोशित कर देगें चलिए जादा जानकारी के साथ हमारे दो सजयोगी स्वक्त हमारे साथ लाइफ जुड़े है मध्यवदेश से दुशियंत और रायपुर से 11 भी स्वक्त हमारे साथ लाइफ जुड़े है सीधे रुख करेंगे दुशयंत का दुशयंत 144 नामों के अगर बात करें तो कौन-कौन से ऐसे नाम है जिस पर लग सकता है कि डेमेज हो और इस डेमेज को कंट्रोल करने के लिए कॉंग्रेस को मशक्त भी करनी पड़े बड़े नाम कौन-कौन से इस सूची में दुशयंत जो की मद्दप्रदेश के मुख्यमंत्री है उनकी सीट से यहाँ पर कोई बड़ा चेहरा उतारने की बात यहाँ पर कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन- को इसे में में करी शेण और यहील चेहरे मंनत्री के जिस तरीके से इक न कहीन हो सकता है और जिस तरीके से अगर और भी नामों की बात करें तो बैतूल से सुखदेपासे को यहाँ पर टिकेट दिया गया है चिंदवाडा से खुद कमलनात चानाम भी सूची में सामिल है जिस तरीके से खुद करें तो बिलकुल देखिए सबसे पहले तो जो तीस नाम गोसित किये गया है उसके से खुद विदायकों की टिकेट कर गयी है सबसे बड़ी खबर यही है और आइब 210 ने बड़ी परमुकता से दिखाया था कि कॉंग्रेस की जो पहली लिष्ट जारी होने वाले Scott चानाम को टिकेट कर गये है और 4 महिला प्रत्यासी को मौका दिया गया है कॉंग्रेस यो चार विधान सभाय में महिला मिद्वार दिया गया है लेकिन सबसे महत्तपूर नाम आप देखे कि गिरिश देवांगन को राजनान गाउ से उतारा गया है ये नाम काफी पहले से आ रहा था लेकिन कहीं न कहीं हो सकता है कि ये चुकि ये हैं खरोरा से इसलिए काज आ रहा था कि गिरिश देवांगन को नहीं लड़ाय जाएगा लेकिन आप देखे कि राजनान गाउ से गिरिश देवांगन को जगाद दी गई है आपको याद होगा कि गिरिश देवांगन जो है अभी एक निगम के अध्यक्ष है और बुख्यमंतरी भुपेज बगेल के बचपन के मित्र है उनको ये टिकेट दी गई है पिछले समय प्रभारी महामंतरी भी रह चुके हैं तो एक ये बड़ा नाम दिया गया है सबसे पहले और बता दे कि पंडरिया से जो है ममत्या चंद्राकर जो विदायक है उनकी टिकेट जो है काड़ दी गई है नीलू चंद्रवंसी को टिकेट दी गई है जो पूरवे जीला कॉंग्रेस कवर्दा के अध्यक्ष रह चुके हैं इसी तरीके से जो डूंगरगर से हमने बताया था कि जो बुनेषवर्ड बगेल है उनकी टिकेट काड़ दी गई है और वहांपर महिला प्रत्यासि उतारा गया है हर्सीता स्वामी बगेल को उतारा गया है यह पूरी तरीके से फ्रेस केंडिडेट हैं इसी तरीके से जो हमने और बताया था कि खुजी में ज तोसा जताया है, इसी तरीके से एक और नाम हम जो पहले से बता रहे थे कांकेर से सिजुपाल सोरी की टिकों जो खार दी गई है, और संकर धुर्वा को जो है ये नाम सामिल किये गया है, उनको जगह दी गई है तो ये अनुपनाक थे जिनको रूप सिंग पोटाई की जगा दी गई है अनुपनाक की टिकेट कट गई है तो आप देखिए कि चार महिला है उसमें कौन-कौन से वो बता देता हूँ मैं आपको सबसे पहले जो है नाम है डॉंडी लोहारा से जो मंतरी अनीला भेडिया है उनको उतारा गया है खैरागडी असोधा जो वर्मा है उनको उतारा गया है जो विक्रम जो सिंग है उनके पोजिशन में रहेंगे और आपको याद होगा कि पिछले दिनों जब देवरत सिंग का न उंगरगर से हरशीटा स्वामी बगेल उनको दिया गया है और चोता नाम सावीत्री मंडावी यह भी उपचुना में भानुपर ताप्पूर में उपचुना में जीती थी जो इनके पती है मनोज मंडावी उनके निधन के बाद यह उत्री थी तो यह काफी बैलैंसिंग सीट है और जो का आई बीसी 24 ने बड़ी प्रमुक्ता से लिखाया था कि 6 कॉंग्रेस विधायकों की ठीकिट कटेगी पहले चरण में और वो कट गये हैं और आप देखें कि मुख्यमंत्री भुपेज बगेल को पाटन से उतारा गया है अंभिकापुर से टीए सी देव में क्यामद्विदेश में भी कुछ वैसी हाल आते क्या है यहाँ पर भी महिला अरक्षन को ध्यान में रखा गया है महिला उमीदवार कितने है इसमें अभी जो खूशी तो यह सीट में अब बिल्कुल देखी 144 की जो सूची जारी की गई है उसमें ज्यादा तर सिटिंग MLA को टिकेट यहाँ पर कॉंग्रिस ने दिया है हाला कि बहुत कम सीटों पर यह देखने में आया है पूरी सूची में कि एकाद टिकेट कहीं काटा गया हो तो लेकिन जिस तरीके से अगर महिलाओं की बात करें तो दो इस 144 की सूची में 16 महिलाओं को यहाँ पर फिलाल कॉंग्रिस ने टिकेट दिया है और 16 महिलाओं को टिकेट देकर यह भी बताने का प्रयास कॉंग्रेस की उससे किया गया है कि जो आरक्षण की बात लगातार राजनेते क गलियारों में गुंचती है और लगातार महिला आरक्षन को लेकर लगातार कयास लगाए जाते हैं उनको यहाँ पर कॉंग्रिस जो है वो भरपाई करती हुई नजर आ रही कॉंग्रिस जो बात कहती हुई नजर आई थी के महिलाओं को सम्मान देने का काम भी कॉंग्रिस करती है और लगातार कॉंग्रिस इस बात को बार-बार बोलती हुई पिछले दिनों में राजनेतिक गलियारों में नजर आई है तो उसको यहाँ पर चरितारत भी कॉंग्रिस करती हुई नजर आई इस सूची में सूला महिलाओं को फिलाल टिकेट दिया गया है अगर बोपाल की बात करें तो बोपाल से किवल तीन सीटों पर यहाँ पर टिकेट जो है वो जारी किये गए हैं जिनमें नरेला से मनुष युकला को यहाँ पर उमीदबार यहाँ पर कॉंग्रिस ने बनाया है स्थानिय बिधायक मद्द से मारिफ मसूद को यहाँ पर फिर से कॉंग्रिस ने अपना उमीदबार बनाया है और बीजेपी के दुरूब नारेंड सिंग से उनको सीधी टकर जो है वो मिलने वाली है अगर बात की जाए बेरासिया की तो बेरासिया में एक बार फिर से कमलनाथ से लेकर अगर पूर मन्तियों की बात करें तो कमलनाथ का भी नाम इस सूची में साम Basket करें už չ्यांपर जारी किये गए हैं तो यह जरूर नहीं कहा जा सकता कि जो डेमेज की बात कॉंग्रिस में निकल कर सामने आ रही थी कि यह जरूर कहा जाएगा कि जब टिकेट जारी होंगे तो कही सारे बिरौत प्रदर्शने आपर देखने को मिलेंगे वो तो मिलने ही वाले हैं लेकिन ये जरूर कहा जा सकता है कि जिन उम्मीदों पर जो लोग खरे उतरे जो लोग चुनाव जीतकर कॉंग्रेस क वो जीत कराएंगे और पिधान सवा में वो सरकार बनाते हुए नज़र आएंगे लेकिन जिस तरीके से 144 नामों की अगर पूरी बात करें तो कुछ ऐसे नाम भी है जो 2018 में चुनाओ हार गए थे लेकिन बड़े नाम है रामनेबास रावत की बात करें आजे सिंग राहुल की बात करें या फिर कई ऐसे और भी नाम है जिन पर अगर चर्चा की जाए तो वो 2018 में जरूर चुनाओ हार गए थे लेकिन इस बार चुनाओ जितने की प्रवाल संभाव ना है तो ऐसे में कॉंग्रिस ने कोई भी कोर कसर 144 की सूची में नहीं छोड़ी है कि किसी प्रकास से कोई भी डेमेज पार्टी को हो सके और यही कारण है कि थोड़ा सा समय जरूर लगा थोड़ा सा मंथन जरूर कॉंग्रिस को अधिक करना पड़ा लेकिन जो कॉंग्रिस ने रणीती बनाई थी कि नवरातरी के पहले दिन ही पहली सूची जारी की जाएगी तो वो आज जार कि गई है पिल्कुल देखे बिल्कुल सवाल अपका देखे फ़हले फेस में चार साहूं को जगा दी गई है आप देखे कि तामन ज़ताएग साहू है जो बीसी से आते हैं उनको जगा दी गई इसी तरीके से जो दलेश्वर साहू है और भोला राम साहू है उनको जगह दी गई है आप देखें कि पहले फेस में जो है कुल तीस सीटों पर प्रत्यासी गोसित किये उस पर 14 सीट है आदिवासी सीट है उस पर प्रत्यासी उतारे गये हैं दो सीट है उस पर नवागर से बहुत पहले से कह रहे थे कि आप देखें कि जो बस्तर है बस्तर संबाग की 12 सीटों की अगर बात करें तो बस्तर संबाग में जो काफी समय से नाम आ रहे थे कि इन विदायकों को टिकिट नहीं दी जाएगी और उन विदायकों को टिकिट नहीं दिया गया है और चीतर को को भी मद्द प्रदेश से दिया गया है वैसी दीपाक भैस को भी दिया गया है आप लेकिन सबसे प्रमुक नुजाम जो राजनान गाउसे गिरिस देवांगन जो काफी समय से वहाँ पर शक्री थे और कहीं न कहीं जैसे करुणा सुकला को बाहर का प्रत्यासी बताय जाता थ जब कॉंग्रेस ने 2018 में उता रहा था तो कहीं न कहीं 2023 में भी जब गिरिस देवांगन का नाम आया है तो कहीं न कहीं ये भी बाहरी प्रत्यासी के रूप में वहाँ पर जाने जाएंगे चुकि उनका कोई वहाँ पर कोई ऐसा छेतर नहीं रहा है वो खरोरा से आते हैं ल नरेश क्योंकि पहली च्रड़ में बस्तर में चुनाओ होने हैं यहाँ पर भी प्रत्याश्यों की घोष्णा अब यहाँ पर कॉंग्रेस ने कर दिये दीपाक बैज विक्रम अडावी समित जो सीटों है इंस पर एलान किया है किस सरीके का आब यहाँ पर मुकाबला देखन नरेश सेनी उपार है सोरब आप बताईए इस सूची के बारे में क्योंकि बस्तर के पहले चरण में चुनाओ होने हैं उनमें अब प्रत्याश्यों की घोष्णा हो चुकी है किस तरीके का मुकाबला बीजेपी और कॉंग्रेस में देखने को मिल सकता है और प्रत्याश्यो उनको यथावत दिया गया है केवल गुरुरुद्र कुमार जो अईवारा से थे उनको नवागर दिया गया है मुख्यमंत्री और डिप्टी सीम्टी सीदे को भी उनको उनके जगा से दी गई है लेकिन आप देखे कि जो सबसे महत्रपूर्ण नाम था कि खुजी से जो मही जो महिला विधायक थी उनका नाम कार दिया गया चन्नी साहू का वहाँ से भोला राम साहू को टिकिट दी गई है और भोला राम साहू भी काफी समय थे और खुजी जो चन्नी साहू थी वो आपको याद होगा कि इनके खेमे का बताय जाता था टीए सीदे को खेमे का बताय कर जो है सीसी में काफी चर्चा होई थी मुख्यमंत्री बुपेश बगेल की ओर से कहा गया कि भोला राम साउ को टिकेट दिया जाए वह दूसरी ओर चन्वी साउ को लेकर भी सीधे को दौराय नाम रखा गया था लेकिन फैनली जो है इनका नाम आया इसी तरीके से जो सामीत किये जा रहे थे कि पार्टी कहा पर मजबूत और कहा पर कमजोर इस बार अगर कॉंगरेस के बात करें तो क्या अंक्लन कर सकने हैं इस बार बिल्कुल देखे मैं वही जानकारी दे रहा था कि लगातार जो कॉंगरेस के कयास लगाया जा रहे थे और वही सूची लगबख फाइनल होई है और उसी को मैं बता रहा था कि किस तरीके से कॉंगरेस ने एक-एक नामों पर काफी एकसरसाइस किया है और ये बात भी आ रही थी कि जो गुरुरुद्र कुमार है उनको अईवारा से नवागर दिया जा लेकिन काफी उसके बाद उनको टिकेट दी गई है नवागर और नवागर में पहले से ही कॉंगरेसी बैठे हैं कई जगह आप देखेगा कि जो जो नए नाम आए है या जिनकी टिकेट कटी है वो जो है कही ना कही अब विरोध प्रदर्शन करेंगे कि उनको टिकेट मिलनी चाहिए और जैसे मैं दो-तीन नाम बता रहा हूं एक गिरिस द्यमांगन है राजनान गाउस से जिनको टिकेट दे गई है नवागड से गुरुनुद्र कुमार तो हो सकता है कि इनका विरोध हो क्योंकि दोनों बाहरी के नाम पर जो उन पर मुहर लगेगी और निशित रूप से जब पहले ही जब नवागड को लेकर चर्चा हो रही थी तो अभी कॉंग्रेस के तमाम जो दावेदार ह वो भी जो है यहांके वरिश निताओं से मुलाकात किये थे प्रभारी कुमारी सैल्जा से मिलने आये थे और जिस तरीके से हेमा देश्मूक जितेन मुदलियार जैसे और अन्य बड़े निताओं के नाम आ रहे थे वहां भी यह नहीं हो पाया तो ऐसे मैं आप देखेगा क बहुत जल जो है कांगरेस के जो यह टिकेट है कुछ शीटों को लेकर तो उसपे यह स्थिती देखने को मिलेगी लेकिन ये इस पे खास बात यह है कि लगबग चार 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 आप बिंदुवार आकलन करें सीटों का लेकिन इस वक्त रूप करेंगे मद्विदेश का दुशियन्त हमारे साथ हमारे स्विकल लगातार बने हुए दुशियन्त अगर 2018 के चुनाओं की बात करें कॉंग्रेस ने बहतर प्रदर्शन किया था क्या इन सूची में वही सारे प्रत्याशी हैं जो 2018 में प्रत्याशी खुशित किये गएते कुछ तो क्योंकि बागी होकर बीज़ेपी में चले गएते तो इस तरीके से इस पूरे इसको लिस्ट को कैसे मैनेज किया है कॉंगरेस ने और क्या ये 2018 में जो प्रित्याशिये जिनलों ने बैतर प्रदर्शन किया क्या उनको प्रात्मिकता है अब बिल्कुल देखिए वही सूची जो है वो अधिकतर नाम वही नाम जो यहाँ पर है सूची में नज़र आ रहे हैं कमलनाथ केविनिट के सूला मंत्री यहाँ पर इस पूरी सूची में नज़र आ रहे हैं इसके साथ में जो पूर मंत्री हैं उनको भी हाँ पर टिकेट दिया गया है, साथी साथ टिकेट ऐसे लोगों को दिया गया है, जो नोन चेहरे हैं, मतलब अगर डबरा की बात करें तो सुरिस राजेज को टिकेट दिया गया है, लाखन यादाओ को गुलियर के बितरभार से साथी साथ साथी सिखर बार जो की बरतमान में ही कॉंगरेस के विधायक उनको टिकेट दिया गया है, प्रभीन पाठक पिछली बार चुनाओ जीत कर आये थे कॉंगरेस की ओर से तो उनको भी हाँ पर टिकेट दिया गया है, अगर बात की जाए, सागर जिले की तो हर 2018 में चुनाओ हार गए थे आजय सिंग राहुल पूर्विनेता पतिपक्ष हैं लेकिन वो भी 2018 में चुनाओ हारे थे और उनको भी यहाँ पर कॉंग्रिस ने चुरहट से एक बार फिर से उम्मीदबार बनाया है तो चेहरे लगभक वही चेहरे 2018 के ज्यादा तर नज़र आ र साथ अफदेश नायक एक बड़ा नाम है दतिया से डॉक्टर नरुत्तम मिसरा मध्यप्रदेश के ग्रह मंत्री हैं उनके खलाप में यहाँ पर अफदेश नायक को कॉंग्रिस ने उम्मीदबार बनाया है जो की अभी कुछ ही समय पहले कॉंग्रिस में सामेल हुए है बहुत कम समय में ही कॉंग्रिस का टेकेट पा है क्योंकि पहले वो कॉंग्रिस में नहीं थे और कॉंग्रिस की बेपक्शी पाटी में थे और चब कॉंग्रिस में सामिल हुए तो उसके बाद एक बार फिर सो나enne कै Banis की बात करें तो वो पुराने बड़े प्रत्यास्यों को घोशित कर दिये आपर कॉंगरेस ले जी हाँ देखे बिल्कुल जो चार थीटे हैं जहां पर नाम बदलने की बात चल रहे थी वहाँ ये नाम बदले भी गए हैं और ग्यारा बारा में से ग्यारा सीटों पर तो नाम स सामने आ चुके हैं जग्दलपूर एक पात्र सीट है यह बस्तर की 12 सीटों में से एक अनरक्षित है तो यहां पर पहले यह चल रहा था कि यहां जो चेहरा है वो बदला जा सकता है या जो बाकी के दावेदार हैं वो अलगला खेमों से काफी मजबूत है इसलिए सीट पर शा गांकेर में उनका यह चल भी रही थे कि उनकी टिकेट शायद काटी जा सकती है संगठन से जो सर्वे हुआ था उसके मुताबिक तो यह चेहरा बदला गया यहां शंकर दुरुआ जो पहले जीच चुके थे उनको मौका मिला इसी तरह से अंतागड में भी जो परफॉमेंस कि अवह पाती है कि जो ग्रामी न अध्यक्षते बल्रám मौरे जो कि कुद भी एक दावेदार है उनको घर बुलाकर उन्होंने इस्थानी अ संग्ठन में दावेदारी प्रस्तुत दर्याकर ना कि उन्होंने सीदें तुमें दावेदारी तिकी और प्रदेशन्यक्रस को प परिशानी का सबब रहा है हमेशा ही रहा है क्योंकि परिवार में बहुत से दावेदार खुद अंदर है इसलिए लगतार जो बागी रहे उनको मौका दिया गया है चाविंद्र कर्मा को जिने बार-बार समझाईश दी जा रहे थी और अगली बार लड़ने के लिए कहा जा आतला तो उनको मौका मिला है लेकिन सबसे जो मुझे लगता है कि जहां पर सबसे ज़्यादा लोगों को को शंका थी जहां पर फिर से एक बार मंदावी परिवार के ऊपर बअरुसा करते हुए इस पूरी स्ची में से एक मात्र महीला प्रत्याशी को मौका दिया गया है सावात्री मंडावी जो कि लगातार सक्री भी रही और एक तरह से माना जा रहा है कि भानुप्रतापुर में आने वाले समय में कॉंग्रेस के लिए वो एक बड़ा चेहरा उत्तर बस्तर से हो सकती है बेल्कुल जी तो पहले चरण में याँ पर सरगुजा में भी चुनाव है अभिशेक हमारे सेवकी जुड़ चुके हैं अभिशेक यहाँ पर टीएस सीदेव के नाम के गोशना के साथी और कौन से बड़े चेहरे हैं जो कि चुनाव मैदान में होगी क्योंकि पहले चुनाव में याँ पर वोटिंग होनी है? उनको बात करें तो कई ऐसे नाम हैं जहां पर संशे को इस्तिती है यही कारण है कि बाकी नामों की घोशना नहीं की गई है। तो दो नामों पर मुहर लग चुके हैं लेकिन अभी भी सरगुजा संभा की जो बारा सीटे हैं वहाँ पर संसे की इस्तिती है और कई बार ये बड़े नेताओं ने कहा है कि कुछ जो विधायक हैं उनके स्थान पर दूसरों चोहरे को मौका दिया जा सकता है ऐसे में जो कॉ अब भी जारी है और जो टिक्टो को लेकर मंथन है उस पर विचार किया जा रहा है कई ऐसे नाम जो थे जिनको जिन विधायकों को डेंजर जोन में रखा गया था यानि उनके स्तिती उस लाइक नहीं है कि वो चुनावी मैदान पर जाएं और जीत दर्द करतकें ऐसे में लगतार कवायद जारी है लेकिन इस बीच जो सूची आई है उसमें दो नाम तैकर लिए गया है टीय सिंग देव और अमर जीत भगत जो दोनों बड़े नेता हैं दोनों मंत्री हैं वो अब चुनावी मैदान में होंगे और अब एक तरह से कवायद सुरू हो जाएगी कि सीटों पर आखिर कॉंग्रेस कब अपने प्रत्यास्यों की गोश्ना कर पाती है बिल्कुल चुकी बस्तर की बात हो रही थी इसलिए उसके बाद तुरंस तुरूजा की बात हुई इसलिए अब शेक तुटी वश यह बात मैंने कह दी कि सत्रा पहले चरण में चुनाओंग अब बिल्कुल देखिए सी और स्टी के जो विधायक जहां पर टिकेट दिये जाने थे या फिर यह कहें कि जो सिटिंग एमेले थे उनको एक बार फिर से यहां पर उम्मीदबार बनाया है लेकिन अगर बात की जाए जाबुआ की सीट की तो वहां पर पूर्व केंदरी मं पूर्व कि जगे उनके बेटे डॉक्टर विक्रांद बूरिया जो की यूद कॉंग्रेस के अध्यक्ष भी हैं उनको यहां पर टिकेट दिया गया है अगर सिवनी से बात करें तो सिवनी से भी अलग-अलग जो सिंधी समाज से आने वाले आनंद पंजवानी को यहां पर इसके साथ ही तमाम सारे जो जातिया हैं चाहे हम सेडिल कास्ट की बात करें हैं सेडिल ट्राइप्स की बात करें तो हर एक उम्बीदवार को यहाँ पर उसके जाती के आधार पर समीकरण को देखते हुए यहाँ पर टिकेट दिया गया है और बहुत सारे ऐसे नाम हैं जिन प हैं उस CerelCast की सीटों पर इस तोर इस तोर विय्सेष ध्यान यह दिया गया है कि अगर जहां पर महीलाओं की आवश्यक्ता CerelCast की है वहां पर वहांपर महीलाओं को यहांपर Ticket Congress दिया है लिकिन बहुत लेकिन कई चहरे ऐसे भी है जो पहली बार चुनाओ लड़ेंगे जिस तरीके से अभीजी शाह की बात करहें तो प्रिवार के जो लोगों को टिकेट ना देकर नई पीडी के लोगों को यहां पर टिकेट दिया गया है तो उससे ये भी कॉंगरीस ने बताने का प्रियास किया है कि यूवाओं का भी सूची में विसी धियान रखा गया है महिलाओं का भी इस सूची में विसीज ध्यान रखा गया ताकि किसी भी बर्ग से कहीं न कहीं कॉंग्रिस को जो है वो डेमेज की स्थिती ना बने और कॉंग्रिस जो है वो सफलता पूर्बा किस चुनाव को लड़ सके और कॉंग्रेस का पूरा प्रयास इस सूची के माददम से ये रहा है कि जो 144 नाम जो जारी किये गए हैं उन 144 नामों में सभी जाती वर्ग और सभी जो अलग-अलग वर्ग हैं चाहिए युवाओ की बात करें या महिलाओं की या फिर सीनियर्स लीडर की तो तमाम सारे वर्गों का भी दियाने याँ पर रखा है कॉंग्रेस ने और 144 का जारी किये है दूसरी सूची दो से तीन दिन में जरूर जारी हो सकती है क्योंकि कॉंग्रेस ये फिलाल साफ कर चुकी थी कि एक सूची देने के बाद एक दिन या दो दिन का गैप लेने के बाद फिर से एक सूची जारी करेंगे और दोनों ही सूची के माध्यम से 230 उम्मीदबार जारी करेंगे लेकिन जब ये सूची जारी हुई तो उसमें ये देखा गया है कि कमलनाथ का नाम भी इस सूची में शामिल किया गया है छिदवारा से कमलनाथ जो हैं वो चुनाओ लड़ेंगे और उसके साथ में अगर पूर मंत्रियों की बात करें तो 16 महिलाओं को यहां पर टिकेट दिया गया है साथ ही साथ स्थे एस्टी वर्क की बात करें तो स्थे एस्टी वर्क से आने वाले चाहे पूर मंत्रियों चाहे सिटिंग में लिऊं उन तमाम सारे लोगों कोंकरिस नाम पर वनाया है कॉंग्रेश ने ध्यान रखा कि ज्यादा डेमेज की स्थिती ना बने ऐसी सूची जो है सम्तुल जारी की जाए और समीकरन तमाम सारी जो है वो उसमें शामिल की जाए जाए नरेश अगर बात करें बीजेपी की पहले लिस्ट की तो दिन शेत्रों में बड़े नामों को त्याशो को जगा मिली है तो चलिए और महेश गागरा देख लिए यह जी केदार कशप हैं महेश गागरा हैं लता हुसेंडी हैं इन सभी के मुकाबले वो 2018 में जो लोग चुनावी मैदान में थे वही लोग चुनावी मुकाबले में होंगे और क्यूंकि अगर आप देख वीजापुर की बात छोड़ दें तो इन दोनों की जगह पर काफी जीत का अंतर कम रहा है तो यह मुकाबला इस बार भी रोचक होने जा रहा है और जिस तरह से भारती जनता पार्टी ने अपनी सूची में यह तैकिया कि कुछ पुराने चेहरों को भी फिर से बराबरी से मौका दिया जाएगा उसके लिहाद से लगता है कि पार्टी का जो इंटरनल जो एक तरह का सर्वे है या एक तरह की सूचनाई हैं उसके मताबीग यह सीटें दुबारा जीत सकते हैं अगर इसमें खास बात अगर आप गौर करें तो जो कॉंग्रिस में जो मोहन मरकाम कह ल लिए इलेक्ट होने के लिए चुनावी मैदान में हैं तो इस तरह के जो सर्वे में यह बात है कि हो सकता इस्थानी जनता नहें चेहरों को या पुराने भारती जनता पार्टी के चेहरों को मौका दे इसके बीच में भारती जनता पार्टी एक स्पेस देख रही है इस से मजबूरन उन्हें उन चेहरों को जगा देनी पड़ी और इस मामले में अगर देखें तो 2018 के जो नतीजे रहे खास्तोर पर बारा की बारा विदान सभा सीटों पर आदिवासी बूट्रों ने एक तरफा कॉंग्रेस की तरफ जाने का फैसला किया इस ते इस मामले में कॉं समाज की नाराजगी थी उनके जो प्रतिनिती चेहरे बने और संग्टन में स्थानी इस तर पर जिनकी समस्या थी आपसे गुडबाजी जिनकी बढ़नी की आशंका थी उन मुद्दों को ध्यान में रखते हुए कॉंग्रेस ने अपने चेहरे ताई किये हैं कुछ कदावर चेहरों को भी मौका मिला है जिसमें अगर आप देखें तो मोहन मरकाम कम मारिजन से जीते हैं लेकिन क्योंकि वह प्रदेश रद्यक्ष रह चुके हैं इसलिए बहुत गुंजाइश नहीं दूसरे दावेदार वहां वैसे है नहीं चित्र कोट में प्रदेश रद्यक्ष होने के साथ-साथ राजनेतिक सहियों की भी रहें तो यहां पर जरूर आप ये चीज़ देख सकते हैं कि यहां इन सब चीजों को छोड़कर दीपक बैच को प्रात्मिक्ता दे गई चलिए नरेश आप हमारे साथ बने रहे हैं और तमाम रिपोर्टर से भी एमके ने बने रहे हैं आप माने सब लेगनी सुक की बड़ी ख़बर आपको बता दे मद्विदेश और चतिसगर में कॉंग्रेस टे अपनी लिस्ट जारी कर दिये हैं दीपक बैच को चित्र कोट स चिकिट दिये गए सुक की बड़ी ख़बर आपको बताने हैं कॉंग्रेस की पहली सुची जारी हो चुके हैं मद्विदेश और चतिस गड़ के लिहास से प्रत्याशियों की गोष्णा कॉंग्रेस ने कर दिये आजए नौरात्री के पहले दिन गोष्णा की बात कॉंग्र साहू को कॉंग्रेस ने अपना प्रत्याशिय बनाया है तो दीपक बैज सांसद और हैं और मैदान में चंदन कश्य अप नराणपूर से उमीदवार है यानि पहले चुरण में जहां पर वोटिंग होनी है वहां की हम जानकारी आप तक पहुँचा रहे चुतिस गड़ के क कॉंग्रेस की पहली सूची में दीपक बैज सांसद और प्रदेश कॉंग्रेस के अध्धक्ष है इस वक दीपक बैज चुत्र कोट से उमीदवार कॉंग्रेस ने बनाया है और उसके साथ ही तमाम नाम जारी हुए हैं आपको बताते हैं कि 6 विधायकों के सिटिंगे मेले क टिकेट कार्ट दे गए दो ऐसी सीटों पर कॉंग्रेस के प्रत्याशों का एलान हुआ है और कॉंग्रेस ने 6 वरतमान विधायकों के टिकेट कार्ट दिये जैसकी ये दावा किया जा रहा था कॉंग्रेस के बार बार का जा रहा था चार मेला प्रत्याशों को भी कॉंग् शे वरतमार विधायकों के टिकेट काटी गई है जिसके बारे में बारवर का जा रहा था 14 स्टी सीटों पर कॉंग्रेस के प्रत्याशी गोशित हुए है 4 महिला प्रत्याशियों को कॉंग्रेस ने मौका दिया है इस वक्त की बड़ी खबर 36 गड़ के लियाद से ये बतारे हैं आपको कि किस तरीके से आपर प्रत्याशियों के गोशना हुई है 30 नाम गोशित के हैं कॉंग्रेस ने 20 वो नाम है जो के 20 सीटों पर जो पहले चुनाओ होने इसके लावा 10 और नाम है जिसे गोशित कर दिया है कॉंग्रेस ने आपको बता दे 2 सीटों पर कॉंग्रेस के प्रत्याशियों का एलान हुआ है 14 सीटों पर भी कॉंग्रेस के प्रत्याशियों गोशित हुए कॉंग्रेस से ने 6 वरतमान विधागों के टिकेट भी काटे है जिसमें शिशुपाल सोरी भी है जहां पहले चैन्ड में चुनाओ उने तो 4 महिला प्रत्याश्यों को यहां मौका दिया है कॉंग्रेस ने आपको बता दे मत्विदेश और 36 गड में कॉंग्रेस प्रत्याश्यों के सूची जारी होने के बाद ही अब सियासत तेजी से बढ़ी है क्योंकि अब चुनाओ नस्दीक है पहला नाम दीपक बैज दूसरा नाम विक्रम बंडावी बीजापूर से ने मौका दिया है कॉंग्रेस ने भुपेश बगेल पाटन से और टीए सिदेव अंबिकापूर से अपनी परंपरागत सीट से तमाम बढ़े नेता चुनाओ लड़ेंगे अमरजीत भगत सीतापूर से प्रत्याशी होंगे कॉंग्रेस के पूर मंतरी और बहुत बड़ा चेरा सरगुजा का दामरतर साहु दूरुक ग्रामिर से वरतमान में ग्री मंतरी और एक बार फिर से अपती सीट से ही चुनाओ लड़ेंगे तो कॉंग्रेस प्रत्याशियों की पहली लिस्ट जारी उने के साथी हम आपको नाम भी बता रहें इंदर्शा, मंडावी, मानपूर, मोहला से कॉंग्रेस के प्रत्याशियों होंगे मौहमद अकबर कवरधा से जो कि अपनी पहली जिस सीट पर जी चुके हैं और डोंगर गाउं से दलेशर साहू चुनाओ की मैदान पर होंगे तो इस तरीके से कॉंग्रेस की सूजी हम आपको बता रहें बहुन मरकाम कॉंडा गाउं से जहां से वो पिछली बार भी जीते थे लताव सेंडिक उन्होंने दो बार इस सीट से हराया कवासी लखमा कॉंटा से उनकी परमपरा का सीट से ही चुनाओ लड़ेंगे संतराम निताम केशकाल से चुनाओ मैदान में होंगे कॉंग्रेस के प्रत्याशी होंगे इस तरी रचंदन का शेप नराणपूर से चुनाओ मैदान पर होंगे अब को बता दे 20 पहले चरण के 20 सीटो पर घुशित करने के साथ दस और दूसरे सीटो पर भी कॉंग्रेस से अपने प्रत्याशी घुशित किये नासिर गौरी हमारे सवगेस कबर पर हमारे साथ लाइब जुड़े नासिर गौरी हमारे संबाग की लिहाज से बात करे जो यह सूची जा रही हुए कॉंग्रेस की कितनी संतुलित नजरा रही कितनी क्या यहां पर डेमेज कंट्रोल की भी संभावनार अगर होता है तो कैसे मैनेज करेगी पार्टी देखिए गौले चंबर संबाग की 34 विदासबा सीटों में से 26 सीटों पर कॉंग्रेस के परत्याशों का एलान कर दिया गया है जो सिटिंग विदायक है उनके नाम किसी के भी नहीं काटे गया है उनको परत्याशी बनाए गया इसके साथ ही कुछ सीटे ऐसी है यानि की पिर बीजेपी से भी कुछ लोग हैं जो कहा जा सकता है कि जिनके नाम बड़ा तेजी से चल रहा है कि उनको अगर बीजेपी अपने टिकेट नहीं देती है तो यहां से आ सकते हैं तो ऐसे नामों को लेकर भी शायद उन सीटों पर होल्ड किया गया है आठ ऐसी सीटे जैस कॉंग्रेस के पिरतैशी की तोर पर वहां पर होल्ड किया गया है क्योंकि वहां पर दावेदारों की संक्या बहुत है लेकि कॉंग्रेस के पास कोई अच्छा विनिंग कैंडिगेट नहीं है जिसके करण शायद उस सीट को होल्ड किया गया है ऐसी कई सारी सीटे यानि कि स औरमुइभा आमहाख्त की जहांने अनुबारा कि लूगों को इन्तजार था कि आने वाली है ऑर जैसे आज नवरात्री का पहला और और सुभा की पहली सुभा के साथ ही एक जो कॉंग्रेस के जो प्रत्याशी थे जो उम्मीद लगा हुए थे उनको एक बड़ी खोशकबरी दी है लेकि सबसे बात यही है कि उप्चुनाओं के दौरान जो जीत करा आये थे कॉंग्रेस के प्रत्याशी भले ही उनके खिलाब म विजे सिंग से कुछ लोग कॉंग्रेसी मिलने जाते हैं उनका विरोध करते हैं लेकिन दिगवेजे सिंग उनको भगा देते हैं तो लेकिन विरोध भी उठ रहाता लेकिन उसके बावजूद भी पार्टी ने ऐसे प्रत्याशों पर अपना रुक साफ किया है उनको ही अशिर आपके पास लोटेंगे लगतार अपडेट हम अपने दर्शिकों तक पहुचा रहें आया था उन विदायकों की टिकेट कट गई है आठ जगों पर जो है आठ नए प्रत्यासी उतारे गए है अर्थात नए विदायकों छोड़ मौका दिया गया है इसी तरीके से आप देखिए कि जो दीपक वैज है उनको भी प्रदेश सद्यक्ष है उनको उतारा गया है जो मंतरी है उन्हें पूरी टिकेट दे गई है विदान सभाध्यक्ष और उपाध्यक्ष उन्हें टिकेट दी गई है और सबसे महत्रपूर जो है दो तीन नाम है जिस पर आने वाले समय में आप देखेगा कि जरूर विवाज जैसी स्थिती रहेगी लेकिन कॉंग्रेस इ एक बात ये देखा जा रहा है कि कॉंग्रेस ने काफी exercise किया है इन नामों को लेकर काफी समय से ये देखा गया है कि कॉंग्रेस ने लगबख 6-7 दौर की बैटक की है उसके बाद फिर screening committee की बैटक हुई है और उसके बाद जो है central election committee की बैटक होई और फिर इन नामों को final कि गया है और निश्चित रूप से कॉंग्रेस को लगता है जैसे बार-बार कह रहे थे हैं कि जब तक कॉंग्रेस के कॉंग्रेस विदायकों की टिकेट नहीं काटेगी तब तक जो है कॉंग्रेस की जीत नहीं होगी ये बार-बार कहा जा रहा था और निश्चित रूप से तिकेट दी गई है और इसी तरीके से मंत्री मुहमद अकबर कमरदा जो केवल एक ही मंत्री को जो है अलग विधान सभा दिया गया है अहिवारा की जगा नवागर दिया गया है और वहाँ पर पहले से जो द्याल दास बगेल है उनको टिकेट दी भाजपा ने दी है जो काफी समय से वहाँ पर एक टीम है हाला की 2018 में उनकी हार हुई थी गुर्दयाल बंजारे जिनकी टिकेट काटी गई है ममत्रा चंद्राकर जिनकी टिकेट काटी गई है इसी तरीके से और सिसुपाल सोरी उनकी टिकेट काटी गई है राजमन बेंजाम उनकी टिकेट काटी गई है अन्तागर से अनुप डाब उनकी टिकेट काटी गई है दंतेवाडा से जो देउती कर्मा है उनके बेटे को जो है छबिन कर्मा को टिकेट दी गई है तो आप देखें कि ऐसे नाम है जिन नामों को लेकर कापी समय से जो है एकसरसाइज चल डीती और लग रहा था कि कॉंग् या आरंग से उत्रेंगे और निश्य दूप से हम जो है सभी इन नेताओं से बास्चीत करने की कोशिश करेंगे और इससे पहले कि एक बार फिर से बता दों की कॉंग्रेस जो है दूसरी सूची भी जो है आज या कल में जारी कर सकती है यह अभी की एक बारे आपको नई ब ये जो है और जो नए फ्रेस चहरे हैं उनको देने जारी है और जैसे हमने वताया कि इसहा कि चारीज जो चहरे है वो नए उतार रही है कॉंग्रेस जो है और अब देखना होगा कि किस तरीके से कॉंग्रिस ये पूरी स्टेटजी बनाई है उसके इसाब से कॉंग्रिस को लगता है कि उनकी जीत होगी और जो 75 प्लस का नारा दिया है वो पार कर पाएंगे या जो है जो बीजेपी ने टिकेट दी है उसके इसमें फस्त हुए नजर आएंगे ये देखना होगा पाल से बड़ी खबर जहाँ पर कॉंग्रिस की पहली सूची जारी हो गई है इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं लगतार ये जानकारी मिल रही थी और कॉंग्रिस की और से बार-बार ये कहा जा रहा था कि पीतर पक्ष खतम होते ही और सांती नामों की घोष्णा कर दी जाएगी अब मद्विदेश में 144 नामों की सूची जारी की गई है बड़ी खबर आपको बता रहे हैं कॉंग्रिस की पहली सूची मद्विदेश और 36 गड़ की पहली सूची जारी हो गई है बड़ी खबर आपको बता रहे है इस वख की बड़ी खबर मद्वदेश और 36 गड़ में कॉंग्रेस प्रत्याश्यों की पहली सूची जारी कर दी गई है तो नौरात्री के पहले दिन की बात यहाँ पर कॉंग्रेस ने कही थी सभी बड़े नेता ये बात कह रहे थे बार बार कि नौरात्री के पहले दिन प्रत्याश्यों की सूची जारी होगी और इस वख की बड़ी खबर आपको बता रहे है इस वख की बड़ी खबर मद्वदे चोपूर से बाबु जंडेल को टिकेट दिया गया है विजैपूर से राम दीवास रावत को टिकेट दिया गया है दुशियंत पराशर हमारेज़ों की फोल लाइन पर जो चुके हैं दुशियंत 144 नामों की गोश्टा मतिप्रदेश में हुई है क्या नाम सामने आए अब तक अब रुपर लिप्टि तो पिदी पहरी सुची कॉंगर्स ने जारी ची हो दुशियंत नामों की बात करें तो लामनिवास राबत इसने शामिल की गहीं दुशियंत पर कर दिया जाया है अगर दगरा से बात करें तुरिस राजी का लगातार दुरू दोरा था लिकिन कॉंगर्स में तुरिस राजी पुरिक अग्जा से उमीदवार बनाया है इससे बात अगर बात की जाए वाइंडियर की सुर्टिंग ब्रहिया को यहाँ पर कॉंगर्स की अचना उमीदवार इस बात पर से बनाया है जो अगर 18 में भी इस तुछी बोट से उनको आई का साम कॉंगर्स के अचना उमीदवार बनाया है तो शामन के जाएंडियर की जाएंडियर के अचना उमीदवार बनाया है देल जाएंडियर की जाएंडियर के अचना उमीदवार इस तो शांगर्स के जाने काराुनरश के नाव पर लगातार इसे बनाउय जारिक ऑंध कर दो श्यारी क्यांतार वना इस में जूमार्टत इसमेंग तो शामनीठी नमोंग्न में पर इसकानीं से बनाविया है तो इसमुदी नहीं की तरह सिपली कि यह ए ज़िए ज़ेगी ज़िए ज़िए, उन कंगरेस के आ tillाग कैर वह पुह कि शाय कर दो दático जया चे तwach कि यह शाय कामेदय आ कँछ जोंडिकन सित्तावन हभी थो स्चावसरे जाी में कंगरेस सभात पूछ में कंगोरेस को हम देन पूर्म मंत्री याद्विन सिंग गोजेला के अपर्टी कंगर से उमीद्वार कंगरें बनाया है बात करें अगर तो पूर्म मंत्री गोजेली गाटों के सफुर तया तो विधावर्टी यादों पर गोजेश्चें गैपनाया है तो नाती नाज़ा है वो अपनी चीसे ही चुनाओ ज़ल सकते हैं लिकिन बड़ा मलेरा तेरे इजबार से तेस्ताद भी रामसी या भार्टी को आपर पॉंडे से इजबार करना है जिनको तेरे कर्दूम सिंगी भी से सिकस्ति का सामना करना पड़ाता हूं जो हजनार उन्ली पर अज़े से जो है वो अब बनाए गए गए जो है वो उन्मीद्वार बनाए गए पड़ा से जो है पर पार करना पड़ाता हूं जो है जो होजनार पर बनाए गए गए जैपी ने पहले ही अपनी प्रत्याश्यों की घोछणा कर रहे लेकिन अब कॉंग्रेस और ने अपने प्रत्याशियों की सूची जारी की है आपको बता दे मदरदेश में 144 नामों की सूची जारी हुई है 34 गड़ में 30 नामों की सूची जारी हुई है तो टीए से देव कॉंभी का पूर से टिकेट दिया गया है वहीं अप दुनों जगह की टिकेटें किसको इसको मिली है आपको बता रहे लगतार हम अपडेट बता रहें आपको करके विधान समय चुनाओ से जोड़ी खबर आपको बता रहे है कॉंग्रेस ने सूची जारी के है सौरब परियार हमारे सुची पर जुड़े सौरब तीस नाम जिस पर तैह हो चुका है कौन को चुनाओ लड़ने वाले कौन-कौन से वो बड़े नाम है बिल्कुल देखे राउल कुछ देर पहले ही हमने बता है किस तरीके से कॉंगर्स प्रत्यासियों के लिस्ट जारी हो सकती है और आज जो बीस सीट प्रत्यासियों के मर्दान होने है उसको लेकर जो है वो बीस प्रत्यासियों के नाम तो हुए है उसके लवाद दस जो अत्रिक्त है जो मंत्रियों के नाम है उनके नाम है जो सबसे पहले IBC 24 में जो है दिखाया था कि मंत्री रूत कुमार को जो है नवागड की ही टिकिट दी जाएगी और अईवारा वो छोड़ दी है और ये उसके बाद आप देखें कि रमिंद चौबे को साजिया से सामेदर साउ को जुर ग्रामीर से पंडेरिया से सब्सक्राइब यहां पर आपको रोकिंगे स्वक्षे जो मद्प्रदेश में भी जो प्रत्याशियों के नाम गोशित हुए हम लिस्ट दिखाने सूची है देखे आप ये वो नाम है जो कि गोशित के 144 नाम मद्प्रदेश के प्रत्याशियों के और उसे गोशित कर दिया ग 144 नामों को फाइनल कर दिया है मद्विदेश ने यानि सभी को इंतजार था और आज नौरात्री को पहला दिने बार बार ये कॉंग्रेस कह रही थी कि नौरात्री के पहले दिन हम शुमूर्थ पर इन नामों की घोशना करेंगे 144 नाम मद्विदेश में और 30 नाम 36 गड़ में गोशित कर दे गए है चलिए जादा जानकारी के साथ हमारे दो सभी के सवक्त हमारे साथ लाइफ जुड़े है मद्विदेश से दुशियंत और रायपुर से सौरा भी सवक्त हमारे साथ लाइफ जुड़े है सीधे रूख करेंगे दुश्यंत का दुश्यंत 144 नामों के अगर बात करें तो कौन-कौन से ऐसे नाम है जिस पर लग सकता है कि डेमेज हो और इस डेमेज को कंट्रोल करने के लिए कॉंग्रेस को मशक्कत भी करनी पड़े बड़े नाम कौन-कौन से इस सूची में दुश्यंत मद्रदेश के मुख्य मंत्री हैं उनकी सीट से यहां पर कोई बड़ा चेहरा उतारने की बात यहां पर कॉंग्रेस करती हुई नजार आ रही थी लेकिन इस बार बिक्रम मस्ताल को वहां से टिकेट जो है वो कॉंग्रेस ने दिया है जो की जो कही न के जो रामानन सागर की दूसरी रामायन है उसमें हनुमान का किरदार ने बाद चुके हैं और लगातार जैसे ही उन्होंने कॉंग्रेस का दामन थामा था उसके बाद लगातार वो नर्वदा को बचाने के लिए यात्राएं भी जाल रहे थे और तमाम सारे जनजागरन कारिकरम भी चला रहे थे कॉंग्रेस के माद्यम से तो ऐसे में कहीं न कहीं कॉंग्रेस ने एक ऐसा चेहरा उतारा है हो सकता है और जिस तरीके से अगर और भी नामों की बात करें तो बैतूल से सुखदे पासे को यहाँ पर टिकेट दिया गया है चिंदवाडा से खुद कमलनात चानाम भी सूची में सामिल है जी दिश्चन तक से आगे भी नामों की सूची हम लेंगे और आगे भी जानकारे लेंगे फिलाल अच्छतिसकर की बात करते हैं क्योंकि च्छतिसकर में पहली सूची कॉंग्रेस ने जारी कर दिया है सौरप सिंग परियार हमारे समाददाता लगतार हमारे साजुड़े हैं सौरप आपसे भी जानना चाहते हैं विस्तार से सूची के बारे में कौन-कौन से नाम इसमें शामिल है कौन-कौन से बड़े चैरों को इसमें मौका मिला है साथ ही कितनी बैंसिंग है ये सूची ये भी समझना चाहते हैं आपसे बिल्कुल देखिए सबसे पहले तो जो तीस नाम गोसित किये गया है उसमें 6 कॉंग्रेस विदायकों की टिकेट कड़ गई है और जो IBC 24 ने बड़ी प्रमुकता से दिखाया था कि कॉंग्रेस की जो पहली लिष्ट जारी होने वाले उसमें 6 कॉंग्रेस विदायकों की टिकेट कड़ गई है और 4 महिला प्रत्यासी को मौका दिया गया है कॉंग्रेस विदान सभाय में महिला मिद्वार दिया गया है लेकिन सबसे महत्तपूर नाम आप देखें कि गिरिष देवांगन को राजनान गाउसे उतारा गया है ये नाम काफी पहले से आ रहा था लेकिन कहीं न कहीं हो सकता है कि ये चुकि ये हैं खरोरा से इसलिए काज आ रहा था कि गिरिष देवांगन को नहीं लड़ाय जाएगा लेकिन आप देखें कि राजनान गाउसे गिरिष देवांगन को जगाद दी गया है आपको याद होगा कि गिरिश देवांगन जो है अभी एक निगम के अध्यक्ष है और बुख्यमंत्री भुपेश बगेल के बचपन के मित्र है उनको ये टिकेट दी गई है पिछले समय प्रभारी महामंत्री भी रह चुके हैं तो एक ये बड़ा नाम दिया गया है सबसे पहले और बता दे कि पंडरिया से जो है ममत्या चंद्राकर जो विदायक है उनकी टिकेट जो है काड़ दी गई है नीलू चंद्रवंसी को टिकेट दी गई है जो पूरवे जीला कॉंग्रेस कवरदा के अध्यक्ष रह चुके हैं इसी तरीके से जो डोंगरगर से हमने बताया था कि जो बुनेश्वर बगेल हैं उनकी टिकेट काड़ दी गई है और वहाँ पर महिला प्रत्यासी उतारा गया है हरसीता स्वामी बगेल को उतारा गया है ये पूरी तरीके से फ्रेस केंडिडेट हैं इसी तरीके से जो हमने और बताया था कि खुजी में जो है ज रोसा जताया है इसी तरीके से एक और नाम जो है अन्तागर से जो रूप सिंग पोटाई है उनको जगा दी गई है अन्तागर के जो विधायक है उनको उनकी टिकेट कार दी गई है इसी तरीके से जो एक और नाम हम जो पहले से बता रहे थे कांकेर से सीसुपाल सोरी की टिके टीकट कट गई है, तो आप देखिए कि चार महिला है, उसमें कौन-कोन से वो बता दिता हूं, सबसे पहले जो है नाम है नंदी लोहारा से जो मन्तरी अनीला भेडिया है उनко उतारा गया है खैरागडी ए चोधा वर्मा है उनको उतारा गया है जो विकरम सिंग है उनके पोजीचन में रहेंगे और आपको याद होगा कि पिछले दिनों जब देवरा सिंग का निधन हुआ था उसके बाद उपचुना में वो जीती थी और उनके कयास पूरी लगाय जा रहे थे कि यह सोदा वर्मा को टिकेट मिलेगी चुकी वो जो है लोदी समास से आते हैं और वो टिकेट उने मिल गई है तो यह दूसरा नाम है तिसरा नाम इसी तरीके से डोंगरगर से हरसीता स्वामी जो बगेल है उनको दिया गया है और चौता नाम जो है सावीत्री मंडावी यह भी जो है उपचुना में भानुपरतापूर में उपचुना में जीती थी जो इनके पती है मनोज मंडावी उनके निधन के बाद यह उत्री थी तो यह काफी बैलैंसिंग सीट है और जो आईबिसी 24 ने बड़ी प्रमुकता से दिखाया था कि 6 कॉंग्रेस विदायकों की टिकेट कटेगी पहले चरण में और वो कट गए है और आप देखे कि बुख्यमंत्री भुपेज बगेल को पाटन से उतारा गया है अम्भिकापूर से टी एस्टी दे और सीटापूर से मरी भगाट स्वाराब आपके पास उटेंगे यहाँ पर भी महिला अरक्षन को ध्यार में रखा गया है महिला उम्मीदवार कितने है इसमें अभी जो खूशी तो यह सीट में अब बिल्कुल देखी 144 की जो सूची जारी की गई है उसमें ज्यादा तर सेटिंग MLA को टिकेट यहाँ पर कॉंग्रेस ने दिया है हालागी बहुत कम सीटों पर यह देखने में आया है पूरी सूची में के एक अद टिकेट कहीं काटा गया हो तो लेकिन जुष तरीके से अगर महिलाओं की बात करें तो इस 144 की सूची में 16 महिलाओं को यहां पर फिलाल कॉंग्रिस ने टिकेट दिया है और 16 महिलाओं को टिकेट दे कर यह भी बताने का प्रयास कॉंग्रिस की उसी किया गया है कि जो आरक्षन की बात लगातार राजनेते के गलियारों में गुंचती है और लगातार महिला इस बात को बार-बार बोलती हुई पिछले दिनों में राजनेतिक गलियारों में नजर आई है तो उसको यहाँ पर चरितार्त भी कॉंग्रिस करती हुई नजर आई इस सूची में सूला महिलाओं को फिलाल टिकेट दिया गया है अगर बोपाल की बात करें तो बोपाल से हिंट भी कर चुकी थी कि उनको ही कॉंग्रिस जो है अपना उम्मीदबार बनाएगी तो वो लगातार काम करते हुए नजर आ रहे थे स्थानिय बिधायक मद्द से मारिक मसूद को यहां पर एक बार फिर से कॉंग्रिस ने उम्मीदबार बनाया है और बीजेपी के दुरुबनारेंट सिंग से उनको सीधी टकर जो है वो मिलने वाली है अगर बात की जाए बेरासिया की तो बेरासिया में एक बार फिर से 2018 की बाती ही जैसरी हरीकरंट को यहां पर कॉंग्रिस ने अपना उम्मीदबार बनाया है तो ऐसे में बहुत सारे ऐसे नाम है जिन पर अगर चर्चा की जाए तो खासा जो राजनेतिक अनुभव जो है वो यहां पर भी महसूस होगा साथी साथ कमलनाथ से लेकर अगर पू सुची में सामिल हो और उनके तमाम सारे पूर मंत्रियों के नाम भी इसी सुची में सामिल है तो यह ज़रूर कहा जाया कि कामलनाथ के पूरे केविनेट को यहां पर कॉंग्रिस ने टेकेट दिया है और उसके साथ मैं अगर जो सिटिंग MLA की बात करें तो सिटिंग MLA को यहाँ पर तमाम सारे टिकेट हैं यहाँ पर जारी किये गए तो यह जरूर नहीं कहा जा सकता है कि 2023 के अंत में जब यह चुनाओं होंगे विधान सवा तो उनके जो उम्मीदवार है एक बार फिर से वो जीत कराएंगे और विधान सवा में वो सरकार बनाते हुए नजर आएंगे लेकिन जिस तरीके से 144 नामों की अगर पूरी बात करें तो कुछ ऐसे नाम भी है जो 2018 में चुनाओं हार गए थे लेकिन बड़े नाम है रामनेबास रावत की बात करें आजय सिंग राहुल की बात करें या फिर कई ऐसे और भी नाम है जिन पर अगर चर्चा की जाए तो वो 2018 में जरूर चुनाओं हार गए थे लेकिन इस बार चुनाओं जितने की प्रवल अबना हैं तो ऐसे में कॉंग्रिस ने कोई भी कोर कसार 144 की सूची में नहीं छोड़ी है कि किसी प्रकास से कोई भी डेमेज पार्टी को हो सके और यही कारण है कि थोड़ा सा समय जरूर लगा थोड़ा सा मन्थन जरूर को अधिक करना पड़ा लेकिन जो कॉंग्रिस ने पर अधिक तो वह आज जारी की गई है बिल्कुल देखे बिल्कुल सवाल है आपका देखे फहले फेस में चार साहूं को जगह दी गई है आप देखे कि तामरदा साहू है जो OBC से आते हैं उनको जगह दी गई है इसी तरीके से जो दलेश्वर साहू है और भोला राम साहू है उनको जगह दी गई है आप देखें कि पहले फेस में जो है कुल 30 सीटों पर प्रत्यासी घोसित किये हैं उस पर 14 सीट है अदिवासी सीट है उस पर प्रत्यासी उतारे ग इसी तरीके से कॉंग्रेस ने चार महिला प्रत्यासी भी उतारे हैं और जैसे हम बहुत पहले से कह रहे थे कि आप देखें कि जो बस्तर है बस्तर संबाग की 12 सीटों की अगर बात करें तो बस्तर संबाग में जो काफी समय से नाम आ रहे हैं कि इन विदायकों को टिकिट नहीं दिया गया है और चीतर कोड से प्रदेश कॉंग्रेस सद्यक्ष दीपक बैज को उतारा गया है क्योंकि पूरे जो पाँच राज्यों में जो चुना हो रहा है वहां के प्रदेश कॉंग्रेस सद्यक्षों को भी जो है टिकिट दिया गया है जैसे कमलनात को भी जी सवरा बायाँ के पास आएंगे इस वक्तлонर वाइता सो अग्रेश प्रेश परुसर में Katamash अत्यासी के रूप जिए और गार चली आएंगे के यह जो ड़ीड़ार izy Res चैजवट्र को की फिर्व 있나 में बस्तर में चुनाव होने हैं यहाँ पर भी प्रत्याश्यों की घोष्टना अब यहाँ पर कॉंग्रेस ने कर दिये दीपक बैज विक्रम मंडावी समेथ जो सीटों है उसके पर एलान किया है किस तरीके का आप यहाँ पर मुकाबला देखने को मिल सकते हैं दरेश नरेश आपको मेरी आवाज मिल रही है लगता है हमारा संपर्ट नरेश से नहीं उपार है सोरब आप बताईए इस सूची के बारे में क्योंकि बस्तर के पहले चरण में जो चुनाओ हुने उनमें अप प्रत्याशों की गोश्टना हो चुकी है किस तरीके का मुकाबला बीजेपी और कॉंग्रेस में देखने को मिल सकता है और प्रत्याशों के लिए हैं से कितना है में बिल्कुल देखे जो बात पहले कहा जा रहा था कि मंतरियों का नाम नहीं काटा जाएगा मंतरियों के एक भी नाम नहीं कटे सभी मंतरियों को यथावत दिया गया है केवल गुरुरुद्र कुमार जो आईवारा से थे उनको नवागर दिया गया है मुख्यमंत्री और डिप्टी सीम टीए सीदे को भी उनके जगा से दी गई है लेकिन आप देखें कि जो सबसे महत्रपूर्ण नाम था कि खुजी से जो महिला विधायक थी उनका नाम कार दिया गया चन्नी साउ का वहां से भोला राम साउ को टिकिट दी गई है और भोला रा जब एक समय आया था तब वो कहीं न कहीं सीदे तोर पर कहती थी कि मैं सीदे खेमे का हूँ और कहीं न कहीं उनको टिकिट नहीं मिल पाई है हाला कि ये कहा जाता है कि अंतिम वक्त तक इस नाम को लेकर जो है सीजी में काफी चर्चा होई थी मुख्यमंतरी बुपेज बगेल की ओर से कहा गया कि भोला राम साउ को टिकिट दिया जाए वही दूसरी ओर जो चन्वी साउ को लेकर भी सीदे को ये दोरा नाम रखा गया था लेकिन फैनली जो है इनका नाम आया इसी तरीके से जो साबीतरी मंडावी है उनको यथा रखा गया है अगर कॉंग्रेस की बात करें तो क्या आंकलन कर सकते हैं इस बार दरेश सुन पार आप हमें चो लेकर से संपर्ग करने की कोशिश करेंगे सौरब आपके पास एक बार फिर चलते हैं सौरब क्या जानकारे देते हैं विसार से बताई आई बार फिर बिल्कुल देखे मैं वही जानकारी दे रहा था कि लगातार जो कॉंग्रेस के कयास लगाया जा रहे थे और वही सूची लगबख फाइनल हुई है और उसी को मैं बता रहा था कि किस तरीके से कॉंग्रेस ने एक-एक नामों पर काफी एकसरसाइस किया है और ये बात भी आ रही थी कि जो गुरुरुद्र कुमार है उनको अईवारा से नवागर दिया जा लेकिन काफी उसके बाद उनको टिकेट दी गई है नवागर और नवागर में पहले से ही कॉंग्रेसी बैठे है कई जगा आप देखेगा कि जो जो नए नाम आए है या जिनकी टिकेट कटी है वो जो है कही ना कही अब विरोध प्रदर्शन करेंगे कि उनको टिकेट मिलनी चाहिए और जैसे मैं दो-तीन नाम बता रहा हूँ एक गिरिस देवांगन है राजनान गाउ से जिनको टिकेट दे गई है नवागर से गुरुरुद्र कुमार तो हो सकता है कि इनका विरोध हो क्योंकि दोनों बाहरी के नाम पर जो उन पर मुहर लगेगी और निश्य दुरुप से जब पहले ही जब नवागर को लेकर चर्चा हो रही थी तो अभी कॉंग्रेस के तमाम जो दावेदार है वो भी जो है यहां के वरिश नेताओं से मुलाकात किये थे प्रभारी कुमारी सहल्या से मिलने आये थे और जिस तरीके से हेमा देश्मूक जितेन मुदलियार जैसे और अन्य बड़े निताओं के नाम आ रहे थे वहाँ भी यह नहीं हो पाया तो ऐसे में आप देखेगा कि बहुत जल्ड जो है कॉंग्रेस की टिकेट है कुछ सीटों को लेकर तो उस पर यह स्थिती देखने को मिलेगी लेकिन इस पर खास बात यह है कि लगबग चार चार ठीक है सोरा आप बिंदुवार आकलन करें सीटों का लेकिन इस वक्त रूप करेंगे मद्विदेश का दुशियन्त हमारे साथ हमारे स्विक लगातार बने हुए दुशियन्त अगर 2018 के चुनाओ की बात करें कॉंग्रेस ने बहतर प्रदर्शन किया था क्या इन सूची में वही सारे प्रत्याशी हैं जो 2018 में प्रत्याशी गुशित किये गये थे कुछ तो क्योंकि बागी होकर बीजेपी में चले गये थे तो इस तरीके से इस पूरे इसको लिस्ट को कैसे मैनेज किया कॉंग्रेस ने और क्या ये 2018 में जो प्रत्याशी है जिनलों ने बेतर पूरी सूची में नज़र आ रहे हैं। पूरी सूची में नज़र आ रहे हैं। पूरी सूची में नज़र आ रहे हैं। जो की अभी कुछ ही समय पहले कॉंग्रिस में सामेल हुए हैं। अनुभा मुनजारे बालगाट जेले से आती हैं। उनको यहां पर कॉंग्रिस ने उमीदवार बनाया है। जिस तरीके से कई सारे ऐसे नाम हैं अगर उन पर चर्चा की जाए तो बहुत सारे कुछ ऐसे नाम जरूर निकल कर सामने आएंगे। जो बहुत कम समय में ही कॉंग्रिस का टेकेट पा गए हैं। प्रत्याश्यों की बात करें तो वो पुराने बड़े प्रत्याश्यों को गोशित कर दिया हैं आपर कॉंग्रिस ने। वो अलग-अलग खेमों से काफी मजबूत हैं इसलिए सीट पर शायद अभी नाम आना बाकी है लेकिन अगर आप देखें तो परिवर्तन कॉंग्रिस ने भी किया है रनीती के तैया 2018 में वहतर प्रदर्शन के बहुद भी साउधानी कॉंग्रिस की तरफ ते बढ़ती गई है इसमें विशेश तौर पर शिशुपाल सोरी जो की एक बड़ा अधिवसी चेहरा थे डांकेर में उनका ये चल भी रही थे कि उनकी टिकेट शायद काटी जा सकती है संगठन से जो सर्वे हुआ था उसके मुताबिक तो ये चेहरा बदला गया यहां शंकर दुरुआ जो प प्रदेश रध्यक्ष पही हो गये थे और जब उन्होंने अपने दाविदारी प्रस्तुत की प्रदेश रद्यक्ष हुने का उनको पाइदा भी मिला पिछले चुनाओं में लगतार अभी जित रहे हैं मजबूत का दावर नेता के दोर पर उनकी छवी लगतार बढ़ती रही ये कॉंग्रेस के भीतर तो उन्हें यहाँ पर पार्टी ने मौका दिया है दंते वाड़ा कॉंग्रेस के लिए परिशानी का सबब रहा है हमेशा ही रहा है क्योंकि परिवार में बहुत से दावेदार खुद अंदर है इसलिए लगतार जो बागी रहे उनको मौका दिया गया है चविंद्र कर्मा को जिने बार बार समझाईश दी जा रहे थी और अगली बार लड़ने के लिए कहा जा रहा था तो उनको मौका मिला है लेकिन सबसे जो मुझे लगता है कि जहां पर सबसे ज़्यादा लोगों को शंका थी जहां पर फिर से एक बार मंडावी परिवार की उपर गरुसा करते हुए इस पूरी सूची में से एक मात्र महीला प्रत्याशी को मौका दिया गया है सावत्री मंडावी जो कि लगातार सक्री भी रही और एक तरह से माना जा रहा है कि भानुपरतापुर में आने वाले समय में कॉंग्रेस के लिए वो एक बड़ा चेहरा उत्तर बस्तर से हो सकती है तो पहले चरण में याँ पर सरगुजा में भी चुनाव है अभिशेक हमारे स्वेकी जुड़ चुके हैं अभिशेक यहाँ पर टीयस सिंदेव के नाम के गोशना के साथ ही और कौन से बड़े चेहरे हैं जो कि चुनाव मैदान में होगी क्योंकि पहले चरण में याँ पर वोटिंग होनी है यहाँ जो चुनाव होना है उसका चरण जो 17 तारिक को है 17 तारिक को वोटिंग होगी लेकिन जिस तरह से सीटों की गोशना की गई है इसमें बात करें तो जो दो नामों को पर चर्चा हो रही थी दुनों जो मंत्री हैं उनके नामों की गोशना हो गई है अमरजीत भगत सीतापुर से चुनाव लड़ते हैं वो अब चुनावी मैदानते होंगे इसके अलावा टी ये सिंग देव अंबिकापुर से जो उनकी नामों की गोशना होई है लेकिन 14 संभाग की बात करें जो संभाग की 14 सीटे हैं उनको बात करें तो कई ऐसे नाम है जहां पर संभाग की गोशना नहीं की गई है कॉंग्रेस ये पूरी स्थिती स्पस्ट करना चाहती है चुकि भाजपा की बात करें तो 14 में से 13 नामों की गोशना भाजपा ने कर दी है और सभी जो प्रत्यासी हैं वो अपनी चुनावी तैयारी में जुट चुके हैं ऐसे में काफी समय से ये प्रतिक्षा थी थी कब कॉंग्रेस अपने नामों की गोशना करेगी कब प्रत्यासीयों का चैन होगा और उसके बाद जो कॉंग्रेस के प्रत्यासी हैं वो चोनावी मैदान में होगी तो दो नावों पर मुहर लग चुकी है लेकिन अभी भी सरगुजा संभा की जो बारा सीटे हैं वहाँ पर संसे की स्तिती है और कई बार ये बड़े नेताओं ने कहा है कि कुछ जो विधायक हैं उनके स्थान पर दोसरों चोहरे को मौका दिया जा सकता है ऐसे में जो कॉंग्रेस की कवायत अब भी जारी है और जो टिक्टो को लेकर मंधन है उस पर विचार किया जा रहा है कई ऐसे नाम जो थे जिन विधायकों को डिंजर जोन में रखा गया था यानि उनके इस्तिती उस लायक नहीं है कि वो चुनावी मैदान पर जाएं और जीत दर्द करतकें ऐसे में लगतार कवायत जारी है लेकिन इस बीच जो सूची आई है उसमें दो नाम तैय कर लिए गये हैं टीय सिंग्देव और अमर जीत भगत जो दोनों बड़े नेता हैं दोनों मंत्री हैं वो अब चुनावी मैदान में होंगे और अब एक तरह से कवायत सुरू हो जा लेकिन दो बड़े चेरें यहाँ पर चुके टीयस से देव भी हैं और साथ ही आप अतारें अमर जीत भगत का भी नाम तैय हुआ इसलिए अब चुकी यहाँ पर नाम तैय हो चुके इसलिए यह चर्चा में आई अब रुक करेंगे एक बार फिर से मद्विदेश का जाती स अमिकरण का ख्याल यहाँ पर रखा गया है इस सूची में यूद कॉंग्रेस के अध्यक्ष भी हैं उनको यहाँ पर टिकेट दिया गया है अगर सिवनी से बात करें तो सिवनी से भी अलग-अलग जो सिंधी समाज से आने वाले आनंद पंजवानी को यहाँ पर टिकेट दिया गया है इसके साथ ही तमाम सारी जो जातिया हैं चाहे ह सेडियूल कास्ट की बात करें, सेडियूल ट्राइप्स की बात करें, तो हर एक उम्मीदवार को यहाँ पर उसके जाती के आधार पर समीकरण को देखते हुए यहाँ पर टिकेट दिया गया है, और बहुत सारे ऐसे नाम हैं, जिन पर अगर चर्चा करें, तो उसके साथ में यूवाओं का विसेज ध्यान रखा गया है, महिलाओं का यहाँ पर इस सूची में विसेज ध्यान रखा गया है, जातीकत सभी करणों की बात करें, तो उनका यहाँ पर ध्यान रखा गया है, लेकिन बहुत सारे ऐसे नाम हैं, जिनको देखा जाए, तो वो पहले चुनाओ लड़ चुके हैं लेकिन हार गए थे लेकिन कई चेहरे ऐसे भी हैं जो पहली बार चुनाओ लड़ेंगे जिस तरीके से अभी जी शाह की बात करें तो अभी जी शाह जो है सेडिल्ट ट्राइब से आते हैं और मद्धप्रदेश के जो वन मंत्री है विजय शाह उनके भतीज हैं उनके बड़े भाई के बेटे हैं तो ऐसे में यह जरूर कहा जाए कि बहुत सारे ऐसे नाम भी अगर पूरी सूची में देखा जाए 144 की सूची में तो बहुत सारे ऐसे नाम है जो कहीं ने कहीं परिवार के जो लोगों को टिकेट ना देकर अब नई पीडी के लोगों को यहां पर टिकेट दिया गया है तो उससे ये भी कॉंग्रिस ने वताने का प्रयास किया है कि युवाओं का भी सूची में विसीज ध्यान रखा गया है महिलाओं का भी इस सूची में विसीज ध्यान रखा गया है ताकि किसी भी बर्ग से कहीं न कहीं कॉंग्रिस को जो है वो डेमेज की स्थिती ना बने और कॉंग्रेस जो है वो सफलता पूर्बक इस चुनाव को लड़ सके और कॉंग्रेस का पूरा प्रयास इस सूची के माददम से यह रहा है कि जो 144 नाम जो जारी किये गए हैं उन 144 नामों में सभी जाती वर्ग और सभी जो अलग-अलग वर् सकती है क्योंकि कॉंग्रेस यह फिलाल साफ कर चुकी थी कि एक सूची देने के बाद एक दिन या दो दिन का ग्याप लेने के बाद फिर से एक सूची जारी करेंगे और दोनों ही सूची के माद्यम से 230 उमीदबार जारी करेंगे लेकिन जब यह सूची जारी हुई तो उस onyёт و MARK मेंज़ाने अपनल आ गालने गेंवां और देवा खोलु हुज समर कि साथ सक्राइब कांगर्णानों सन्तवर्णानों से अश्यन को में वि differentiate के हें अनों स्पैसद्य गोडेंन यह भी चीडियां साथ महिलायफ कांग्रणानों अगर कंगरश लगती है तो کہीं न कहीं डैमेज कंट्रोल की स्तिती को कंट्रोल करने में ही समय खराब हो जाएगा और प्रचार जो है वो पार्टी के पक्ष में नहीं हो पाएगा तो इस बात को भी कंगरश ने ध्यान डखा कि ज्यादा डैमेज की Snit ना बने ऐसी सूची जो है सम्तुल जारी की जाए और समीकरन तमाम सारे जो हैं वो उसमें शामिल की जाए तो नरेश अगर बात करें बीजेपी की पहले लिस्ट की तो दिन शेत्रों में बड़े नामों को बीजेपी ने उतारा था वहां पे कॉंग्रेस की सूची में किन प् नरेश आप सुन पा रहे हैं आप में तो चलिए महेश गागरा देख लिए या जी केदार कशप हैं महेश गागरा हैं लता हुसेंडी हैं इन सभी के मुकाबले वो 2018 में जो लोग चुनावी मैदान में थे वही लोग चुनावी मुकाबले में होंगे और क्योंकि अगर पर काफी जीत का अंतर कम रहा है तो ये मुकाबला इस बार भी रोचक होने जा रहा है और जिस तरह से भारती जनता पार्टी ने अपनी सूची में ये तैकिया कि कुछ पुराने चेहरों को भी फिर से बराबरी से मौका दिया जाएगा उसके लिहाद से लगता है कि पार् पर पहली बार जरूर जीते हैं लेकिन बागी दो जगह पर जो कॉंग्रिस के प्रत्याशी है वो दो दो टर्म अपना लगबग इस चुनाव के साथ पूरा कर चुके हैं और इस बार वे तीसरे टर्म के लिए इलक्ट होने के लिए चुनावी मैदान में हैं तो इस तरह के जो पीच पारती च STRAN पार्टी के चरण को मौका दे इसके बहती जनता पार्टी में अपने पुराने और चेरों को उतार रहा है चैना बंठी चöhरों के तौर पर या अधिवासिओं के पास पॉलिटेग्स के एंगल पर क्लास सपेश स्पेस नहीं था जिसकी वज़े से मजबूरन उन्हें उन चेहरों को जगा देनी पड़ी और इस मामले में अगर देखें तो 2018 के जो नतीजे रहे खास्तोर पर 12 की 12 विधान सभा सीटों पर आदिवासी भूटरों ने एक तरफा कॉंग्रेस की तरफ जाने का फैसला किया इस मामले में कॉंग्रेस को बढ़ा था और इस वज़े से उसके जो प्रत्याशी चेहन की प्रक्रिया उसमें उसको बहुत ज़्यादा दूविदा नहीं थी केवल जो संगटन के समाज के इस तरफ जो राज्य सरकार के जरिये जो मुड़े आये जिसकी वज़़ा से आदिवासी समाज की नाराज़गी थी उनके जो प्रत्यादी चेहरे बने और संग्टन में इस्थानी इस तर पर जिनकी समस्या थी आपसे गुडबाजी जिनकी वज़ा से बढ़नी की आशंका थी उन मुद्धों को ध्यान में रखते हुए कॉंग्रेस ने अपने चेहरे तै किये हैं कुछ कदावर चेहरों को भी मौका मिला है जिसमें अगर आप देखें तो मोहन मरकाम कम मार्जियन से जीते हैं लेकिन क्योंकि वो प्रदेश अद्यक्ष रह चुके हैं इसलिए वहां बदलावगी बहुत गुंजाइश नहीं दूसरे दावेदार वहां वैसे है नहीं चितर कोट में परदेश अद्यक्ष वर्तमान दीपक बहच के लिए ये इस दिती थी कि वहां पर चेहरे थे पिछली बार राजमन में जाब महां से जीते थे और इसके अलावा बलराम और ये तीनों लगब एके उमर के हैं और एक साथ इनकी राजनिती रही है इसलिए ये अबर आपको बता दे मद्यदेश और 36गड में कांग्रेस दे अपना लिस्ट जारी कर दिए ये है दीपक बैच को चितर कोट से चिकिट दिये ग से ताम रदस साहू को कॉंग्रेस ने अपना प्रत्याशी बनाया है तो दीपक बैज सांसद और हैं और मैदान में चुनावी मैदान में चंदन कश्य अप नराणपुर से उमीदवार है यानि पहले चुरण में जहां पर वोटिंग होनी है वहां कि हम जानकारी आप तक सुची में दीपक बैज सांसद और प्रदेश कॉंग्रेस के अध्धक्ष हैं सवक दीपक बैज चित्रकोर्ट से उमीदवार कॉंग्रेस ने बनाया है और उसके साथ ही तमाम नाम जारी हुए हैं आपको बताते हैं कि 6 विधायकों के सिटिंग मेले के टिकेट कार्ट दे जए दो ऐसी सीटों पर कॉंग्रेस के प्रत्याशों का एलान हुआ है और कॉंगरेस ने 6 वरतमान विधायकों के टिकेट कार्ट दिये जैसकी यह दावा किया जा रहा था चार मैला प्रत्याशियों को भी कॉंग्रिस ने मौका दिया है। कि किस तरीके से आपर प्रत्याश्यों के गोशना हुई है तीस नाम गोशित किये हैं कॉंग्रेस ने 20 वो नाम है जो के 20 सीटों पर जो हाँ पहले चुनाओ होने इसके लावा 10 और नाम है इसे गोशित कर दिया है कॉंग्रेस ने आपको बताते हैं इससी सीटों पर कॉंग्रेस के प्रत्याश्यों का एलान हुआ है 14 सीटों पर भी कॉंग्रेस के प्रत्याश्यों गुशित हुए कॉंग्रेस से ने 6 वरतमान विधागों के टिकेट भी काटे हैं जिसमें शिशुपाल सोरी भी है जहां पहले चैनल में चुनाओ हुने तो 4 मह अगबैज दूसर नाम विक्रम मंडावी बीजापूर से ने मौका दिया है कॉंग्रेस ने भुपेश बगेल पाटन से और टीए सिदे अंबिकापूर से अपनी परंपरगत सीट से तमाम बढ़े नेता चुनाओ लड़ेंगे अमरजीत बगत सीतापूर से प्रत्याशियों क कॉंग्रेस के पूर मंत्री और बहुत बड़ा चेहरा सरगुजा का दामरदर साओ दुरुग ग्रामिर से वरतमान में ग्री मंत्री और एक बार फिर से अपनी सीट से ही चुनाओ लड़ेंगे तो कॉंग्रेस प्रत्याशियों की पहली लिस्ट जारी होने के साथ हमां आप कॉंगर गाउं से दलेशर साहू चुनाओ की मैदान पर होंगे तो इस तरीके से कॉंग्रेस की सूजी हम आपको बतारें बहुन मरकाम कॉंडा गाउं से जहां से वो पिछली बार भी जीते थे लता उसेंडिक उन्हें ने दो बार इस सीट से हराया कवासी लखमा कॉंडा स से उनकी परमपरा का सीट से ही चुनाओ लड़ेंगे संतराम नेताम केशकाल से चुनाओ मैदान में होंगे कॉंगरिस के प्रत्याशियों होंगे इस दिर रचंदन का शेप नरानपूर से चुनाओ मैदान पर होंगे अब को बताते 20 पहले चरण के 20 सीटों पर घुशित करने के साथ दस और दूसरे सीटों पर भी कॉंगरेस से अपने प्रत्याशी घुशित किये नासिर गौरी हमारे सवगे इस खबर पर हमारे साथ लाइब जुड़े नासिर गौलियर की लिहाज से बात करे गौलियर संभाग की लिहाज से बात करे जो ये सूची जा रही हुए कॉंगरेस की कितनी संतुलित नजरा रही कितनी क्या यहां पर डेमेज कंट्रोल की भी सं संभावनार अगर होता है तो कैसे मैनेज करेगी पार्टी देखिए ग्वालिय चंबर संभाग की चौतिस ददासभा सीटों में से चपिस सीटों पर कॉंगरेस के प्रत्याश्यों का एलान कर दिया गया है जिसमें जो पर जादर जोर दिया गया है उनके नाम किसी के भी नहीं काट गया है कुछ प्रत्याशी बनाएगे गया इसके साथ ही आग पंतुँञ 달 लेकर भी शायद उन सीटों पर होल्ड किया गया है आठ ऐसी सीटे है जैसे अगर गौलियर जिले की बात करें तो गौलियर बच्छा विदानसुबा सीटे है लेकिन एक सीट पर होल्ड कर दिया गया है यानि कि गौलियर विदानसुबा है वहाँ पर होल्ड कर दिया गया है ऊस seat से प्रतुमान सिंग अवर प्रत्याशी थे भीजेपी के प्रत्याशी है लेकिन कॉंग्रेश के प्रत्याशी के तोर पर वहाँ पर होल्ड किया गया है या क्योंकि आवेडारों के संक्या बहुत हैं पर ज्याय। को लेकर वहां पर होल्ड किया गया इसके साथ ही नेता प्रतिपक्षाइं डाक्टर गोविन सिंग उनके भांजे को टिकेट दिया गया यानि कि परिवालवात का भी बढ़ावा यहां देखने को बिल रहा है उनको महगाओं से प्रत्याशी बनाए गया है तो ऐसे कई नाम है जहां पर चौकाने वाली चीज़े आई हैं जैसे फूल सिंग बरहिया है उनको फिर दुबारा से पार्टी ने प्रत्याशी बनाए उनको भांडेर से प्रत्याशी बनाए एपिस सिंग काजी है छेवार के विदायक है उनको पार्टी ने दुबारा से फिर से मैदान मुता रहा है तो कुल मिलाकर देखा जाए तो जो कॉंग्रेस की सूची जो होल्ड की गई थी काफी लंबे समय से लोगों को इंतजार था कि आने वाली है आने वाली है और जैसे आज नवरात्री का पहला दिन हो और अग्सुबा यानि कि सुबा की पहली सुबा के साथ ही एक जो लगा हुए थे उनको एक बड़ी खुशकबरी दी है लेकि सबसे बात यही है कि उपचराओं के दौरान जो जीत कराये थे कॉंग्रेस के प्रताशी भले ही उनके खिलाब महौल खराब रहा कहा जा रहा है था कि उनकी इस्तिती अच्छी नहीं है पार्टी उनका टिकेट क पार्टी ने ऐसे प्रत्याशों पर अपना रुक साफ किया है उनको ही अपना प्रत्याशों पर ही भरोसा जता है जिनोंने उप चुराओं के दोरान पार्टी को जीत दिलाने की कोशिश किये लेकिन हाला कि गौहद जो विदान सभा है उस पर थोड़ा सा संचे है उस पर ह पूल्ड किया गया है चलिए नासिर आपके पास लौटेंगे लगतार अपडेट हम अपने जर्शिकों तक पहुचा रहें सौरव हमारे संवादाता एक बाक से अजर्शिक हैं सौरव 37 करके अगर बात करे तो 14 ऐसी सीटों पर कॉंग्रेस ने प्रत्याशिक गुशित के कौन-कौन से वो नाम है जिन पर नाम तै किये गए है बिल्कुल देखिए सबसे पहले तो यहीं बता दें कि आइबीसी 24 ने जिन जिन नामों पर मुहर लगाई थी उन्हीं कोई टिकेट मिली है और दूसरी बात की जिन विधायकों की टिकेट कटी थी टिकेट कटनी है यह हमने बताया था उन विदायकों की टिकेट कट गई है आठ जगों पर जो है आठ नए प्रत्यासी उतारे गए है अर्थात नए विदायकों छोड़ मौका दिया गया है इसी तरीके से आप देखिए कि जो दीपक बैज है उनको भी प्रदेश सद्यक्ष ह गई है इसी तरीके से आप देखिए कि जो पूरे मंतरी है मुख्यमंतरी भुपेज बगेल समेत कुल 13 जो मंतरी है उन्हें पूरी टिकेट दे गई है विदान सभाध्यक्ष और उपाध्यक्ष उन्हें टिकेट दी गई है और सबसे महत्रपूर जो है दो तीन नाम है जिस जो हो इनको कोई जो है नुकसान ना हो इसे लेकर और निश्यत रूप से एक बात ये देखा जा रहा है कि कॉंग्रेस ने काफी एकसरसाइस किया है इन नामों को लेकर काफी समय से ये देखा गया है कि कॉंग्रेस ने लगबख 6 से 7 दोर की बैटक की है उसके बाद फिर स् लेते हैं कि जब तक कॉंग्रेस के कॉंग्रेस की विदायकों की टिकेट नहीं काटेगी तब तक जो है कॉंग्रेस की जीत नहीं होगी ये बार बार कहा जा रहा था और निश्ची दुरूप से सीव डहरिया जो है उनको भी टिकेट दी गई है आरंग से और जैसे ये कहा जा रहा था कि आरंग के अलावा जो है और कहीं से लड़ सकते हैं लेकिन सीव डहरिया को ही टिकेट दी गई है और इसी तरीके से मंतरी मुहमाद अकबर कमरदा जो केवल एक ही मंतरी को जो है अलग विधान सभा दिया गया है अहिवारा की जगा नवागर दिया गया है और काफी समय से वहाँ पर एक टीम है हाला की 2018 में उनकी हार हुई थी गुर्दयाल बंजारे जिनकी टिकेट काटी गई है ममता चंदराकर जिनकी टिकेट काटी गई है इसी तरीके से और सिसुपाल सोरी उनकी टिकेट काटी गई है राजमन बेंजाम उनकी टिकेट काटी गई है अन्तागर से अनुप डाब उनकी टिकेट काटी गई है दंतेवाडा से जो देउती कर्मा है उनके बेटे को जो है छबिन कर्मा को टिकेट दी गई है तो आप देखें कि ऐसे नाम है जिन नामों को लेकर काफी समय से जो है एकसरसाइज चल रही थी और लग रहा था कि कॉ अरंग से उतरेंगे और निश्ची दूरुप से हम सभी नेताओं से बातचीत करने की कोशिश करेंगे और इससे पहले की एक बार फिर से वादा दादों की कॉंग्रेस जो है दूसरी सूची भी जो है आज या कल में जारी कर सकती है यह अभी की एक बार आपको नई ब्रेक जा रहा था कि कॉंग्रेस जो है और जो नए फ्रेस चेहरे हैं उनको देने जा रही है और जैसे हमने बताया कि था कि चालीस जो चेहरे हैं वो नए उतार रही है कॉंग्रेस जो है और अब देखना होगा कि किस तरीके से कॉंग्रेस जो है ये पूरी स्टेटजी बनाई है उ इसके इसमें फस्ते वे नजर आएंगे ये देखना होगा। पीतर पक्ष खतम होते ही और सांती नामों की गोश्णा कर दी जाएगी अब मदविदेश में 144 नामों की सुची जारी की गई है। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं इस वक की बड़ी खबर मदविदेश और 34 गड़ में कॉंगरेस प्रत्याशों की पहली सुची जारी कर दी गई है। तो नौरात्री के पहले दिन की बात यहाँ पर कॉंगरेस ने कही थी सभी बड़े नेता ये बात कह रहे थे बार-बार कि नौरात्री के पहले दिन प्रत्याशों की सुची जारी होगी और इस वक की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। इस सुची बड़ी खबर मद्वदेश में 144 नामों की सुची जारी हुई है। श्योपूर से बाबु जंडेल को टिकेट दिया गया है। विजैपूर से राम दिवास रावत को टिकेट दिया गया है। दुश्यंत पराशर हमारे से की फोल लाइन पर जिए दुश्यंत 144 नामों की गोश्टा मद्विदेश में हुई है। यह क्या नाम सामने आए अब तक। अब दुश्यंत पराशर हमारे से राम दिवास रावत को टिकेट दिया गया है। तरफी तिकरबार को यहां पर सिहे जिया है। सब्सक्राइब करें नाम है तो आपके आदो को इस बाते से कॉंग्रेस में टिकिल किया है कोग्रेस के सब्सक्राइब करें तो रानुगर से जयावर्दन सिंग का नाम भी हापर करें तो राजबू का विए तो राजबू का शेपर है जिसमें जिसमें यहां पर नाम भी है तो चवांको के जाते में इस और आपके तोरली जेर पहरिए तो रहे जाहिए तो फेन से जारी पर लगातार ऐसे हैं पही कि जारी पर रहे कि जारीक है गाल भुष्ध करते हैं बहुत की वर्ण पर चुन के जब बनाए गाए है पूर्म मंत्री यादी इंद सिंग गोजेला के अपर टीकंगर से उमीदबार कॉंगर्स ने बनाया है पूर्म मंत्री गोजेल सिंग गाटवर के सब्सक्तर जोकी उप्तुनाओं में सिस्वाज के यादों से आहर जाए थे इस दिया है तो बनाया है तो नापिन आजा है वह अपनी सिस्वाब गराव से लिकिन बड़ा मलेरा तेरे इसमार से तादगी रामचिया भार्टी के यादों से यहादों से दिया है जिसके लिए जिसके लिए तो नापिन अवर्टी के लिए वह अगर बात की जाए तो इसके लिए तो इस दिया है करें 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 तो नापिन करें करें बनाए गार बनाए गए तरते इनका सामना अगर पर करते हिए तिक लाओं में जिए दुशन्त आपको यादो रोकेंगे हमारे दर्शकों को हम अपडेट कर देते इस वह अपको बढ़ी ख़बर आपको बताने चुटी सब्सक्राइब और मद्वदेश में कॉंग्रेस प्रत्याशों की पहली सूची जारी हो गई है विदान सबा चुनाओं से जुड़ी बड़ी ख़बर आपको बतारे है बीजेपी ने पहले ही अपनी प्रत्याशों की घोशना कर रखी लेकिन अब कॉंग्रेस ने अपने प्रत्याशों की सूची जारी की है आपको बता दें मधविदेश में 144 नामों की सूची जारी हुई है 24 गर में 30 नामों की सूची जारी हुई है तो टी एसी देव कॉंभी का पूर सो चिकट दिया गया है वहीं अप दुनों जगह की टिकटें किसको किसको मिली है आपको बता रहे हैं लगतार हम अब डेट बता रहें आपको को कि विदान समय चुनाव से अपको बड़ी खबर आपको बता रहे हैं कॉंग्रेस से सुची जारी कि सौरब परियार हमारे से के सौरब तीस नाम जिस पर तैह हो चुका है कौन को चुनाओ लड़ने वाले कौन-कौन से वो बड़े नाम है बिल्कुल देखे राउल कुछ देर पहले ही हमने बताया से किस तरीके से कॉंग्रेस प्रत्यासियों के लिस्जारी हो सकती है और आज जो 20 सीट प्रफंद के मर्दान होने है उसको लेकर जो है वो 20 प्रत्यासियों के नाम तो हुए है उसके लावा 10 जो अत्रिक्त है जो मंत्रियों के नाम है मुख्यमंत्री के नाम है उनके नाम है सब्सक्राइब दिखाने सूची है देखे आप यह वो नाम है जो कि गोशित कि 144 नाम मद्देश के प्रत्याशियों के और उसे गोशित कर दिया कर दिया है क्योंकि लगातार इंतजार हो रहा था इन प्रत्याशियों के गोश्चना का और अब 144 नामों की गोश्चना कॉंग्रेस ने कर दिया मद्देश में 36 गड़ में गोशित कर देगे है चलिए जादा जानकारी के साथ हमारे दो सजयों के सवक्त हमारे साथ लाइफ जुड़े है मद्देश से दुशियन्त और रायपुर से 11 भी सवक्त हमारे साथ लाइफ जुड़े है सीरे रूप करेंगे दुश्यंत का दुश्यंत 144 नामों के अगर बात करें तो कौन-कौन से ऐसे नाम है जिस पर लग सकता है कि डैमेज हो और इस डैमेज को कंट्रोल करने के लिए कॉंग्रेस को मशक्कत भी करनी पड़े बड़े नाम कौन-कौन से इस सुची में दुश्यंत 145 नामों की बात करें तो बहुत सारे पूर मंत्रियों के नाम है जो कमला सरकार में मंत्री रहे हैं जिस तरीके से जबलपूर की बात करें तो जबलपूर में लखन घंगवरिया तरुन बनोट को यहां पर उमीदबार कॉंग्रेस ने बनाया है सेटिंग में बिने जक्सेना को भी यहां पर टिकेट दिया है सोनकच से बात की जाए तो सज्जन सिंग बर्मा को एक बार फिस से टिकेट दिया गया है लेकिन एक चोकाने वाला नाम यह है कि सिवराज सिंग चोहान जो की मंद्रप्रदेश के मुख्य मंत्री है उनकी सीट से यहां पर कोई बड़ा चेहरा उतारने की बात यहां पर कॉंग्रेस करती हुई नजार आ रही थी लेकिन इस बार बिक्रम मस्ताल को वहां से टिकेट जो है वो कॉंग्रेस ने दिया है जो कहीं न कर जो रामानन सागर की दूसरी रामाइन है उसमें हनुमान का किरदार ने बाच चुके हैं और लगातार जैसे ही उन्होंने कॉंग्रेस का दावन थामा था उसके बाद लगातार वो नर्वदा को बचाने के लिए यात्राएं भी निकाल रहे थे और तमाम सारे जन जागरन कारिक्रम भी चला रहे थे कॉंग्रेस के माध्यम से तो ऐसे में कही ने कहीं कॉंग्रेस ने एक ऐसा चेहरा उतारा है जो युवा है और नया चेहरा है जो जिसका राजनेतिक प्रस्ट भूमी में अभी कोई भी बेक्राउंड नहीं है तो ऐसे में नया चेहरा होने के चलते कहीं न कहीं यहाँ पर कड़ी मशक्कत इस सीट पर कॉंग्रेस को करनी पड़ सकती है क्योंकि मुख्यमंत्री का चेतर है और मुख्यमंत्री के चेतर में कहीं न कहीं जिस तरीके से एक नया चेहरे को उतारना कॉंग्रेस का कहीन का एक एक्सपेरिमेंट भी हो सकता है और जिस तरीके से अगर और भी नामों की बात करें तो बैतूल से सुखदेपासे को यहाँ पर टिकेट दिया गया है चिंदवाडा से खुद कमलनात का नाम भी सूची में सामिल है जी दुशन तब से आगे भी नामों की सूची हम लेंगे और आगे भी जानकारे लेंगे फिलाल अच्छतिसकर की बात करतें क्योंकि च्छतिसकर में पहली सूची कॉंग्रेस ने जारी कर दिया सौरप सिंग परियार हमारे समाद्दाता लगतार हमारे साजुड़े हैं सौरप आपसे भी जानना चाहते हैं विस्तार से सूची के बारे में कौन-कौन से नाम इसमें शामिल है कौन-कौन से बड़े चैरों को इसमें मौका मिला है साथ ही कितनी बैंसिंग है ये सूची ये भी समझना चाहते हैं आपसे बिल्कुल देखिए सबसे पहले तो जो तीस नाम गोसित किये गया है उसमें 6 कॉंग्रेस विदायकों की टिकेट कड़ गई है सबसे बड़ी खबर यही है और जो IBC 24 ने बड़ी प्रमुकता से दिखाया था कि कॉंग्रेस की जो पहली लिष्ट जारी होने वाले उसमें 6 कॉंग्रेस विदायकों की टिकेट कड़ गई है और 4 महिला प्रत्यासी को मौका दिया गया है कॉंग्रेस यो चार विदान सबाय में महिला मिद्वार दिया गया है लेकिस सबसे महत्तपूर नाम आप देखे कि गिरिश देवांगन को राजनान गाउसे उतारा गया है ये नाम काफी पहले से आ रहा था लेकिन कहीं न कहीं हो सकता है कि ये चुकी है खरोरा से इसलिए काज आ रहा था कि गिरिश देवांगन को नहीं लड़ाय जाएगा लेकिन आप देखे कि राजनान गाउसे गिरिश देवांगन को जगाद दी गई है आपको व्याद होगा कि गिरिश देवांगन जो है अभी एक निगम के अध्यक्ष है और बुख्यमंत्री पुपेश भगेल के बचपन के मित्र है उनको ये टिकेट दी गई है पिछले समय प्रभारी महामंत्री भी रह चुके हैं तो एक ये बड़ा नाम दिया गया है सबसे पहले और बता दे कि पंडरिया से जो है ममत्या चंद्राकर जो विदायक है उनकी टिकेट जो है काड़ दी गई है नीलू चंद्रवंसी को टिकेट दी गई है जो पूरवे जीला कॉंग्रेस कवरदा के अध्यक्ष रह चुके हैं इसी तरीके से जो डूंगरगर से हमन और बताया था कि खुजी में जो है जो चंद्री साहू था उनका नाम काड़ दिया गया है और उनके जगा भोला राम साहू जो पूरविदायक भी रह चुके हैं और सांसत का चुना भी तो है 2019 में लड़े थे उनको एक बार फिर से कॉंग्रेस पार्टी ने टिकेट दिया है उनका भरोसा जताया है इसी तरीके से एक और नाम जो है अनतागर से जो रूप सिंग पोटाई है उनको जगा दी गई है अनतागर के जो विदायक है उनको उनकी टिकेट कार दी गई है इसी तरीके से जो एक और नाम हम जो पहले से बता रहे थे कांकेर से सिसुपाल सोर तो ये उन्दागर से अनूप नाक थे जिनको रूप सिंग पोटाई को उतारा गया है अनूप नाक की टिकेट कड़ गया है तो आप देखिये कि 4 महिला है उसमे कौन-कौन से वो बता देता हूँ मैं आपको सबसे पहले जो है नाम है डॉंडी लोहारा से जो मंत्री अनीला भेडिया है उनको उतारा गया है खैरागडी हसोधा जो वर्मा है उनको उतारा गया है जो विक्रम जो सिंग है उनके पोजिशन में रहेंगे और आपको याद होगा कि पिछले दिनों जब देवराश सिंग का डोंगरगर से हरसीता स्वामी जो बगेल है उनको दिया गया है और चोथा नाम जो है सावीत्री मंडावी ये भी जो है उपचुना में भानुपरतापूर में उपचुना में जीती थी जो इनके पती है मनोज मंडावी उनके निधन के बाद जो है ये उतरी थी तो ये काफी बैलेंसिंग सीट है और जो IBC 24 ने बड़ी प्रमुक्ता से दिखाया था कि 6 कॉंग्रेस विदायकों की टिकेट कटेगी पहले चरण में और वो कट गए हैं और आप देखें कि मुख्यमंत्री भुपेज बगेल को पाटन से उतारा गया है अम्भिकापुर से टी एसी देऊ सीटापुर से मरी प्रमुक्ता सुर्टेंगे हाँ इस वाक तुरुक करेंगे मद्विदेश का मद्विदेश में भी क्या है ऐसे ही डिकलियर किये गए है प्रित्याशी जैसे दुशेंत्माना जा रहा था उसकी जो सूची जारी की गई है उसमें ज्यादा तर सिटिंग एमेले को टिकेट यहां पर कॉंग्रिस ने दिया है हाला कि बहुत कम सीटों पर यह देखने में आया है पूरी सूची में कि एक आद टिकेट कहीं काटा गया हो तो लेकिन इस तरीके से अगर महिलाओं की बात करे तो इस 144 की सूची में 16 महिलाओं को यहां पर फिलाल कॉंग्रिस ने टिकेट दिया है और 16 महीलाओं को टिकेट दे कर यह भी बताने का प्रियास कॉंग्रिस की उस सी किया गया है कि जो आरक्षन की बात लगातार राजनेतिक गलियारों में गुंचती है और लगातार महिला आरक्षन को लेकर लगातार कयास लगाए जाते हैं उनको यहाँ पर कॉंग्रेस जो है वो भरपाई करती हुई नजर आई यह कॉंग्रेस जो बात कहती हुई नजर आई थी सूची में 16 महिलाओं को फिलाल टिकेट दिया गया है अगर बोपाल की बात करें तो बोपाल से किवल तीन सीटों पर यहाँ पर टिकेट जो है वो जारी किये गए हैं जिनमें नरेला से मनुष युकला को यहाँ पर उमीदबार यहाँ पर कॉंग्रिस ने बनाया है जो से मारिफ मसूद को यहाँ पर फिर से कॉंग्रिस ने अपना उमीदबार बनाया है तो ऐसे में बहुत सारे ऐसे नाम है जिन पर अगर चर्चा की जाए तो खासा जो राजनेतिक अनुवव जो है वो यहाँ पर भी महसूस होगा साथी साथ कमलनाथ से लेकर अगर पूर मंत्रियों की बात करें तो कमलनाथ का भी नाम इस सूची में सामिल हो और उनके तमाम सारे पूर मंत्रियों के नाम भी इसी सूची में सामिल है तो यह जरूर कहा जाए कि कमलनाथ के पूरे केविनेट को यहाँ पर कॉंग्रिस ने युआ दिया है और उसके साथ मैं अगर अगर जो सिटिंग की बात करें तो सिटिंग मेरे को भी यहां पर तमाम सारे जो टिकिट हैं वह यहांपर जारी किये गए तो यह जरूर नहीं कहा जा सकता कि ईख़ डैमएज बात कॉंग्रिस में निकल कर सामने आ रही थी कि ये जरूर कहा जाएगा कि जब टिकेट जारी होंगे तो कई सारे विरूत प्रदर्शन या पर देखने को मिलेंगे वो तो मिलने ही वाले हैं लेकिन ये जरूर कहा जा सकता है कि जिन उम्मीदों पर जो लोग खरे उत्रे जो लोग चुनाओ जीत कर कॉंग्रिस का पर्चम लहराते नजर आए उनको एक बार फिर से कॉंग्रिस ने उम्मीदबार बनाया है और उन पर फिर से भरूसा जताया है कि 2023 के अंत में जब ये चुनाओ होंगे विधान सवा तो उनके जो उम्मीदबार है एक बार फिर से वो पिधान सवा में वो सरकार बनाते हुए नजर आएंगे लेकिन जिस तरीके से 144 नामों की अगर पूरी बात करें तो कुछ ऐसे नाम भी है जो 2018 में चुनाओ हार गयते लेकिन बड़े नाम है रामनेवास रावत की बात करें आजे सिंग राहुल की बात करें या फिर कई ऐस पार्टी को हो सके और यही कारण है कि थोड़ा सा समय जरूर लगा थोड़ा सा मन्थन जरूर कॉंग्रिस को अधिक करना पड़ा लेकिन जो कॉंग्रिस ने रणनीती बनाई थी कि नवरात्री के पहले दिन ही पहली सूची जारी की जाएगी तो वो आज जारी की गई है पिल्कुल दुश्यंत एक बार फेस सत्रि में रूख करते हैं हमारे समादा सोरफ हमारे साह जुड़े हुए है nordव जाती गर्ट समी करनों की बात करें तो इसलिए सी हैसे सूची को कैसे देख सकते हैं बिल्कुल देखे बिल्कुल सही सवाल है आपका देखे पहले फेस में चार साहूं को जगा दी गई है आप देखे कि ताम रदा साहू है जो बीसी से आते हैं उनको जगा दी गई है इसी तरीके से जो दलेस्वर साहू है और भोला राम साहू है उनको जगा दी गई है आप द प्रत्यासी उतारे गये हैं दो इसी सीट है उस पर नवागड से गुरुरुद्र कुमार जो पहले युवारा में थे अब नवागड चेंज कर दिये हैं और मंत्री सीव डारिया को आरंग से टिकेट दिया गया जो इसी में आते हैं इसी तरीके से कॉंग्रिस ने चार महिला प्रत्यासी भी उतारे हैं और जैसे हम बहुत पहले से कह रहे थे कि आप देखें कि जो बस्तर है बस्तर संबाग की 12 सीटों की अगर बात करें तो बस्तर संबाग में जो काफी समय से नाम आ रहे थे कि इन विदायकों को टिकेट नहीं दिया गया है और चीतर कोड से प्रत्यासी के रूप में वहाँ पर जाने जाएंगे चुकि उनका कोई वहाँ पर कोई ऐसा छेतर नहीं रहा है वो खरोरा से आते हैं लेकिन कहीं न कहीं अब देखना होगा कि इस पर क्या बयान बाजी कॉंग्रेस नेताव के आती है क्योंकि इससे पहले जी सोराब आपके पास आएंगे इस सवक्त नरेश मिश्र हमारे सेवगी इस सवक्त जिगदलपूर से लाइव जूट सुके हैं नरेश क्योंकि पहली च्रण में बस्तर में चुनाव होने हैं यहां पर भी प्रत्याश्यों की घोष्टना आप यहां पर कॉंग्रेस ने कर दिये दीपाक बैज विक्रम अंडावी समेत जो सीटों हैं इस पर एलान किया है किस सरीके का आप यहां पर मुकाबला देखने को मिल सकता है नरेश आपको मेरी आवाज मिल रहे हैं लगता है हमारा संपर्ट नरेश से नियुपार है सौरब आप बताइए सूची के बारे में क्योंकि बस्तर क्योंकि पहले चरण में चुनाव हुने उनमें अप प्रत्याश्यों की घोष्टना हो चुकि एक इस तरीके का बिजेपि और कांग्रेस में देखने को मिल सकता है और प्रत्याश्यों के लिछा से कितना है में बिल्कुल देखें जो बात पहले कहा अजा रहा था कि मंतरियों का नाम नहीं काटा जाएगा मंत्रियों के एक भी नाम नीकटे है सबी मंत्रियों को यतावत दिया गया केवल गुरूरुद्र कुमार जो अईवारा से थे उनको नवागर दिया गया है मुख्य मंत्री और डिप्टिसी मटी अचीधे को भी उनको जगा से दिगई है, लेकिन आप देखें कि जो लेकिन आप देखें कि जो सबसे महत्रपूर्ण नाम था कि खुजी से जो वहां की जो महिला विधायक थी उनका नाम कार दिया गया शन्नी साहू का वहां से भोला राम साहू को टिकिट दी गई है और भोला राम साहू भी काफी समय थे और खुजी जो शन कहा हूं और कहीं न कहीं उनको टिकेट नहीं मिल पाई है हाला कि यह कहा जाता है कि अंतिम वक्त तक इस नाम को लेकर जो है सीजी में काफी चर्चा होई थी मुख्यमंत्री बुपेश बगेल की ओर से कहा गया कि भोला राम साउ को टिकेट दिया जाए वह दूसरी ओर जो चन संपर्ख हमार हो चुक है नरेश आपसे भी जानना चाहते है जब बीजेपी न अपनी पहली सुची जारी की थी उस समय हमने देखा था कि पूरी तरीके से आंकलन किये जा रहे थे कि पार्टी कहा पे मजबूत और कहा पे कमजोर इस बार अगर कॉंग्रेस की बात करें तो क्या आंकलन कर सकने हैं इस बार नरेश सुन्त बार आप हमें संपर्ख करने की कोशिश करेंगे स्वारब आपके पास एक बार फिर चलते हैं स्वारब क्या जान करें देते विस्तार से बताई है एक बार फिर सुची लगबख फाइनल होई है और उसी को मैं बता रहा था कि किस तरीके से कॉंग्रेस ने एक एक नामों पर काफी एकसरसाइस किया है और ये बात भी आ रही थी कि जो गुरुरुरुद्र कुमार है उनको अईवारा से नवागर दिया जा लेकिन काफी उसके बाद उनक को टिकेट मिलनी चाहिए और जैसे मैं दो-तीन नाम बता रहा हूं एक गिरिस द्यमांगन है राजनान गाउसे जिनको टिकेट दे गई है नवागर से गुरुरुद्र कुमार तो हो सकता है कि इनका विरोध हो क्योंकि दोनों बाहरी के नाम पर जो उन पर मुहर लगेगी और निशी दुरुप से जब पहले ही जब नवागर को लेकर चर्चा हो रही थी तो अभी कॉंग्रेस के तमाम जो दावेदार है वो भी जो है यहां के वरिश्ट नेताओं से मुलाकात किये थे प्रभारी कुमारी सहल्या से मिलने आये थे और जिस तरीके से हेमा पात यह है कि लगबाग चार चार चाहरे जो है तो अब बिंदुवार आकलन करें सीटों का लेकिन इस वक्त रूप करेंगे मद्विदेश का दुशेंत हमारे साथ हमारे से लगातार बने हुए दुशेंत अगर 2018 के चुनाओं की बात करें कॉंग्रेस ने बहतर प्रत्याशी है जिनलों ने बैतर प्रदर्शन किया क्या उनको प्रात्मिकता है अब बिलकुल देखिए वही सूची जो है वो अधिकतर नाम वही नाम जो यहाँ पर है सूची में नजर आ रहे हैं कमलनात केविनिट के सूला मंतरी यहाँ पर पूरी सूची में नजर आ र प्रवीन पाथक पिछली वार चुनाओं जीत कर आये थे कांग्रिस की ओर से तो उनको भी हांपर टिकेट दिया गया है अगर बात की जाए सागर जिले की तो हर्ष यादाओं को एक बार फिर से टिकेट दिया गया है सुरेन चोदरी 2018 में चुनाओ हार गए थे लेकिन उनको एक बार फिर से टिकेट दिया है पन्ना के पवई से मुकिस नायक को कॉंग्रिस ने उम्मीदबार बनाया है मुकिस नायक 2018 में चुनाओ हार गए थे आजय सिंग राहुल पूर्व नेता पतिपक्ष हैं लेकिन वो भी 2018 में चुनाओ हारे थे और उनको भी यहाँ पर कॉंग्रिस ने चुरहट से एक बार फिर से उम्मीदबार बनाया है तो चेहरे लगभख वही चेहरे 2018 के ज्यादतर नज़र आ रहे हैं अगर कुछ चेहरों की बात करें तो कुछ चेहरे यहाँ पर नहीं भी सामिल किये गए हैं बुधनी से विक्रम मस्ताल को यहाँ पर टीवी एक्टर हैं उनको यहाँ पर उम्मीदबार कॉंग्रिस ने बनाया है हनुमान का किरदार वो जो रामायन दो में निभाच चुके हैं साथी साथ अफदेश नायक एक बड़ा नाम है दतिया से डॉक्टर नरुत्तम मिसरा मत्यप्रदेश के ग्रह मंत्री है उनके एकलाप में यहाँ पर अफदेश नायक को कॉंग्रिस ने बनाया है जो की अभी कुछ ही समय पहले कॉंग्रिस में सामेल हुए है अनुभा मुनजारे बारगहट जेले से आती हैं उनको यहाँ पर कॉंग्रिस ने बनाया है जिस तरीके से कई सारे ऐसे नाम है अगर उन पर चर्चा की जाए तो बहुत सारे कुछ ऐसे नाम जरूर निकल कर सामने आएंगे जो बहुत कम समय में ही कॉंग्रिस का टिकेट पा गए है क्योंकि पहले वो कॉंग्रिस में नहीं थे और कॉंग्रिस की बेपक्षी पार्टी म अब कॉंग्रिस में सामिल हुए तो उसके बाद एक बार फिर से कॉंग्रिस ने पूरा फोकस इस दोरान बीजेपी ने बस्तर में रखा है क्योंकि यह माना जाता है कि बस्तर से जीत का रासा खुलता है अगर प्रत्याशों की बात करें तो वो पुराने बड़े प्रत्याशों को घोशित कर दिये हैं आपर कॉंग्रिस ने नाम बदलने की बात चल रही थी वहां ये नाम बदले भी गहें हैं और 12 में से 11 सीटों पर तो नाम सामने आ चुके हैं जग्दलपूर एक पात्र सीट है ये बस्तर की 12 सीटों में सारेक्षित सीटों में से एक अनरक्षित है तो यहां पर पहले यह चल रहा था कि यहां जो चेहरा है वो बदला जा सकता है या जो बाकी के दावेदार हैं वो अलग-अलग खेमों से काफी मजबूत है इसलिए सीट पर शायद अभी नामाना बाकी है लेकिन अगर आप देखें तो परिवर्तन कॉंग्रिस ने भी किया ह शायद काटी जा सकती है संगठन से जो सर्वे हुआ था उसके मुताबिक तो यह चेहरा बदला गया यहां शंकर दुरुआ जो पहले जीच चुके थे उनको मौका मिला इसी तरह से अंतागड में भी जो परफॉर्मेंस को लेकर के बात चल रही थी वहां अनुतनाक की वहा क्रामिन अध्यक्ष तेवलनाम मौर्चू कि खुदभी लगतार हैं उनको घर कुलाकर उनहें इस्थानी संग्ठन के जरिया अपने दाविधारी प्रस्तुततरायी ना कि उन्होंने सीधे खुद दाविधारी की तो उन्होंने एक मजबूत तरीके से अपने दाविधारी प्रस्तुत की और प्रदेश चद्यक्त होने का उनको फायदा भी मिला पिछले चुनाओं में लगतार अभी जित रहे हैं मजबूत का दावर नेता के रूट तौर पर उनकी छवी लगतार बढ़ती रही कॉंग्रेस के भीतर तो उन्हें यहां पर पार्टी ने मौका दिया ह दंते वाड़ा कॉंग्रेस के लिए परिशानी का सबब रहा है हमेशा ही रहा है क्योंकि परिवार में बहुत से दावेदार खुद अंदर है इसलिए लगतार जो बागी रहे उनको मौका दिया गया है चविंद्र कर्मा को जिने बार-बार समझाईश दी जा रहे थी और अगली बार लड़ने के लिए कहा जा रहा था तो उनको मौका मिला है लेकिन सबसे जो मुझे लगता है कि जहां पर सबसे ज्यादा लोगों को शंका थी जहां पर फिर से एक बार मंडावी परिवार की उपार गरुसा करते हुए इस पूरी सुची में से एक मात्र महीला प तरबस्तर से हो सकते हैं जो मंत्री है उनके नामों की घोशना हो गई है अमरजीद भगत सीतापुर से चुनावी मैदान पे होंगे इसके अलावा टी ये सिंग देव, अंबिकापुर से जो उनकी नामों की घोशना होई है लेकिन 14 संभाग की 14 सीटे हैं उनको बात करें तो कई ऐसे नाम है प्रतिक्षा थी थी, कब कॉंग्रेस अपने नामों की घोशना करेगी, कब प्रतियाशियों का चैन होगा और उसके बाद जो कॉंग्रेस के प्रतियासि हैं वो चुनावी मैदान में होगी, तो दो नामों पर मुहर लग चुके हैं, लेकिन अभी भी सरगुजा संभा की जो 12 सीटे हैं, वहाँ पर संसे की इस्तिती है, और कई बार ये बड़े नेताओं ने कहा है, कि कुछ जो विधायक हैं, उनके स्थान पर दूसरों चोहरे को मौका दिया जा सकता है, ऐसे में जो कॉंग्रेस की कवायत अब भी जारी है, और जो टिक्टो को लेकर मन्थन है, उस और विचार किया जा रहा है, कई ऐसे नाम जो थे, जिन विधायकों को डेंजर जोन में रखा गया था, यानि उनके इस्तिती उस लाइक नहीं है, कि वो चुनावी मैदान पे जाएं और जीत दर्द कर तकें, ऐसे में लगतार कवायत जारी है, लेकिन इस बीच जो सूची की बात हो रही थी, इसलिए उसके बाद तुरंस तुरिगुजा की बात हुए, इसलिए अभिशेक तुर्टी वर्ष ये बात, मैंने कहीं दी कि सत्रा पहले चरड़ में चुनाओंगे, सत्रा को होंगे, दूसरे चरड़ में यापर चुनाओ, लेकिन दो बड़े चेरे हैं अब बिल्कुल देखी, एस्सी और एस्टी के जो विधायक जहांपर टिकेट दिये जाने थे, या फिर ये कहें कि जो सिटिंग एमेले थे, उनको एक बार फिस से यहांपर उम्मीदबार बनाया है, लेकिन अगर बात की जाए, जाबुआ की सीट की, तो वहांपर जिनी से भी अलग-अलग जो सिंधी समाज से आने वाले आनंद पंजवानी को यहांपर टिकेट दिया गया है, इसके साथ ही तमाम सारी जो जातिया है, चाहे हम सेडिूल कास्ट की बात करें, सेडिवल ट्राइबस की बात करें, तो हर एक उम्मीदबार को यहांपर उसके जाती के आधार पर समी करण को देखते हुए यहां पर टिकेट दिया गया है और बहुत सारे ऐसे नाम हैं जिन पर अगर चर्चा करें तो उसके साथ में यूवाओं का विसेज ध्यान रखा गया है, महिलाओं का यहां पर इस सूची में विसेज ध्यान रखा गया है, जातिक यहाँ पर टिकेट कॉंग्रिस ने दिया है लेकिन बहुत सारे ऐसे नाम है जिनको देखा जाए तो वो पहले चुनाओ लड़ चुके हैं लेकिन हार गए थे लेकिन कई चेहरे ऐसे भी हैं जो पहली बार चुनाओ लड़ेंगे जिस तरीके से अभी जी शाह की बात करें तो अभी जी शाह जो है सेडिल्ट ट्राइब से आते हैं और मद्धप्रदेश के जो वन मंत्री है विजय शाह उनके भतीजे हैं उनके बड़े भाई के बेटे हैं तो ऐसे में यह जरूर कहा जाए कि बहुत सारे ऐसे नाम भी अगर पूरी सूची में देखा जाए 144 की सूची में तो बहुत सारे ऐसे नाम है जो कहीं ने कहीं परिवार के जो लोगों को टिकेट ना देकर अब नई पीडी के लोगों को यहां पर टिकेट दिया गया है तो उससे यह भी कॉंग्रिस ने बताने का प्रयास किया है कि यूवाओं का भी इस सूची में विसीज ध्यान कर सके और कॉंग्रिस का पूरा प्रयास इस सूची के मादम से यह रहा है कि जो 144 नाम जो जारी किये गहें उन 144 नामों में सभी जाती वर्ग और सभी जो अलग अलग वर्ग हैं चाहिए यूवाओं की बात करें हैं महिलाओं की या फिर सीनियर्स लीडर की तो तमाम सारे व बात एक दिन या दो दिन का गैप लेने के बाद फिर से एक सूची जारी करेंगे और दोनों ही सूची के मादें से दो keeper's अमिदबार जारी करेंगे लेकिन जब यह सूची जारी हुई तो उसमें यह देखा गया है कि कमल्नाथ नाम भी इस सूची में शामिल किया गया है चिदवारा से कमलनात जो हैं वो चुनाओ लडेंगे और उसके साथ में अगर पूर मंत्रियों की बात करें तो 16 महिलाओं को यहां पर टिकेट दिया गया है युवाओं की बात करें तो युवा कॉंग्रेस से भी यहां पर जो कोटा मांगा गया था उस कोटे की भरपाई यह ताकि कहीं न कहीं चुनाओं से एन पहले कॉंग्रेस को डेमेज कंट्रोल जैसी इस्तिती पर ध्यान ना देना पड़े और डेमेज कंट्रोल में अगर कॉंग्रेस लगती है तो कहीं न कहीं डेमेज कंट्रोल की इस्तिती को कंट्रोल करने में ही समय खराब हो जाएगा और प्रचार जो है वो पार्टी के पक्ष में नहीं हो पाएगा तो इस बात को भी कॉंग्रेश ने ध्यान रखा कि ज्यादा डेमेज की स्थिति ना बने ऐसी सूची जो है सम्तुल जारी की जाए और समीकरन तमाम सारे जो है वो उसमें शामिल की जाए प्रकुल नरेश अगर बात करें बीजेपी की पहले लिस्ट की तो दिन शेत्रों में बड़े नामों को बीजेपी ने उतारा था वहां पे कॉंग्रेस की सूची में किन प्रित्याशों को जगा मिली है नरेश आप सुन पा रहे हैं आप में महेश गागरा देख लिए या जी केदार कशप हैं महेश गागरा हैं लता हुसेंडी हैं इन सभी के मुकाबले वो 2018 में जो लोग चुनावी मैदान में थे वे ही लोग चुनावी मुकाबले में होंगे और क्योंकि अगर आप देखें तो अगर वीजापूर की बात छोड़ दें तो इन दोनों ही जगा पर काफी जीत का अंतर कम रहा है तो ये मुकाबला इस बार भी रोचक होने जा रहा है और जिस तरह से भारती जनता पार्टी ने अपनी सूची में ये तैकिया कि कुछ प पर काम कह लीजे विक्रम अंडावी कह लीजे या फिर जो किदार कश्यप की सीट पर पहली बार जरूर जीतने हैं लेकिन बाखी दो जगह पर जो कॉंग्रिस के प्रत्याशी है वो दो दो टर्म अपना लगबग चुनाव के साथ पूरा कर चुके हैं और इस बार वे तीस को उता रहा है एक भाजपा के पास समस्य ये भी थी कि भाजपा के पास आदिवासी चेहरों के तौर पर या आदिवासियों के लिए नई समाज के इस तर पर जो राज्य सरकार के जरिये जो मुद्वे आए जिसकी वज़े से आदिवासी समाज की नाराजगी थी उनके जो प्रतिनिती चेहरे बने और संग्टन में इस थानी इस तर पर जिनकी समस्य थी आपसे घुडबाजी जिनकी वज़े से बढ़नी क्या चं चितर कोट में परदेश रद्यक्ष वर्तमान दीपक बैच के लिए ये इस दिती थी कि वहाँ पर चेहरे थे पिछली बार राजमन में जाम वहाँ से जीते थे और इसके अलावा बलराम और ये तीनों लगवे एके उमर के हैं और एक साथ इनकी राजनिती रही है इसलिए ये प्रबल दावेदार थे आपस में एक दूसरे के प्रशिस पर भी होने के साथ साथ राजनितिक सहियों की भी रहें तो यहाँ पर जरूर आप ये चीज़ देख सकते हैं कि यहाँ इन सब चीजों को छोड़कर दीपक बैच को प्रात्मिक्ता दे गई आजाए नौरात्तिरी के पहले दिन गोश्टना की बात कॉंग्रेस ने कही थी सीतापुर से अमर्जीत भगत को उमीद्वार कॉंग्रेस ने बनाया है बड़ी ख़बर आपको बता रहे है जो यह सूची देख रहे हैं आप यह सूची जारी हुई है दूर्ग ग्रामिर से तामरदसाहू को कॉंग्रेस ने अपना प्रत्याशी बनाया है तो दीपक बैज सांसद और हैं और मैदान में चुनावी मैदान में चंदन कश्य अप नराणपूर से उमीद्वार है यानि पहले चुरण में जहां पर वोटिंग होनी है वहां के हम जानकारी आप तक पहु आपको बताते हैं कि 6 विधायकों के शिटिंग MLA के चुकिट कार्ड दे गए दोएसी सीटों पर कॉंग्रेस के प्रत्याश्यों का ऐलान हुआ है और कॉंग्रेस ने 6 वरतमान विधायकों के टिकेट कार्ड दिये जैसकी यह दावा किया जा रहा था कॉंग्रेस के वर से वही 6 वरतमार विधायकों के टिकेट काटी गई है जिसके बारे में बारवर का जा रहा था 14 स्टी सीटों पर कॉंग्रेस के प्रत्याशी गोशित हुए है 4 महिला प्रत्याशीों को कॉंग्रेस ने मौका दिया है इस वक्त की बड़ी खबर 36 गड़ के लिहाद से ये बतारे हैं आपको कि किस तरीके से आपर प्रत्याशीों के गोशना हुई है 30 नाम गोशित के हैं कॉंग्रेस ने 20 वो नाम है जो के 20 सीटों पर जो पहले चुनाओ होने इसके लावा 10 और नाम है इससे गोशित कर दिया है कॉंग्रेस ने आपको के बता दे दो 90 शीटों पर कॉंग्रेस के प्रत्याशी के गोशित हुए है कॉंग्रेस से ने 6 वर्तमान विधागों के टिकिट भी काटे हैं जिसमें शीशुपाल शोडी भी है जहां पहले चर्ण में चुनाव उने तो चार महिला प्रत्याश्यों को यहां मौका दिया है को आपको बता दे मद्विदेश और 36 गड़ में कॉंग्रेस प्रत्याश्यों के सूची जारी होने के बाद ही अब सियासत तेजी से बढ़ी है क्योंकि अब चुनाव नस्दीक हैं पहला नाम दीपक बैज दूसरा नाम विक्रम मंडावी बीजापूर से ने मौका दिया है कॉंग्रेस ने भुपेश बगेल पाटन से और टीए सिदेव अंबिकापूर से अपनी परंपरागत स्ट्रीट से तमाम बढ़े नेता चुनाओ लड़ेंगे अमरजीत बगत सीता प्रत्याशी होंगे कॉंग्रेस के पूर मंत्री और बहुत बड़ा चेहरा सरगुजा का दामरदर साहु दुरुग ग्रामिर से वर्दमान में ग्री मंत्री और एक बार फिर से अपनी सीट से ही चुनाओ लड़ेंगे तो कॉंग्रेस प्रत्याशियों की पहली लिस्ट जारी होने के साथ हम आपको नाम भी बता रहें इंदर शा, मंडावी, मानपूर, मोहला से कॉंग्रेस के प्रत्याशियों होंगे मौहमद अग्बर कवरधा से जो कि अपनी पहली जिस सीट पर जी चुके हैं और डोंगर गाउं से दरेशर साहू चुनाओ की मैदान पर होंगे तो इस तरीके से कॉंग्रेस की सूजी हम आपको बता रहें बहुन मरकाम कॉंडा गाउं से जहां से वो पिछली बार भी जीते थे लता उसेंडिक उन्हों ने दो बार इस सीट से हराया कवासी लखमा कॉंडा से उनकी परंपरा का सीट से ही चुनाओ लड़ेंगे संतराम निताम केशकाल से चुनाओ मैदान में होंगे कॉंग्रेस के प्रत्याशी होंगे इस तरी चंदन का शेप नराणपूर से चुनाओ मैदान पर होंगे तब को बता दे 20 पहले चरण के 20 सीटों पर घुशित करने के साथ ही और दूसरे सीटों पर भी काउग्रेस के ऐपने प्त mobility गुशित किये नासिर गौर्इ हमारे सवागे स्कबर पर अमारे साथ लाईप जुड़े नासिर गॉालियर की लिहास से बात करे जो यह सूची जा रहे हूं यह कांग्रेस की कितनी संतुलीत नज़रा ले, कितनी क्या यहां पर डेमेज कंट्रोल की भी संभावनार अगर होता है तो कैसे मैनेज करेगी पार्टी देखिए गौालिय चंबल संभा की 34 विदासभा सीटों में से 26 सीटों पर कॉंग्रेस के परत्याशियों का एलान कर दिया गया है जिसमें जो सिटिंग विदायक हैं उनके नाम किसी के भी नहीं काटे गया है उनको परत्याशी बनाए गया इसके साथ ही कुछ सीटे ऐसी हैं यानि की 8 सीटे ऐसी है जहां पर होल्ड किया गया है और ऐसी संभावना व्यक्त की जा रहे हैं थी कि इन सीटों पर कहीं न कहीं पैश फसा हुआ या फिर बीजेपी से भी कुछ लोग हैं जो कहा जा सकता है कि जिनके नाम बड़ा तेजी से चल रहा है कि उनको अगर बीजेपी अपने ठिकेट नहीं देती है तो वो यहां से आ सकते हैं तो ऐसे नामों को लेकर भी शायद उन सीटों पर होल्ड किया गया है आठ ऐसी सीटे जिसे अगर व्याजिया जिले की बात करें गाने तो एक सीट पर होल्ड कर दिया गया है यानि कि ग्वालियर वदान सुभा है वहां पर होल्ड कर दिया गया है वहां उस सीट से प्रदुमन सिंग तॉमर प्रतियाशी थे बीजेपी के प्रतियाशी है लेकिन कॉंग्रेस के प्रतियाशी के तौर पर वहां पर होल्ड किया गया है क्योंकि वहां पर बड़ा नामों को लेकर चर्चा चल रही तो इसको लेकर कुछ चीटों को लेकर वहां पर होल्ड किया गया इसके साथी नेता परतिपक्षाय डाक्टर गोविन सिंग उनके भांजे को टिकेट दिया गया यानि कि परिवार वात का भी बढ़ावा यहां देखने को बिल रहा ह उनको महगाओं से प्रत्याशी बनाए गया है तो ऐसे कई नाम है जहां पर चौकाने वाली चीज़े आई है जैसे फूल सिंग बनाए है उनको फिर दुबारा से प्रत्याशी बनाए उनको भांडेर से प्रत्याशी बनाए एपी सिंग करजी है छेवार के विदायक है उनक कि सुभा की पहली सुभा के साथ ही एक जो कॉंग्रेस के जो प्रत्याशी थे जो उम्मीद लगा हुए थे उनको एक बड़ी खुशकबरी दी है लेकिन सबसे बात यही है कि उपचुनाओं के दौरान जो जीत करा आये थे कॉंग्रेस के प्रत्याशी भले ही उनके खिलाप म को भगा देते हैं तो लेकिन विरोध भी उठ रहा था लेकिन उसके बावजूद भी पार्टी ने ऐसे प्रत्याशों पर अपना रुख साफ किया है उनको ही अपना प्रत्याशी उनको ही भरोसा जता है जिनोंने उप चुराओं के दोरान पार्टी को जीत दिलाने की कोश किये लेकिन हाला कि गौहद जो विदान सभा है उस पर थोड़ा सा संचे है उस पर होल्ड किया गया है चलिए नासिर आपके पास लौटेंगे लगतार अपडेट हम अपने जर्शिकों तक पहुचा रहे हैं सौरब हमारे संभादाता एक बाद से हमारे साजोटी के हैं सौरब 37 करके अगर बात करे तो 14 ऐसी सीटों पर कॉंग्रेस ने प्रत्याशी गुशित के कौन-कौन से वो नाम है जिन पर नाम तै किये गए है बिल्कुल देखिए सबसे पहले तो यही बता दें कि आइबीसुट टुइन्टिफोर ने जिन जिन नामों पर मुहल लगाई थी उनहीं कोई टिकेट मिली है और दूसरी बात की जिन विधायकों की टिकेट कटी थी टिकेट कटनी है यह हमने बताया था उन विधायकों की टिकेट कट गई है आठ जगों पर जो है आठ नए प्रत्यासी उतारे गए है अर्थात नए विधायकों छोड़ मौका दिया गया है इसी तरीके से आप जो टिकेट दी गई है इसी तरीके से आप देखें कि जो पूरे मंत्री हैं मुख्यमंत्री भुपेज बगेल समेत कुल 13 जो मंत्री है उन्हें पूरी टिकेट दे गई है विदान सभाध्यक्ष और उपाध्यक्ष उन्हें टिकेट दी गई है और सबसे महत्रपूर जो है दो पवेदार हैं उनको जो सांट कराय जा सके चुनाओं के वक्त जो हो उनको कोई नुकसान ना हो इसे लेकर निशीत रूप से एक बात ये देखा जा रहा है कि कंग्रेस ने काफी एकसर साइस किया है इन नामों को लेकर काफी समय से ये देखा गया है कि कंग्रेस ने लगबक 6-7 दौर की बैटक की है, उसके बाद फिर screening committee की बैटक हुई है और उसके बाद Central election committee की बैटक होई और फिर इन नामों को final किया गया है और निश्चित रूफ से Congress को लगता है जैसे बार बार कह रहते हैं कि जब तक Congress के Congress की विदायकों की टिकेट नहीं काटेगी तब तक जो है कॉंग्रेस की जीत नहीं होगी ये बार-बार कहा जा रहा था और निश्चित रूप से सीव डहरिया जो है उनको भी टिकिट दी गई है आरंग से और जैसे ये कहा जा रहा था कि आरंग के अलावा जो है और कहीं से लड़ सकते हैं लेकिन सीव डहरिया को ही ट टिकिट दी गई है और इसी तरीके से मंत्री मुहमाद अक्बार कवरदा केवल एक ही मंत्री को जो है अलग विदान सभा दिया गया है अहिवारा की जगा नवागर दिया गया है और वहाँ पर पहले से जो दियाल दास बगेल हैं उनको टिकिट दी भाजपा ने दी है जो केसे और सिसुपाल सोरी उनकी टिकेट काटी गई है राजमन बेंजाम उनकी टिकेट काटी गई है अन्तागर से अनुप डाब उनकी टिकेट काटी गई है दंतेवाडा से जो देवती करमा है उनके बेटे को जो है छबिन करमा को टिकेट दी गई है तो आप देखें कि ऐसे नाम है जिन नामों को लेकर काफी समय से जो है एकसरसाइज चल डी थी और लग रहा था कि कॉंग्रेस जो है इन विदायकों की टिकेट काटेंगी लेकिन सबसे प्रत्यासित जो है दो ती नाम जरूर आ रहे हैं जैसे गिरिस देवांगन को लेकर ही जो है राजनान गाउ से और स्यू डारिया के नाम को लेकर वीता कि स्यू डारिया आरंग से उतरेंगे और निश्यू द्रूप से हम सभी इन नेताओं से बातचीत करने की कोशिश करेंगे और इससे पहले की एक बार फिर से दातादों की कॉंग्रेस जो है दूसरी सूची भी जो है आज या कल में जारी कर सकती है ये अभी की एक मैं आपको नई ब्रेकिंग बता रहा हूं कि कॉंग्रेस जो है केवल अभी 30 नामों की सुची जारी की है कुछ नाम और जारी जो है कॉंग्रेस कर सकती है और इसके अलावा जो है ये भी देखा जा रहा था कि कॉंग्रेस जो है और जो नए फ कॉंग्रेस ये पूरी स्टेट जी बनाई है उसके इसाब से कॉंग्रेस को लगता है कि उनकी जीत होगी और जो 75 प्लस का नारा दिया है वो पार कर पाएंगे या जो है जो बीजेपी ने टिकेट दिया है उसके इसमें फस्ते वे नजर आएंगे ये देखना होगा पाल से बड़ी खबर जहाँ पर कॉंग्रेस की पहली सूची जारी हो गई है मदबदेश 36 गड़ में भी पहली सूची जारी हो गई जिसका सभी कुंतजार था बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जैसा कि ये तैह था नौरात्री के पहले दिन कॉंग्रेस अपनी सूची जार पितर पक्ष खत्म होते ही और सांती नौरात्तिय के पहले दिन इन नामों की गोश्णा कर दी जाएगी अब मदवदेश में 144 नामों की सुची जारी की गई है बड़ी कबर आपको बताने कॉंग्रेस की पहली सुची मदवदेश और 36 गड़ की पहली सुची जारी हो गई है इस स्वफ की बड़ी कबर आपको बताने है तो कॉंग्रेस की पहली सुची मदवदेश और 36 गड़ की सभी कुंतजार था विदान सब चिनौ को लेकर प्रत्याश्यों की गोश्णा में तक कॉंग्रेस नहीं की थी पहली सुची जारी हो गई है बड़ी कबर आपको बता र रहते बार-बार कि नौरात्री के पहले दिन प्रत्याश्यों की सुची जारी होगी और इस स्वफ की बड़ी कबर आपको बता रहे हैं इस स्वफ की बड़ी कबर मदवदेश में 144 नामों की सुची जारी हुई है श्योपूर से बाबु जंडेल को टिकेट दिया है इस स्वफ की बड़ी कबर आपको बतारे है श्योपूर से बाबु जंडेल को टिकेट दिया गया है अब तक अगर बड़ी नामों की बात करें तो राम लिवास रावत इसने चामिल के गए जोक्तर गुविती की यहां पर कल्पम कर दिया जाया है अगरा ते बात करें तुरिस राजी का लगातार जुरूद हो रहा था लिकिन कॉंगर्स ने तुरिस राजी पुरिस अगराते उमीदव करें तुरिस राजी नाम है और यहां पास करें तो आपके आदव को इस बार से से कॉंगर्स ने ठिकिर गया है तुर्फी तुर्फी राजबूद का चेटर है जिस में इस खर्मा को यहां पर गॉंगेश की नाम की और बात करें तो आदीवादयकों में सामिधी अजया है सब्सक्राइब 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 कि यहां पर कॉंगुल से दिया है तो यहां पर कॉंगुल से दिया है तो यहां पहा जा सकता है कि नापी नाजा है यह अपनी सीच से राम गर सकते हैं लेकर बड़ा मलेरा तेरे इजबार से साथ भी राम सिया भार्टी को यहां पर कॉंगुल से दिया है जिसको करना पड़ाता है और 2019-2020 की चुनावों मापने दिया और उस चुनाव में उसको आर्मिनिक्यों और कहीं से इजबार से दिया रही है वो लगातास कर दी ती अगर जुक्रिशारे इंटी अगरे आपर अजयसिंगे तनी से दिया वनागी बनाए जाए जिद्रावर का वाली डिजीटी के उम्मीद्वार है उनका सामना आजयसिंग यहां पर करते हिए जहीं जर आएगे इस दिए जिद्वलाओं में प्रत्याश्यों की पहली सूची जारी हो गई है सीदे हो कांभी का पूर्स टिकेट दिया गया है वहीं अब दुनों जगह की टिकतें किसको मिली है आपको बता रहें लगतार हम अपडेट बता रहें को कि विदान समय चुनौव से बड़ी खबर आपको बतारें कोंगरेस से प्लिची जारी कि है सौरब परियार हमारे सुच बिल्कुल देखें राउल कुछ देर पहले हैं है किस तरीके से कॉंग्रस प्रत्यासियों के लिए जारी हो सकती है और आज जो 20 प्रत्यासियों के नाम तो हुए है उसके लावाद 10 जो अत्रिक्त है जो मंत्रियों के नाम है तो सबसे प्रमुग जो बात बताओं की देखें मंत्रियों के जो सीट है वो तो सभी है जैसे मुख्यमंद्री पाटन से टीय सीदे उंभीकापूर से अमरीद्वगा सीटापूर से स्रीवडारिया आरंग से लेकिन दुरुरुरुंद्र कुमार को नवागड़ सीट दिया ग यहां पर आपको रोकिए सवक्षे में भी जो प्रत्याशियों के नाम गोशित हुए हम लिस्ट दिखाने सूची है देखें आप यह वो नाम है जो की गोशित कि एक 144 नाम मद्रप्रदेश के प्रत्याशियों के और उसे गोशित कर दिया गया है क्योंकि लगातार इंतजा हो रहा था इन प्रत्याशियों के गोश्टना का और अब 144 नामों की गोश्टना कॉंग्रेस ने कर दिया मद्रप्रदेश में वहीं 303 गड़ में गोशित है तस्वीर जो आप देखने वह उसी सूची की है उसमें 144 नाम आप देख सकते हैं ने 1444 नामों को फाइनल कर दिया है मद्रप्रदेश ने यानि सभी को इंतजार था और आज नौरात्री को पहला दिन ने बार बार ये कॉंग्रेस कह रही थी कि नौरात्री के पहले दिन हम शुमूर्थ पर इन नामों की गोश्टना करेंगे 144 नाम मद्रप्रदेश में और 30 नाम 36 गड़ में गोश्ट कर द करेंगे दुश्यंत का दुश्यंत 144 नामों की अगर बात करें तो कौन-कौन से ऐसे नाम है जिस पर लग सकता है कि डैमेज हो और इस डैमेज को कंट्रोल करने के लिए कॉंग्रेस को मशक्कत भी करनी पड़े बड़े नाम कौन-कौन से इस सूची में दुश्यंत जो की मध्द प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं उनकी सीट से यहाँ पर कोई बड़ा चेहरा उतारने की बात यहाँ पर कौं-कौन-ग्रेस कर्ति नजार आ रहे थी लेकिन इस बार बिकरम मस्ताल को वहा से डिकेट जो है वो कॉंगरेस ने दिया है जो कि जो रामानन सागर की दूसरी रामाईन है उसमें हनुमान का किरदार निवाच चुके हैं और लगातार जैसे ही उन्होंने कॉंगरेस का दामन थामा था उसके बाद लगातार वो नर्वदा को बचाने के लिए यात्राएं भी निकाल रहे थे और तमाम सारे जनजागरन कारिक्रम भी चला रहे थी कॉंग्रेस के माध्यम से तो ऐसे में कहीं ने कहीं कॉंग्रेस ने एक ऐसा चेहरा उता रहा है जो युवा है और नया चेहरा है जो जिसका राजनेतिक प्रस्ट भूमी में अभी कोई भी बेक्राउंड नहीं है तो ऐसे में नया चेहरा होने के चलते कहीं न कहीं यहां पर कड़ी मशक्कत इस सीट पर कॉंग्रिस को करनी पड़ सकती है क्योंकि मुख्यमंत्री का छेत्र है और मुख्यमंत्री के छेत्र में कहीं न कहीं जिस तरीके से एक नय चेहरे को उतारना और जिस तरीके से अगर और भी नामों की बात करें तो बैतूल से सुखदेप पासे को यहाँ पर टिकेट दिया गया है चिंदवाडा से खुद कमलनात कर नाम भी इस सूची में सामिल है जी दुशन तक से आगे भी नामों की सूची हम लेंगे और आगे भी जानकारे लेंगे फिलाल 36 कर की बात करते हैं क्योंकि 36 कर में पहली सूची कॉंग्रेस न जारी कर दिया है सौरप सिंग परियार हमारे समाददाता लगतार हमारे साजुड़े हैं सूर अब आपसे भी जानना चाहते हैं विस्तार से सूची के बारे में कौन-कौन से नाम इसम शामेल है कौन-कौन सूंसे बड़े चैरों को मौका मिला है साथी कितनी बैंसिंग है यह सुची यह भी समझना चाहते हैं आपसे बिल्कुल देखिए सबसे पहले तो जो 30 नाम गोसित किये गया है उसमें 6 कॉंग्रेस विदायकों की टिकेट कड़ गई है सबसे बड़ी खबर यही है और जो IBC 24 ने बड़ी परमुकता से दिखाया था कॉंग्रेस की जो पहली लिष्ट जारी होने वाले उसमें 6 कॉंग्रेस विदायकों की टिकेट कड़ गई है और 4 महिला प्रत्यासी को मौका दिया गया है कॉंग्रेस यो 4 विदान सबाय में महिला अमिद्वार दिया गया है लेकिन सबसे महत्तपूर नाम आप देखे कि गिरिश देवांगन को राजनान गाउ से उतारा गया है ये नाम काफी पहले से आ रहा था लेकिन कहीं न कहीं हो सकता है कि ये चुकी है खरोरा से इसलिए काज आ रहा था कि गिरिश देवांगन को नहीं लडाय जाएगा लेकिन आप देखें कि राजनान गाउसे गिरिश देवांगन को जगा दी गई है आपको याद होगा कि गिरिश देवांगन जो है अभी एक निगम के अध्यक्ष है और बुखे मंत्री भुपेश पूर्वे जीला कॉंग्रेस कवर्दा के अध्यक्ष रह चुके हैं इसी तरीके से जो डूंगरगर से हमने बताया था कि जो भुनेश्वर बगेल हैं उनकी टिकेट काड़ दी गई है और वहाँ पर महिला प्रत्यासी उतारा गया है हरसीता स्वामी बगेल को उतारा गया है ये पूरी तरीके से फ्रेस केंडिडेट हैं इसी तरीके से जो हमने और बताया था कि खुझी में जो है जो चन्नी साहू था उनका नाम काड़ दिया गया है और उनके जगा भोला राम साहू जो पूरविधायक भी रह चुके हैं और स जो है जगा दी गई है अंतागर के जो विधायक हैं उनको उनकी टिकेट काड़ दी गई है इसी तरीके से जो एक और नाम हम जो पहले से बता रहे थे कांकेर से सिसुपाल सोरी की टिकेट काड़ दी गई है और संकर धुरुवक को जो है ये नाम सामिल किये गया है उनको ज प्रवर्मा को टिकेट मिलेगी चुकि वो जो है लोधी समास से आते हैं और वो टिकेट उने मिल गई है तो ये दूसरा नाम है तिसरा नाम इसी तरीके से डोंगरगर से हरसीता स्वामी जो बगेल है उनको दिया गया है और चौता नाम जो है सावीतरी मंडावी ये भी जो है उपचुना में भानूपरतापूर में उपचुना में जीती थी जो इनके पती है मनोज मंडावी उनके निधन के बाद जो है यह उत्री थी तो यह काफी बैलेंसिंग सीट है और जो का आई बीसी 24 ने बड़ी प्रमुक्ता से दिखाया था कि 6 कॉंग्रेस विधायकों की टिकेट कटेगी पहले चरण में और वो कट गए हैं और आप देखें कि मुख्यमंत्री भुपेज बगेल को पाटन से उतारा गय है अंभीकापुर से टी एसी दे शीटापुर से मर्य जगात तर्टेंगे अइस वक्त तुरुक करेंगे मद्धविदेश का मद्धविदेश में भी क्या है ऐसे ही डिक्लियर किये गए प्रित्याशी जैसे दुश्यांत्माना जा रहा था जैसे सौरब बता रहे कि कुछ विदायकों के सिटिंग एमेले के टिकेट काटे गया है चुछ तीस गड़ में क्या मद्धविदेश में भी कुछ वैसे हाला आते क्या है यहाँ पर भी मैला रक्षन को ध्यान में रखा गया है मैला उमीदवार कितने है इसमें अभी जो खूशी तो यह सीट में अब बिल्कुल देखी 144 की जो सूची जारी की गई है उसमें ज्यादा तर सिटिंग एमेले को टिकेट यहाँ पर कॉंग्रेस ने दिया है हाला कि बहुत कम सीटों पर यह देखने में आया है पूरी सूची में कि एकाद टिकेट कहीं काटा गया हो तो लेकिन जिस तरीके से अगर महिलाओं की बात करें तो 144 की सूची में 16 महिलाओं को यहाँ पर फिलाल कॉंग्रेस ने टिकेट दिया है और 16 महिलाओं को टिकेट देकर यह भी बताने का प्रयास कॉंग्रेस की और से किया गया है कि जो आरक्षन की बात लगातार राजनेते के गलियारों में करती है और लगातार कॉंग्रिस इस बात को बार-बार बोलती हुई पिछले दिनों में राजनेतिक गलियारों में नज़र आई है तो उसको यहाँ पर चरितार्त भी कॉंग्रिस करती हुई नज़र आई इस सूची में सूला महिलाओं को फिलाल टिकेट दिया गया है अगर बोपाल की बात करें तो बोपाल से किवल तीन सीटों पर यहाँ पर टिकेट जो है वो जारी किये गए हैं जिनमें नरेला से मनुष युकला को यहाँ पर उमीदबार यहाँ पर कॉंग्रिस ने बनाया है जो लगबग डेर साल से दो साल से पहले से लगातार काम कर रहे थे और कॉंग्रिस उनको हिंट भी कर चुकी थी कि उनको ही कॉंग्रिस जो है अपना उमीदबार बनाएगी तो वो लगातार काम करते हुए नजर आ रहे थे स्थानिय बिधायक मद्द से मारिफ मसूद को यहाँ पर एक बार फिर से कॉंग्रिस ने उमीदबार बनाया है और बीजेपी के दुरुबनारेंट सिंग से उनको सीधी टक्कर जो है वो मिलने वाली है अगर बात की जाए बेरसिया की तो बेरसिया में एक बार फिर से 2018 की बाती ही जैसरी हरी करेंट को यहाँ पर कॉंग्रिस ने अपना उमीदबार बनाया है तो ऐसे में बहुत सारे ऐसे नाम है जिन पर अगर चर्चा की जाए तो खासा जो राजनेतिक अनुभव जो है वो यहाँ पर भी महसूस होगा साथी साथ कमलनाथ से लेकर अगर पूरे केविनेट को यहाँ पर कॉंग्रिस ने टिकेट दिया है और उसके साथ मैं अगर जो सिटिंग MLA को भी यहाँ पर तमाम सारे जो टिकेट हैं वो यहाँ पर जारी किये गए हैं तो यह जरूर नहीं कहा जा सकता कि जो डेमेज की बात कॉंग्रिस में निकलकर सामने जरूर कहा जाएगा कि जब टिकेट जारी होंगे तो कई सारे बिरोत प्रदर्शने आप पर देखने को मिलेंगे वो तो मिलने ही वाले है लेकिन ये जरूर कहा जा सकता है कि जिन उम्मीदों पर जो लोग खरे उत्रे जो लोग चुनाव जीत कर कॉंग्रेस का परचम लहरात नजर आए उनको एक बार फिर से कंग्रेस ने उम्मीदों बनाया है और उने पर एक बार फिर से भरोसा जताया है कि दो हजार तेईस्व के नंत में जब यह चुनाव होंगे विदान सवा तो उनके जो उम्मीदवार है एक बार फिर से वो जीत कराएंगे और पिधान सवा में वो सरकार बनाते हुए नज़र आएंगे लेकिन जिस तरीके से 144 नामों की अगर पूरी बात करें तो कुछ ऐसे नाम भी है जो 2018 में चुनाओ हार गएते लेकिन बड़े नाम है रामनेबास रावत की बात करें आजे सिंग राहूल की बात करें या फिर कई ऐसे और भी नाम है जिन पर अगर चर्चा की जाए तो वो 2018 में जरूर चुनाओ हार गएते लेकिन इस बार चुनाओ जितने की प्रवाल संभाव ना है तो ऐसे में कॉंग्रिस ने कोई भी कोर कसार 144 की सूची में नहीं छोड़ी है कि किसी प्रकास से कोई भी डेमेज पार्टी को हो सके और यही कारण है कि थोड़ा सा समय जरूर लगा थोड़ा सा मंथन जरूर कॉंग्रिस को अधिक करना पड़ा लेकिन जो कॉंग्रिस ने रेड़नीदी बनाई थी कि नवरात्री के पहले दिन ही पहली सूची जारी की जाएगी तो वो आज जारी की गई है बिल्कुल देखे बिल्कुल सही सवाल है आपका देखे फहले फेस में चार साहूं को जगा दी गई है आप देखे कि तामरदस साहू है जो वीची से आते हैं उनको जगा दी गई है इसी तरीके से जो दलेस्वर साहू है और भोला राम साहू है उनको जगा दी गई है आप देखे कि पहले फेस में जो है कुल तीस सीटों पर प्रत्यासी गोसित किये उस पर चौदा एस्टी सीट है आदिवासी सीट है उस पर प्रत्यासी उतारे गए हैं जैसे हम बहुत पहले से कह रहे थे कि आप देखें कि जो बस्तर है बस्तर संबाग की 12 सीटों की अगर बात करें तो बस्तर संबाग में जो काफी समय से नाम आ रहे हैं कि इन विदैकों को टिकिट नहीं दिया गया है और चीतर कोड से प्रदेश कॉंग्रेस सद्यक्ष दीपक बैज को उतारा गया है क्योंकि पूरे जो पाँच राज्यों में जो चुना हो रहा है वहां के प्रदेश कॉंग्रेस सद्यक्षों को भी टिकिट दिया गया है जैसे कमल नात को भी मद्द प्रदेश से दिया गया ह आप ऐसी दीपाक भैस को भी दिया गया है आप लेकिन सबसे प्रमुक नुजाम जो राजनान गाउसे गिरिस देवांगन जो काफी समय से वहाँ पर सक्री थे और कहीं न कहीं जैसे करुणा सुकला को बाहर का प्रत्यासी बताय जाता था जब कॉंग्रेस ने 2018 में उता रहा तो कहीं न कहीं 2023 में भी घौक गिरिस देवांगन का नाम आया है तो कहीं न कहीं ये भी भारी प्रत्यासी के रूप में वहाँ पर जाने जाएंगे चूकि उनका कोई वहाँ पर कुई ऐसा छेटर नहीं रहा है वो करोरा से आते हैं लेकिन कही न कही अब देखना होगा कि इस पर क्या बयान बाजी कॉंग्रेस ने ताव के आती है क्योंकि इस सोरा बाब के पास आएंगे इस सवक्त नरेश मिश्र हमारे सेवगी इस सवक्त जिगदलपूर से लाइव जूट शुके हैं नरेश क्योंकि पहली चुरण में बस्तर में चुनाव होने हैं यहाँ पर भी प्रत्याश्यों की घोष्टना आप यहाँ पर कॉंग्रेस ने कर दिये दीपाक बैज विक्रम अंडावी समित जो सीटों हैं इस पर एलान किया है किस तरीके का आप यहाँ पर मुकाबला देखने को मिल सकते हैं नरेश आपको मेरी आवाज मिल रही है लगता है हमारा संपर्ट नरेश से नियो पार है सोरब आप बताईए सूची के बारे में क्योंकि बस्तर के पहले चरण में जो चुनाओ हुने उनमें अप प्रत्याश्यों की घोष्टना हो चुकी है किस तरीके का मुकाबला बीजेपी और कॉंग्रेस में देखने को मिल स जाएगा मंत्रियों के एक भी नाम नहीं क्टे सबी मंत्रियों को यथावत दिया गया है केवल गुरुरुद्र कुमार अइबारा से उनको नवागर दिया गया है मुख्यमंत्री और साहू भी काफी समय थे और खुजी जो छनी साहू थी वो आपको याद होगा कि इनके खेमे का बताया जाता था टीए सीधे के खेमे का बताया जाता था जब एक समय आया था तब वो कहीं न कहीं सीधे तोर पर कहती थी कि मैं सीधे खेमे का हूँ और कहीं न कहीं उनको हाला कि यह कहा जाता है कि अंतिम वक्त तक इस नाम को लेकर जो है सीसी में काफी चर्चा होई थी मुख्यमंत्री बुपेज बगेल की ओर से कहा गया कि भोला नाम साउ को टिकेट दिया जाए वही दूसरी ओर चंडी साउ को लेकर भी सीधे को यह दौराय नाम रखा गया था लेकिन फाइनली जो है इनका नाम आया इसी तरीके से जो साबीतरी मंडावी है उनको यथा रखा गया है समपर्ग करने की कोशिश करेंगे सौरब आपके पास एक बर फिर चलते हैं सौरब क्या जानकाई देते विसार से बताई आइब गर फिर बिल्कुल देखे मैं वही जानकारी दे रहा था कि लगातार जो कॉंग्रेस के कयास लगाया जा रहे थे और वही सूची लगबख फाइनल होई है और उसी को मैं बता रहा था कि किस तरीके से कॉंग्रेस ने एक-एक नामों पर काफी एकसरसाइस किया है और ये बात भी आ रही थी कि जो गुरुरुद्र कुमार है उनको अईवारा से नवागर दिया जा लेकिन काफी उसके बाद उनको टिकेट दी गई है नवागर और नवागर में पहले सही कॉंग्रेसी बैठे है कई जगा आप देखेगा कि जो जो नए नाम आए है या जि इनको टिकेट दे गई है नवागर से गुरुरुद्र कुमार तो हो सकता है कि इनका विरोध हो क्योंकि दोनों बाहरी के नाम पर जो उन पर मुहर लगेगी और निश्य दुरुप से जब पहले ही जब नवागर को लेकर चर्चा हो रही थी तो अभी जो कॉंग्रेस के तम कि बहुत जल्ड कॉंग्रेस की टिकेट है कुछ सीटो को लेकर तो उस पर यह स्थिती देखने को मिलेगी लेकिन इस पर खास बात यह है कि लगबग चार चार चाहरे जो है बिंदुवार आकलन करें सीटो का लेकिन इस वक्त रूप करेंगे मद्विदेश का दुशेंत हमारे साथ हमारे स्विग लगातार बने हुए दुशेंत अगर 2018 के चुनाओं की बात करें कॉंग्रेस ने बहतर प्रदर्शन किया था क्या इन सूची में वही सारे अब बिल्कुल देखिये वही सूची जो है वो अधिकतर नाम वही नाम जो यहां पर है सूची में नज़र आ रहे हैं कमलनात के विनिट के सूला मंत्री यहां पर इस पूरी सूची में नज़र आ रहे हैं इसके साथ में जो पूर मंत्री हैं उनको भी हाँ पर टिकेट दिया गया है। इसके साथ में जो पर टिकेट दिया गया है। इसके साथ में जो पर टिकेट दिया गया है। उनको यहाँ पर कॉंग्रेस ने उमीदवार बनाया है। जिस तरीके से कई सारे ऐसे नाम हैं अगर उन पर चर्चा की जाए तो बहुत सारे कुछ ऐसे नाम जरूर निकल कर सामने आएंगे। जो बहुत कम समय में ही कॉंग्रेस का टिकेट पा गए है। तो पहले वो कॉंग्रेस में नहीं थे और कॉंग्रेस की बेपक्षी पार्टी में थे। और जब आप कॉंग्रेस में सामिल हुए तो उसके बाद एक बार फिर से कॉंग्रेस में आपको यहां पर रोकेंगे और जाती इसमी करण भी समझने की कुशिश करेंगे इस टिकेट वित्रण में लेकिन इस वक्त नरेश हमारे से होगी है इस वक्त जगदलपूर से लाइ जो चार सीटें जहां पर नाम बदले की बाद चल रही थी की वहां यह नम बदले भी गहे हैं और ग्यारा में से यारा सैटों पर current सीटों में से एक अनरक्षित है तो यहां पर पहले यह चल रहा था यहां जो चेहरा है वो बदला जा सकता है या जो बाकी की दावेधार ह वो अलग-अलग खेमों से काफी मजबूत हैं इसलिए सीट पर शायद अभी नाम आना बागी है लेकिन अगर आप देखें तो परिवर्तन कॉंग्रिस ने भी किया है रनीती के ताहई 2018 में बहतर प्रदर्शन के बावजूद भी सावधानी कॉंग्रिस की तरफ से बढ़ती गई है इसमें विशेश तोर पर शिशुपाल सोरी जो कि एक बड़ा अधिवसी चेहरा थे डांकेर में उनका ये चल भी रही थे कि उनकी टिकेट शायद काटी जा सकती है संगठन से जो सर्वे हुआ था उसके मुताबिक तो ये चेहरा बदला गया यहां शंकर दुरुआ जो पहले जीच चुगे थे उनको मौका मिला इसी तरह से अंतागड में भी जो परफॉर्मेंस को लेकर के बात चल रही थी वहां अनुतनाक की वहां पर भी एक नए चेहरे को मौका मिला है चेत्रकोट में भी जो दीपक बैज है लगतार जीथते रहे हैं वो चुनाओ इस इस्थानिय संग्ठन के जरी अपने दावेदारी प्रस्तुत रही ना कि उन्होंने सीधे खुद दावेदारी की तो उन्होंने एक मजबूत तरीके से अपने दावेदारी प्रस्तुत की और प्रदेश अध्यक्त होने का उनको फायदा भी मिला पिछले चुनाओं में इसलिए लगातार जो बागी रहे उनको मौका दिया गया है चविंद्र कर्मा को जिने बार बार समझाईश दी जा रहे थी और अगली बार लड़ने के लिए कहा जा रहा था तो उनको मौका मिला है लेकिन सबसे जो मुझे लगता है कि जहां पर सबसे ज्यादा लोगों को श तापपुर में आने वाले समय में कॉंग्रेस के लिए वो एक बड़ा चेहरा उत्तर बस्तर से हो सकती है तो पहले चरण में याँ पर सरगुजा में भी चुनाओ है अभिशेक हमारे से की जुड़ चुके है अभिशेक यहाँ पर टी एस सीदेव के नाम के घोशना के साथ ती और कौन से बड़े चेहरे हैं जो कि चुनाओ में होगी क्योंकि पहले चरण में याँ पर वोटिंग होनी है देकि यहाँ जो चुनाओ होना है उसका चरण जो 17 तारिक को है 17 तारिक को वोटिंग होगी लेकिन जिस तरह से सीटों की घोशना की गई है इसमें बात करें तो जो दो नामों को पर चर्चा हो रही थी दुनों जो मंत्री हैं उनके नामों की घोशना हो गई है अमरजीत भगत सीतापुर से चुनाओ लड़ते हैं वो अब चुनाओी मैदान पे होंगे इसके अलावा टी ये सिंग देव अंबिगापुर से जो उनकी नामों की घोशना होई है लेकिन 14 संभाग की बात करें जो संभाग की 14 सीटे हैं उनको बात करें तो कई ऐसे नाम है जहां पर संभाग की घोशना नहीं की गई है कंग्रेस ये पूरी स्थिती सपस्ट करना चाहती है चुकि भाजबा की बात करें तो 14 में से 13 नामों की घोशना भाजबा ने कर दी है और सभी जो प्रत्यासी हैं वो अपनी चुनाओी तयारी में चुट चुके हैं ऐसे में का लेकिन अभी भी सरगुजा संभा की जो बारा सीटे हैं वहाँ पर संसे की स्तिती है और कई बार ये बड़े नेताओं ने कहा है कि कुछ जो विधायक हैं उनके स्थान पर दूसरों चोहरे को मौका दिया जा सकता है ऐसे में जो कॉंग्रेस की कवायत अभी जा रही है और जो कवायत जारी है लेकिन इस बीच जो सूची आई है उसमें दो नाम तैकर लिए गया है टीया सिंग्देव और अमरजीत भगत जो दोनों बड़े नेता हैं दोनों मंत्री हैं वो अब चुनावी मैदान में होंगे और अब एक तरह से कवायत सुरू हो जाएगी कि बाकी लेकिन दो बड़े चेरें यहाँ पर चुके टीयस से देव भी हैं और साथ ही आप अतारें अमरजीत भगत का भी नाम तैवा इसलिए अब चुकी यहाँ पर नाम तैव चुके इसलिए चर्चा में आई अब रुक करेंगे एक बार फिर से मद्विदेश का जाती समीकरन के आपर रखा गया है इस सूची में इसके अध्यक्ष भी हैं उनको यहाँ पर टिकेट दिया गया है अगर सिवनी से बात करें तो सिवनी से भी अलग-अलग जो सिंधी समाज से आने वाले आनंद पंजवानी को यहाँ पर टिकेट दिया गया है इसके साथ ही तमाम सारे जो जातिया हैं चाहे हम सेडिल कास्ट की बात करें सेडूल ट्राइब्स की बात करें तो हर एक उम्भीदवार को यहां पर उसके जाती के आधार पर समीकरण को देखते हुए यहां पर टिकेट दिया गया है और बहुत सारे ऐसे नाम हैं जिन पर अगर चर्चा करें तो उसके साथ में यूवाओं का विसेज ध्या यह दिया गया है कि अगर जहां पर महिलाओं की आवश्यक्ता सेडूल कास्ट की है वहां पर महिलाओं को यहां पर टिकेट कॉंग्रिस ने दिया है लेकिन बहुत सारे ऐसे नाम हैं जिनको देखा जाए तो वो पहले चुनाओ लड़ चुके हैं लेकिन हार गए थे लेकिन कई चेहरे ऐसे भी हैं जो पहले बार चुनाओ लड़ेंगे जिस तरीके से अभी जी शाह की बात करें तो अभी जी शाह जो है सेडिल ट्राइब से आते हैं और मद्ध प्रदेश के जो वन मंत्री है विजय शाह उनके भतीजे हैं उनके बड़े भाई के बेटे हैं तो ऐसे म नाम है जो कहीं ने कहीं परिवार के जो लोगों को टिकेट ना देकर अब नई पीडी के लोगों को यहां पर टिकेट दिया गया है तो उससे यह भी कॉंग्रिस ने वताने का प्रयास किया है कि यूवाओं का भी से सूची में विसीज ध्यान रखा गया है महिलाओं का भी इस सूची में विसीज ध्यान रखा गया है ताकि किसी भी बर्ग से कहीं न कहीं कॉंग्रेस को जो है वो डेमेज की स्थेती ना बने और कॉंग्रेस जो है वो सफलता पूर्बक इस चुनाओ को लड़ सके और कॉंग्रेस का पूरा प्रयास इस सूची के माददम से ये रहा है कि 144 नाम जो जारी किये गए हैं उन 144 नामों में सभी जाती वर्ग और सभी जो अलग-अलग वर्ग हैं चाहे युवाओ की बात करें हैं महीलाओं की या फिर सीनियर्स लीडर की तो तमाम सारे वर्गों का भी धियान यहाँ पर रखा है कॉंग्रेस ने और 144 का जारी की है दूसरी सूची दो से तीन दिन में जरूर जारी हो सकती है क्योंकि कॉंग्रिस ये फिलाल साफ कर चुकी थी कि एक सूची देने के बाद एक दिन या दो दिन का गैप लेने के बाद फिर से एक सूची जारी करेंगे और दोनों ही सूची के माध्यम से 230 उमीदबार जारी करेंगे लेकिन जब ये सूची जारी हुई तो उसमें ये देखा गया है कि कमलनाथ का नाम भी इस सूची में शामिल किया गया है छिदवारा से कमलनाथ जो हैं वो चुनाओ लड़ेंगे और उसके साथ में अगर पूर मंत्रियों की बात करें तो सोला पूर मंत्रियों को यहां पर टिकेट दिया गया है साथी साथ महिलाओं की बात करें तो सोला महिलाओं को यहां पर टिकेट दिया गया है उन तमाम सारी लोगों को यहां पर कॉंग्रीस की स्थिती पर धियान न देना पड़े। तमाम सारे जो हैं वो उसमें शामिल की जाएंगा नरेश अगर बात करें बीजेपी की पहले लिस्ट की तो दिन शेत्रों में बड़े नामों को बीजेपी ने उतारा था वहां पे कॉंग्रेस की सूची में किन प्रत्याशों को जगा मिली है नरेश आप सुन पा रहे हैं आप में तो चलिए अपार समवाध दागरा देख लिए यह जी केदार कशप हैं महेश गागरा हैं लता उसेंडी हैं इन सभी के मुकाबले वो 2018 में जो लोग चुनावी मैदान में थे वे ही लोग चुनावी मुकाबले में होंगे और क्योंकि अ पुर की बात छोड़ दें तो इन दोनों ही जगह पर काफी जीत का अंतर कम रहा है तो यह मुकाबला इस बार भी रोचक होने जा रहा है और जिस तरह से भारती जनता पार्टी ने अपनी सूची में यह तैकिया कि कुछ पुराने चेहरों को भी फिर से बराबरी से मौका दिया जाएगा उसके लिहाद से लगता है कि पार्टी का जो इंटर्नल जो एक तरह का सर्वे है या एक तरह की सूचनाए हैं उसके मुताबिक यह सीटें दुबारा जीत सकते हैं अगर इसमें खास बात अगर आप गहुर करें तो जो कॉंग्रिस में जो मोहन मरकाम कह है इलने के चुनावी मैदान में हैं तो इस तरह के जो सर्वे में यह बात है कि हो सकता इस्थानी जनता दे इसके बीच में जनता फार्टी के चेहरों को मौका दे मारती लिखरी इस बशुझे से उन्हें पुराने और करदावर चेहरों को उतारा है एक भाजपा के पास समस्या ये भी थी कि भाजपा के पास आदिवासी चेहरों के तौर पर या आदिवासियों के लिए नई पॉलिटिक्स के एंगल पर कोई खास स्पेस नहीं था जिसकी वज़े से मजबूरन उन्हें उन चेहरों को जगा देनी पड़ी और इस मामले में अगर देखें तो 2018 के जो नतीजे रहे खास तोर पर बारागी बारा विधान सभा सीटों पर आदिवासी भूट्रों ने एक त सरकार के जरिये जो मुद्वे आये जिसकी वज़े से आदिवासी समाज की नाराजगी थी उनके जो प्रतिनीदी चेहरे बने और संग्टन में इस तर पर जिनकी समस्या थी आपसे गुडबाजी जिनकी वज़े से बढ़नी क्या चंका थी उन मुद्वों को ध्यान में चेहरे थे पिछली बार राजमन में जाम महाँ से जीते थे और इस ते अलावा बलराम और ये तीनों लगब एके उम्र के हैं और एक साथ इनकी राजनीती रही है इसलिए ये प्रबल दावेदार थे आपस में एक दूसरे के प्रतिस परदी होने के साथ साथ राजनीतिक स बता दे मद्विदेश और चतिस गड़ में कॉंग्रेस ने अपनी लिस्ट जारी कर दिये है दीपक बैच को चितर कोड से चिकिट दिये गये सुख की बड़ी ख़बर आपको बताने है चतिस गड़ के लिया से प्रत्याशियों की गोश्टा कॉंग्रेस ने कर दिये है प्रामिल से ताम रदस साहू को कॉंग्रेस ने अपना प्रत्याशिय बनाया है तो दीपक बैच सांसद और हैं और मैदान में चंदन कश्यप नराणपुर से उमीदवार है यानि पहले चुरण में जहां पर वोटिंग होनी है वहां कि हम जानकारी आप तक पहुंचा रहे चुत्र कोट से उमीदवार कॉंग्रेस ने ने बनाया है और उसके साथ ही तमाम नाम जारी हुए है आपको बताते हैं कि 6 विधायकों के सिटिंग MLA के टिकेट कार्ट दे गए दो ऐसी सीटों पर कॉंग्रेस के प्रत्याशियों का एलान हुआ है और कॉंग्रेस ने 6 वरत कॉंग्रेस ने मौका दिया है इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं कॉंग्रेस की सूची जारी हो गए मत्मिदेश और चार महिला प्रत्याशियों को कॉंग्रेस ने मौका दिया है इस वक्त की बड़ी खबर 36 गड़ के लियाद से ये बता रहे हैं आपको कि किस तरीके से आप पर प्रत्याशियों के गोशना हुई है तीस नाम गुशित किये हैं कॉंग्रेस ने 20 वो नाम है जो के 20 सीटों पर जो पहले चरण में चुनाओ होने इसके लावा 10 और नाम है जिसे घुशित कर दिया है कॉंगर्स ने पाब को बता दे दो से सीटों पर कॉंगर्स के प्रत्याशिक्त गुशित हुए कॉंगर्स से ने छे वरतमान विधागों के टिकेट भी काटे हैं जिसमें शिशुपाल सोरी भी है जहां पहले चेल में चुना होने तो चार महिला प्रत्याश्यों को यहां मौका दिया है कॉंगरिस ने आपको बता दे मद्वदेश और 36 गड़ में कॉंगरिस प्रत्याश्यों के सूची जारी होने के बाद ही अब सियासत तेजी से बढ़ी है क्योंकि अब चुनाव नस्दीक है पहला नाम दीपक बैज, दूसरा नाम विक्रम मंडावी बीजापूर से ने मौका दिया है कॉंगरिस ने भुपेश बगेल पाटन से और टीएस देव अंबिकापूर से अपनी परंपरगत सीट से तमाम बढ़े नेता चुनाओ लड़ेंगे अमर्जीत भगत सीतापूर से प्रत्याशि होंगे कॉंगरिस के पूर मंत्री और बहुत बड़ा चेरा सरगुजा का दमदर साउध दुरुग ग्रामिर से वर्दमान में ग्रिम मंत्री और एक बर फिर से अपनी सीट से ही चुनाओ लड़ेंगे तो कॉंग्रेस प्रत्याशियों की पहली लिस्ट जारी उने के साथ हैं आपको नाम भी बता रहें इंदर शाह, मंडावी, मानपूर, मोहला से कॉंग्रेस के प्रत्याशियों होंगे मौहमद अक्बर कवरधा से जो कि अपनी पहली जिस सीट पर जी चुके हैं और डोंगर गाउं से दरेशर साहू चुनाओ की मेदान पर होंगे तो इस तरीके से कॉंग्रेस की सूजी हम आपको बता रहें बहुन मरकाम कॉंडा गाउं से जहां से वो पिछली बार भी जीते थे लता उसेंडी को उन्होंने दो बार इस सीट से हराया कवासी लखमा कॉंडा से उनकी परमपरा का सीट से ही चुनाओ लड़ेंगे संतराम निताम केशकाल से चुनाओ मैदान में होंगे कॉंग्रेस के प्रत्याशी होंगे इस दर रचंदन का शेप नराणपूर से चुनाओ मैदान पर होंगे तब को बता दे 20 पहले चरण के 20 सीटों पर घुशित करने के साथ दस और दूसरे सीटों पर भी कॉंग्रेस से अपने प्रत्याशी गुशित किये नासिर गौरी हमारे सवकेस कबर पर हमारे साथ लाइब जूरे नासिर गौलियर की लिहाज से बात करे गौलियर संभाग की लिहाज से बात करे जो यह सूची जा रही हुए कॉंग्रेस की कितनी संतुलित नजरा रही कितन क्या यहां पर डेमिज कंट्रोल की भी संभावनार अगर होता है तो कैसे मैनेज करेगी पार्टी देखिए ग्वालिय चंबर संभाव की 34 विदासभा सीटों में से 26 सीटों पर कॉंग्रेस के परत्याशियों का एलान कर दिया गया है जिसमें जो सिटिंग विदायक हैं उनके नाम किसी के भी नहीं काटे गया है उनको परत्याशी बढ़ाए गया इसके साथ ही कुछ सीटे ऐ यानि कि आठ सीटे ऐसी है जहां पर होल्ड किया गया है और ऐसी संभावना व्यक्त की जा रहे हैं थी कि इन सीटों पर कहीं ने कहीं पैश फसा हुआ या फिर बीजेपी से भी कुछ लोग हैं जो कहा जा सकता है कि जिनके नाम बड़ा तेजी से चल रहा है कि उनको अगर बीजेपी अपने टिकेट नहीं देती है तो वो यहां से आ सकते हैं तो ऐसे नामों को लेकर भी शायद उन सीटों पर होल्ड किया गया है आठ ऐसी सीटे जैसे अगर गौालियर जिले की बात करें तो गौालियर में च्छा विदानसभा सीटे हैं लेकिन एक सीट पर है लेकिं कॉंग्रेस के पास कोई अच्छा विनिंग केंडिगेट नहीं है जिसके करणा शायद उस सीट को होल्ड किया गया ऐसी कई सारी सीटे यानि कि सुभावली सीट की बात करें तो वहां पर भी पैश फसा हुआ है वहां पर भी बड़ा नामों को लेकर चर्चा चल गया है तो ऐसे कई नाम है जहां पर चौकाने वाली चीज़ें आई हैं जैसे फूल सिंह बरही हैं उनको फिर दुबारा से पार्टी ने परत्याशी बनाए उनको भांडेर से परत्याशी बनाए पर से मैदान मुतारा है तो कुल मिला कर देखा जाए तो जो कॉंग्रेस की जो होल्ड की गई थी काफी लंबे समय से लोगों को इंतजार था कि आने वाली है आने वाली है और जैसे आज नवरात्री का पहला दिन हो और अग सुबा यानि कि सुबा की पहली सुबा के साथ ही एक जो कॉंग्रेस के जो परत्याशी थे जो उम्मीद लगा हुए थे उनको एक बड़ी खुशकवरी दी है लेकिस सबसे बात यही है कि उपचुनाओं के दौरान जो जीत कराय थे कॉंग्रेस के परत्याशी भले ही उनके खिलाब माहौल खराब रहा कहा जा रहा है था कि उनकी इस्तिती अच्छी नहीं है पार्टी उनका टिकेट काट सकती है जैसी डवरा बिदानसभा की बात करें सुरेश राजे सुरेश राजे को लेकर विरोध भी देखने को बिला था तीन दिन दो दिन पहले हम देखें तो एक वीडियो वाइरल होता जिसमें दिग्वेजे सिंग से कुछ लोग कॉंग्रेसी मिलने जाते हैं उनका विरोध करते हैं लेकिन दिग्वेजे सिंग उनको भगा दिते हैं तो लेकिन विरोध भी उठ राता लेकिन उसके बावजूद भी पार्टी ने अपना रुक साफ किया है उनको ही अपना प्रत्याशी उनको भरोसा जता है जिनोंने उप चुराओं के दोरान पार्टी को जीत दिलाने की कोशिश किये लेकिन हाला कि गोहद जो विदान सभा है उस पर थोड़ा सा संचे है उस पर होल्ड किया गया है चलिए नासिर आपके पास लौटेंगी लगतार अपडेट हम अपने दर्शिकों तक पहुचा रहें सौरब हमारे समादाता एक बास किरें हमारे साजुर्फिक है सौरब 36 करके अगर बात करे तो 14 ऐसी सीटों पर कॉंग्रेस ने प्रत्याशी गुशित के कौन-कौन से वो नाम है जिन पर नाम टैक किये गए है बिल्कुल देखिए सबसे पहले तो यहीं बता दें कि आइबीसु 24 ने जिन जिन नामों पर मुहल लगाई थी उन्हीं कोई टिकेट मिली है और दूसरी बात की जिन विधायकों की टिकेट कटी थी टिकेट कटनी है यह हमने बताया था उन विधायकों की टिकेट कट गई है आठ जगों पर जो है आठ नए प्रत्यासी उतारे गए है अर्थात नए विधायकों छोड़ मौका दिया गया है इसी तरीके से आप देखिए कि जो दीपक वैज है उनको भी प्रदेश को टिकेट दी गई है इसी तरीके से आप देखिए कि जो पूरे मंत्री है मुख्यमंत्री भुपेज बगेल समेत कुल 13 जो मंत्री है उन्हें पूरी टिकेट दे गई है विधान सभाध्यक्ष और उपाध्यक्ष उन्हें टिकेट दी गई है और सबसे महत्रपूर जो है द नावेदार है उनको जो सांथ कराए जा सके चुनाओ के वक्त जो हो नको कोई नुकसान ना हो इसे लेकर और निश्य दूरूप से एक बात यह देखा जा रहा है कि कॉंग्रेस ने काफी exercise किया है इन नामों को लेकर काफी समय से यह देखा गया है कि कॉंग्रेस ने लगबग 6 से 7 दोर की बैटक की है उसके बाद फिर Screening Committee की बैटक हुई है और उसके बाद Central Election Committee की बैटक होई और फिर इन नामों को final किया गया है और निश्चित रूप से Congress को लगता है जैसे बार-बार कह रहे थें कि जब तक Congress के Congress विदायकों की टिकेट नहीं काटेगी तब तक जो है कॉंग्रेस की जीत नहीं होगी ये बार बार कहा जा रहा था और निश्चित रूप से सीव डहरिया जो है उनको भी टिकिट दी गई है आरंग से और जैसे ये कहा जा रहा था कि आरंग के अलावा जो है और कहीं से लड़ सकते हैं लेकिन सीव डहरिया को ही टि जो मंत्री केवल एक ही मंत्री को जो है अलग विधान सभा दिया गया है अहिवारा की जगा नवागर दिया गया है और वहाँ पर पहले से जो दयालदास बगेल है उनको टिकेट दी भाजपा ने दी है जो काफी समय से वहाँ पर एक टीम है हाला कि 2018 में उनकी हार हुई थी ग राजमन बेंजाम उनकी टिकेट काटी गई है अन्तागर से अनुप नाब उनकी टिकेट काटी गई है दंतेवाडा से जो देवती करमा है उनके बेटे को जो है छबिन करमा को टिकेट दी गई है तो आप देखें कि ऐसे नाम है जिन नामों को लेकर काफी समय से जो है एकस डारिया के नाम को लेकर वीता की श्यूध धाया आरंग से उतरेंगे और निश्यट रूप से हम सभी इन नेताओं से बाचित करने के कोशिश करेंगे और इस्से पहले की एक कि कॉंग्रेस जो है दूसरी सूची भी जो है आज या कल में जारी कर सकती है ये अभी की एक मैं आपको नई ब्रेकिंग बता रहा हूं कि कॉंग्रेस जो है केवल अभी 30 नामों की सूची जारी की है कुछ नाम और जारी जो है कॉंग्रेस कर सकती है और इसके अलावा जो है ये भी देखा जा रहा था कि Congress जो है और चो नए फ्रेस चहरे हैं उनको देने जा 먹 और जैसे हमने बताया कि था कि छालीस जो चहरे हैं वो ने उतार रही है Congress जो है और अब देखना होगा कि किस तरीके से Congress जो है ये पूरी स्टेटजी बनाई है उसके इसाब से Congress को लगता है कि उनकी जीत होगी और जो 75 प्लस का नारा दिया है वो पार कर पाएंगे या जो है जो बीजेपी ने टिकेट दी है उसके इसमें जो है फस्ते हुए नजर आएंगे ये देखना होगा पाल से बड़ी खबर जहाँ पर कॉंग्रेस की पहली सूची जारी हो गई है मदवदेश चुतिस गड़ में भी पहली सूची जारी हो गई जिसका सभी कुंतिजार था बड़ी खबर आपको बता रहे हैं लगतार ये जानकारी मिल रही थी और कॉंग्रेस की और से बार-बार ये कहा जा रहा था कि पीतर पक्ष खतम होते ही और सांती नवरात्री के पहले दिन इन नामों की घोश्टना कर दी जाएगी अब मदवदेश में 144 नामों की सूची जारी की गई है बड़ी कबर आपको बता रहे हैं कॉंग्रेस की पहली सूची मदवदेश और 36 गड़ की पहली सूची जारी हो गई है बड़ी खबर आपको बता रहे हैं इस वक की बड़ी खबर मद्वदेश और 36 गड़ में कॉंग्रेस प्रत्याश्यों की पहली सूची जारी कर दी गई है तो नौरात्री के पहले दिन की बात यहां पर कॉंग्रेस ने कही थी सभी बड़े नेता ये बात कह रहे थे बार बार कि नौरात्री के पहले दिन प्रत्याश्यों की सूची जारी होगी और इस वक की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं इस वक्त की बड़ी खबर मद्विदेश में 144 नामों की सूची जारी हुई है श्योपूर से बाबु जंडेल को टिकेट दिया गया है विजैपूर से राम निवास रावत को टिकेट दिया गया है दुश्यंत पराशर रमाने से की फो लाइन पर जो चुके है अगर बड़ी नामों की बात करें तो राम निवास रावत इतने अगर गुवी सी कर्चिकी जी याँ पर कल दिया गया है जाए अगर दगरा से बात करें तुरिस राजी का लगातार दुरूद हो रहाता है लेकिन कॉंग्रिस में तुरिस राजी को रज़ा से उमीदवार बनाया है इससे बात अगर बात की जाए तो यहां पर कॉंग्रिस के अचना उमीदवार इगवास पर से बनाया है जो अगर 18 में भी इस तुछी बोस्तर उनको आई को सामिदा करना पड़ा था तो यहां पर किने बहुत सारी इल्दाव की बात अगर चरें तो इस तुरिशे से बगवास पर बनाया है में रालों गरंसे ज्यावार ऑर्दराट शेटिने करना करें पर शामिदवार की अधिरल आई करदाए तो यहां पर सामिदा इस तुरिकी में गविलसे रागुषि का खेटर है जिसमें नीमें बिलेश्व है पर गंवदवार रोलाया है तो आचगामीदवार दुछी में और आपके पोड़ेर पर लगातार कर चर्चा स्टेशले मिलों की जा रही जारी थी सवाः चालीस नामों पर पर चालीस नाम जो है को प्रियर पर लिए गए पर इसे बाद लिए गये गये पर देवी का आपिरवाद दी देगा वो नबराश्री में जो नो दिन तक सटी की आरगना होगी उस उन दिन के शीष में इस पर पर जाहिं करें कि जीज़ी तो होगी तो जोगी तो जबाद करें तो इसमें तरवर से उनी भी तागर के पढ़डा से उनी पर बनाए गये हैं सब्सक्राइब करें जाएब करें तो जो जो है जो है वो आपर वो दिया है लेकिन बड़ा मलेरा तेरे इजबार से साथ भी रामसिया भार्टी को आपर पॉंगों को पॉंगों करना है जिनको तहीं कर्दूम सिंगी भी से सिकर्षी का सामना करना पड़ा था लुद्र ही तरु में पार कि अगर में अगर घं पर बात की जाए शजय तरह से सिंग्या की ना है प्रतियाश्यों की पहली सुची जारी हो गई है, विधान सबच उनाओं से जोड़ी बड़ी ख़बर आपको बताने है, बीजेपी ने पहले ही एपनी प्रतियाश्यों की गोष्णा करने है, अब कॉंग्रेस और ने अपने प्रतियाश्यों की सुची जारी की है, आपको बता दे मदविदेश में तो 44 नामों की सुची जारी हुए है, तो टीस से दयो का पूर से टिकेट दिया गया है, वहीं अप दोनों जगह की टिकेटें किसको किसको मिले हैं आपको बतारें, लग है हो चुका है कौन को चुना लड़ने वाले, कौन कों से वो बड़े नाम है? अमर्जी बगाष सिटापूर से, शीव डरिया अरंग से, लेकिन गुरुरुद्र कुमार को नवागर से दिया गया, जो सबसे पहले आईजिसी 24 में दिखाया था कि मंद्री रुद्र कुमार को नवागर की टिकेट दी जाएगी और अईवारा वो चोड़ दी है, और ये आप देशिये की रमिंदर चौबे को सालिया से, सामेदर साओ को जुरु ग्रामीर से, पंडेरिया से, लेकिन गुरुद्र कर दिया गया है, क्योंकि लगातार इंतजार हो रहा था, इन प्रत्याशियों के गोष्णा का, और अब 144 नामों की गोष्णा कॉंग्रस ने कर दी है मद्धिदेश में, वहीं 30 नाम 34 गड़ में गोष्णा कर दी है, तस्वीर जो आप देखने है, वो उसी सूची की है, उसमें 144 नाम आप देख सकते हैं, ने 144 नामों को फाइनल कर दिया है, मद्धिदेश ने, यानि सभी को इं इस नाम 36 गड़ में गोष्णित कर देगे हैं, चलिए जाधा जानकारी के साथ हमारे दो सजयोगी स्वक्त हमारे साथ लाइफ जूड़े है, मद्धिदेश से दुशियंत और रायपुर से 11 भी स्वक्त हमारे साथ लाइफ जूड़े, सीधे रूख करेंगे, दुशियंत क अगर बात करें, तो कौन-कौन से ऐसे नाम है जिस पर लग सकता है कि डेमेज हो और इस डेमेज को कंट्रोल करने के लिए कौंग्रेस को मशक्कत भी करनी पड़े, बड़े नाम कौन-कौन से इस सूची में? दुश्यन जो की मद्रप्रदेश के मुख्य मंत्री है, उनकी सीट से यहां पर कोई बड़ा चेहरा उतारने की बात यहां पर कौंग्रेस करती हुई नजार आ रही थी, लेकिन इस बार बिक्रम मस्ताल को वहां से टिकेट जो है, वो कौंग्रेस ने दिया है, जो की जो रामानन सागर की दूसरी रामायन है, उसमें हनुमान का किरदार ने बाच चुके हैं, और लगातार जैसे ही उन्होंने कौंग्रेस का दामन थामा था, उसके बाद लगातार वो नर्वदा को बचाने के लिए यात्राएं भी निकाल रहे थे, और तमाम सारे जनजागरन कारिकरम भी चला करनी पड़ सकती है, और जिस तरीके से एक नए चेहरे को उतारना, कॉंग्रेस का कही नए की एक एक्सपरिमेंट भी हो सकता है, और जिस तरीके से अगर और भी नामों की बात करें, तो बैतूल से सुकदिप पासे को यहां पर टिकेट दिया गया है, चिंदवाडा से खु सुची कॉंग्रेस ने जारी कर दिया है, सौरप सिंग परियार हमारे समादाता लगतार हमारे साजुड़े हैं, सौरप आपसे भी जानना चाहते हैं, विस्तार से सुची के बारे में, कौन-कौन से नाम इसमें शामिल है, कौन-कौन से बड़े चेहरों को इसमें मौका मिल गई है सबसे बड़ी खबर यही है और जो IBC 24 ने बड़ी प्रमुकता से दिखाया था जी कि कॉंग्रेस की जो पहली लिष्ट जारी होने वाले उस पे 6 कॉंग्रेस विधायकों की टिकेट कड़ गई है और 4 महिला प्रतियासी को मौका दिया गया है कॉंग्रेस जो 4 विधान से आ रहा था लेकिन कहीं न कहीं हो सकता है कि यह चुकी है खरोरा से इसलिए का जा रहा था कि गिरिस देवांगन को नहीं लड़ाये जाएगा लेकिन आप देखिए कि राजनान गाउसे गिरिस देवांगन को जगात दी गई है आपको व्याद होगा कि गिरिस देवांगन सबसे पहले और बता दे कि पंडरिया से जो है ममत्या चंद्राकर जो विदायक है उनकी टिकिट जो है कार दी गई है नीलू चंद्रवंसी को टिकिट दी गई है जो पूरवे जीला कॉंग्रेस कवरदा के अध्यक्ष रह चुके हैं इसी तरीके से जो डूंगरगर से हमने ब बताया था कि खुजी में जो है जो चन्नी साहू था उनका नाम कार दिया गया है और उनके जगा भोला नाम साहू जो पूरविदायक भी रह चुके हैं और सांसत का चुना भी तो है 2019 में लड़े थे उनको एक बार फिर से कॉंग्रेस पार्टी ने टिकिट दिया है उनका भरोसा जताया है इसी तरीके से एक और नाम जो है अंतागर से जो रूप सिंग पोटाई है उनको जो है जगा दी गई है अंतागर के जो विदायक है उनको उनकी टिकिट कार दी गई है इसी तरीके से जो एक और नाम हम जो पहले से बता रहे थे कांकेर से सीसुपाल सोरी क टिकिट जो कार दी गई है और संकर धुरुवा को जो है ये नाम सामिल किये गया है उनको जगा दी गई है तो ये अनुपनाक थे जिनको रूप सिंग पोटाई की जगा दी गई है रूप सिंग पोटाई को उतारा गया है अनुपनाक की टिकिट कट गई है तो आप देखिए कि 4 महिला है उसमें कोन-कोन से वो बता देता हूँ मैं आपको सबसे पहले जो है नाम है डॉनडी लोहारा से मंत्री अनीला भेडिया है उनको उतारा गया है खैरागाडी असोधा वर्मा है उनको उतारा गया है जो विक्रम यो सिंग है और वो टिकेट उने मिल गई है तो ये दूसरा नाम है तिसरा नाम इसी तरीके से डोंगरगर से हरसीता स्वामी जो बगेल है उनको दिया गया है और चोथा नाम जो है सावित्री मंडावी ये भी जो है उपचुना में भानुपरतापुर में उपचुना में जीती थी जो इ गए हैं और आप देखें कि मुख्यमंत्री भुपेज वगेल को पाटन से उतारा गया है अंभिकापुर से टीए सी देव सीटापुर से मरी वगर शर्टिया सुर्टेंगे अब बिल्कुल देखी 144 की जो सूची जारी की गई है उसमें ज्यादा तर सिटिंग एमेले को टिकेट यहां पर कॉंग्रिस ने दिया है अलकि बहुत कम सीटों पर यह देखने में आया है पूरी सूची में कि एक अद टिकेट कहीं काटा गया हो तो लेकिन जिस तरीके से आरक्षन की बात लगातार राजनेतेक गलियारों में गूंजती है और लगातार महीला आरक्षन को लेकर लगातार कयास लगाया जाते हैं उनको यहाँ पर कॉंग्रिस जो है भरपाई करते हूई नज़राई Professor जो बात कहती हूई नज़राई थी के महीलाओं को सम्मान देन मिने का काम ही कंग्रिस करती है और लगातार कंग्रिस इस बात को बार-वार बोलती हुई पिछले दिनों में राजनेतिक को गलियारों में नदार्य है तो उसको यहां पर चरितार्त ुब्य कंग्रिस करती हुई नदा informação in इस सूची में सूला महिलाओं को फिलाल टिकेट दिया गया है अगर बोपाल की बात करें तो बोपाल से किवल तीन सीटों पर यहाँ पर टिकेट जो है वो जारी किये गए हैं जिनमें नरेला से मनुष युकला को यहाँ पर उमीदबार यहाँ पर कॉंग्रिस ने बनाया है स्थानिय बिधायक मद्द से मारिफ मसूद को यहाँ पर फिर से कॉंग्रिस ने उमीदबार बनाया है और बीजेपी के दुरुबनाराण सिंग से उनको सीधी टककर जो है वो मिलने वाली है अगर बात की जाए बेरासिया की तो बेरासिया में एक बार फिर से साथी साथ कमलनाथ से लेकर अगर पूर मंत्रियों की बात करें तो कमलनाथ का भी नाम इस सूची में सामिल हो और उनके तमाम सारे पूर मंत्रियों के नाम भी इसी सूची में सामिल है तो यह जरूर कहा जाया है कि कमलनाथ के पूरे केविनेट को यहाँ पर कॉंग्रिस न निकल कर सामने आ रही थी कि ये जरूर कहा जाएगा कि जब टिकेट जारी होंगे तो कई सारे बिरोत प्रदर्शन आप पर देखने को मिलेंगे वो तो मिलने ही बाले है लेकिन ये जरूर कहा जा सकता है कि जिन उम्मीदों पर जो लोग खरे उत्रे जो लोग चुनाओ जीत क कॉंग्रेस का पर्चम लहराते नजर आए उनको एक बार फिर से कॉंग्रेस ने उम्मीदबार बनाया है और उन पर फिर से भरूसा जताया है कि 2023 के अंत में जब ये चुनाओ होंगे विधान सवा तो उनके जो उम्मीदबार है एक बार फिर से वो जीत कर आएंगे और वि आहुल की बात करें या फिर कई ऐसे और भी नाम है जिन पर अगर चर्चा की जाए तो वो 2018 में जरूर चुनाओ होंगे ते लेकिन इस बार चुनाओ जीतने की प्रवाल संभाव ना है तो ऐसे में कॉंग्रेस ने कोई भी कोर कसर 144 की सूची में नहीं छोड़ी है कि किसी प बिल्कुल दुशन्त एक बार फेस 36 का रुख करते हैं हमारे समादाता सौरभ हमारे सा जुड़े हुए सौरभ जाती गर्च समय करनों की बात करें तो इसलिहां से सूची को कैसे देख सकते हैं बिल्कुल देखे बिल्कुल सही सवाल है आपका देखे पहले फेस में चार साहूं को जगा दी गई है आप देखे कि ताम रदा साहू है जो बीसी से आते हैं उनको जगा दी गई है इसी तरीके से जो दलेस्वर साहू है और भोला राम साहू है उनको जगा दी गई है आप आप देखें कि चोओडा सीट और अब कर दिया जो पहले वारा में थे अब नवागड चेंज कर दी हैं और मंत्री सिवुडारिया को आरंग से टिकेट दिया गहा जो इससी में आते हैं इसी तरीके से कॉंग्रेस ने चार महिला प्रत्यासी भी उतारे हैं और जैसे हम बहुत पहले से कह रहे थे कि आप देखें कि जो बस्तर है बस्तर संभाग की बारा सीटों की अगर बात करें तो बस्तर संभाग में जो काफी समय से नाम आ रहे थे कि इन विदायकों को टिकिट नहीं दी जाएगी और उन विदायकों को टिकिट नहीं दिया गया है और चीतर कोर से प्रदेश कॉंग्रेस सद्यक्ष दीपक बैज को उतारा गया है क्योंकि पूरे जो पाच राज्यों में जो चुना हो रहा है वहां के प्रदेश कॉंग्रेस सद्यक्षों को भी टिकिट दिया गया है जैसे कमलनाथ को भी मद्द प्रदेश से दिया गया है वैसी दीपाक भैस को भी दिया गया है आप लेकिन सबसे प्रमुक्ण जाम जो रा बाहरी प्रत्याशी के रूप में वहाँ पर जाने जाएंगे चुकि उनका कोई वहाँ पर कोई ऐसा छेत्र नहीं रहा है वो खरोरा से आते हैं लेकिन कहीं न कहीं अब देखना होगा कि इस पर क्या बयान बाजी कॉंग्रेस नेताव के आती है क्योंकि इससे पहले हम जो एक आपके पास आएंगे इस वक्त नरेश मिश्रा हमारे से होगी इस वक्त जिगदलपूर से लाइव जूट चुके हैं नरेश क्योंकि पहले च्रण में बस्तर में चुनाओ होने हैं यहाँ पर प्रत्याश्यों की घोष्टना अब यहाँ पर कॉंग्रेस ने कर दिया है लगता है हमारा संपर्क नरेश से नहीं हो पार है सोरब आप बताइए सूची के बारे में क्योंकि बस्तर क्योंकि पहले चरण में चुनाओ होने हैं उनमें अब प्रत्याश्यों की घोष्टना हो चुकी है किस तरीके का मुकाबला बीजेपी और कॉंग्रेस में देखने क बत्याश्यों के लिए कितना है बिलकुल देखें जो बात पहले कहा जा रहा था कि मंत्रियों का नाम नहीं काटा जाएगा मंत्रियों के एक भी नाम नीकटे है सभी मंत्रियों को यतावत दिया गया है केवल गुरुरुद्र कुमार जो अयवारा से थे उनको नवधर दिया गया है मुख्य मंत्रि और डिप्टी सींट mêmes सीदे को भी उनके जगा से दी गई है लेकिन आप देखें कि जो सबसे महत्रपूर्ण नाम था कि खुजी से जो महिला भी धायक थी उनका नाम काड़ दिया गया च्छनि साउ का वहाँ से भोला राम साहू को टिकिट दी गई है और भोला राम साहू भी काफी समय थे और छनी साहू थी वो आपको याद होगा कि इनके खेमे के बताया जाता था टीए सीधे के खेमे के बताया जाता था जब एक समय आया था तब वो कहीं न कहीं सीधे तोर पर कहती थी कि मै सीदेव खेमे काहूं और कहीं न कहीं उनको टिकेट नहीं मिल पाई है हाला कि ये कहा जाता है कि अंतिम वक्त तक इस नाम को लेकर जो है सीजी में काफी चर्चा होई थी मुख्यमंत्री बुपेज बगेल की ओर से कहा गया कि भोला राम साउ को टिकेट दिया जाए वही दूसरी ओर चन्वी साउ को लेकर भी सीदेव को दोराय नाम रखा गया था लेकिन फैनली जो है इनका नाम आया इसी तरीके से जो साबीतरी मंडावी है उनको यथा रखा गया है अब से लेंगे फिलाल हमारे समवादाता नरेश हमारे साथ एक बार फिर जूट चुके संपर्ख हमारा हो चुक है बिल्कुल देखे मैं वही जानकारी दे रहा था कि लगातार जो कॉंग्रेस के क्यास लगाया जा रहे थे और वही सूची लगबख फाइनल हुई है और उसी को मैं बता रहा था कि किस तरीके से कॉंग्रेस ने एक-एक नामों पर काफी एकसरसाइस किया है और ये बाद भी आ रही थी कि जो गुरुरुद्र कुमार है उनको अईवारा से नवागर दिया जा लेकिन काफी उसके बाद उनको टिकेट दी गई है नवागर और नवागर में जो है पहले सही कॉंग्रेसी बैठे है कई जगा आप देखेगा कि जो जो नए नाम आए है या जिनके टिकेट कटी है वो जो है कही ना कही अब विरोध प्रदर्शन करेंगे कि उनको टिकेट मिलने चाहिए और जैसे मैं दो-तीन नाम बता रहा हूँ एक गिरिस देवांगन है राजनान गाउसे जिनको टिकेट दे गई है नवागर से गुरुनुद्र कुमार तो ह हो सकता है कि इनका विरोध हो क्योंकि दोनों बाहरी के नाम पर जो उन पर मुहर लगेगी और निशीत रूप से जब पहले ही जब नवागर को लेकर चर्चा हो रही थी तो अभी कॉंग्रेस के तमाम जो दावेदार है वो भी जो है यहां के वरिश नेताओं से मुलाकात क आया है तो ऐसे में आप देखेगा कि बहुत जल्ड जो है कॉंग्रेस की जो यह टिकेट है कुछ कुछ सीटों को लेकर ठीक है उस पर यह स्थिती देखनें को मिलेगी लेकिन इस पर खास बात यह है कि लगवाग चार चार चाहरे जो है आप बिंदुवार आकलन करें सीट करेंगे मत्यवदेश का दुश्यंत हमारे साथ हमारे स्विक्या लगातार बने हुए दुश्यंत अगर 2018 के चुनाओं की बात करें कॉंग्रेस ने बेतर प्रदर्शन किया था क्या इन सूची में वही सारे प्रत्याशी है जो 2018 में प्रत्याशी घुशित किये गये थे अब बिल्कुल देखिए वही सूची जो है वो अधिकतर नाम वही नाम जो यहां पर है सूची में नज़र आ रहे हैं कमलनाथ केविनिट के 16 मंत्री यहां पर इस पूरी सूची में नज़र आ रहे हैं इसके साथ में जो पूर मंत्री है उनको भी यहां पर टिकेट दिया साथी साथ टिकेट ऐसे लोगों को दिया गया है जो नून चेहरे हैं मतलब अगर डबरा की बात करें तो सुरेश राजेज को टिकेट दिया गया है लाखन यादाओ को वलियर के वितरभार से टिकेट दिया गया है साथी साथ सती सिखरबार जो की बरतमान में ही कॉंग्रिस क विधायक उनको टिकेट दिया गया है प्रभीन पाठक पिछली बार चुनाओ जीत कर आये थे कॉंग्रेस की ओर से तो उनको भी हाँ पर टिकेट दिया गया है अगर बात की जाए सागर जिले की तो हर श्यादव को एक बार फिर से टिकेट दिया गया है सुरेन चोदरी 2018 में उनको एक बार फिर से टिकेट दिया है पन्ना के पवई से मुकिस नायक को कॉंग्रेस ने उम्मीद बार बनाया है मुकिस नायक 2018 में चुनाओ हार गए थे आजे सिंग राहुल पूर्व नेता पतिपक्ष हैं लेकिन वो भी 2018 में चुनाओ हारे थे और उनको भी यहाँ पर विक्रम मस्ताल को यहाँ पर टीवी एक्टर है उनको यहाँ पर उम्मीद बार कॉंग्रेस ने बनाया है हनुमान का किरदार वो जो रामायन दो में निभाच चुके हैं साथी साथ अफदेश नायक एक बड़ा नाम है दतिया से डॉक्टर नरुत्तम मिसरा मत्यप्रदेश जिसके ग्रह मंत्री है उनके खलाप में यहाँ पर अपदेश नायक को कॉंग्रेस नाम है अगर उन पर चर्चा की जाए तो बहुत सारे कुछ ऐसे नाम जरूर निकल कर सामने आएंगे जो बहुत कम समय में ही कॉंग्रेस का टिकेट पा गए है क्योंकि पहले वो कॉंग्र को कॉंग्रिस में नहीं थे और कॉंग्रिस की ब़ Margaret की बढ़क रिफिकशिट में नहीं थे और को कॉंग्रिस में सामिल हुए तो इसके बाद एक बार फिर जियाद देखेven बिल्किल जार थीटें जहां पर नाम बदलने की बाद चल रही थी वहां ये नाम बदनेवी ग demain है और गैरा बारा मैं से गैरा सीटों पर तो नाम सामने आ छुके हैं प्लपूर एक पात्र सीट है ये बस्तर की 12 सीटों में से एक अनरक्षित है तो यहां पर पहले यह चल रहा था कि यहां जो चेहरा है वो बदला जा सकता है या जो बाकी के दावेदार हैं वो अलगला खेमों से काफी मजबूत है इसलिए सीट पर शायद अभी नामाना बाकी है लेकिन अगर आप देखें तो परिवर्तन कॉंग्रेस ने भी किया है रणीती के तैया 2018 में वहतर प्रदर्शन के बावजूद भी सावधानी कॉंग्रेस की तरफ दे बढ़ती गई है इसमें विशेश तौर पर शिशुपाल सोरी जो की एक बड़ा आदिवासी चेहरा तो यह चेहरा बदला गया यहां शंकर दुर्वा जो पहले जीच चुगे थे उनको मौका मिला इसी तरह से अंतागड में भी जो पर्फॉर्मेंस को लेकर के बात चल रही थी वहां अनुतनाक की वहां पर भी एक नए चेहरे को मौका मिला है चित्रकोर्ट में भी जो दावेदारी प्रस्तुत की तो खास बात यह कि जो ग्राम अध्यक्ष थे बल्वनाम मौरे चो कि खुद भी एक दावेदार हैं उनको घर गुलाकर उन्होंने इस्थानीय संग्ठन के जरी आपने दावेदारी प्रस्तुत तरहे से अपने दावेदारी की और प्रदेश पर पार्टी ने मौका दिया है दंते वाड़ा कॉंग्रेस के लिए परिशानी का सबब रहा है हमेशा ही रहा है क्योंकि परिवार में बहुत से दावेदार खुद अंदर है इसलिए लगतार जो बागी रहे उनको मौका दिया गया है चाविंद्र कर्मा को जिने बार-बार स परिशा करते हुए इस पूरी सुची में से एक मात्र महीला प्रत्याशी को मौका दिया गया है सावत्री मंडावी जो कि लगातार सक्री भी रही और एक तरह से माना जा रहा है कि भानुप्रतापुर में आने वाले समय में कॉंग्रेस के लिए वो एक बड़ा चेहरा उतर वोटिंग होनी है को बात करें तो कई ऐसे नाम है जहां पर संशे को इस्तिती है यही कारण है कि बाकी नामों की घोशना नहीं की गई है कॉंग्रेस ये पूरी स्तिती स्पस्ट करना चाहती है चुकि भाजपा की बात करें तो 14 में से 13 नामों की घोशना भाजपा ने कर दी है और सभी जो प्रत्यासी हैं वो अपनी चुनावी तैयारी में जुट चुके हैं, ऐसे में काफी समय से ये प्रतीक्षा थी थी, कब कॉंग्रेस अपने नामों की घोशना करेगी, कब प्रत्यासीों का चैन होगा और उसके बाद जो कॉंग्रेस के प्रत्यासी हैं वो इस नाम जो थे जिन को जिन विदायकों को डेंजर जोन में रखा गया था यानि उनके इस्तिति ऊस लायक नहीं है कि वो चुनावी मैदान पर जाएं और जीत दर्द करते कें ऐसे में लगतार कवायत जारी है लेकिन इस बीच जो सूची आई है उसमें दो नाम तैकर लिये हैं टीय सिंग्देव और अमर जीद भगत जो दोनों बड़े नेता हैं दोनों मंत्री हैं वो अब चुनावी मैदान में होंगे और अब एक तरह से कवायत सुरू हो जाएगे कि बाकी सीटों पर आखिर कॉंग्रेस कब अपने प्रत्यास्यों की गोश्णा कर पाती है बिल्कुल चुकी बस्तर की बात हो रही थी इसलिए उसके बाद तुरंस तुर्गुजा की बात हुए इसलिए अब शेक तुटी वर्ष ये बात मैंने कैई दी कि 17 पहले चरण में चुनाओंगे 17 को होंगे दूसरे चरण में आपर चुनाओ लेकिन दो बड़े चेरे हैं नाम तैवा इसलिए अब चुकी यहाँ पर नाम तैव चुके इसलिए चर्चा में आई अब रुक करेंगे एक बार फिर से मद्विदेश का जाती समीकरण के हम बात करें ते दुश्यन्त यहाँ पर किन-किन जाती समीकरण का ख्याल यहाँ पर रखा गया है इस सूची में अगर बात की जाए जाबुआ की सीट की तो वहाँ पर पूर्व केंदरी मंत्री के अंतिलाल भुरिया की जगे उनके बेटे डॉक्टर विकरांद भुरिया जो की यूद कॉंग्रेस के अध्यक्ष भी है उनको यहाँ पर टिकेट दिया गया है अगर सिवनी से बात करें तो सिवनी से भी अलग-अलग जो सिंधी समाज से आने वाले आनंद पंजवानी को यहाँ पर टिकेट दिया गया है इसके साथ ही तमाम सारे जो जातिया हैं चाहे हम सेडिल कास की बात करें हैं सेडिल ट्राइप्स की बात करें तो हर एक उम्मीदवार को यहाँ पर उसके जाती के आधार पर समीकरण को देखते हुए यहाँ पर टिकेट दिया गया है और बहुत सारे ऐसे नाम हैं जिन पर सेडियूल कास्ट की सीटों पर इस तोर इस पर विसेज ध्यान यह दिया गया है कि अगर जहां पर महिलाओं की आवश्यक्ता सेडियूल कास्ट की है वहां पर महिलाओं को यहां पर टेकेट कॉंगर्स ने दिया है लेकिन बहुत सारे ऐसे नाम हैं जिनको देखा जाए तो व प्रदेश के जो वन मंत्री है विजय शाह उनके भतीजे हैं उनके बड़े भाई के बेटे हैं तो ऐसे में ये जरूर कहा जाए कि बहुत सारे ऐसे नाम भी अगर पूरी सूची में देखा जाए 144 की सूची में तो बहुत सारे ऐसे नाम है जो कहीं ने कहीं परिवार के जो ल सूची में विसीज ध्यान रखा गया ताकि किसी भी बर्ग से कहीं न कहीं कॉंग्रिस को जो है वो डेमेज की स्थिती ना बने और कॉंग्रिस जो है वो सफलता पूर्बा के स्चुनाव को लड़ सके और कॉंग्रिस का पूरा प्रयास इस सूची के माददम से ये रहा है कि जो 144 नाम जो जारी किये गए उन 144 नामों में सभी जाती वर्ग और सभी जो अलग-अलग वर्ग है चाहिए युवाओ की बात करें महिलाओं की या फिर senior leader की तो तमाम सारे वर्गों का भी दियान यहाँ पर रखा है कॉंग्रेस ने और 144 का जारी की है दूसरी सूची दो से तीन दिन में जरूर जारी हो सकती है क्योंकि कॉंग्रेस ये फिलाल साफ कर चुकी थी कि एक सूची देने के बाद एक दिन या दो दिन का गैप लेने के बाद फिर से एक सूची जारी करेंगे और दोनों ही सूची के मात्यम से 230 उमीदबार जारी करेंगे लेकिन जब ये सूची जारी हुई तो उसमें ये देखा गया है कि कमलनाथ का नाम भी इस सूची में शामिल किया गया है छिदवारा से कमलनाथ जो हैं वो चुनाओ लड़ेंगे और उसके साथ में अगर पूर मंत्रियों की बात करें तो 16 पूर मंत्रियों को यहां पर टिकेट दिया गया है साथी साथ महिलाओं की बात करें तो S.T.S.T. भर्क से आने वाले चाहे पूर्ब मंत्री हों, चाहे सिटिंग M.L. हों, उन तमाम सारे लोगों को यहाँ पर कॉंग्रेस न उम्मीद बार बनाया है, ताकि कहीं न कहीं चुनाओं से एन पहले कॉंग्रेस को डेमेज कंट्रोल जैसी स्थिती पर ध्यान न देना पड़े, और डेमेज कंट्रोल में अगर कॉंग्रेस लगती है, तो कहीं न कहीं डेमेज कंट्रोल की स्थिती को कंट्रोल करने में ही समय खराब हो जाएगा, और प्रचार जो है वो पार्टी के पक्ष में नहीं हो पाएगा, तो इस बात को भी कॉंग्रेस ने ध्यान रख की तो दिन शेत्रों में बड़े नामों को बीजेपी ने उतारा था वहां पे कॉंग्रेस की सूची में किन प्रित्याशों को जगा मिली है नरेश आप सुन पारे हैं आप में महेश गागरा देख लिए या जी केदार कशप हैं महेश गागरा हैं लता हुसेंडी हैं इन सभी के मुकाबले वो 2018 में जो लोग चुनावी मैदान में थे वे ही लोग चुनावी मुकाबले में होंगे और क्योंकि अगर आप देखें तो अगर वीजापूर की बात छोड़ तो इन दोनों ही जगह पर काफी जीत का अंतर कम रहा है तो ये मुकाबला इस बार भी रोचक होने जा रहा है और जिस तरह से भारती जनता पार्टी ने अपनी सूची में ये तैकिया कि कुछ पुराने चेहरों को भी फिर से बराबरी से मौका दिया जाएगा उसके लिहा पर पहली बार जरूर जीतने लेकिन बागी दो जगह पर जो कॉंग्रिस के प्रत्याशी है वो दो दो टर्म अपना लगबग चुनाव के साथ पूरा कर चुके हैं और इस बार वे तीसरे टर्म के लिए इलक्ट होने के लिए चुनावी मैदान में हैं तो इस तरह के जो सर ये भी थी कि भाजपा के पास आदिवासी चेहरों के तौर पर या आदिवासीों के लिए नई पॉलिटिक्स के एंगल पर कोई खास स्पेस नहीं था जिसकी वज़े से मजबूरन उन्हें उन चेहरों को जगह देनी पड़ी और इस मामले में अगर देखें तो 2018 के जो नत प्रतिनी चेहरे बने और संग्टन में इस थानी इस तर पर जिनकी समस्या थी आपसे गुडबाजी जिनकी वज़े से बढ़नी की आशंका थी उन मुद्दों को ध्यान में रखते हुए कॉंग्रेस ने अपने चेहरे तै किये हैं कुछ कदावर चेहरों को भी मौका मिला है जिसमें अगर आप देखें तो मोहन मरकाम कम मार्जन से जीते हैं लेकिन क्योंकि वो प्रदेश अद्यक्ष रह चुके हैं इसलिए वहां बदलाओगी बहुत गुंजाइश नहीं दूसरे दावेदार वहां वैसे है नहीं चितर कोट में प्रदेश अद्यक्ष वर्तमान दीपक बहच के लिए यह इस दिती थी कि वहां पर चेहरे थे पिछली बार राजमन में जाब महां से जीते थे और इसके अलावा बलराम और ये तीनों लगब एकी उमर के हैं और एक साथ इनकी राजनीती रही है इसलिए य दूसरे के प्रदेश पर भी होने के साथ साथ राजनेतिक सहियों की भी रहें तो यहां पर जरूर आप ये चीज़ देख सकते हैं कि यहां इन सब चीजों को छोड़कर दीपक बैच को प्रात्मिक्ता दे गई गोश्णा की बात कॉंग्रेस ने कही थी सीतापूर से अमरजीत भगत को उमीदवार कॉंग्रेस ने बनाया है बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं चुछटी से अमरजीत भगत उमीदवार हैं जो यह सूची देख रहे हैं आप यह सूची जारी हुई है दूर्ग ग्रा में जहां पर वोटिंग होनी है वहां कि हम जानकारी आप तक पहुंचा रहें चुतिस गड़ के कॉंग्रेस की पहली सूची में दीपक बैज सांसत और प्रदेश कॉंग्रेस के अध्धक्ष है दीपक बैज चुत्रकोर्ट से उमीद्वार कॉंग्रेस ने बनाया है और उसक चुछ वरतमान विधायकों की ट्रिकेट कार्ट दिये जैसकी ये दावा किया जा रहा था कॉंग्रेस के और से बार बर का जा रहा था चार महिला प्रत्याश्यों को भी कॉंग्रेस ने मौका दिया है इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं कॉंग्रेस की सूची जारी हो गए मत्मिदेश और चार महिला प्रत्याश्यों को कॉंग्रेस ने मौका दिया है इस वक्त की के कॉंग्रेस ने 20 वो नाम है जो के 20 सीटों पर जहां पहले चुनाओ होने इसके लावा 10 और नाम है इसे घुशित कर दिया है कॉंग्रेस ने आपको बता दें दो आपको बता दे मद्विदेश और 36 गड़ में कॉंग्रेस प्रत्याशियों के सूची जारी होने के बाद ही अब सियासत तेजी से बढ़ी है क्योंकि आप चुनाओ नस्दीक हैं पहला नाम दीपक बैज दूसरा नाम विक्रम मंडावी बीजापूर से ने मौका दिया है कॉंग्रेस ने भुपेश बगेल पाटन से और टीए सीदेव अंबिकापूर से अपनी परंपरगत सीट से तमाम बढ़े नेता चुनाओ लड़ेंगे अमरजीत भगत सीतापूर से प्रत्याशी होंगे कॉंग्रेस के पूर मंतरी और बहुत बड़ा चेहरा सरगुजा का दाम दर्शाओ दूरुक ग्रामिर से वरतमान में ग्री मंतरी और एक बार फिर से अपनी सीट से ही चुनाओ लड़ेंगे तो कॉंग्रेस प्रत्याशियों की पहली लिस्ट जारी होने के साथी हम आपको नाम भी बता रहें इंदर्शा, मंडावी, मानपूर, मोहला से कॉंग्रेस के प्रत्याशियों होंगे मौहमद अकबर कवर्धा से जो कि अपनी पहली जिस सीट पर जी चुके हैं और डोंगर गाउं से दरेशर साहू चुनाओ की मेदान पर होंगे तो इस तरीके से कॉंग्रेस की सूजी हम आपको बता रहें बहुन मरकाम कॉंडा गाउं से जहां से वो पिछली बार भी जीते थे लताव सेंडिक उन्होंने दो बार इस सीट से हराया कवासी लखमा कॉंडा से उनकी परंपरा का सीट से ही चुनाओ लड़ेंगे संतराम निताम केशकाल से चुनाओ मैदान में होंगे कॉंग्रेस के प्रत्याशी होंगे इस दिर रचंदन का शेप नराणपूर से चुनाओ मैदान पर होंगे अब को बताते 20 पहले चरण के 20 सीटों पर घुशित करने के साथ दस और दूसरे सीटों पर भी कॉंग्रेस से अपने प्रत्याशी गुशित किए नासिर गौरी हमारे सवगे इस खबर पर हमारे साथ लाइब जुड़े नासिर गौलियर की लिहाज से बात करे गौलियर संभाग की लिहाज से बात करे जो ये सूची जा रही हूँ ये कॉंग्रेस की कितनी संतुलीत नज़रा ले, कितनी क्या यहां पर डेमेज कंट्रोल की भी संभावनार अगर होता है तो कैसे मैनेज करेगी पार्टी देखिए ग्वालिय चंबर संभाग की 34 वदासभा सीटों मैं से 26 सीटों पर कॉंग्रेस के प्रत्याशियों का एलान कर दिया गया है जो सिटिंग विदायक हैं उनके नाम किसी के भी नहीं काटे गया है इसके साथ ही कुछ सीटे ऐसी हैं यानि की आठ सीटे ऐसी है जहां पर होल्ड किया गया है और ऐसी संभवना व्यक्त की जा रही थी कि इन सीटों पर कहीं पैश फसा हुआ या फिर बीजेपी से भी कुछ लोग हैं लेकिन एक फिर वदान सभा है वहां पर कर दिया गया है तो प्रिदुमान सिंग तॉमर परतयाशी थेreten बीजेपी के परतयाशी है लेकिन किंगरेस के परतयाशी की तौर पर वहां पर hold कि आ चल लेकर कुछ सीडों को कर वहां पर hold किया गया इसके साथी नेता प्रतिपकष है डाक्टर गोविनस हons से उनके भान्जे को कि दिए गया यानि कि परिवार्वात काभी बढ़ावा यहां देखने विल रहा उनको ज्छेवर के विदाएक है अन मैदान मुता रहा है तो कुल मिलाकर देखा जाए तो जो कॉंग्रेस की सूची जो होल्ड की गई थी काफी लंबे समय से लोगों को इंतजार था कि आने वाली है आने वाली है और जैसे आज नवरात्री का पहला दिन हो और अग सुभा यानि कि सुभा की पहली सुभा के साथ थी एक जो कॉंग्रेस के प्रत्याशी थे जो उम्मीद लगा हुए थे उनको एक बड़ी खुशकबरी दी है लेकि सबसे बात यही है कि उप्चुनाओं के दौरान जो जीत कर आए थे कॉंग्रेस के प्रत्याशी भले ही उनके खिलाब महौल खराब रहा कहा जा रहा था क कि उनकी इस्तिती अच्छी नहीं है पार्टी उनका टिकेट काट सकती है जैसी डवरा बिदानसभा की बात करें सुरेश राजे सुरेश राजे को लेकर विरोध भी देखने को बिला था तीन दिन दो दिन पहले हम देखें तो एक वीडियो वाइरल होता जिसमें दिग्व दोराओ के दोरान पार्टी को जीत दिलाने की कोशिश किये लेकिन हाला कि गौहत जो विदानसभा है उस पर थोड़ा सा संचे है उस पर होल्ड किया गया है चलिए नासिर आपके पास लौटेंगे लगतार अपडेट हम आपने दर्शिकों तक पहुचा रहे हैं सौरब हमारे संबादाता एक बास पर हमारे संचे जोटी के हैं सौरब 37 करके अगर बात करें तो 14 ऐसी सीटों पर कॉंग्रेस ने प्रत्याशिक गुशित के कौन-कौन से वो नाम है जिन पर नाम तै किये गए है बिलकुल देखिए सबसे पहले तो यही बता दें कि आईबी सु ट्वींटी फोर ने जिन जिन नामों पर मुहा लगाई थी उन्हीं कोई टिकेट मिली है और दूसरी बात की जिन विधायकों की टिकेट कटी थी टिकेट कटनी है यह हमने बताया था उन विधायकों की टिकेट कट गई है आठ जगों पर जो है आठ नए प्रत्यासी उतारे गए है अर्थात नए विधायकों छोड़ मौका दिया गया है इसी तरीके से आप उनको भी प्रदेश सद्यक्ष है उनको उतारा गया है आप पाँच राज्यों में देखेगा तेलंगाना, राजस्थान, मद्द प्रदेश, 36 गड़ जाचुना होने वापर प्रदेश सद्यक्षों को टिकेट दी गई है इसी तरीके से आप देखेए कि जो पूरे मंत्री है मुख्यमंत्री भुपेज बगेल समेत कुल 13 जो मंत्री है उन्हें पूरी टिकेट दे गई है विदान सभाध्यक्ष और उपाध्यक्ष उन्हें टिकेट दी गई है और सबसे महत्रपूर जो है दो तीन नाम है जिस पर आने वाले समय में आप देखेगा कि जरूर तान ना हो इसे लेकर और निश्यत रूप से एक बात ये देखा जा रहा है कि कॉंग्रेस ने काफी exercise किया है इन नामों को लेकर काफी समय से ये देखा गया है कि कॉंग्रेस ने लगबख 6-7 दौर की बैटक की है उसके बाद फिर screening committee की बैटक हुई है और उसके बाद जो ह Central Election Committee की बैटक होई और फिर इन नामों को final किया गया है और निश्यत रूप से कॉंग्रेस को लगता है जैसे बार बार कह रहे थे हैं कि जब तक कॉंग्रेस की विदायकों की टिकेट नहीं काटेगी तब तक जो है कॉंग्रेस की जीत नहीं होगी ये बार बार कहा जा रहा था निश्यत रूप से सीव ड़ारिया जो है उनको भी टिकेट दी गई है आरंग से और जैसे ये कहा जा रहा था कि आरंग के अलावा और कहीं से लड़ सकते हैं लेकिन सिव डारिया को ही टिकेट दी गई है और इसी तरीके से मंतरी मुहमाद अकबर कमरदा केवल एक ही मंतरी को अलग विधान सभा दिया गया है अहिवारा की जगा नवागर दिया गया है और वहाँ पर पहले से जो दैाल दास बगेल ह उनको टिकिट दी भाजपा ने दी है जो काफी समय से वहाँ पर एक टीम है हाला कि 2018 में उनकी हार हुई थी गुर्दयाल बंजारे जिनकी टिकिट काटी गई है ममता चंदराकर जिनकी टिकिट काटी गई है इसी तरीके से और सिसुपाल सोरी उनकी टिकेट काटी गई है राजमन बेंजाम उनकी टिकेट काटी गई है अन्तागर से अनुप डाब उनकी टिकेट काटी गई है दंतेवाडा से जो देवती करमा है उनके बेटे को जो है छबिन करमा को टिकेट दी गई है तो आप देखे कि ऐसे नाम है जिन नामों को लेकर काफी समय से एकसरसाइज चल रही थी और लग रहा था कि कॉंग्रेस जो है इन विदायकों की टिकेट काटेंगी लेकिन सबसे प्रत्यासित जो है दो तीन नाम जिरूर आ रहे हैं जैसे गिरिस देवांगन को लेकर ही जो है राजनान श्रिव डैरिया के नाम को लेकर भीता कि टांग से उतरेंगि और हम जो है सभी नियताओं से बाहचित करने की कोशिश करेंगे और इससे पहले की एक बार फिर से बतादों की कॉंग्रेस जो है दूसरी सूची भी जो है आज या कल में जारी कर सकती है यह अभी की एक बार आपको नई ब्रेकिंग बता रहा हूं कि कॉंग्रेस जो है केवल अभी 30 नामों की सूची जारी की है कुछ नाम और जारी जो है कॉंग्रेस कर सकती है और इसके अलावा जो है ये भी देखा जा रहा था कि कॉंग्रेस जो है और जो नए फ्रेस चेहरे हैं उनको देने जा रही है और जैसे हमने बताया कि इता कि 40 जो चेहरे हैं वो नए उतार रही है कॉंग्रेस जो है और अब देखना होगा कि किस तरीके से कॉंग्रिस ये पूरी स्टेटजी बनाई है उसके इसाब से कॉंग्रिस को लगता है कि उनकी जीत होगी और जो 75 प्लस का नारा दिया है वो पार कर पाएंगे या जो है जो बीजेपी ने टिकेट दी है उसके इसमें फस्ते हुए नजर आएंगे ये देखना होगा पाल से बड़ी खबर जहांपर कॉंग्रेस की पहली सूची जारी हो गई है इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं लगतार ये जानकारी मिल रही थी और कॉंग्रेस की और से बार-बार ये कहा जा रहा था कि पीतर पक्ष खतम होते ही और सांती नामों की घोष्णा कर दी जाएगी अब मदविदेश में 144 नामों की सूची जारी की गई है बड़ी कबर आपको बता रहे हैं कॉंग्रेस की पहली सूची मदविदेश और 36 गड़ की पहली सूची जारी हो गई है इस सुफ की बड़ी कबर आपको बता रहे हैं तो कॉंग्रेस की पहली सूची मदविदेश और 36 गड़ की सभी कुंतजार था विदान सब चिनौक को लेकर प्रत्याश्यों की गोष्णा की तक कॉंग्रेस नहीं की थी पहली सूची जारी हो गई है बड़ी कबर आपको बता रहे हैं इस सुफ की बड़ी कबर मदविदेश और 36 गड़ में कॉंग्रेस प्रत्याश्यों की पहली सूची जारी कर दी गई है तो नौरात्री के पहले दिन की बात यहाँ पर कॉंग्रेस ने कही थी सभी बड़े नेता ये बात कह रहे थे बार बार कि नौरात्री के पहले दिन प्रत्याश्यों की सूची जारी हो गई है कॉंग्रेस की पहली सूची जारी हो गई है मदवदेश और चत्तिस गड़ में प्रत्याशियों की घोश्णा कॉंग्रेस ने कर दिया है बड़ी खबर आपको बता रहे हैं इस सवक्त की बड़ी खबर मदवदेश में 144 नामों की सूची जारी हुई है विजयपूर से बाबु जंडेल को टिकेट दिया गया है इस सवक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं शोपूर से बाबु जंडेल को टिकेट दिया गया है दुशियन्थ पराशर हमारे से की फोल लाइन पर जो चुके हैं दुशियन्थ 144 नामों की गोश्टा मतिप्रदेश में हुई है क्या नाम सामने आए अब तक अब दुशियन्थ नामों की बात करें तो बहुत सारी से बड़ी नाम दी है अब दुशियन्थ नामों की बात करें तो राम दीबास रावत इतने शामिर की गहें दॉक्तर गुवीटी की यहां पर कल्पम कर जिया जाया है गौलिये से सपीज तिकरवार को यहां पर तिकिल जिया अगर दगरा से बात करें कि तुरिस राजी का लगातार गुरी दोरा था लेकिन कॉंग्रेस ने तुरिस राजी पूरी नामों की बात अगर करें तो उमका तुमका की मर्कान के पीपी और यह तरीचे से चैजआ एक कंगर फेहां तो सब्सक्राका की बात करते हैं अगर जेवार ओं कॉछलन से नाम है गुछ तराक्वांव स्कैंन संडिय यहां झाल है मिरेस्New서 का जान दे खान से चेटिक्या नाम निया है उस म्हैंर है लाजबुस नावों पर लगातार चर्चा बिलों की जा रहे हैं तुर्ट कर तो चानीज नावों पर लगातार चर्चा श्रीम लिगिनार की जारी है तर इस तरह पर बनावी अधा तो उसके चारीश नाम जो है वो पुरियर पर लिये गैए और उसके बाद करी गई तुब पन्दा तारिक को इस पिजारी पर जाएगी तो तहीन झाहीं को अन्धिन को प्रिक आपिजारी करने तो तो जब नौ दिन तरह को आपिर बाद नहीं पूर्व मंत्री याद्विन सिंग गोजेला के अपर्टी कंगर्स से उमीद्वार कंगर्स में बनाया है पूर्व मंत्री फिए लुक्ति उस्तुनाओं में तिस पाल यादों के इनको यहां पर कंगर्स में दिया है तो नहीं स्वाद्विन सिंग गाद्विन से उस्तुनाओं नहीं जा सकता है सब्सक्राइब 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 तो टीस सिदेव का पूर से टिकट दिया गया है वहीं अब दुनों जगह की टिकटें किसको किसको मिली है आपको बतारें लगतार हम अपडेट बतारें आपको को कि विदान समय चुनाव से बड़ी खबर आपको बतारें कॉंग्रस से पसे सुची जारी कि है सौरब परियार हमारे स्वेक्ट पर जुड़े सौरब तीस नाम जिस पर तैह हो चुका है कौन को चुनाव लड़ने वाले कौन कों से वो बड़े नाम है बिल्कुल देखे राउल कुछ देर पहले ही हमने बताया से किस तरीके से कॉंग्रस प्रत्यासों के लिस्जारी हो सकती है और आज जो 20 सीट प्रफंट जड़न के मर्दान होने है उसको लेकर जो है वो 20 प्रत्यासी के नाम तो हुए है उसके लवाद 10 जो अत्रिक्त है जो मंत्रियों के नाम है मुख्यमंत्री के नाम है उनके नाम है सब्सक्राइब कर दिया गया है क्योंकि लगातार इंतजार हो रहा था इन प्रत्याशियों के गोष्णा का और अब 144 नामों की गोष्णा कॉंग्रस इसने कर दी है मध्यवदेश में वहीं 30 नाम 34 गड़ में गोष्णित तस्वीर जो आप देखने वो उसी सूची किया है उसमें 144 नाम आप देख सकते हैं ने 144 नामों को फाइनल कर दिया है मध्यवदेश ने यानि सभी को इंतजार था और आज नौरात्री को पहला दिने बार दो सजियों कि स्वक्ट हमारे साथ लाइफ जुडे है मध्यवदेश से दुशियन्त और राइपुर से सौड़ा भी सुप्ट हमारे साथ लाइफ जुडे है सीरे रुख करेंगे दुशियन्त का दुश्यन्त 144 नामों के अगर बात करें तो कौन-कौन से ऐसे नाम है जिस इस पर लग सकता है कि डेमेज हो और इस डेमेज को कंट्रोल करने के लिए कॉंग्रेस को मशक्कत भी करनी पड़े बड़े नाम कौन कौन से इस सुची में दुश्यन बड़े नामों की बात करें तो बहुत सारे पूर मंत्रियों के नाम है जो कमला सरकार में मंत्री रहे हैं जिस तरीके से जबलपूर की बात करें तो जबलपूर में लखन घंगोरिया तरुन बनोट को यहाँ पर उमीदबार कॉंग्रेस ने बनाया है सेटिंग एमेले बिने जखसेना को भी यहाँ पर टिकेट दिया है सोनकच से बात की जाए तो सजजन सिंग बर्मा को एक बार फेस से टिकेट दिया गया है लेकिन एक चोकाने वाला नाम ये है कि सिवराज सिंग चोहान जो की मंद्रप्रदेश के मुख्य मंत्री है उनकी सिट से यहाँ पर कोई बड़ा चेहरा उतारने की बात यहाँ पर कांगरेस करती औवी नजर आ रहे थी लेकिन इस बार बिक्रम मस्ताल को वहाँ से टिकेट जो है वो कांगरेस ने दिया है तुस्री रामायन है उसमें हनुमान का किरदार ने बाच चुके है और लगातार जैसे ही उन्होंने कॉंग्रेस का दामन थामा था उसके बाद लगातार वो नर्वदा को बचाने के लिए यात्राएं भी निकाल रहे थे और तमाम सारे जंजागरन कारिकरम भी चला रहे थे कॉंग्रेस के माद्यम से तो ऐसे में कही ने कहीं कॉंग्रेस ने एक ऐसा चेहरा उतारा है जो युवा है और नया चेहरा है जो जिसका राजनेतिक प्रस्ट भूमी में अभी कोई भी बेक्राउंड नहीं है तो ऐसे में नया चेहरा होने के चलते कहीं ने कहीं यहाँ पर कड़ी मशक्कत इस सीट पर क कॉंग्रेस को करनी पड़ सकती है को कि मुख्यमंद्री का छेतर है और मुख्यमंद्री के छेतर में कहीं ने कहीं जिस तरीके से एक नए चेहरे को उतारना कॉंग्रेस का कहीं ने के एक और आपसे भी जानना चाहते है विस्तार से सूची के बारे में कौन-कौन से नाम इसमें शामील है? कौन-कौन से बड़े चैरों को इसमें मौका मिला है? साती कितनी बैंसिंग है? यह सूची यह भी समझना चाहते हैं आपसे? बिल्कुल देखिए सबसे पहले तो जो 30 नाम गोसित किये गया है उसमे 6 कॉंग्रेस विधायकों की टिकेट कड़ गई है सबसे बड़ी खबर यही है और जो IBC 24 ने बड़ी प्रमुक्ता से दिखाया था कॉंग्रेस की जो पहली लिष्ट जारी होने वाले उसमे 6 कॉंग्रेस विधायकों की टिकेट कड़ गई है और 4 महिला प्रत्यासी को मौका दिया गया है कॉंग्रेस चार विधान सबसे नाम आप देखिए कि गिरीज देवांगन को राजनान गाउ से उतारा गया है यह नाम क पहले से आ रहा था लेकिन कहीं न कहीं हो सकता है कि यह चुकी है खरोरा से इसलिए कहा जा रहा था कि गिरीज देवांगन को नहीं लड़ाय जाएगा लेकिन आप देखिए कि राजनान गाउ से गिरीज देवांगन को जगाद दी गई है आपको याद होगा कि गिरीज दे पुरुए जीला कॉंग्रेस कवर्दा के अध्यक्ष रह चुके हैं इसी तरीके से जो डूंगरगर से हमने बताया था कि जो भुनेश्वर बगेल हैं उनकी टिकेट काड़ दी गई है और वहाँ पर महिला प्रत्यासी उतारा गया है हरसीता स्वामी बगेल को उतारा गया है ये पूरी तरीके से फ्रेस केंडिडेट हैं इसी तरीके से जो हमने और बताया था कि खुझी में जो है जो चन्नी साहू था उनका नाम काड़ दिया गया है और उनके जगा भोला रामसाओ जो पूर विदायक भी रह चुके हैं और सांसत का चुना भी जो है 2019 में लड़े थे उनको एक बार फिर से कॉंग्रेस पार्टी ने टिकिट दिया है उनका भरोसा जताया है इसी तरीके से एक और नाम जो है अन्तागर से जो रूप सिंग पोटाई है उनको जो है जगा दी गई है अन्तागर के जो विदायक है उनको उनकी टिकिट काड़ दी गई है इसी तरीके से जो एक और नाम हम जो पहले से बता रहे थे कांकेर से सिसुपाल सोरी की टिकेट जो है कार दी गई है और संकर धुरुआ को जो है ये नाम सामिल किये गया है उनको जगा दी गई है तो ये अंत्यगर से अनुपनाक थे जिनको जो है रूप सिंग पोटाई की जगा दी गई है रूप सिंग पोटाई को उतारा गया है अन जो वर्मा है उनको उतारा गया है जो विक्रम जो सिंग है उनके पोजिशन में रहेंगे और आपको याद होगा कि पिछले दिनों जब देवरत सिंग का निरन हुआ था उसके बाद उपचुना में वो जीती थी और उनके कयास पूरी लगाय जा रहे थे कि यह सोधा वर्मा क भानुपरतापूर में जीती थी जो इनके पती है मनोज मंडावी उनके निधन के बाद यह उत्री थी तो यह काफी बैलेंसिंग सीट है और जो आई बीसी 24 ने बड़ी प्रमुक्ता से दिखाया था कि 6 कॉंग्रेस विधागों की टिकेट कटेगी पहले चरण में और वो क क्या ऐसे ही डिक्लियर किये गया है प्रित्याशी जैसे दुश्यंत माना जा रहा था जैसे सौरब बता रहे कि कुछ विधायकों के सीटिंग एमेले के टिकेट काटे गया है चुछ तीस गड़ में क्या मत विदेश में भी कुछ वैसी हाला थे क्या यहाँ पर भी मैला अर बहुत कम सीटों पर यह देखने में आया है पूरी सूची में के एक अद टिकेट कहीं काटा गया हो तो लेकिन जिस तरीके से अगर महिलाओं की बात करें तो इस 144 की सूची में 16 महिलाओं को यहाँ पर फिलाल कॉंग्रिस ने टिकेट दिया है और 16 महिलाओं को टिकेट दे ओंग्रिस जो बात कहती हुई नज़र आई थी किमयों को सम्मान देने का काम भी कॉंग्रिस करती है और लगातार गॉंग्रिस इस बातको बार Sozial बार बोलती हुई पिछले दिनों में राजनेतिक गलियारों में नज़र आई है तो उसको यहां पर चblesतार्थ हुई कोंग्रिस ने बनाया है जो लगबग डेर साल से दो साल से पहले से लगातार काम कर रहे थे और कॉंग्रिस उनको हिंट भी कर चुकी थी कि उनको ही कॉंग्रिस जो है अपना उम्मीदबार बनाएगी तो वो लगातार काम करते हुए नजर आ रहे थे स्थानिय बिधायक मद्द से मारिक मसूद को यहाँ पर एक बार फिर से कॉंग्रिस ने उम्मीदबार बनाया है और बीजेपी के दुरुबनारेंट सिंग से उनको सीधी टक्र जो है वो मिलने वाली है अगर बात की जाए बेरसिया की तो बेरसिया में एक बार फिर से 2018 की बाती ही जैसरी हरीकरंट को यहाँ पर कॉंग्रिस ने अपना उम्मीदबार बनाया है तो ऐसे में बहुत सारे ऐसे नाम है जिन पर अगर चर्चा की जाए तो खासा जो राजनेतिक अनुभव जो है वो यहाँ पर भी महसूस होगा साथी साथ कमलनात से लेकर अगर कोंग्रिस ने टिकट दिया है और उसके साथ मैं अगर झो जो सुटिंग MLS की बात करें तो सिटिंग MLA को भी यहाँ पर तमाम सारे जो टिकट है वो यहाँ पर जारी किये हैं तो यह नहीं जरूर नहीं कहा जासकता कि जो डेमेज की बात कोंग्रिस में निकल कर सामने आ र परचम लहराते नजर आए उनको एक बार फिर से कॉंग्रेस ने उम्मीदवार बनाया है और उन पर फिर से भरूसा जताया है कि 2023 के अंत में जब ये चुनाओं होंगे विधान सवा तो उनके जो उम्मीदवार है एक बार फिर से वो जीत कराएंगे और विधान सवा में वो स चर्चा की जाए तो वो 2018 में जरूर चुनाओं होंगे ते लेकिन इस बार चुनाओं जीतने की प्रवाल संभाव ना है तो ऐसे में कॉंग्रेस ने कोई भी कोर कसार 144 की सूची में नहीं छोड़ी है कि किसी प्रकासर कोई भी डेमेज पार्टी को हो सके और यही कारण है कि थोड़ा सा समय जरूर लगा थोड़ा सा मंतन जरूर को अधिक करना पड़ा लेकिन जो कॉंग्रेस ने रणीती बनाई थी कि नवरात्री के पहले दिन ही पहली सूची जारी की जाएगी तो वो आज जारी की गई है बिल्कुल दुशनत एक बर फेस शतिसर का रुप करते हैं हमारे समाधाता सौरव बने सा जुड़े हुए सौरव जातिगर्द समी करनों की बात करेे तो इसलिह आसे सूची को कैसे देख सकते हैं बिल्कुल देखे बिल्कुल सही सवाल है आपका देखे पहले फेस में चार साहूं को जगा दी गई है आप देखे कि ताम रदा साहू है जो बीसी से आते हैं उनको जगा दी गई है इसी तरीके से जो दलेस्वर साहू है और भोला राम साहू है उनको जगा दी गई है आप द प्रत्यासी उतारे गए हैं दो इसी सीट है उस पर नवागर से गुरुरुद्र कुमार जो पहले युवारा में थे अब नवागर चेंज कर दिये हैं और मंत्री सीव डारिया को आरंग से टिकेट दिया गया जो इसी में आते हैं इसी तरीके से कॉंग्रिस ने चार महिला प् टिकेट नहीं दी जाएगी और उन्हें दैकों को टिकेट नहीं दिया गया है और चीत्र कोर से प्रदेश कॉंग्रेस सद्यक्ष दीपक बैज को उतारा गया है क्योंकि पूरे जो पांच राज्यों में जो चुना हो रहा है वहां के प्रदेश कॉंग्रेस सद्यक्षों को भी जो है टिकिट दिया गया है जैसे कमल नाथ को भी मद्द प्रदेश से दिया गया है वैसी दीपाक भैस को भी दिया गया है आप लेकिन सबसे प्रमुक नुजाम जो राजनान गाउसे गिरिश देवांगन जो काफी समय से वहाँ पर शक्री थे और कहीं न कहीं जैसे करु वहाँ पर कोई ऐसा छेत्र नहीं रहा है वो खरोरा से आते हैं लेकिन कहीं न कहीं अब देखना होगा कि इस पर क्या बयान बाजी कॉंग्रेस नेताव के आती है क्योंकि इस सोरा बाब के पास आएंगे इस सवक्त नरेश मिश्र हमारे सेवगी इस सवक्त जिगदलपूर से लाइफ जूट सुकें नरेश क्योंकि पहली च्रड़ में बस्तर में चुनाओ होने है यहाँ पर भी प्रत्याश्यों की घोष्टना आप यहाँ पर कॉंग्रेस ने कर दिये दीपाक बैज विक्रम अंडावी समेथ जो सीटों है इस पर एलान किया है किस सरीके आप यहाँ पर मुकाबला देखने को मिल सकता है नरेश आपको मेरी आवाज मिल रही है लगता है हमारा संपर्ट नरेश से नहीं उपारा है सुरभ आप बताईए इस सुची के बारे में क्योंकि बस्तर चरड़ में चुनाओ होने में अप्रत्याश्यों की घोष्टना हो चुकि एक इ डियए पि और कॉंग्रेस में देखने को मिल सकता और पत्याश्यों के लिया से कितना है में भी और क्योंकि जी मल्रेजों को यत्थावत दिया गया केवल गुरुरुद्र कुमार जो आईवारा से थे उनको नवागर दिया गया है मुख्यमंत्री और डिप्टी सीम्टी सीदे को भी उनके जगा से दी गई है लेकिन आप देखें कि जो सबसे महत्रपूर्ण नाम था कि खुजी से जो महिला विधायक थी उनका नाम कार दिया कि इनके खेमे का बताया जाता था टिये सीदे को खेमे का बताया जाता था जब एक समय आया था तब वो कहीं न कहीं सीदे तोर पर कहती थी कि मैं सीदे खेमे का हूँ और कहीं न कहीं उनको टिकेट नहीं मिल पाई है हाला कि ये कहा जाता है कि अंतिम वक्त तक इस नाम को लेकर सीची में काफी चर्चा होई थी मुख्यमंत्री बुपेज बगेल की ओर से कहा गया कि भोला राम साउ को टिकेट दिया जाए वही दूसरी ओर छन्मी साउ को लेकर भी सीधे को यह दौराय नाम रखा गया था लेकिन फैनली जो है इनका नाम आया इसी तरीके से जो आंकलन के जा रहे थे कि पार्टी कहां पर मजबूत और कहां पर कमजोर इस बार अगर कॉंग्रेस की बात करें तो क्या आंकलन कर सकते हैं इस बार बिल्कुल देखे मैं वही जानकारी दे रहा था कि लगातार जो कॉंग्रेस के कयास लगाया जा रहे थे और वही सूची लगबक फाइनल हुई है और उसी को मैं बता रहा था कि किस तरीके से कॉंग्रेस ने एक-एक नामों पर काफी एकसरसाइस किया है और ये बात भी आ रही थी कि जो गुरुरुद्र कुमार है उनको अईवारा से नवागर दिया जा लेकिन काफी उसके बाद उनको टिकेट दी गई है नवागर और नवागर में पहले से ही कॉंग्रेसी बैठे है कई जगा आप देखेगा कि जो जो नए नाम आए है या जिनकी टिकेट कटी है वो जो है कही ना कही अब विरोध प्रदर्शन करेंगे कि उनको टिकेट मिलनी चाहिए और जैसे मैं दो-तीन नाम बता रहा हूँ एक गिरिस देवांगन है राजनान गाउ से जिनको टिकेट दे गई है नवागर से गुरुरुद्र कुमार तो हो सकता है कि इनका विरोध हो क्योंकि दोनों बाहरी के नाम पर उन पर मुहर लगेगी और निशित रुप से जब प बड़े निताओं के नाम आ रहे थे वहां भी यह नहीं हो पाया तो ऐसे में आप देखेगा कि बहुत जल्ड जो है कुछ कुछ सीटों को लेकर तो पर यह स्थिती देखनें को मिलेगी लेकिन इस पर खास बात यह कि लगबग चार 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 आप बिंदुवार आकलन करें सीटों का लेकिन इस वक्त रूप करेंगे मद्विदेश का दुश्यंत हमारे साथ हमारे सेटार बने हुए दुश्यंत अगर 2018 के चुनाओं की बात करें कॉंग्रेस ने बहतर प्रदर्शन किया था क्या इन सूची में वही सारे प्रत्याशी हैं जो 2018 में प्रत्याशी क्या उनको प्रत्मिकता है सती सिकरतर प्रत्याशी हुए प्रत्याशी है किस नायक 2018 में चुनाओ हार गए थे आजय सिंग राहुल पूर्व नेता पतिपक्ष है लेकिन वो भी 2018 में चुनाओ हारे थे और उनको भी यहाँ पर कॉंग्रिस ने चुरहट से एक बार फिर से उम्मीदबार बनाया है तो चेहरे लगभख वही चेहरे 2018 के ज्यादा तर दो में निभाच चुके हैं साथी साथ अफदेश नायक एक बड़ा नाम है दतिया से डॉक्टर नरुत्तम मिस्रा मत्रदेश के ग्रह मंत्री हैं उनके खलाप में यहाँ पर अफदेश नायक को कॉंग्रिस में उम्मीदबार बनाया जो की अभी कुछ ही समय पहले कॉंग् घ्याट जेले से आती हैं उनको यहाँ पर कॉंग्रिस ने उम्मीदबार बनाया है जिस तरीके से कई सारे ऐसे नाम है अगर उन पर चर्चा की जाए तो बहुत सारे कुछ ऐसे नाम जरूर निकल कर सामने आएंगे जो बहुत कम समय में ही कॉंग्रिस का टिकेट पा गए है क्योंकि पहले वो कॉंग्रिस में नहीं थे और कॉंग्रिस की बेपक्षी पार्टी में थे और जब आप कॉंग्रिस में सामिल हुए तो उसके बाद एक बार फिर से कॉंग्रिस में कर दिए आपर कॉंग्रिस तो यहां देखे बिल्कुल चार जो चार थीटे हैं जहां पर नाम बदलने की बाद चल रहे थी महां यह नाम बदले भी गही है और गयारा बारा में से ज्यारा सीटों पर तो नाम आ सामने आ चुके यह जग्दलपूर एक पात्र सीट है यह बस नाम आना बाकी है लेकिन अगर आप देखें तो परिवर्तन कॉंग्रिस ने भी किया है रड़नीती के तैया 2018 में वहतर प्रदर्शन के बहुद भी साउधानी कॉंग्रिस की तरफ ते बढ़ती गई है इसमें विशेश तौर पर शिशुपाल सोरी जो की एक बड़ा आदिव नाक की वहाँ पर भी एक नए चेहरे को मौका मिला है चेत्रकोर्ट में भी जो दीपक बैज है लगतार जीटते रहे हैं वो चुनाओ इसलिए उनको मौका दिया गया है क्योंकि वो प्रदिश अध्यक्ष भे हो गय थे और जब उन्होंने अपने दावेदारी प्रस्तुत की तो खास बात ये कि जो ग्रामीन अध्यक्ष भल्राम मौरे जो कि खुद भी एक दावेदार है उनको घर गुलाकर उन्होंने इस्थानिय संग्ठन के जरी अपने दावेदारी प्रस्तुत दराई ना कि उन्होंने सीधे खुद दावेदारी की तो उन्होंने एक वाड़ा कॉंग्रेस के लिए परिशानी का सबब रहा है हमेशा ही रहा है क्योंकि परिवार में बहुत से दावेदार खुद अंदर है इसलिए लगतार जो बागी रहे उनको मौका दिया गया है चाविंद्र कर्मा को जिने बार-बार समझाईश दी जा रहे थी और अगली महिला प्रत्याशी को मौका दिया गया है सावत्री मंडावी जो कि लगातार सक्री भी रही और एक तरह से माना जा रहा है कि भानुप्रताप्पुर में आने वाले समय में कॉंग्रेस के लिए वो एक बड़ा चेहरा उत्तर बस्तर से हो सकते है तो पहले चिरण में यापर सरगुजा में भी चुनाव है अभिशेक हमारे सेगी जुड़ चुके है अभिशेक यहाँ पर टियेस सिह देओ की नाम की गोशना के साथ ही और कौन से बड़े चेहरे है जो की चुनाव में यापर वोटिंग होनी है देखे यहां जो चुनाव होना है उसका चरण जो 17 तारीक को है 17 तारीक को वोटिंग होगी लेकिन जिस तरह से सीटों की घोशना की गई है इसमें बात करें तो जो दो नामों को पर चर्चा हो रही थी दुनों जो मंत्री हैं उनके नामों की घोशना हो गई है अमरजीत भगत सीतापुर से चुनाव लड़ते हैं वो अब चुनावी मैदान पे होंगे इसके अलावा टिये सिंग देव अंबिगापुर से जो उनकी नामों की घोशना होई है लेकिन 14 संभाग की बात करें जो संभाग की 14 सीटे हैं उनको बात करें तो कई ऐसे नाम है जह अपनी चुनावी तयारी में जुट चुके हैं ऐसे में काफी समय से ये प्रतिक्षा थी थी कब कॉंग्रेस अपने नामों की घोशना करेगी कब प्रत्याशियों का चैन होगा और उसके बाद जो कॉंग्रेस के प्रत्यासी हैं वो चुनावी मैदान में होंगी तो दो ना अब भी जारी है और जो टिक्टो को लेकर मंथन है उस पर विचार किया जा रहा है कई ऐसे नाम जो थे जिनको जिन विधायकों को डेंजर जोन में रखा गया था यानि उनके इस्तिति उस लायक नहीं है कि वो चुनावी मैदान पे जाए और जीत दर्द करतकें ऐसे में आखी सीटों पर आखिर कॉंग्रेस कब अपने प्रत्यास्यों की गोशना कर पाती है विल्कुल चुकी बस्तर की बात हो रही थी इसलिए उसके बाद तुरंस तुर्ण गुजजा की बात हुई इसलिए अब शेक तुर्टी वर्ष ये बात मैंने कहीं दी कि सत्त्रा पहले समीकरण के हम बात कर रहे थे दुश्यनत यहाँ पर किन-किन जाती समीकरण का ख्याल यहाँ पर रखा गया है इस सूची में आप बिलकुल देखी एस सी और एस टी के जो विधायक जहाँ पर टिकेट दिये जाने थे या फिर यह कहें कि जो सिटिंग एमेले थे उनको एक बार फिर से यहाँ पर उम्मीदबार बनाया है लेकिन अगर बात की जाए जाबुआ की सीट की तो वहाँ पर पूर्व केंदरी मंत्री केंतिलाल भुरिया की जगे उनके बेटे डॉक्टर विकरांद भुरिया जो की यूद कॉंग्रेस के अध्यक्ष भी है उनको यहाँ पर टिकेट दिया गया है अगर सिवनी से बात कर सेडिल ट्राइब्स की बात करें तो हर एक उम्बीदवार को यहाँ पर उसके जाती के आधार पर समीकरन को देखते हुए यहाँ पर टिकेट दिया गया है और बहुत सारे ऐसे नाम हैं जिन पर अगर चर्चा करें तो उसके साथ में यूवाओं का विसेज ध्यान रखा ग कि अगर जहां पर महिलाओं की आवशकता सेडिल कास्ट की है वहाँ पर महिलाओं को यहां पर टिकेट कॉंगर्स ने दिया है लेकिन बहुत सारे ऐसे नाम हैं जिन को देखा जाए तो वो पहले चुनाउ लड़ चुके हैं लेकिन अहार गए थी लेकिन कई चहरे ऐसे भी ह विजैशा, उनके भतीजे हैं, उनके बड़े भाई के बेटे हैं, तो ऐसे में यह जरूर कहा जाए कि बहुत सारे ऐसे नाम भी अगर इस पूरी सूची में देखा जाए 144 की सूची में, तो बहुत सारे ऐसे नाम है जो कहीं ने कहीं परिवार के जो लोगों को टिकेट ना देकर अब नई पीडी के लोगों को यहां पर टिकेट दिया गया है तो उससे ये भी कॉंग्रिस ने बताने का प्रयास किया है कि युवाओं का भी इस सूची में विसीज ध्यान रखा गया है महिलाओं का भी इस सूची में विसीज ध्यान रखा गया है कि 144 नाम जो जारी किये गए हैं उन 144 नामों में सभी जाती वर्ग और सभी जो अलग-अलग वर्ग हैं चाहिए युवाओ की बात करें हैं महिलाओं की या फिर सीनियर्स लीडर की तो तमाम सारे वर्गों का भी ध्यान यहां पर रखा है कॉंग्रेस ने और 144 का जारी की है दोनों ही सूची के माध्यम से 230 उमीदबार जारी करेंगे लेकिन जब यह सूची जारी हुई तो उसमें यह देखा गया है कि कमलनाथ का नाम भी इस सूची में शामिल किया गया है छिदवारा से कमलनाथ जो हैं वो चुनाओ लड़ेंगे और उसके साथ में अगर पूर मं मंतियों को यहां पर टिकेट दिया गया है साथी साथ महिलाओं की बात करें तो 16 महिलाओं को यहां पर टिकेट दिया गया है युवाओं की बात करें तो युवा कॉंग्रेस से भी यहां पर जो कोटा मांगा गया था उस कोटे की भरपाई यहां पर पूरी करने की कोशिश की गई है साथ ही साथ SC ST वर्ग की बात करें तो SC ST वर्ग से आने वाले चाहे पूर्भ मंत्री हों चाहे सिटिंग अमेले हो उन तमाम सारे लोगों को यहाँ पर कॉंग्रेस को उम्मीद बार बनाया और प्रचार जो है वो पार्टी के पक्ष में नहीं हो पाएगा तो इस बात को भी कॉंग्रिस ने ध्यान रखा कि ज्यादा डेमेज की स्थिति ना बने ऐसी सूची जो है सम्तुल जारी की जाए और समीकरन तमाम सारे जो है वो उसमें शामिल की जाए प्रकुल नरेश अगर बात करें बीजेपी की पहले लिस्ट की तो दिन शेत्रों में बड़े नामों को बीजेपी ने उतारा था वहां पे कॉंग्रेस की सूची में किन प्रित्याशों को जगा मिली है नरेश आप सुन पारे हैं आप में महेश गागरा देख लिए या जी केदार कशप हैं महेश गागरा हैं लता हुसेंडी हैं इन सभी के मुकाबले वो 2018 में जो लोग चुनावी मैदान में थे वे ही लोग चुनावी मुकाबले में होंगे और क्योंकि अगर आप देखें तो अगर वीजापूर की बात दोनों ही जगा पर काफी जीत का अंतर कम रहा है तो ये मुकाबला इस बार भी रोचक होने जा रहा है और जिस तरह से भारती जनता पार्टी ने अपनी सूची में ये तैकिया कि कुछ पराने चेहरों को भी फिर से बराबरी से मौका दिया जाएगा उसके लिहाद से लग पर पहली बार जरूर जीतने लेकिन बागी दो जगा पर जो कॉंग्रिस के प्रत्याशी है वो दो दो टर्म अपना लगबक चुनाव के साथ पूरा कर चुके हैं और इस बार वे तीसरे टर्म के लिए लेक्ट होने के लिए चुनावी मैदान में हैं तो इस तरह के जो सर् यह भी थी कि भाजपा के पास आदिवासी चेहरों के तौर पर या आदिवासियों के लिए नई पॉलिटिक्स के एंगल पर कोई खास स्पेस नहीं था जिसकी वज़े से मजबूरन उन्हें उन चेहरों को जगा देनी पड़ी और इस मामले में अगर देखें तो 2018 के जो न प्रतिनी चेहरे बने और संगटन में इस थानी इस तर पर जिनकी समस्या थी आपसे गुडबाजी जिनकी वज़े से बढ़नी की आश्यंका थी उन मुद्दों को ध्यान में रखते हुए कॉंग्रेस ने अपने चेहरे तै किये हैं कुछ कद्दावर चेहरों को भी मौका म मिला है जिसमें अगर आप देखें तो मोहन मरकाम कम मारजन से जीते हैं लेकिन क्योंगी वह प्रदेश रद्यक्ष रह चुके हैं इसलिए वहां बदलावगी बहुत गुंजाइश नहीं दूसरे दावेदार वहां वैसे है नहीं चित्र कोट में प्रदेश रद्यक्ष व कोड़कर दीपक बैच को प्रात्मिक्ता दे गई चलिए नरेश आप हमारे साथ बने रही और तमाम रिपोर्टर से भी एमकर ने बने रही है आप मानसाद लेगनी सुख की बड़ी खबर आपको बता दें मद्विदेश और चतिसगड़ में कॉंग्रेस टे अपनी के सूची बता रहे सीतापूर से मर्जित भगत उमीदवार है जो यह सूची देख रहे हैं आप यह सूची जारी हुई है दूर्ग ग्रामिर से ताम रुदस साहू को कॉंग्रेस ने अपना प्रत्याश्य बनाया है तो दीपक बैच सांसद और हैं और मैदान में चुनाव है इस वक्त दीपक बैच चित्रकोर्ट से उमीदवार कॉंग्रेस ने बनाया है और उसके साथ ही तमाम नाम जारी हुए हैं आपको बताते हैं कि छे विधायकों के सिटिंग एमेले के टिकेट कार्ट दे गए दो ऐसी सीटों पर कॉंग्रेस के प्रत्याश्यों का एलान हैं कॉंग्रेस की सूची जारी हो गए मत्मिदेश और चार महिला प्रत्याश्यों को कॉंग्रेस ने मौका दिया है इस वक्त की बड़ी खबर 36 गड के लियाद से ये बतारे हैं आपको कि किस तरीके से आप पर प्रत्याश्यों के गोशना हुई हैं 30 नाम गोशित के हैं कॉंग्रेस ने 20 वो नाम है जो के 20 सीटों पर जो हाँ पहले चुनाओ होने इसके लावा 10 और नाम है इसे गोशित कर दिया है कॉंग्रेस ने हैं जहां पहले चर्ण में चुनाओ होने तो चार महिला प्रत्याश्यों को यहां मौका दिया है कॉंग्रेस ने आपको बता दे मद्विदेश और 36 गड में कॉंग्रेस प्रत्याश्यों के सूची जारी होने के बाद ही अब सियासत तेजी से बढ़ी है क्योंकि अब चुन अब बढ़े नेता चुनाओ लडेंगे अमर जीत भगत सीतापुर से प्रत्याश्यों के कॉंग्रेस के पूर मंत्री और बहुत बड़ा चेहरा सरगुजा का दाम दर्शाहुत दुरुक ग्रामिड से वरतमान में ग्री मंत्री और एक बार फिर से अपनी स्रीट से ही चुन मुहमद अक्बर कवरधा से जो कि अपनी पहली जिस सीट पर जी चुके हैं और डोंगर गाउं से दरेशर साहु चुनाओ की मेदान पर होंगे तो इस तरीके से कॉंग्रेस की सूजी हम आपको बतारें बहुन मरकाम कॉंडा गाउं से जहां से वो पिछली बार भी जीते थ है लताउ उसीन Dji को ने दो बारिस सीट से हराय कावसी लख्मा कॉंटा से उनकी पनगत पनंपरा का सीट से ही चुनाओ लड़ेंगे संतराम नताम केशकाल से चुनाओ मैदान होंगे कोंगर्स के प्रत्याशी होंगे इस तनर रचंदन का evolve नर्eten पोर से चुनाओ मैदान प पर भी Congress अपने पित्याशी गुशित कियें नासिर गोड़ी हमारे सेखिएस खबर पर हमारे साथ लाइब जूरे नासिर गोलियर की लिहाज से बात करें गोलियर संभाग की लिहाज से बात करें जो ये सूची जा रहे हुए Congress की कितनी संतुलित नज़रा रही कितनी क्या यहां पर डेमिज कंट्रोल की भी संभावनार अगर होता है तो कैसे मैनेज करेगी पार्टी देखिए गौले चंबर संभाग की 34 विदासभा सीटों में से 26 सीटों पर कॉंग्रेस के प्रत्याशियों का एलान कर देया गया है जिसमें जो सिटिंग विदायक हैं उनके नाम किसी के भी नहीं काटे गया है उनको प्रत्याशी बढ़ाए गया है इसके साथ ही कुछ सीटे ऐसी हैं यानि की आठ सीटे ऐसी है जहां पर होल्ड किया गया है और ऐसी संभाबना व्यक्त की जा रहे हैं थी कि इन सीटों पर कहीं न कहीं पैश फसा हुआ या फिर बीजेपी से भी कुछ लोग हैं जो कहा जा सकता है कि जिनके नाम बड़ा तेजी से चल रहा है कि उनको अगर बीजेपी अपने टिकेट नहीं देती है तो वो यहां से आ सकते हैं तो ऐसे नामों को लेकर भी शायद उन सीटों पर होल्ड किया गया है आठ ऐसी सीटे है जैसे अगर गौालियर जिले की बात करें तो गौालियर बच्छा विदानसुबा सीटे है लेकिन एक सीट पर होल्ड कर दिया गया है यानि कि गौालियर विदानसुबा है इस यह नहीं आ जिसके वहां पर पर किया गया इसके साथ ही नेता प्रतिपक्षान डाक्टर गोविन से उनके भाझे को टिकेट दिया गया यानि परिवारवात का भी बढ़वा यहां देखने को मिल रहा है उनको महगाओं ब्रत्याशी बनाए गया है तो ऐसे कई नाम है जहां पर चोकाने वाली चीज़े आईए जैसे फूल सिंह की थी यह काफी लंबे समय से लोगों को इंतजार था कि आने वाली है आने वाली है और जैसे आज नवरात्री का पहला देन हो और सुभा यानि कि सुभा की पहली सुभा के साथ ही एक जो कॉंग्रेस के प्रत्याशी थे जो उम्मीद लगा हुए थे उनको एक बड़ी खुश सुभधरिपायस राजे को लेकर विरोध भी देखने को बिला था दgypt दो दिन पहले हम देखें तो एक वीडियो वाइरल होता बिखें पांग्रेस को बधाने की कोशिश किये जीत जलाने की कोशिश किये चलिए नासिर आपके पास लौटेंगे लगतार अपडेट हम अपते जर्शकों तक पहुचा रहें सौरब हमारे समादाता एक बाक्षिर हमारे साजूर्फिके हैं सौरब 37 करके अगर बात करे तो 14 ऐसी सीटों पर कॉंग्रेस ने प्रत्याशिक गुशित के कौन कौन से वो नाम है जिन पर नाम तैक किये गए है बिलकुल देखिए सबसे पहले तो यहीं बता दें कि आई बीसी 24 ने जिन जिन नामों पर मुहर लगाई थी उनहीं कोई टिकेट मिली है और दूसरी को छोड़ मौका दिया गया है इसी तरीके से आप देखिए कि जो दीपक वैज है उनको भी प्रदेश सद्यक्ष है उनको उतारा गया है आप पांच राज्यों में देखेगा तेलंगाना राजस्थान मत्र प्रदेश 36 गड़ जा चुना होने वापर प्रदेश सद्यक्ष को टिकेट दी गई है इसी तरीके से आप देखिए कि जो पूरे मंत्री है मुख्यमंत्री भुपेज बगेल समेत कुल 13 जो मंत्री है उन्हें पूरी टिकेट दे गई है विदान सभाध्यक्ष और उपाध्यक्ष उन्हें टिकेट दी गई है और सबसे महत्रपूर जो है द हावेदार है उनको जो सांथ करा है जा सके चुनाओं के वक्त जो हो इनको कोई जो है नुक्सान ना हो इसे लेकर और निशीत रूप से एक बात यह देखा जा रहा है कि कॉंग्रेस ने काफी exercise किए है इन नामों को ले निश्चित रूप से कॉंग्रेस को लगता है जैसे बार बार कह रहे थे हैं कि जब तक कॉंग्रेस की विदायकों की टिकेट नहीं काटेगी तब तक जो है कॉंग्रेस की जीत नहीं होगी ये बार बार कहा जा रहा था और निश्चित रूप से सीव डहरिया जो है उनको भी टिकिट दी गई है आरंग से और जैसे ये कहा जा रहा था कि आरंग के अलावा जो है और कहीं से लड़ सकते हैं लेकिन सीव डारिया को ही टिकिट दी गई है और इसी तरीके से मंतरी मुहमद अकबर कमरदा जो मंतरी केवल एक ही मंतरी को जो है अलग विधान सभा दिया गया है अहिवारा की जगा नवागर दिया गया है और वहाँ पर जो है पहले से जो दयालदास बगेल है उनको टिकेट दी भाजपा ने दी है जो काफी समय से वहाँ पर एक टीम है हाला कि 2018 में उनकी हार हुई थी गुर्दयाल बंजारे जिनकी टिकेट काटी गई है ममता चंद्र अब उनकी टिकेट काटी गई है दंतेवाडा से जो देवती करमा है उनके बेटे को जो है छबिन करमा को टिकेट दी गई है तो आप देखें कि ऐसे नाम है जिन नामों को लेकर काफी समय से जो है एकसरसाइज चल रही थी और लग रहा था कि कॉंग्रेस जो है इन विदा हरिया आरंग से उतरेंगे और निश्य दुरूप से हम जो है सभी इन नेताओं से बाचीत करने की कोशिश करेंगे और इससे पहले की एक बार फिर से बता दो की कॉंग्रेस जो है दूसरी सूची भी जो है आज या कल में जारी कर सकती है ये अभी की एक बाए आपको नई ब्रेकिंग बता रहा हूं कि कॉंग्रेस जो है केवाल अभी 30 नामों की सुची जारी की है कुछ नाम और जारी जो है कॉंग्रेस कर सकती है और इसके अलावा जो है ये भी देखा जा रहा था कि कॉंग्रेस जो है और जो नए फ्रेस चेहरे हैं उनको देने जारी है और जै बखता है कि उनकी जीत होगी और जो 75 प्लस का नारा दिया है वो पार कर पाएंगे या जो है जो बीजेपी ने टिकेट दिया है उसके इसमें फस्ते हुए नजर आएंगे यह देखना होगा पाल से बड़ी खबर जहाँ पर कॉंग्रेस की पहली सूची जारी हो गई है मदबदेश और 36 गड़ में पहली सूची जारी हो गई जिसका सवी कुंतिजार था बड़ी खबर आपको बता रहे हैं लगतार ये जानकारी मिल रही थी और कॉंग्रेस की और से बार-बार ये कहा जा रहा था कि पीतर पक्ष खतम होते ही और साथी नवरात्री के पहले दिन इन नामों की घोश्टना कर दी जाएगी अब मदबदेश में 144 नामों की सूची जारी की गई है बड़ी कबर आपको बता रहे हैं कॉंग्रेस की पहली सूची मदबदेश और 36 गड़ की पहली सूची जारी हो गई है बड़ी खबर आपको बता रहे हैं इस वक की बड़ी खबर मद्वदेश और 36 गड़ में कॉंग्रेस प्रत्याश्यों की पहली सूची जारी कर दी गई है इस वक की बड़ी खबर मद्वदेश में 144 नामों की सूची जारी हुई है शोपूर से बाबु जंडेल को टिकेट दिया गया है इस अपकी बड़ी खबर आपको बतारे शोपूर से बाबु जंडेल को टिकेट दिया गया है विजैपूर से राम दिवास रावत को टिकेट दिया गया है दुशियन्थ पराशर हमारे से की फोल लाइन पर जो चुके हैं दुशियन्थ 144 नामों की गोश्टा मतिप्रिदेश में हुई है क्या नाम सामने आए अब तक अब दुशियन्थ नामों की बात करें तो बहुत सारी सो बड़ी नाम दिये तो पूरी मर्जी को है अब दुशियन्थ नामों की बात करें तो राम दिवास रावत इसमें चामिर के गए दॉक्तर भूविसी की यहां पर कल्पम कर जिये जया है ग्वालियों से सपीज सिकरवार को यहां पर शिकिशिये जया है अगर दगरा से बात करें कि सुरिस राजी का लगातार गुरूद हो रहा था लिकिन कॉंग्रिस में सुरिस राजी पूरी दगरा से उमीदवार बनाया है इसकी बात अगर बात की जाए बात की बात अगर करें तो यहां पर कॉंग्रिस में अभी हाली में सामिल जाओ सुरिस पूरी दगरा क्वार कि सुरिस बात करें तो अगर भी है वर करें के जाए बात करेंगा तो यहां गराक से अभी हुआ है तुर्की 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 तुर्टी तुर्मा को यहां पर गॉवर्स लखना उमीज़ा दोना है तो यहां पर गॉवर्स ने जारी थी है और सब्सक्राइब तुर्की तुर्मा को यहां पर गॉवर्स नामों पर गॉवर्स नाम पर सब्सक्राइब गुवर्स का मानना है जब लवड़ाती में जारी होगी तो तहीने तहीन को भी का आपिरवादी को लेगा और लबराखनी में जो नौ दिल तक स्थी की आरदना होती हो उस नो दिल के शीष में की जारी होगी तो इससे सुझे तो पर तहीने तहीन करेक्टिव भी कोपने तो होगी तो फिसमें इस ज़िए नामों की अगरा इंगा करेक्टर पर नर्याओंगी तो इससे आपर उमीदबार बनाया है तो मत्री यादिन देस्टिंग जोडेला के यादव से उमीदबार कॉंगरेशन बनाया है पासकर एगर तिप्री कुप्षे तो पूर्मंत्री जोजयन स्वी राटवर के तो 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 प्रस्टिव नुकि उ जोटन के अन्युक्त ऑप आप दूर्प दिया है तो जोटन दिया है तो अपनी पीस्ते ही तुनाओ जासे लिकिन बड़ा मलेरा तेरे इस बार से ताथ गी रामचिया भार्टी तो यहाद़िन दुदार करनाया है जिनकों कहें कर्दूम चीभी करने करना पड़ाता हूं दोहजार उन्लीज के चुनावे मास्की बिजा उस चुनाव में तो आर्म नीची और कहीं से इस बात से तो रोले पीज़ारी है वो लगातास की चल्डी थी अगर और जी लावों पर बात की जाए उसकरी सारी हैं जो मतमवाल में कव्रिस की बिदाय कि करते दात की बात करें कि बात करें कि दाज को तुक्ति की बात करें के लिए नावों की तो आप दोलाओं ने कि अर्वलार ने के जिस चुद्वार पर रुकेंगा हमारे दर्षय को का अपडेट कर देखें बड़ी ख़बर आपको बताने है, 36 गर्व में और मद्वदेश में कॉंग्रेस प्रत्याशों की पहली सूची जारी हो गई है, विदान सबा चुनाओं से जोड़ी बड़ी ख़बर आपको बताने है, बीजेपी ने पहले ही अपनी प्रत्याशों की घोशना कर रखी लेकिन अब कॉंग्रेस और ने अपने प्रत्याशों की सूची जारी की है, आपको बता दें मद्वदेश में 44 नामों की सूची जारी हुई है, 34 गर्व में 30 नामों की सूची जारी हुई है। कौन को चुना लड़ने वाले, कौन कौन से वो बड़े नाम है। कौन की सूची जारी हुई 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 है। ये वो नाम है जो की गोशित की एक 144 नाम मद्वदेश के प्रत्याशियों के और उसे गोशित कर दिया गया है। क्योंकि लगातार इंतजार हो रहा था इन प्रत्याशियों के गोश्णा का और अब 144 नामों की गोश्णा कॉंग्रस ने कर दिया है। मद्वदेश में वहीं 30 नाम 344 नामों को फाइनल कर दिया है मद्वदेश ने यानि सभी को इंतजार था और आज नौरात्री को पहला दिने बार बार ये कॉंग्रस कह रही थी कि नौरात्री के पहले दिन हम शुब मूर्थ पर इन नामों की गोश्णा करेंगे 144 नाम मद मद्वदेश से दुश्यंत और रायपूर से सौरा विस्वक्त हमारे साथ लाइफ जुड़े सीधे रूख करेंगे दुश्यंत का दुश्यंत 144 नामों के अगर बात करें तो कौन-कौन से ऐसे नाम है जिस पर लग सकता है कि डेमेज हो और इस देमेज को कंट्रोल करने के कौन-कौन से सुची में चोकाने वाला नाम ये है कि सिवराश सिंग्चोहान जो की मद्द प्रदेश के मुख्य मंतरी है उनकी सीट से यहाँ पर कोई बड़ा चेहरा उतारने की बात यहाँ पर कौन-ग्रिस करती हुई नजार आ रही थी लेकिन इस बार बिक्रम मस्ताल को वहाँ से टिकेट जो है वो कॉंग्रेस ने दिया है जो कि जो रामानन सागर की दूसरी रामाईन है उसमें हनुमान का किरदार ने बाद चुके हैं और लगातार जैसे ही उन्होंने कॉंग्रेस का दामन थामा था उसके बाद लगातार वो नर्वदा को बचाने के लिए यात्राएं भी निकाल रहे तो ऐसे में कहीं ने कहीं ने कहीं ने करी के एक्सपरिमेंट भी करनी पड़ सकते ही जिस तरीके से एक नए चेहरे को उतारना कॉंग्रेस का कहीन एक एक्स्पेरिमेंट भी हो सकता है और जिस तरीके से अगर और भी नामों की बात करें तो बैतूल से सुखदेपासे को यहाँ पर टिकेट दिया गया है चिंदवाडा से खुद कमलनात का नाम भी सूची में सामिल है जी दुशन तब से आगे भी नामों की सूची हम लेंगे और आगे भी जानका रहेंगे फिलाल अच्छतिसकर की बात करते हैं क्योंकि छतिसकर में पहली सूची कॉंग्रेस न जारी कर दिया सौरप सिंग्परियार हमारे समात दाताल अगतार हमारे साई जुड़े हैं सुरब आपसे भी जानना चाहते हैं विस्तार से सूची के बारे में कौन-कौन से नाम इसमें शामिल है कौन-कौन से बड़े चैरों को इसमें मौका मिला है साथ ही कितनी बैंसिंग है यह सूची यह भी समझना चाहते हैं आपसे बिल्कुल देखिए सबसे पहले तो जो 30 नाम गोसित किये गया है उसमे 6 कॉंग्रेस विधायकों की टिकेट कड़ गई है सबसे बड़ी खबर यही है और जो IBC 24 ने बड़ी प्रमुक्ता से दिखाया था कॉंग्रेस की जो पहली लिष्ट जारी होने वाले उसमे 6 कॉंग्रेस विधायकों की टिकेट कड़ गई है और 4 महिला प्रत्यासी को मौका दिया गया है कॉंग्रेस जो 4 विधान सबाय में महिला उमिद्वार दिया गया है लेकिस सबसे महत्तपूर नाम आप देखिए कि गि गिरिष देवांगान को नहीं लड़ा जाएगा लेकिन आप देखिए कि राजनान गाहव से गिरिष देवांगान को जगा दी गये है अपको व्याद होगा कि गिरिष देवांगान जो है अभी एक निजंगम के अद्यक्ष है और बुख्यमंत्री भुपेस वगेल के बच टिकेट जो है काड़ दी गई है नीलू चंद्रवंसी को टिकेट दी गई है जो पूरवे जीला कॉंग्रेस कवर्दा के अध्यक्ष रह चुके हैं इसी तरीके से जो डूंगरगर से हमने बताया था कि जो भुनेस्वर बगेल हैं उनकी टिकेट काड़ दी गई है और वहाँ जगा भोला रामसाओ जो पूरविदायक भी रह चुके हैं और सांसत का चुना भी 2019 में लड़े थे उनको एक बाद फिर से कॉंग्रेस पार्टी ने टिकेट दिया है उनका भरोसा जताया है इसी तरीके से एक और नाम जो है अंतागर से जो रूप सिंग पोटाई है उनको जो है जगा दी गई है अंतागर के जो विदायक है उनको उनकी टिकेट काड़ दी गई है इसी तरीके से जो एक और नाम हम जो पहले से बता रहे थे कांकेर से सिसुपाल सोरी की टिकेट जो है काड़ दी गई है और संकर धुर्वक को जो है ये नाम सामिल किये गया है उनक जगाद दी गई है तो यह अनुपनाग थे जिनको रूप सिंग पोटाई की जगाद दी गई है अनुपनाग की टिकट कट गई है तो आप देखिए कि चार महिला है उसमें कौन कौन से वो बता देता हूंए आपको। सबसे पहले जो है नाम है डॉंडी लोहारा से जो मंतरी अनीला भेडिया है उनको उतारा गया है। इससे नाम इसी तरीके से डोंगरगर से हर्षीटा स्वामी जो बगेल हैं उनको दिया गया है और चोथा नाम जो है सावीतरी मंडावी ये भी जो है उपचुना में भानुपरतापूर में उपचुना में जीती थी जो इनके पती है मनोज मंडावी उनके निधन के बाद जो है ये उतरी थी तो ये काफी बैलेंसिंग सीट है और जो IBC24 ने बड़ी प्रमुकता से दिख चाहिया था कि च्छे कॉंग्रेस विधायकों की टिकेट कटेगी पहले चरण में और वो कड़ गये हैं और आप देखें कि मुक्यमंत्री भुपेज बगेल को पाटन से उतारा गया है अंभीकापूर से टीस्टी देव सीटापूर से मर्य भगार स्वारा आपके पास सोट है क्या यहाँ पर भी महिला अरक्षन को ध्यार में रखा गया है महिला उम्मीदवार कितने हैं इसमें अभी जो खूशी तो यह सीट में अब बिल्कुल देखिए 144 की जो सूची जारी की गई है उसमें ज्यादा तर सिटिंग एमेले को टिकेट यहाँ पर कॉंग्रेस ने दिया है अब बहुत कम सीटों पर यह देखने में आया है पूरी सूची में कि एकाद टिकेट कहीं काटा गया हो तो लेकिन जीस तरीके से अगर महिलाओ की बात करें तो इस 144 की सूची में 16 महिलाओं को यहां पर फिलाल कॉंग्रिस ने टिकेट दिया है और 16 महिलाओं को टिकेट दे कर यह भी बताने का प्रयास कॉंग्रिस की उसी किया गया है कि जो आरक्षन की बात लगातार राजनतेक गलियारों में गुंचती है और लगातार महिला आरक्षन को लेकर लगातार कयास लगाए जाते हैं उनको यहाँ पर कॉंग्रिस जो है वो भरपाई करती हुई नजर आ रही है कॉंग्रिस जो बात कहती हुई नजर आई थी के महिलाओं को सम्मान देने का काम भी कॉंग्रिस करती है और लगातार कॉंग्रिस इस बात को बार-बार बो जो हैं वो जारी किए गए हैю जिन में नरेला से मनुष युकला को यहां पर उमीदबार यहां पर कॉंग्रेस या में एक बार फिस से दोहजार अठारा की बाती ही जैसरी हरीकरंट को यहाँ पर कॉंग्रिस ने अपना उम्मीदबार बनाया है तो ऐसे में बहुत सारे ऐसे नाम हैं जिन पर अगर चर्चा की जाए तो खासा जो राजनातिक अनुभव जो है वो यहाँ पर भी महसूस होगा साती सात कमलनात से लेकर अगर पूर मंत्रियों की बात करें तो कमलनात का भी नाम इस सूची में सामिल हो और उनके तमाम सारे पूर मंत्रियों के नाम भी इसी सूची में सामिल है तो यह जरूर कहा जाए कि कौमलनाथ के पूरे केविनेट को यहाँ पर कॉंग्रिस ने टिकेट दिया है और उसके साथ मैं अगर जो सिटिंग MLA की बात करें तो सिटिंग MLA को भी यहाँ पर तमाम सारे जो टिकेट हैं वो यहाँ पर जारी किये गए हैं तो यह जरूर नहीं जरूर कहा जा सकता है कि जिन उम्मीदों पर जो लोग खरे उत्रे जो लोग चुनाओ जीत कर कॉंग्रेस का पर्चम लहराते नजर आए उनको एक बार फिर से कॉंग्रेस ने उम्मीदबार बनाया है और उन पर एक बार फिर से भरुसा जताया है कि 2023 के अंत में जब ये चु कराएंगे और वह सरकार बनाते हुए नजर आएंगे लेकिन जिस तरीके से 144 नामों की अगर पूरी बात करें तो कुछ ऐसे नाम भी है जो 2018 में चुनाओ जीतने की प्रवाल संभाव ना है तो ऐसे में कॉंग्रेस ने कोई भी कोर कसर 144 की सूची में नहीं छोड़ी है कि किसी प्रकार से कोई भी डेमेज पार्टी को हो सके और यही कारण है कि थोड़ा सा समय जरूर लगा थोड़ा सा मन्थन जरूर कॉंग्रेस को अधिक करना पड़ा लेकिन जो कॉंग्रेस ने रणीती बनाई थी कि नवरात्री के पहले दिन ही पहली सूची जारी की जाएग करे के साघ्र क्यों के अदिवाजर की अदि के साघ्र दोड़ा मन्हें के पहले रणीता लेकिन जरूर क्यु कि जागा दी आनाूर सथ humble घुकूरा होता हिगने उस चोड़ा ST seat है अदिवासी seat है उस पर प्रत्यासी उतारे गए हैं दो ST seat है उस पर नवागर से गुरुरुद्र कुमार जो पहले अई वारा में थे अब नवागर चेंज कर दिये हैं और मंत्री सिव डारिया को आरंग से टिकेट दिया गया जो ST में आते हैं इसी तरीके से कॉंग्रिस चार महिला प्रत्यासी भी उतारे हैं और जैसे हम बहुत पहले से कह रहे थे कि आप देखें कि जो बस्तर है बस्तर संबाग की 12 seat की अगर बात करें तो बस्तर संबाग में जो काफी समय से नाम आ रहे थे कि इन विदायकों को टिकेट नहीं दी जाएगी और उन विदायको को भी टिकेट दिया गया है जैसे कमलनाथ को भी मद्द प्रदेश से दिया गया है वैसी दीपाक भैस को भी दिया गया है आप लेकिन सबसे प्रमुक नुजाम जो राजनान गाउसे गिरिस देवांगन जो काफी समय से वहाँ पर सक्री थे और कही न कहीं जैसे करुणा जब कॉंग्रेस ने 2018 में उता रहा था तो कही न कही डो जार तेईस में भी जब गिरिस डेवनगन का नाम आया है तो कहीं न कहीं ये भी बारी प्रत्यासी के रूप में वहां पर जाने जाएंगे चूंकि उनका कोई वहां पर कोई ऐसा छेत्र नहीं रहा है वो खरोरा से आत नरेश क्योंकि पहले च्रड़ में बस्तर में चुनाव होने हैं यहां पर भी प्रत्याश्यों की घोष्टना अब यहां पर कॉंग्रेस ने कर दिये दीपक बैज विक्रम अडावी समित जो सीटों है उन्स पर एलान किया है किस सरीके का आप यहां पर मुकाबला देखने को म मिल रही है लगता है हमारा संपर्ख नरेश से नहीं उपार है सोरब आप बताइए सूची के बारे में क्योंकि बस्तर के पहले चरण में चुनाव होने उनमें अब प्रत्याश्यों की घोष्टना हो चुकी है किस तरीके का मुकाबला बीजेपी और कॉंग्रेस में देखन चुनाव चुकी मत्री नहीं काटा जाएगा मन्तरियों के एक भी नाम नहीं कटे सबी मंतरियों को यतावत दिया गया लेकिन आप देखें कि जो आलेकिन आप देखें कि जो सबसे महत्यपूर्ण नाम था खुजी से जो महिला विधायक थी उनका नाम कार दिया गया चन्नी साउ का वहाँ से भोला राम साउ को टिकिट दी गई है और भोला राम साउ भी काफी समय थे और चन्नी साउ थी वो आपको याद होगा कि इनके खेमे के बताया जाता था टीये सीधे के खेमे के बताया जाता था जब ए जो है सीची में काफी चर्चा होई थी मुख्यमंत्री बुपेज बगेल की ओर से कहा गया कि भोला राम साउ को टिकेट दिया जाए वही दूसरी ओर चन्वी साउ को लेकर भी सीधे को यह दौराय नाम रखा गया था लेकिन फैनली जो है इनका नाम आया इसी तरीके से जो सा किये जा रहे थे कि पार्टी कहा पे मजबूत और कहा पे कमजोर इस बार अगर कॉंग्रेस की बात करें तो क्या अंकलन कर सकते हैं इस बार बिल्कुल देखे मैं वही जानकारी दे रहा था कि लगातार जो कॉंग्रेस के क्यास लगाया जा रहे थे और वही सूची लगबख फाइनल होई है और उसी को मैं बता रहा था कि किस तरीके से कॉंग्रेस ने एक-एक नामों पर काफी एकसरसाइस किया है और ये बाद भी आ रही थी कि जो गुरुरुद्र कुमार है उनको अईवारा से नवागर दिया जा लेकिन काफी उसके बाद उनको टिकेट दी गई है नवागर और नवागर में जो है पहले सही कॉंग्रेसी बैठे है कई जगा आप देखेगा कि जो जो नए नाम आये है या जिनकी टिकेट कटी है वो जो है कही ना कही अब विरोध प्रदर्शन करेंगे कि उनको टिकेट मिलने चाहिए और जैसे मैं दो-तीन नाम बता रहा हूँ एक गिरिस द्यमांगन है राजनान गाउ से जिनको टिकेट दे गई है नवागर से गुरुनुद्र कुमार तो हो सकता है कि इनका विरोध हो क्योंकि दोनों बहरी के नाम पर उन पर मुहर लगेगी और निशित रूप से जब पहले ही जब नवागर को लेकर चर्चा हो रही थी वहाँ भी यह नहीं हो पाया तो ऐसे मैं आप देखेगा कि बहुत जल जो है कॉंग्रेस की जो यह टिकेट है कुछ कुछ सीटों को लेकर तो उस पर यह स्थिती देखने को मिलेगी लेकिन इस पर खास बात यह है कि लगबग चार चार चारे जो है क्या इन सूची में वही सारे प्रत्याशी हैं जो 2018 में प्रत्याशी गुषित किया गयते कुछ तो क्योंकि बागी होकर BGP में चले गएते तो इस तरीके से इस पूरे लिस्ट को कैसे मैनेज गया है कॉंग्रेस ने और क्या जो जो प्रत्याशी है जिनलों ने बैत्र प्र कमलनाथ केविनिट के 16 मंत्री यहां पर पूरी सूची में नज़र आ रहे हैं इसके साथ में जो पूर मंत्री हैं उनको भी हाँ पर टिकेट दिया गया है साथी साथ टिकेट ऐसे लोगों को दिया गया है जो नोन चेहरे हैं मतलब अगर डबरा की बात करें तो सुरुष से टिकेट दिया गया है साथ साथ से सती सिकhर वार में ही को प्रब्रमान में ही कांग्रेस के विधायें हैं उनको टिकेट दिया गया है पिछली बार हो जीत कर आ Czech करा कंग्रे 2 को से अगर बात आक सागर जिले की तो हर श्यादव को एक बार फिर से टिकेट दिया गया है सुरेन चोदरी 2018 में चुनाओ हार गये थे लेकिन उनको एक बार फिर से टिकेट दिया है पन्ना के पवई से मुकिस नायक को कॉंग्रेस ने उम्मीदबार बनाया तो चेहरे लगभख वही चेहरे 2018 के ज्यादा तर नज़र आ रहे हैं लेकिन अगर कुछ चेहरों की बात करें तो कुछ चेहरे यहाँ पर नहीं भी सामिल किये गए हैं बुद्नी से विक्रम मस्ताल को यहाँ पर टीवी एक्टर है उनको यहाँ पर उम्मीदबार कॉंग्रेस ने बनाया है हनुमान का किरदार वो जो रामायन दो में निभाच चुके हैं साती सात अफदेश नायक एक बड़ा नाम है दतिया से डॉक्टर नरुत्तम मिसरा मत्रदेश के ग्रह मंत्री है उनके एकलाप में यहाँ पर अफदेश नायक को कॉंग्रेस नाम है अगर उन पर चर्चा की जाए तो बहुत सारे कुछ ऐसे नाम जरूर निकल कर सामने आएंगे जो बहुत कम समय में ही कॉंग्रेस का टेकेट पा गए है क्योंकि पहले वो कॉंग्रिस में नहीं थे और कॉंग्रिस की बेपक्षी पार्टी में थे और जब आप कॉंग्रिस में सामिल हुए तो उसके बाद एक बार फिर से कॉंग्रिस में क्उग्रिस में देख की बिल्कुल चार थीटे है अमाना बाकी है लेकिन अगर आप देखें तो परिवर्तन कॉंग्रिस ने भी किया है रनीती के तैया 2018 में बहतर प्रदर्शन के बहुद भी साउधानी कॉंग्रिस की तरफ ते बढ़ती गई है इसमें विशेश तौर पर शिशुपाल सोरी जो की एक बड़ा आदिवासी चे संगठन से जो सर्वे हुआ था उसके मुताबिक तो यह चेहरा बदला गया यहां शंगर दुरुआ जो पहले जीच चुगे थे उनको मौका मिला इसी तरह से अंतागड में भी जो परफॉर्मेंस को लेकर के बात चल रही थी वहां अनुपनाक की वहां पर भी यह नए चे रक्ष तेवलर्म औरे जो कि खुद भे दावेदार हैं उनको घर बुलाकर उन्होंने इस्थानी संग्ठन के जरीर अपने दावेदारी प्रस्तुत रही ना कि उन्होंने सीधे खुद दावेदारी की और प्रदेश चद्यक्श्च होने का उनको फाइदा भी मिला पिछल दावेदार खुद अंदर है इसलिए लगातार जो बागी रहे उनको मौका दिया गया है चाविंद्र कर्मा को जिने बार-बार समझाईश दी जा रहे थी और एकली बार लड़ने के लिए कहा जा रहा है तो उनको मौका मिला है लेकिन सबसे जो मुझे लगता है कि जहां पर पिर से एक बार मंडावी परिवार की उपर बरुसा करते हुए इस पूरी सूची में से एक मात्र महीला प्रत्याशी को मौका दिया गया है सावत्री मंडावी जो की लगातार सक्री भी रही और एक तरह से माना जा रहा है कि भानुपरतापुर में आने वाले समय में उत्तर बस्तर से हो सकते हैं जो मंत्री हैं उनके नामों की घोशना हो गई है अमरजीत भगत सीतापुर से चुनाव लड़ते हैं वो अब चुनावी मैदान पे होंगे इसके अलावा टी ए सिंग देव अंबिकापुर से जो उनकी नामों की घोशना होई है लेकिन 14 संभाग की बात करें जो संभाग की 14 सीटे हैं उनको बात करें तो कई ऐसे नाम है जहाँ पर संशे को इस्तिती है यही कारण है कि बाकी नामों की घोशना नहीं की गई है कॉंग्रेस ये पूरी स्तिती स्पस्ट करना चाहती है चुकि भाज़पा की बात करें तो 14 में से 13 नामों की घोशना भाज़पा ने कर दी है और सभी जो प्रत्यासी हैं वो अपनी चुनावी तैयारी में जुट चुके हैं ऐसे में काफी समय से ये प्रतिक्षा थी थी कब कॉंग्रेस अपने नामों की घोशना करेगी जो विधायक हैं उनके स्थान पर दोसरों चोहरे को मौका दिया जा सकता है ऐसे में जो कॉंग्रेस की कवायत अब भी जारी है और जो टिक्टो को लेकर मंधन है उस पर विचार किया जा रहा है कई ऐसे नाम जो थे जिन विधायकों को डेंजर जोन में रखा गया था यानि उनके इस्तिति उस लाइक नहीं है कि वो चुनावी मैदान पे जाए और जीत दर्द करतकें ऐसे में लगतार कवायत जारी है लेकिन इस बीच जो सूची आई है उसमें दो नाम तैकर लिए गया है टिया सिंग्देव और अमर जीत भगत जो दोनों बड़े नेता हैं दोनों मंत्री हैं वो अब चुनावी मैदान में होंगे और अब एक तरह से कवायत सुरू हो जाएगे कि बाकी सीटों पर आखिर कॉंग्रेस कब अपने प्रत्यास्यों की गोश्ट ना कर पाती किन-किन जाती समिकरण का ख्याल यहां पर रखा गया है इस सूची में अब बिल्कुल देखिए SC और ST के जो विधायक जहां पर टिकेट दिये जाने थे या पर यह कहें कि जो सिटिंग एमेले थे उनको एक बार फिर से यहां पर उम्मीदबार बनाया है लेकिन अगर बात की जाए जाबुआ की सीट की तो वहाँ पर पूर्व केंदरी मंत्री केंतिलाल भुरिया की जगे उनके बेटे डॉक्टर विकरांद भुरिया जो की यूद कॉंग्रेस के अध्यक्ष भी है उनको यहां पर टिकेट दिया गया है अगर सिवनी से बात करें तो सिवनी से भी अलग-अलग जो सिंधी समाज से आने वाले आनंद पंजवानी को यहां पर टिकेट दिया गया है इसके साथ ही तमाम सारी जो जातिया हैं चाहे हम सेडिल कास्ट की बात करें हैं सेडिल ट्राइप्स की बात करें तो हर एक उम्भीदवार को यहाँ पर उसके जाती के आधार पर समीकरण को देखते हुए यहाँ पर टिकेट दिया गया है और बहुत सारे ऐसे नाम हैं जिन पर अगर चर्चा करें तो उसके साथ में यूवाओं का विसेज ध्यान रखा गया है महिलाओं का यहाँ पर इस सूची में बिसेज ध्यान रखा गया है जातीकत सभी करणों की बात करें तो उनका यहाँ पर ध्यान रखा गया है सेड्यूल कास्ट की सीटे हैं सेड्यूल कास्ट की सीटों पर इस पर बिसेज ध्यान यह दिया गया है कि अगर जहां पर महिलाओं की आवश्यक्ता सेडूल कास्ट की है वहां पर महिलाओं को यहां पर टिकेट कॉंग्रिस ने दिया है लेकिन बहुत सारे ऐसे नाम हैं जिनको देखा जाए तो वो पहले चुनाओ लड़ चुके हैं लेकिन हार गए थे लेकिन कई चेहरे ऐसे भी हैं जो पहली बार चुनाओ लड़ेंगे जिस तरीके से अभीजी शाह की बात करें तो अभीजी शाह जो है सेडूल ट्राइब से आते हैं और मद्ध प्रदेश के जो वन मंत्री है विजय शाह उनके भतीजे हैं उनके बड़े भाई के बेटे हैं तो ऐसे में यह जरूर कहा जाए कि बहुत सारे ऐसे नाम भी अगर पूरी सूची में देखा जाए 144 की सूची में तो बहुत सारे ऐसे नाम है जो कहीं ने कहीं परिवार के जो लोगों को टिकेट ना देकर अब नई पीडी के लोगों को यहां पर टिकेट दिया गया है तो उससे ये भी कॉंग्रिस ने वताने का प्रयास किया है कि युवाओं का भी इस सूची में विसीज ध्यान रखा गया है, महिलाओं का भी इस सूची में विसीज ध्यान रखा गया है ताकि किसी भी बर्ग से कहीं न कहीं कॉंग्रिस को जो है वो डेमेज की स्थिती ना बने औ और कॉंग्रेस जो है वो सफलता पूर्बा कि इस चुनाव को लड़ सके और कॉंग्रेस का पूरा प्रयास इस सूची के मादम से यह रहा है तो तमाम सारे वर्गों का भी दियान यहाँ पर रखा है कॉंग्रेस ने और 144 का जारी की है दूसरी सूची दो से तीन दिन में जरूर जारी हो सकती है क्योंकि कॉंग्रेस यह फिलाल साफ कर चुकी थी कि एक सूची देने के बाद एक दिन या दो दिन का गैप लेने के बाद फिर से एक सूची जारी करेंगे और दोनों ही सूची के माध्यम से 230 उमीदबार जारी करेंगे लेकिन जब ये सूची जारी हुई तो उसमें ये देखा गया है कि कमलनाथ का नाम भी इस सूची में शामिल किया गया है छिदवारा से कमलनाथ जो हैं वो चुनाओ लड़ेंगे और उसके साथ में अगर पूर मंत्रियों की बात करें तो तो सोला पूर मंत्रियों को यहाँ पर टिकिट दिये गया है साथी साथ महिलाओं की बात करें तो उन्तमाम सारी लोगों को यहां पर कंग्रेश्न नोमीदबार बनाया है, ताकि कही न कहीं चुनाओं से एन पहले कंग्रेश को damage control जेसी इस्थिति पर धिहान ना देना पड़े, और डेमेज कंट्रोल में अगर कॉंग्रिस लगती है तो कहीं न कहीं डेमेज कंट्रोल की इस्तिती को कंट्रोल करने में ही समय खराब हो जाएगा और प्रचार जो है वो पार्टी के पक्ष में नहीं हो पाएगा तो इस बात को भी कॉंग्रिस ने ध्यान रखा कि ज्यादा डेमेज की स्थिति ना बने ऐसी सूची जो है समतुल जारी की जाए और समीकरन तमाम सारे जो हैं वो उसमें शामिल की जाए प्रकुल नरेश अगर बात करें बीजेपी की पहले लिस्ट की तो दिन शेत्रों में बड़े नामों को बीजेपी ने उतारा था वहां पे कॉंग्रेस की सूची में किन प्रित्याशों को जगा मिली है नरेश आप सुन पा रहे हैं आप में महेश गागरा देख लिए या जी केदार कशप हैं महेश गागरा हैं लता हुसेंडी हैं इन सभी के मुकाबले वो 2018 में जो लोग चुनावी मैदान में थे वे ही लोग चुनावी मुकाबले में होंगे और क्योंकि अगर आप देखें तो अगर वीजापूर की बात दोनों ही जगा पर काफी जीत का अंतर कम रहा है तो ये मुकाबला इस बार भी रोचक होने जा रहा है और जिस तरह से भारती जनता पार्टी ने अपनी सूची में ये तैकिया कि कुछ पुराने चेहरों को भी फिर से बराबरी से मौका दिया जाएगा उसके लिहाद से ल पर पहली बार जरूर जीतने हैं लेकिन बागी दो जगह पर जो कॉंग्रिस के प्रत्याशी हैं वो दो दो टर्म अपना लगबग चुनाव के साथ पूरा कर चुके हैं और इस बार वे तीसरे टम के लिए इलक्ट होने के लिए चुनावी मैदान में हैं तो इस तरह के जो सर्वे में ये बात है कि हो सकता इस्थानी जनता नहीं चेहरों को या पुराने भारती जनता पार्टी के चेहरों को मौका दे इसके बीच में भारती जनता पार्टी एक स्पेस लेख रही है इस वज़े से उन्हें पुराने और कर्दावर चेहरों को उतारा है एक भाजप विदान सभा सीटों पर आदिवासी बूटरों ने एक तरफा कॉंग्रेस की तरफ जाने का फैसला किया, इस मामले में कॉंग्रेस को बढ़ा था और इस वजह से उसके प्रत्याशी चैन की प्रक्रिया उसको बहुत जादा दुविदा नहीं थी, केवल जो संगटन के इस तर में रखते हुए, कॉंग्रेस ने अपने चेहरे तै किये हैं, कुछ कदावर चैरों को भी मौका मिला है, जिसमें अगर आप देखें तो मोहन मरकाम कम मार्जन से जीते हैं, लेकिन क्योंकि वो प्रदेश अध्यक्ष रह चुके हैं, इसलिए बहुत बुन जाईश नहीं, दूसरे दावेदार वहाँ वैसे हैं नहीं, चितर कोट में प्रदेश रद्यक्ष वर्तमान दीपक बैच के लिए ये इस्तिती थी कि वहाँ पर चैहरे थे, पिछली बार राजमन में जाम वहाँ से जीते थे, और इसके अलावा बलराम मौर, ये तीनों लगब एके उमर क हैं और एक साथ इनकी राजनिती रही है, इसलिए ये प्रबल दावेदार थे, आपस में एक दूसरे के प्रसिस परदी होने के साथ-साथ, राजनितिक सहियों की भी रहे हैं, तो यहाँ पर जरूर आप ये चीज़ देख सकते हैं, कि यहाँ इन सब चीजों को छोड़कर बैच को प्रात्मिक्ता दे गई, चलिए नरेश आप हमारे साथ बने रही है, और तमाम रिपोर्टर से भी एमके ने बने रही है, आप मने सब लेगने सुख की बड़ी ख़बर आपको बता दे, मद्विदेश और चतिस गड़ में कॉंग्रेस टे अपनी लिस्ट जारी कर दिपाग बैच को चितर कोड से चिकिट दिये गए, सुख की बड़ी ख़बर आपको बताने है, कॉंग्रेस की पहली सुची जारी हो चुके है, मद्विदेश और चतिस गड़ के लिहास से प्रत्याशियों की गोष्णा कॉंग्रेस ने कर दिये, आजए नौरात्तरी के प दिपाग बैच सांसद और हैं और मैदान में, चंदन कश्यप नराणपूर से उमीदवार है, यानि पहले चुरण में जहां पर वोटिंग होनी है, वहां की हम जानकारी आप तक पहुचा रहे हैं, चुतिस गड़ के कॉंग्रेस की पहली सुची में दिपाग बैच सांसद और प्रदेश कॉंग्रेस के अध्धक्ष हैं इस वक दिपाग बैच चित्र कोट से उमीदवार कॉंग्रेस ने उन्हें बनाया है, और उसके साथ ही तमाम नाम जारी हुए हैं, आपको बताते हैं कि 6 विधायकों के सिटिंग एमेले के टिकेट कार्ट दे गया है, दो ऐसी की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, कॉंग्रेस की सूची जारी हो गए, मत्विदेश और 36 गड़ में कॉंग्रेस प्रत्याश्यों की घोशना हुए हैं, चार महिला प्रत्याश्यों को कॉंग्रेस ने मौका दिया है, इस वक की बड़ी खबर 36 गड़ के लिहाद से ये आपको कि किस तरीके से आप पर प्रत्याश्यों के घोशना हुई हैं, 30 नाम घोशित के हैं, कॉंग्रेस ने 20 वो नाम है, जो के 20 सीटों पर जो हाँ पहले चड़ में चुनाओ होने, इसके लावा 10 और नाम है, इसे घोशित कर दिया है, कॉंग्रेस ने, आपको बता दें, 20 सीटों पर कॉंग्रेस के प्रत्याश्यों का एलान हुआ है, 14 सीटों पर भी कॉंग्रेस के प्रत्याश्यों घुशित हुए, कॉंग्रेस से ने 6 वरतमान विधागों के टिकेट भी काटे हैं, इसमें शिशुपाल सोरी भी है, जहां पहले चैन में चुनाओ हुने, तो 4 म नाम दीपक बैज, दूसरा नाम विक्रम मंडावी बीजापूर से ने मौका दिया है कॉंग्रेस ने, भुपेश बगेल पाटन से और टीए सिदे अंबिकापूर से अपनी परंपरगत सीट से तमाम बढ़े नेता चुनाओ लड़ेंगे, अमरजीत बगत सीतापूर से प्रत लड़ेंगे, तो कॉंग्रेस प्रत्याशियों की पहली लिस्ट जारी उने के साथ हम आपको नाम भी बता रहें, इंदर शाह, मंडावी, मानपूर, मोहला से कॉंग्रेस के प्रत्याशियों होंगे, मौहमद अकबर कवरधा से जो कि अपनी पहली जिस सीट पर जीत चुके और डूंगर गाउं से दलेशर साहू, चुनाओ की मैदान पर होंगे, तो इस तरीके से कॉंग्रेस की सूजी हम आपको बता रहें, बहुन मरकाम कॉंडा गाउं से, जहां से वो पिछली बार भी जीते थे, लता उसेंडिक उन्हों ने दो बार इस सीट से हराया, कवासी ल अरणपुर से चुनाओं मैदान पर होंगे, तब को बता दे, बीस पहले चरण के बीस सीटों पर घुशित करने के साथ दस और दूसरे सीटों पर भी कॉंग्रेस से अपने प्रित्याशी घुशित किये, नासिर गौरी हमारे सवगेस कबर पर हमारे साथ लाइब जुरे, नासिर गौरीर की लिहास से बात करे, गौरीर संबाग की लिहास से बात करे, जो ये सूची जा रही हुए विये कॉंग्रेस की, कितनी संतुलित नजर आ रही, कितनी क्या यहां पर डेमज कंट्रोल की भी संभावनार होता है, तो कैसे मेनेज करेगी पार्टी? काटे गए उनको प्रत्याशी बढ़ाएगा इसके साथ ही कुछ सीटे ऐसी है यानि की आठ सीटे ऐसी है जहां पर होल्ड किया गया और ऐसी संभवना व्यक्त की जा रहे हैं थी कि इन सीटों पर कहीं पैश फसा हुआ या फिर बीजेपी से भी कुछ लोग हैं जो कहा जा सकत हैं लेकिन एक सीट पर होल्ड कर दिया गया है यानि की गौालियर वदान सुभा है वहां पर होल्ड कर दिया गया है वहां उस सीट से प्रदुमन सिंग्तौमर प्रत्याशी थे बीजेपी के प्रत्याशी है लेकिन कॉंग्रेस के प्रत्याशी की तौर पर वहां पर होल्ड चल रही तो इसको लेकर कुछ सीटों को लेकर हाँ पर होल्ड किया गया इसके साथ ही नेता प्रतिपक्षाइं डाक्टर गोविन से उनके भांजे को टिकेट दिया गया यानि कि परिवाल वात का भी बढ़ावा यहां देखने को बिल रहा है उनको महगाओं से प्रतियाशी बरहिया है उनको फिर दुबारा से पार्टी ने परतियाशी बनाए उनको भांडेर से परतियाशी बनाए एपी सिंकार जी है छेवार के विदायक है उनको पार्टी ने दुबारा से फिर से मैदान मुता रहा है तो कुल मिलाकर देखा जाए तो जो कॉंग्रेस की सूची जो होल्ड की गई थी, काफी लंबे समय से लोगों को इंतजार था कि आने वाली है, आने वाली है, और जैसे आज नवरात्री का पहला दिन हो और अल्ग सुभा, यानि कि सुभा की पहली सुभा के साथ ही एक जो कॉंग्रेस के प्रत्याशी थे, जो उम्मीद लगा हुए थे उनको एक बड़ी खुशकबरी दी है, लेकि सबसे बात यही है कि उपचुनाओं के दौरान जो जीत करा है थे, कॉंग्रेस के प्रत्याशी भले ही उनके खिलाब महौल खराब रहा, कहा जा रहा है था कि उनकी इस्तिती अच्छी नहीं है, पार्टी उनका टिकेट काट सक लेकिन विरोध भी उठ रहा था, लेकिन उसके बावजूद भी पार्टी ने ऐसे प्रत्याशों पर अपना रुख साफ किया है, उनको ही अपना प्रत्याशी उनके भरोसा जता है, जिनोंने उप्चुराओं के दोरान पार्टी को जीत दिलाने की कोशिश किये, लेकिन हा ऐसी सीटों पर कॉंग्रेस ने प्रत्याशी घुशित के, कौन-कौन से वो नाम है, जिन पर नाम तै किये गए है, बिल्कुल देखिए, सबसे पहले तो यही बता दें कि आइबी सु ट्विन्टी फोर ने जिन जिन नामों पर मुहल लगाई थी, उन्हीं को ही टिकेट मिल अर्थात ने विधाय को छोड़ मौका दिया गया है, इसी तरीके से आप देखिए कि जो दीपक वैज है, उनको भी प्रदेश सद्यक्ष है, उनको उतारा गया है, आप पांच राज्यों में देखिएगा, तेलंगाना, राजस्थान, मद्द प्रदेश, 36 गड़ जा चु किट दी गई है, और सबसे महत्रपूर जो है, दो तीन नाम है, जिस पर आने वाले समय में आप देखेगा कि जरूर विवाज जैसी स्थिती रहेगी, लेकिन कॉंग्रेस इससे पहले कि डेमेज कंट्रोल एक कमिटी जो है, वो बनाने जा रही है, ताकि ऐसे लोग है, ऐसे ये देखा गया है कि कॉंग्रेस ने लगबख 6-7 दौर की बैटक की है, उसके बाद फिर स्क्रीनिंग कमिटी की बैटक हुई है, और उसके बाद जो है सेंटरल इलेक्शन कमिटी की बैटक होई, और फिर इन नामों को फाइनल किया गया है, और निश्चित रूप से इसकी जीत नहीं होगी, ये बार-बार कहा जा रहा था, और निश्चित रूप से सीव डहरिया जो है उनको भी टिकेट दी गई है आरंग से, और जैसे ये कहा जा रहा था कि आरंग के अलावा जो है और कहीं से लड़ सकते हैं, लेकिन सीव डहरिया को ही टिकेट दी गई ह और इसी तरीके से मंत्री मुहमाद अकबर कमरदा जो केवल एक ही मंत्री को जो है अलग विधान सभा दिया गया है अहिवारा की जगा नवागर दिया गया है और वहाँ पर पहले से जो दयालदास बगेल हैं उनको टिकेट दी भाजपा ने दी है जो काफी समय से वहाँ पर एक टीम है हालाकि 2018 में उनकी हार हुई थी गुर्दयाल बंजारे जिनकी टिकेट काटी गई है ममता चंदराकर जिनकी टिकेट काटी गई है इसी तरीके से और सिसुपाल सोरी उनकी टिकेट काटी गई है राजमन बेंजाम उनकी टिकेट काटी गई है अन्तागर से को लेकर काफी समय से एकसरसाइज चल डी थी और लग रहा था कि कॉंग्रेस जो है इन विदायकों की टिकेट काटेंगी लेकिन सबसे प्रत्यासित जो है दो तीन नाम जरूर आ रहे हैं जैसे गिरिस देवांगन को लेकर ही जो है राजनान गाउ से और सीव डहरिया के नाम क आज या कल में जारी कर सकती है ये अभी की एक मैं आपको नई ब्रेकिंग बता रहा हूं कि कॉंग्रेस जो है केवल अभी तीस नामों की सुची जारी की है कुछ नाम और जारी जो है कॉंग्रेस कर सकती है और इसके अलावा जो है ये भी देखा जा रहा था कि कॉंग्रेस जो है और जो नए फ्रेस चेहरे हैं उनको देने जा रही है और जैसे हमने बताया कि इता कि 40 जो चेहरे हैं वो नए उतार रही है कॉंग्रेस जो है और अब देखना होगा कि किस तरीके से कॉंग्रेस जो है ये पूरी स्टेटजी बनाई है उसके इसाब से कॉंग्रेस को यह देखना होगा ओर साथि नौरात्तिर के पहरे दिन इन नामों की घोश्टा कर द है अब मतवदेश में 144 नामों की से जारी की गई है बड़ी कबर आपको बताने है, कॉंग्रेस की पहली सूची, मद्विदेश और चत्तिस गड़ की सभी कुंतजार था, विदान सवर्चिनौव को लेकर प्रत्याश्यों की गोश्टा में तक कॉंग्रेस नहीं की थी, पहली सूची जारी हो गई है बड़ी खबर आपको बता रहे है, इस वख की बड़ी खबर, मद्विदेश और चत्तिस गड़ में कॉंग्रेस प्रत्याश्यों की पहली सूची जारी कर दी गई है तो नौरात्री के पहले दिन की बात यहाँ पर कॉंग्रेस ने कही थी, सभी बड़े नेता ये बात कह रहे थे बार बार कि नौरात्री के पहले दिन प्रत्याश्यों की सूची जारी होगी और इस वख की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं इस वख की बड़ी खबर मद्विदेश में 144 नामों की सूची जारी हुई है श्योपूर से बाबु जंडेल को टिकेट दिया गया है विजयपूर से राम दिवास रावत को टिकेट दिया गया है दुश्यंत पराशर हमाने से की फोल लाइन पर जो चुके हैं अगर बड़ी नामों की बात करें तो राम दिवास रावत इसने शामिल के गया है करकें श्योट पराशर को टिकेट दिया गया है और गया है सब्सक्राइब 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 इस क्वोडिक को मानना है.. के ब्होडिक कॉज्टि वे कते प्सक्राइब गें इस अजवाय। में ग्याय च्छिब ह grieving से वुडुक्वर गए है् शीज़े है धुरी Θवुर पूर्म मंत्री यादी इंग सिंग बोड़ेला को यापर टीकंगर से उमीद्वार कॉंगोर्स में बनाया है बात करें अगर पूर्म मंत्री जोजयन की राटवर के सब्सक्त्र जोंकि उप्तुनाओं में सिस्पाइज की यादों से आहर गयते इनको यहां पर पूर्म में दिया है तो बात की जारी कि बढ़ना जा सकता है तो बहुत रहा जा सकता है जिनको चेह तो चेह कर्दूम सिंगी से स्कास्थ का सामना चरना पड़ा हूं कर आथा। और इस जीश की चुलाओं मार्प्स पिते कुलाओं में दिया थैंको पूर्मिनीच की बात करें यह वह सुद्सक्रित कर लिगो नगाथ कि चुन्हाथ है कि बिजना पहले हमें जो वर्पमादि में इसकी डिढाय के लए चल्पना बल्बा कि बात करें कि यह उत्ती पर नावों कि नाव की अपर अजय सब्सक्राइब करना परा सामना ज़स्द्री प्रत्याश्यों की पहली सूची जारी हो गई है विधान सबस चुनाओं से जुड़ी बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं अब कॉंग्रेस ने अपने प्रत्याश्यों की सूची जारी की है आपको बता दे मदविधेश में 144 नामों की सूची जारी हुए है 34 गड़ में 30 नामों की सूची जारी हुए है तो टीस से देव कंभी का पूर से टिकेट दिया गया है वहीं अब दुनों जगह की टिकेटें किसको किसको मिली है आपको बता रहे हैं लगतार हम अपडेट बता रहें आपको कि विदान समय चुनाओ से लिए बड़ी ख़बर आपको बता रहें कॉंग्रेस से प्रिस्ची जारी कि है सौरब परियार हमारे सुर्ण के सुर्ण पर जुड़े सौरब तीस नाम जिस पर तैह हो चुका है कौन को चुनाओ लड़ने वाले कौन कौन से वो बड़े नाम है बिल्कुल देखे राउल कुछ देर पहले ही हमने बता है से किस तरीके से कॉंग्रेस प्रत्यासियों के लिस्च जारी हो सकती है और आज जो बीस सीट प्रत्यासियों के मर्दान होने है उसको लेकर जो है वो बीस प्रत्यासियों के नाम तो हुए है उसके लावा दस जो अत्रिक्त है जो मंत्रियों के नाम है मंत्रियों के नाम है उनके नाम है जो सबसे पहले IBC 24 में जो दिखाया था कि मंत्री रूत कुमार को जो नवागड की ही टिकित दी जाएगी और अईवारा वो छोड़ दी है और ये उसके बाद आप देखें कि रमिंद चौबे को साजया से सामेदर साउ को दुर ग्रामीर से पंडेरिया से और यहां पर आपको रो कि स्वक्षर मंद्वभिदेश में भी प्रत्याशिएओ के नाम गोशित वये यह दिखाने सूकी है देखे आप यह वह नाम है जो 앞 Mis4 नाम मनद्वभदेश के प्रत्याशियों के और उससे गोशित कर दिया गया है क्योंकि लगातार इंतजार हो रहा था इन प्रत्याशियों के घोष्टना का और अब 144 नामों की घोष्टना कॉंग्रेस ने कर दी है मध्यवदेश में वहीं 30 नाम चत्रीस गड़ में घोष्ट है तस्वीर जो आप देख रहे हैं उसी सूची की है उसमें 144 नाम आप दे इस नाम चत्रीस गड़ में घोष्ट कर देगे हैं चलिए जाधा जानकारी के साथ हमारे दो सजयोगी स्वक्त हमारे साथ लाइफ जुड़े है मध्यवदेश से दुशियंत और रायपुर से सौरा बिस वक्त हमारे साथ लाइफ जुड़े सीधे रुख करेंगे दुशियंत का दुशियंत 144 नामों के अगर बात करें तो कौन-कौन से ऐसे नाम है जिस पर लग सकता है कि डेमेज हो और इस डेमेज को कंट्रोल करने के लिए कॉंग्रेस को मशक्कत भी करनी पड़े बड़े नाम कौन-कौन से सुची में? उनके सिवराँ सिंग चोहान जो की मद्धपरदेश के मुख्य मंतरी हैं उनकी सीट से यहां पर कोई बड़ा चेहरा उतारने की बात यहां पर कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन करती हुए मुखनों दीआ है जो कहीं जो रामानन सागर की दूसरी रामाइन है उसमें हनु किरदार निवाज चुके हैं और लगातार जैसे ही उन्होंने कॉंग्रेस का दावन थामा था उसके बाद लगातार वो नर्वदा को बचाने के लिए यात्राइं भी निकाल रहे थे और तमाम सारे जंजागरण कारिकरम भी चला रहे थी कॉंग्रेस के माध्यम से तो ऐसे मे कहीं न कहीं कॉंग्रिस ने एक ऐसा चेहरा उतारा है जो युवा है और नया चेहरा है जो जिसका राजनेतिक प्रस्ट भूमी में अभी कोई भी बेक्राउंड नहीं है तो ऐसे में नया चेहरा होने के चलते कहीं न कहीं यहाँ पर कड़ी मशक्कत इस सीट पर कॉंग्रिस को करनी पड़ सकती है को कि मुख्यमंतरी का छेतर है और मुख्यमंतरी के छेतर में कहीं ने कहीं जिस तरीके से एक नए चेहरे को उतारना कॉंग्रिस का कहीं ने के एक एक्सपेरिमेंट भी हो सकता है और जिस तरीके से अगर और भी नामों की बात करें तो बैतूल से सुखदिप पांसे को यहाँ पर टिकेट दिया गया है चिंदवाडा से खुद कमलनात का नाम भी सूची में सामिल है तो यह जरू कहाला सकता है लुप कया बिल्कुल देखिए सबसे पहले तो जो 30 नाम गोसित किये गया है उसमें 6 कॉंग्रेस विदायकों की टिकेट कड़ गई है सबसे बड़ी खबर यही है और जो आई बीसी 24 ने बड़ी प्रमुकता से दिखाया था जी कॉंग्रेस की जो पहली लिष्ट जारी होने वाले उसमे 6 कॉंग्रेस विदायकों की टिकेट कड़ गई है और 4 महिला प्रत्यासी को मौका दिया गया है कॉंग्रेस जो 4 विदान सभाय में महिला उमिद्वार दिया गया है लेकिन सबसे महत्तपूर नाम आप देखे कि गिरिश देवांगन को राजनान गाउ से उतारा गया है ये नाम काफी पहले से आ रहा था लेकिन कहीं न कहीं हो सकता है कि ये चुकी ये हैं खरोरा से इसलिए कहा जा रहा था कि गिरिश देवांगन को नहीं लड़ाय जाएगा लेकिन आप देखें कि राजनान गाउसे गिरिश देवांगन को जगात दी गई है आपको याद होगा कि गिरिश देवांगन जो है अभी एक निगम के अध्यक्ष है और बुख्यमंत्री पूर्वे जीला कॉंग्रेस कवर्दा के अध्यक्ष रह चुके हैं इसी तरीके से जो डूंगरगर से हमने बताया था कि जो भुनेस्वर बगेल हैं उनकी टिकेट काड़ दी गई है और वहाँ पर महिला प्रत्यासी उतारा गया है हरसीता स्वामी बगेल को उतारा गया है ये पूरी तरीके से फ्रेस केंडिडेट हैं इसी तरीके से जो हमने और बताया था कि खुझी में जो है जो चन्नी साहू था उनका नाम काड़ दिया गया है और उनके जगा भोला राम साहू जो पूरो विधायक भी रह चुके हैं और जो है जगा दी गई है अंतागर के जो विधायक हैं उनको उनकी टिकेट काड़ दी गई है इसी तरीके से जो एक और नाम हम जो पहले से बता रहे थे कांकेर से सिसुपाल सोरी की टिकेट काड़ दी गई है और संकर धुरुवक को जो है ये नाम सामिल किये गया है उनको ज प्राइब करना दिए नाम है उनको उतारा गया है खैडा गड़ी असोधा वर्मा को टिकेट मिलेगी वो जो लोधी समास से आते हैं और वो टिकेट उन्हें मिल गई है तो यह दूसरा नाम है तिसरा नाम इसी तरीके से डोंगरगर से हरसीता स्वामी जो बगेल है उनको दिया गया है और चौता नाम जो है सावीत्री मंडावी ये भी जो है उपचुना में भानूपरतापूर में उपचुना में जीती थी जो इनके पती है मनोज मंडावी उनके निधन के बाद जो है ये उत्री थी तो ये काफी balancing seat है और जो IBC 24 ने बड़ी प्रमुक्ता से दिखाया था कि 6 Congress विधायकों की ticket कटेगी पहले चरण में और वो कट गए है और आप देखें कि मुख्यमंत्री भुपेज बगेल को पाटन से उतारा गया है अमभिकापुर से टी एसी देऊ सीटापुर से मरी भगाट स्वराब आपके पास रोटेंगे इस वक्त रुक करेंगे मद्विदेश का मद्विदेश में भी क्या है ऐसे ही declare किये गए है प्रित्याशी मेला अरक्षन को ध्यान में रखा गया है मेला उमीदवार कितने है इसमें अभी जो खूशी तुई सीट में अब बिल्कुल देखी 144 की जो सूची जारी की गई है उसमें ज्यादा तर सेटिंग एमेले को टिकेट यहां पर कॉंग्रेस ने दिया है हाला कि बहुत कम सीटों पर यह देखने में आया है पूरी सूची में कि एक आद टिकेट कहीं काटा गया हो तो लेकिन इस तरीके से अगर महिलाओं की बात करें तो इस 144 की सूची में 16 महिलाओं को यहां पर फिलाल कॉंग्रेस ने टिकेट दिया है और 16 महिलाओं को टेकेट देकर ये भी बताने का प्रयास कॉंग्रिस की और से किया गया है कि जो आरक्षन की बात लगातार राजनेतिक गलियारों में गुंचती है और लगातार महिला आरक्षन को लेकर लगातार कयास लगाए जाते हैं उनको यहाँ पर कॉंग्रिस जो है वो भरपाई करती हुई नजर आरी कॉंग्रिस जो बात कहती हुई नजर आई थी कि महिलाओं को सम्मान देने का काम भी कॉंग्रिस करती है और लगातार कॉंग्रेस इस बात को बार-बार बोलती हुई पिछले दिनों में राजनेतिक गलियारों में नजर आई है तो उसको यहां पर चरितार्त भी कॉंग्रेस करती हुई नजर आई इस सूची में 16 महिलाओं को फिलाल टिकेट दिया गया है अगर बोपाल की बात करें तो बोपाल से किवल तीन सीटों पर यहाँ पर टिकेट जो है वो जारी किये गए हैं जिनमें नरेला से मनुष युकला को यहाँ पर उमीदबार यहाँ पर कॉंग्रिस ने बनाया है जो ल से मारिक मसूद को यहाँ पर फिर से कॉंग्रिस ने उमीदबार बनाया है और बीजेपी के दुरुबनारेंट सिंग से उनको सीधी टक्कर जो है वो मिलने वाली है अगर बात की जाए बेरासिया की तो बेरासिया में एक बार फिर से दोहजार अठारा की बाती ही जैसरी हर करेंट को यहाँ पर कॉंग्रिस ने अपना उमीदबार बनाया है तो ऐसे में बहुत सारे ऐसे नाम हैं जिन पर अगर चर्चा की जाए तो खासा जो राजनातिक अनुभव जो है वो यहाँ पर भी महसूस होगा साथी साथ कमलनात से लेकर अगर पूर मंत्रियों की बात कर अगर जो sitting MLA की बात करें तो sitting MLA को भी यहाँ पर तमाम सारे जो टिकेट हैं वो यहाँ पर जारी किये गए हैं तो यह जरूर नहीं कहा जा सकता कि जो damage की बात कॉंग्रिस में निकल कर सामने आ रही थी कि यह जरूर कहा जाएगा कि जब टिकेट जारी होंगे तो कई सारे विरूत प्रदर्शन या पर देखने को मिलेंगे वो तो मिलने ही वाले है लेकिन ये जरूर कहा जा सकता है कि जिन उम्मीदों पर जो लोग खरे उत्रे जो लोग चुनाओ जीत कर कॉंग्रेस का पर्चम लहराते नजर आए उनको एक बार फिर से कॉंग्रेस ने उम्मीदब एसे नाम भी है जो 2018 में चुनाओ हार गयते लेकिन बड़े नाम है रामनेबास रावत की बात करें आजे सिंग राहूल की बात करें या फिर कई ऐसे और भी नाम है जिन पर अगर चर्चा की जाए तो वो 2018 में जरूर चुनाओ हार गयते लेकिन इस बार चुनाओ जीतने की प्रवाल संभावना है तो ऐसे में कॉंग्रिस ने कोई भी कोर कसर 144 की सूची में नहीं छोड़ी है कि किसी प्रकाश से कोई भी डेमेज पार्टी को हो सके और यही कारण है कि थोड़ा सा समय जरूर लगा थोड़ा सा मंथन जरूर कॉंग्रिस को अधिक करना पड़ा लेकिन जो कॉंग्रिस ने रणी दी बनाई थी कि नवरात्री के पहले दिन ही पहली सूची जारी की जाएगी तो वो आज जारी की गई है बिल्कुल देखे बिल्कुल सही सवाल है आपका देखे फहले फेस में चार साहूं को जगा दी गई है आप देखे कि तामरदा साहू है जो वीसी से आते हैं उनको जगा दी गई है इसी तरीके से जो दलेस्वर साहू है और भोला राम साहू है उनको जगा दी गई है आप देखे कि पहले फेस में जो है कुल तीस सीटों पर प्रत्यासी गोसित किये उस पर चौदा एस्टी सीट है अदिवासी सीट है उस पर प्रत्यासी उतारे गए हैं और जैसे हम बहुत पहले से कह रहे थे कि आप देखे कि जो बस्तर है बस्तर संबाग की बारा सीटों की अगर बात करें तो बस्तर संबाग में जो काफी समय से नाम आ रहे हैं कि इन विदायकों को टिकिट नहीं दी जाएगी और उन विदायकों को टिकिट नहीं दिया गय और चीतर कोड से प्रदेश कॉंग्रेस सद्यक्ष दीपक बैज को उतारा गया है क्योंकि पूरे जो पाँच राज्यों में जो चुना हो रहा है वहां के प्रदेश कॉंग्रेस सद्यक्षों को भी टिकेट दिया गया है जैसे कमल नात को भी मद्द प्रदेश से दिया गया ह आप ऐसी दीपाक भैस को भी दिया गया है आप लेकिन सबसे प्रमुक नुजाम जो राजनान गाउसे गिरिस देवांगन जो काफी समय से वहाँ पर सक्री थे और कहीं न कहीं जैसे करुणा सुकला को बाहर का प्रत्यासी बताय जाता था जब कॉंग्रेस ने 2018 में उता रहा कई न कहीं 2023 में भी जब गिरिस देवांगन का नाम आया है ये भी बाहरी प्रत्यासी के रूप में वहाँ पर जाने जाएगे चूंकि उनका कोई वहाँ पर कोई ऐसा छेत्र नहीं रहा है वो खरोरा से आते हैं लेकिन कही ना कही अब देखना होगा कि इस पर क्या बयान बाजी कॉंग्रेस ने ताव के आती है क्योंकि इससे पहले हम जो यह इस वक्त नरेश मिश्टर हमारे स्वोगी इस वक्त जिगदलपूर से लाइव जूट चुके हैं नरेश क्योंकि पहली चुड़ में बस्तर में चुनाओ होने हैं यहाँ पर भी प्रत्याश्यों की घोष्टना आप यहाँ पर कॉंग्रेस ने कर दिये दीपाक बैज विक्रम अंडावी समेथ जो सीटों हैं उस पर एलान किया है किस तरीके का आप यहाँ पर मुकाबला लगता है हमारा संपर्ट नरेश से नी उपार है सोरब आप बताईए सूची के बारे में क्योंकि बस्तर के पहले चरण में चुनाओ होने हैं उनमें अप प्रत्याश्यों की घोष्टना हो चुकी है किस तरीके का मुकाबला बीजेपी और कॉंग्रेस में देखने को मिल सक अधियाएग्छार मंत्रियों के एक भी नाम नीकटे सबी मंत्रियों को यथावत दिया गया है केवल गुरुरुद्र कुमार अइवारा से थे उनको नवागर दिया गया है मुख्यमंत्री और करुप्टी से सीदय को भी उनके जगह से दी गई है और भोला राम साहू भी काफी समय थे और खुजी जो छनी साहू थी वो आपको याद होगा कि इनके खेमे के बताया जाता था टीए सीधे के खेमे के बताया जाता था जब एक समय आया था तब वो कहीं न कहीं सीधे तोर पर कहती थी कि मैं सीधे खेमे का हूँ और कहीं न क वक्त तक इस नाम को लेकर जो है सीसी में काफी चर्चा होई थी मुख्यमंतरी बुपेज बगेल की ओर से कहा गया कि भोला राम साउ को टिकेट दिया जाए वही दूसरी ओर चन्वी साउ को लेकर भी सीधे को यह दोरा आये नाम रखा गया था लेकिन फैनली जो है इनका ना हमाया इसी तरीके से जो साबीतरी मंडावी है उनको यथा रखा गया है अगर कॉंग्रेस की बात करें तो क्या अंक्लन कर सकते हैं इस बार दरेश सुन पार आप हमें चल लगातार जो कॉंग्रेस के कयास लगाया जा रहे थे और वही सूची लगबख फाइनल हुई है और उसी को मैं बता रहा था कि किस तरीके से कॉंग्रेस ने एक-एक नामों पर काफी एकसरसाइस किया है और ये बात भी आ रही थी कि जो गुरुरुद्र कुमार है उनको अईवारा से नवागर दिया जा लेकिन काफी उसके बाद उनको टिकिट दी गई है नवागर और नवागर में जो है पहले सही कॉंग्रिसी बैठे है कई जगा आप देखेगा कि जो जो नए नाम आये है या जिनकी टिकेट कटी है वो जो है कही ना कही अब विरोध प्रदर्शन करेंगे कि उनको टिकेट मिलनी चाहिए और जैसे मैं दो-तीन नाम बता र लेकर चर्चा हो रही थी तो अभी कॉंग्रेस के तमाम जो दावेदार है वो भी जो है यहां के वरिश्ट नेताओं से मुलाकात किये थे प्रबारी कुमारी सहल्या से मिलने आये थे और जिस तरीके से हेमा देश्मूक जितेन मुदलियार जैसे और अन्य बड़े नेताओ के नाम आ रहे थे वहां भी यह नहीं हो पाया तो ऐसे में आप देखेगा कि बहुत जल्ड जो है कॉंग्रेस की जो यह टिकेट है कुछ कुछ सीटों को लेकर तो उस पर यह स्थिती देखने को मिलेगी लेकिन इस पर खास बात यह है कि लगबग चार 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 चारे जो ह क्या इन सूची में वही सारे प्रत्याशी हैं जो 2018 में प्रत्याशी घुशित किये गए थे कुछ तो क्योंकि बागी होकर बीजेपी में चले गए थे तो इस तरीके से इस पूरे लिस्ट को कैसे मैनेज किया कॉंगरेस ने और क्या यह 2018 में जो प्रत्याशी है जिनलों ने सूची में नज़र आ रहे हैं कमलनाथ केविनिट के सूला मंत्री यहाँ पर पूरी सूची में नज़र आ रहे हैं इसके साथ में जो पूर मंत्री हैं उनको भी हाँ पर टिकेट दिया गया है साथी साथ टिकेट ऐसे लोगों को दिया गया है जो नोन चेहरे हैं मतलब अगर दबरा की बात करें तो सुरिस राजेज को टिकेट दिया गया है, लाखन यादाओ को वलियर के बितरभार से टिकेट दिया गया है, साती साती सिखरबार जो की बरतमान में ही कॉंग्रेस के विधायक उनको टिकेट दिया गया है, प्रभीन पाठक पिछली बार चुनाओ जीत पन्ना के पवई से मुकिस नायक को कॉंग्रिस ने उमीदबार बनाया है मुकिस नायक 2018 में चुनाओ हार गए थे आजय सिंग राहुल पूर्व नेता पतिपक्ष हैं लेकिन वो भी 2018 में चुनाओ हारे थे बुधनी से विक्रम मस्ताल को यहाँ पर टीवी एक्टर हैं उनको यहाँ पर उमीदबार कॉंग्रिस ने बनाया है हनुमान का किरदार वो जो रामायन दो में निभाच चुके हैं साथी साथ अफदेश नायक एक बड़ा नाम है दतिया से डॉक्टर नरुत्तम मिस्रा मध्यप्रदेश के ग्रह मंत्री है उनके खलाप में यहाँ पर अफदेश नायक को कॉंग्रिस में उमीदबार बनाया है जो की अभी कुछ ही समय पहले कॉंग्रिस में सामेल हुए है अनुभा मुंजारे बालगाट जेले से आती है उनको यहाँ पर कॉंग्रिस ने उमीदबार बनाया है जिस तरीके से कई सारे ऐसे नाम है अगर उन पर चर्चा की जाए तो बहुत सारे कुछ ऐसे नाम जरूर निकल कर सामने आएंगे जो बहुत कम समय में ही कॉंग्रिस का टेकेट पा गए है क्योंकि पहले वो कॉंग्रिस में नहीं थे और कॉंग्रिस की बेपक्षी पार्टी में थे और जब आप कॉंग्रिस में सामेल हुए तो उसके बाद एक बार फिर से कॉंग्रिस में पर रोकेंगे और जाती इसमी करण भी समझने की कोशिश करेंगे इस टिकेट वित्रण में लेकिन इस वक्त नरेश हमारे से होगी इस वक्त जगदलपुर से लाइब जुड़े नरेश बस्तर में पहले चलंड के चुनाओं है यहां पर मुकाबला काफी रोचा कोने जा रहा अब पुरा फोकस इस दोरान बिजेपी ने बस्तर में रखा है क्योंकि यह माना जाता है कि बस्तर से जीत का रासा खुलता है अगर प्रत्याशों की बात करें तो वो पुराने बड़े प्रत्याशों को घोशित कर दिये हैं आपर कॉंग्रिस ने जी यहां देखिए बिल्कुल चार जो चार थीटे हैं जहां पर नाम बदलने की बात चल रहे थी वहाँ यह नाम बदले भी गए हैं और ग्यारा बारा में से ग्यारा सीटों पर तो नाम सामने आ चुके हैं जग्दलपूर एक पात्र सीट है यह बस्तर की बारा सीटों में से अरक्षित सीटों में से एक अनरक्षित है तो यहां पर पहले यह चल रहा था कि यहां जो चहरा है वो बदला जा सकता है या जो बाकी के दावेदार हैं वो अलगला खेमों से काफी मजबूत है इसलिए सीट पर शायद अभी नामाना बाकी है लेकिन अगर आप देखें त उनका यह चल भी रही थे कि उनकी टिकेट शायद काटी जा सकती है संगठन से जो सर्वे हुआ था उसके मुताबिक तो यह चेहरा बदला गया यहां शंकर दुरुआ जो पहले जीच चुके थे उनको मौका मिला इसी तरह से अंतागड में भी जो पर्फॉर्मेंस को लेकर के बात चल रही थी महानुत नाक की वहाँ पर भी एक नए चेहरे को मौका मिला है चित्रकोर्ट में भी जो दीपक बैज है लगतार जीथे रहे हैं वो चुनाओ इसलिए उनको मौका दिया गया है क्योंकि वो प्रदिश अध्यक्ष भे हो गय थे और जब उन्होंने अपन दाविदारी प्रस्तुत की और प्रदिश अध्यक्ष होने का उनको पायदा भी मिला पिछले चुनाओं में लगतार अभी जित रहे हैं मजबूत कर्दावर नेता के दौर पर उनकी चवी लगतार बढ़ते रही ये कॉंग्रेस के भीतर तो उन्हें यहां पर पार्टी न जा रहा था तो उनको मौका मिला है लेकिन सबसे जो मुझे लगता है कि जहां पर सबसे ज़्यादा लोगों को शंका थी जहां पर फिर से एक बार मंडावी परिवार की उपार बरुसा करते हुए इस पूरी सुची में से एक मातर महीला प्रतियाशी को मौका दिया गया है सावत्री मंडावी जो कि लगातार सक्री भी रही और एक तरह से माना जा रहा है कि भानुपरतापुर में आने वाले समय में कॉंग्रेस के लिए वो एक बड़ा चेहरा उत्तर बस्तर से हो सकती है बेल्कुल जी उनके नामों की घोष्टना हो गई है अमरजीत भगत सीतापुर से चुनाव लड़ते हैं वो अब चुनावी मैदान पे होंगे इसके अलावा टीए सिंग देव अंबिगापुर से जो उनकी नामों की घोष्टना होई है लेकिन 14 संभाग की 14 सीटे हैं उनको बात करें तो 14 में से 13 नामों की घोष्टना भाजपने कर दी है और सभी जो प्रत्यासी हैं वो अपनी चुनावी तैयारी में तो दो नामों पर लग चुके हैं लेकिन अभी भी सरुर्गुजा संभा की जो 12 सीटे हैं वहाँ पर संसे की सितिती है और कई बार ये बड़े नेताओं ने कहा है कि कुछ जो विधायक हैं उनके स्थान पर दूसरों चोहरे को मौका दिया जा सकता है ऐसे में जो कॉंग्रेस की कवायत अब भी जारी है और जो टिक्टो को लेकर मंधन है उस पर विचार किया जा रहा है कई ऐसे नाम जो थे जिन विधायकों को डिंजर जोन में रखा गया था यानि उनके इस्तिति उस लायक नहीं है कि वो चुनावी मैदान पर जाएं और जीत दर्द करतकें ऐसे में लगतार कवायत जारी है लेकिन इस बीच जो सूची आई है उसमें दो नाम तैकर लिए गया है टीयस सिंग्देव और अमर जीद भगत जो दोनों बड़े नेता हैं दोनों मंत्री हैं वो अब चुनावी मैदान में होंगे और अब एक तरह से कवायत सुरू हो जा लेकिन दो बड़े चेरें आपर चुके टीयस से देव भी हैं और साथ ही आप अतारे अमर जीद भगत का भी नाम तैवा इसलिए अब चुकी आपर नाम तैव चुके है इसलिए चर्चा में आई अब रुक करेंगे एक बार फिर से मद्विदेश का जाती समीकरन के हम बात जाने थे या फिर यह कहें कि जो सिटिंग एमेले थे उनको एक बार फिर से यहां पर उम्मीद बार बनाया है लेकिन अगर बात की जाए जाबुआ की सीट की तो वहाँ पर पूर्व केंदरी मंत्री के अंतिलाल भुरिया की जगे उनके बेटे डॉक्टर विकरांद भुर है इसके साथ ही तमाम सारे जो जाती हैं चाहे हम सेडिल कास की बात करें सेडिल ट्राइप्स की बात करें तो हर एक उम्मीद बार को यहां पर उसके जाती के आधार पर समीकरन को देखते हुए यहां पर टिकेट दिया गया है और बहुत सारे ऐसे नाम हैं जिन पर अगर च पर जहां पर महीलाओं की आवशेक्ता है यहां पर टिकेट कॉंग्रस ने दिया है लेकिन बहुत सारे ऐसे नाम हैं जिनको देखा जाए तो वो पहले चुनाओ लड़ चुके हैं लेकिन कई चहरे ऐसे भी है जो पहले बार चुनाओ लड़ेंगे जिस तरीके से अभीजी शाह की बात करें तो अभीजी शाह जो है सेडिल ट्राइब से आते हैं और मद्धप्रदेश के जो वन मंत्री है विजय शाह उनके भतीजे हैं उनके बड़े भाई के बेटे हैं तो ऐसे में यह जरूर कहा जाए कि बहुत सारे ऐसे नाम भी अगर पूरी सूची में देखा जाए 144 की सूची में तो बहुत सारे ऐसे नाम है जो कहीं न कहीं परिवार के जो लोगों को टिकेट ना देकर अब नई पीडी के लोगों को यहां पर टिकेट दिया गया है तो उससे ये भी कॉंग्रिस ने वताने का प्रयास किया है कि युवाओं का भी इस सूची में विसीज ध्यान रखा गया है, महिलाओं का भी इस सूची में विसीज ध्यान रखा गया है, ताकि किसी भी बर्ग से कहीं न कहीं कॉंग्रिस को जो है वो डेमेज की स्थिती ना ब वर्ग और सभी जो अलग अलग वर्ग हैं चाहिए युवाओं की बात करें हैं महीलाओं की या फिर सीनियर्स लीडर की तो तमाम सारे वर्गों का भी ध्यान यहां पर रखा है कॉंग्रेस ने और 144 का जारी की है दूसरी सूची दो से तीन दिन में जरूर जारी हो सकती है क्य करेंगे लेकिन जब यह सूची जारी हुई तो उसमें यह देखा गया है कि कमलनाथ का नाम भी इस सूची में शामिल किया गया है चेदवारा से कमलनाथ जो हैं वो चुनाओं लड़ेंगे और उसके साथ में अगर पूर मंत्रियों की बात करें तो 16 मंत्रियों को यहां पर टिकेट दिया गया है युवाओं की बात करें तो युवा कॉंग्रेस से भी यहां पर जो कोटा मांगा गया था उस कोटे की भरपाई यहां पर पूरी करने की कोशिश की गई है साथी साथ स्थी स्थी वर्ग की बात करें तो स्थी स्थी वर्ग से आने वाले चाहे पूर म तो कहीं न कहीं डेमेज कंटरोल की इस्थिती को कंटरोल करने में ही समय खराब हो जाएगा और प्रचार तो भी उंपटने द़्यान रखा जा तो कहीं न कहीं डेमेज की स्थिती 플रवल aç जाल जाया घिए नरेश अगर बात करें बीजेपी की पहले लिस्ट की तो दिन शेत्रों में बड़े नामों को बीजेपी ने उतारा था वहां पे कॉंग्रेस की सूची में किन प्रित्याशों को जगा मिली है नरेश आप सुन पारे हैं आप में महेश गागरा देख लिए या जी केदार कशप हैं महेश गागरा हैं लता हुसेंडी हैं इन सभी के मुकाबले वो 2018 में जो लोग चुनावी मैदान में थे वे ही लोग चुनावी मुकाबले में होंगे और क्योंकि अगर आप देखें तो अगर वीजापूर की बात छोड़ तो इन दोनों ही जगह पर काफी जीत का अंतर कम रहा है तो ये मुकाबला इस बार भी रोचक होने जा रहा है और जिस तरह से भारती जनता पार्टी ने अपनी सूची में ये तैकिया कि कुछ पुराने चेहरों को भी फिर से बराबरी से मौका दिया जाएगा उसके लिहा पर पहली बार जरूर जीते हैं लेकिन बागी दो जगह पर जो कॉंग्रिस के प्रत्याशी है वो दो दो टर्म अपना लगबग चुनाव के साथ पूरा कर चुके हैं और इस बार वे तीसरे टर्म के लिए इलक्ट होने के लिए चुनावी मैदान में हैं तो इस तरह के जो सबना है कि हो सकता इस नहीं चैहरों को यह पुराने जनत्य पार्टी के चैहरों को मौकः दे इसके बीच में बहुति ऐग पार्टी झाल को जगह देने पड़ी और इस मामले में अगर देखें तो 2018 के जो नतीजे रहे खास्तोर पर 12 की 12 विधान सभा सीटों पर आदिवासी भूटरों ने एक तरफा कॉंग्रेस की तरफ जाने का फैसला किया इस ते इस मामले में कॉंग्रेस को बढ़ा था और इस वजह से उसके जो प्रत्याश इस तरफ पर जिनकी समस्या थी आपसे गुडबाजी जिनकी वजह से बढ़नी की आशंका थी उन मुद्दों को ध्यान में रखते हुए कॉंग्रेस ने अपने चेहरे तै किये हैं कुछ कद्दावर चेहरों को भी मौका मिला है जिसमें अगर आप देखें तो मोहन मरकाम क राजनीते थे और इस ते अलावा बलराम और यह तीनों लगवे एकि उम्र के हैं और एक साथ इनकी राजनीती रही है इसलिए यह प्रबल दावेदार थे आपस में एक दूसरे के प्रस्टिस परदी होने के साथ-साथ राजनीतिक सही होगी भी रहे हैं तो यहां पर कोंग्रेस ने अपने लिस्ट जारी कर दिये हैं दीपाक बैच को चित्र कोड से चिकिट दिये गये सुख की बड़ी ख़बर आपको बतारें को बड़ी ख़बर आपको बतारें सितापूर से मर्जित भगत उमीदवार हैं जो यह सूची देख रहे हैं आप यह सूची जारी हुई है दूर्ग ग्रामिड से ताम रदस साहू को कॉंग्रेस ने अपनों प्रत्याशिव बनाया है तो दीपक बैच सांसद और हैं और मैदान में चुनावी मैदान में दीपक बैच चित्रकोर्ट से उमीदवार कॉंग्रेस ने बनाया है और उसके साथ ही तमाम नाम जारी हुए हैं आपको बताते हैं कि 6 विधायकों के सिटिंगे मेले के टिकेट कार्ट दे गए दो ऐसी सीटों पर कॉंग्रेस के प्रत्याशिव का एलान हुआ है और कॉंग कॉंग्रेस की सूची जारी हो गए मत्यविदेश और 34 गड़ में कॉंग्रेस प्रत्याशिव की घोश्णा हुआ हैं चार महिला प्रत्याशिव को कॉंग्रेस ने मौका दिया है इस वक्त की बड़ी खबर 36 गड़ के लिया से ये बतारे हैं आपको कि किस तरीके से आपर प्रत्याशिव के घोश्णा हुई है 30 नाम घोश्ण के हैं कॉंग्रेस ने 20 वो नाम है जो के 20 सीटों पर जो हाँ पहले चुनाव होने इसके लावा 10 और नाम है इसे घोश्ण कर विधागों के टिकेट भी काटे हैं जिसमें शिशुपाल सोरी भी है जहां पहले चैन में चुनाव होने तो चार महिला प्रत्याश्यों को यहां मौका दिया है कॉंग्रेस ने आपको बता दे मत्विदेश और 36 गड़ में कॉंग्रेस प्रत्याश्यों के सूची जारी होन कॉंग्रेस ने भुपेश बगेल पाटन से और टीए सीदे अंबिकापुर से अपनी परंपरगत सीट से तमाम बढ़े नेता चुनाओ लड़ेंगे अमरजीत भगत सीतापुर से प्रत्याश्यों के कॉंग्रेस के पूर मंत्री और बहुत बड़ा चेहरा सर्गुजा का द कॉंग्रेस के प्रत्याश्यों होंगे मौहमद अकबर कवरधा से जो कि अपनी पहली जिस सीट पर जी चुके हैं और डोंगर गाउं से दरेशर साहू चुनाओ की मैदान पर होंगे तो इस तरीके से कॉंग्रेस की सूजी हम आपको बता रहें बहुन मरकाम कॉंडा गाउं से जहां से वो पिछली बार भी जीते थे लताउस इंडिक उन्होंने दो बार इस सीट से हराया कवासी लखमा कॉंडा से उनकी परमपरा का सीट से ही चुनाओ लड़ेंगे संत्राम निताम केशकाल से चुनाओ मैदान में होंगे, कॉंग्रेस के प्रत्याशिय होंगे, इस दिर रचंदन का शेप्ट नराणपूर से चुनाओ मैदान पर होंगे आपको बताते 20 पहले चरण के 20 सीटों पर घोशित करने के साथ दस और दूसरे सीटों पर भी कॉंग्रेस से अपने प्रित्याशी घोशित किये नासिर गोरी हमारे सवगेस खबर पर हमारे साथ लाइब जुड़े नासिर गोलियर की लिहाज से बात करे जो ये सूची जा रही हुए कॉंग्रेस की कितनी संतुलित नज़रा रही कितनी क्या यहां पर डेमेज कंट्रोल की भी संभावनार अगर होता है तो कैसे मैनेज नासियों का एलान कर दिया गया है उनके नाम किसी के भी सीटे अअई निक ख Goodbye भी कुछ लोग जो कहा जास्कता है कि जिनके नाम बड़ा तेजी से चल रहा है कि उनको अगर बीजेपी अपने टिकेट नहीं देती है तो वो यहां से आ सकते हैं तो ऐसे नामों को लेकर भी शायद उन सीटों पर होल्ड किया गया है आठ ऐसी सीट है जैसे अगर गौालियर जिले की बात करें तो गौालियर मे सावेदारों की संक्या बहुत है लेकि कॉंग्रेस के पास कोई अच्छा विनिंग कैंडिगेट नहीं है जिसके कारण शायद उस सीट को होल्ड किया गया ऐसी कई सारी सीटे यानि कि सुभावली सीट की बात करें तो वहां पर भी पैश फसा हुआ है वहां पर भी बड़ा उसे प्रत्याTON से पर्तैशी बनाएं तो ऐसे कई नाम हैं जहां पर पर चौकाने वाली चीजसे आई इससे पूल ऌनको फिर दुबारा से प्रत्याशी बनाएं पल्से जो हो वाली है आने वाली है और जैसे आज नवरात्री का पहला दिन हो और सुभा यानि कि सुभा की पहली सुभा के साथ ही एक जो कॉंग्रेस के प्रत्याशी थे जो उम्मीद लगा हुए थे उनको एक बड़ी खुशकबरी दी है लेकि सबसे बात यही है कि उपचुनाओं के लेकिन विरोध भी उठाता लेकिन उसके बावजूद भी पार्टी ने ऐसे प्रत्याशों पर अपना रुख साफ किया है उनको ही अपना प्रत्याशी पर ही भरोसा जता है जिन्होंने उप चुराओं के दौरान पार्टी को जीत जिलाने की कोशिश किये लेकिन हाला कि ग सौरब हमारे संवादाता एक बास पर हमारे साजोटी के हैं सौरब 37 करके अगर बात करें तो 14 ऐसी सीटों पर कॉंग्रेस ने प्रत्याशी गुशित के कौन-कौन से वो नाम है जिन पर नाम तै किये गए है बिल्कुल देखिए सबसे पहले तो यहीं बता दें कि आइविस्वी 24 ने जिन जिन नामों पर मुहल लगाई थी उन्हीं कोई टिकेट मिली है और दूसरी बात की जिन विधायकों की टिकेट कटी थी टिकेट कटनी है यह हमने बताया था उन विधायकों की टिकेट कट गया है इसी तरीके से आप देखिए कि जो दीपक बैज है उनको भी प्रदेश सद्यक्ष है उनको उतारा गया है आप पांच राज्यों में देखेगा तेलंगाना राजस्थान मद्द प्रदेश 36 गड़ जाचुना होने वापर प्रदेश सद्यक्षों को जो टिकेट दी ग गई है और सबसे महत्रपूर जो है दो तीन नाम है जिस पर आने वाले समय में आप देखेगा कि जरूर विवाज जैसी स्थिती रहेगी लेकिन कॉंग्रेस इससे पहले कि डेमेज कंट्रोल एक कमिटी जो है वो बनाने जा रही है ताकि ऐसे लोग हैं ऐसे जो दावेदार है उनको जो सांथ कराए जा सके चुनाओं के वक्त जो हो उनको कोई जो है नुकसान ना हो इसे लेकर और निशित रूप से एक बात ये देखा जा रहा है कि कॉंग्रेस ने काफी एकसरसाइस किया है इन नामों को लेकर काफी समय से ये देखा गया है कि कॉंग्रेस ने रूप से कॉंग्रेस को लगता है जैसे बार बार कह रहे थे हैं कि जब तक कॉंग्रेस के कॉंग्रेस विदायकों की टिकेट नहीं काटेगी तब तक जो है कॉंग्रेस की जीत नहीं होगी ये बार बार कहा जा रहा था और निश्चित रूप से सीव डहरिया जो है उनको भी टिकिट दी गई है अरंग से और जैसे यह कहा जारा था की आरंग के अलावा और कहीं से लड़ सकते हैं लेकिन सीव ढ़रिया को ही टिकिट दी गई है और इसी तरीके से मंतरी मुहमद अकबर कमरदा जो मंत्री केवल एक ही मंत्री को जो है अलग विधान सभा दिया गया है अहिवारा की जगा नवागर दिया गया है और वहाँ पर पहले से जो दयालदास बगेल है उनको टिकेट दी भाजपा ने दी है जो काफी समय से वहाँ पर एक टीम है हलाकि 2018 में उनकी हार हुई थी चंदराकर जिनकी टिकेट काटी गई है इसी तरिके से और सिसुपाल सोरी उनकी टिकेट काटी गई है राजमन बेंजाम उनकी टिकेट काटी गई है अन्तागर से अनुप डाब उनकी टिकेट काटी गई है दंतेवाडा से जो देवती करमा है उनके बेटे को जो है छबिन कर्मा को टिकिट दी गई है तो आप देखें कि ऐसे नाम है जिन नामों को लेकर काफी समय से जो है एकसरसाइज चल रही थी और लग रहा था कि कॉंग्रेस जो है इन विदायकों की टिकिट काटेंगी लेकिन सबसे प्रत्यासित जो है दो ती नाम जिरूर आ रहे हैं जैसे गिरिस देवांगन को लेकर ही जो है राजनान गाउसे और सिव डहरिया के नाम को लेकर भी ताकि सिव डहरिया आरंग से उतरेंगे और निश्यू दूर्प से हम जो है सभी इन नेताओं से बातचीत करने की कोशिस करेंगे और इससे पहले की एक बार फिर से बतादों की जो है दूसरी सूची भी जो है आज या कल में जारी कर सकती है ये अभी की एक मैं आपको नई ब्रेकिंग बता रहा हूं कि कॉंग्रेस जो है केवल अभी 30 नामों की सूची जारी की है कुछ नाम और जारी जो है कॉंग्रेस कर सकती है और इसके अलावा जो है ये भी देखा जा रहा था कि कॉंग्रेस जो है और जो नए फ्रेस चेहरे हैं उनको देने जा रही है और जैसे हमने बताया कि था कि चालीस जो चेहरे हैं वो नए उतार रही है कॉंग्रेस जो है और अब देखना होगा कि किस तरीके से कॉंग्रेस जो है ये पूरी स्टेटजी बनाई है उ इसके इसमें फस्ते हुए नजर आएंगे ये देखना होगा। बितर पक्ष खतम होते ही और सांती नवरात्री के पहले दिन इन नामों की गोश्णा कर दी जाएगी अब मद्विदेश में 144 नामों की सुची जारी की गई है। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं इसके बड़ी खबर मद्विदेश और 34 गड़ में कॉंग्रेस प्रत्याश्यों की पहली सुची जारी कर दी गई है। इसके बड़ी खबर मद्विदेश में 144 नामों की सुची जारी हुए है। श्योपूर से बाबू जंडेल को टिकेट दिया गया है इस वपकी बड़ी ख़बर आपको बता रहे है श्योपूर से बाबू जंडेल को टिकेट दिया गया है विजयपूर से राम दिवास रावत को टिकेट दिया गया है दुशियंत पराशर हमारे सोगी फोल लाइन पर जो चुके हैं दुशियंत 144 नामों की गोश्टा मतिप्रदेश में हुई है क्या नाम सामने आए अब तक अब रुपर लिप्टि तो पुदी पहरी सुची कोंगर्स ने जारी किया अब बात करें तो बहुत सारी से बड़ी नाम दिया है अगर दगरा से बात करें तुरिस राजी का लगातार गुरूद हो रहा था लेकिन कॉब्रिस ने तुरिस राजी पुरिस अगरा से उमीदबार बनाया है इसके बात अगर बात की जाए बाइंडेर की सुचिंग बरहिया को यहाँ पर कोंगर्स की अचला उमीदबार इस बनाया है जो अगर 18 में भी इस कुछी बोट से उनको आई का सामना चलना पड़ा था अगर बहुत सारी इल्डावों की बात अगर करें तो उनका तुमर्चान के पिसी और यह तरीचे से कॉंगर्स में हाली में सामी राओ यादबें रुटिंग भूबडन सिंग की बात करें देखेंट से नाम भी हाँ अपर श्यादाव को लश्कमन सिंग में यहाँ पर कॉंगर्स यह वाक्तिजव से से उमीदबार दनाया है सब्सक्राइब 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 पर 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 दिया है तो बहुत रहा जाए तो नापी नागा है वो अपनी चीशे ही तुनाओं दर्टेंगे लिकिन बड़ा मलेरा तेरे इसमार से करना दर्टेंगे लिकिनगों इन फिर्टेंगे लिए तुनाओं माशन से नाव कि अधर पर अजय के लिए अधर बनाए गए गए विजेटी की उम्मिद्वार रहे हैं नाव कि अधर बनाए गए विजेटी की उम्मिद्वार रहे हैं विजेटी की उम्मिद्वार रहे हैं वो भी प्रत्यासी के नाम तो हुए हैं उसके लावा दस जो अत्रिक्त है जो मंत्रियों के नाम है और ये उसके बाद आप देखें कि रमिंद्वार रहे हैं सौराब यहां पर आपको रोकिए इसके जो मत्रिदेश में भी जो प्रत्याशियों के नाम गोशित हुए हैं इन प्रत्याशियों के गोश्टना का और अब 144 नामों की गोश्टना कॉंग्रेस ने कर दिया है मत्रिदेश में वहीं 30 नाम चतिस गड़ में गोशित हैं तस्वीर जो आप देखने हैं वह उसी सूची की है चलिए ज़ाता जानकारी के साथ हमारे दो सजयों के सुच्वाले इस नामों के अगर बात करें तो कौन-कौन से ऐसे नाम है जिस पर लग सकता है कि डेमेज हो और इस डेमेज को कंट्रोल करने के लिए कॉंग्रेस को मशक्त भी करनी पड़े बड़े नाम कौन-कौन से सुची में? यहांपर कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौ प्राजनेतिक प्रस्ट भूमी में अभी कोई भी बेकड़ाउंड नहीं है तो ऐसे में नया चेहरा होने के चलते कहीं ने कहीं यहां पर कड़ी मशक्कत इस सीट पर कॉंग्रिस को करनी पड़ सकती है क्यों कि मुक्यमंत्री का छेत्र है और मुक्यमंत्री के छेत्र में कहीं नानमों की बात करें चिंदवाड़ा से खुद कमलनात का नाम भी सूची में सामिल है तो यह जानकर्या लेंगे फिलाल अच्छतिसकर की बात करते हैं क्योंकि च्छतिसकर में पहली सूची कॉंग्रेस न जारी कर दिया है सौरप सिंग पर्यार हमारे समादधाता लगतार हमारे साजुड़े है सौरप आपसे भी जानना चाते है विस्तार से सूची के बारे में कौन-कौन से नाम इसमें शामिल है कौन-कौन से बड़े चैरों को इसमें मौका मिला है साथ ही कितनी बैंसिंग है यह सूची यह भी समझना चाते हैं आपसे बिल्कुल देखिए सबसे पहले तो जो 30 नाम गोसित किये गया है उसमे 6 कॉंग्रेस विधायकों की टिकेट कड़ गई है सबसे बड़ी खबर यही है और जो IBC 24 ने बड़ी परमुकता से दिखाया था कॉंग्रेस की जो पहली लिष्ट जारी होने वाले उसमे 6 कॉंग्रेस विधायकों की टिकेट कड़ गई है और 4 महिला प्रत्यासी को मौका दिया गया है कॉंग्रेस यो 4 विधान सबाय में महिला अमिद्वार दिया गया है लेकिन सबसे महत्तपूर नाम आप देखे कि गिरिश देवांगन को राजनान गाउ से उतारा गया है ये नाम काफी पहले से आ रहा था लेकिन कहीं न कहीं हो सकता है कि ये चुकी ये हैं खरोरा से इसलिए का जा रहा था कि गिरिश देवांगन को नहीं लड़ाये जाएगा लेकिन आप देखें कि राजनान गाउस से गिरिश देवांगन को जगात दी गई है आपको याद होगा कि गिरिश देवांगन जो है अभी एक निगम के अध्यक्ष है और बुख्यमंतरी पूर्वे जीला कॉंग्रेस कवर्दा के अध्यक्ष रह चुके हैं इसी तरीके से जो डूंगरगर से हमने बताया था कि जो भुनेश्वर बगेल हैं उनकी टिकेट काड़ दी गई है और वहाँ पर महिला प्रत्यासी उतारा गया है हरसीता स्वामी बगेल को उतारा गया है ये पूरी तरीके से फ्रेस केंडिडेट हैं इसी तरीके से जो हमने और बताया था कि खुझी में जो है जो चन्नी साहू था उनका नाम काड़ दिया गया है और उनके जगा भोला राम साहू जो पूरविदायक भी रह चुके हैं और स जगा दी गई है अंतागर के जो विधायक हैं उनको उनकी टिकेट काड़ दी गई है इसी तरीके से जो एक और नाम हम जो पहले से बता रहे थे कांकेर से सिसुपाल सोरी की टिकेट काड़ दी गई है और संकर धुरुवक को जो है ये नाम सामिल किये गया है उनको जगा द गई है तो आप देखिए कि चार महिला है उसमें कौन-कौन से वो बता देता हूं मैं आपको सबसे पहले जो है नाम है डॉंडी लोहारा से जो मंत्रिया नीला भेडिया है उनको उतारा गया है खैरागाडी यसोदा जो वर्मा है उनको उतारा गया है जो विक्रम जो सिंग है उनके पोजिशन में रहेंगे और आपको याद होगा कि पिछले दिनों जब देवरत सिंग का निरन हुआ था उसके बाद उपचुना में वो जीती थी और उनके कयास पूरी लगाय जा रहे थे कि यह सोधा वर्मा को टिकेट मिलेगी चुकी वो जो है लोधी समास से आते हैं और वो टिकेट उन्हें मिल गई है तो ये दूसरा नाम है तिसरा नाम इसी तरीके से डोंगरगर से हरसीता स्वामी जो बगेल है उनको दिया गया है और चौता नाम जो है सावीतरी मंडावी ये भी जो है उपचुना में भानुपरतापूर में उपचुना में जीती थी जो इनके पती है मनोज मंडावी उनके निधन के बाद ये उत्री थी तो ये काफी बैलेंसिंग सीट है और जो आई बीसी 24 ने बड़ी प्रमुकता से दिखाया था कि 6 कॉंग्रेस विदागों की टिकेट कटेगी पहले चरण में और वो कट गए है और आप देखें कि जैसे सौरब बता रहें कि कुछ विदायकों के सिटिंग एमेले के टिकेट काटे गए हैं चुछतीस गड़ में केमद विदेश में भी कुछ वैसी हाल आते क्या है यहाँ पर भी मैला अरक्षन को ध्यान में रखा गया है मैला उमीदवार कितने है इसमें अभी जो खूश पूरी सूची में कि एकाद टिकेट कहीं काटा गया हो तो लेकिन इस तरीके से अगर महिलाओं की बात करें तो इस 144 की सूची में 16 महिलाओं को यहाँ पर फिलाल कॉंग्रिस ने टिकेट दिया है और 16 महिलाओं को टिकेट देकर यह भी बताने का प्रयास कॉंग्रिस की और से किया गया है कि जो आरक्षन की बात लगातार राजनेतिक गलियारों में गुंचती है और लगातार महिला आरक्षन को लेकर लगातार कयास लगाए जाते हैं उनको यहाँ पर कॉंग्रेस जो है वो भरपाई करती हुई नजर आ रही है कॉंग्रेस जो बात कहती हुई नजर इस सूची में 16 महिलाओं को फिलाल टिकेट दिया गया है अगर बोपाल की बात करें तो बोपाल से किवल तीन सीटों पर यहां पर टिकेट जो है वो जारी किये गए हैं जिनमें नरेला से मनुष युकला को यहां पर उमीदबार यहां पर कॉंग्रिस ने बनाया है जो धायक मद्द से मारिक मसूद को यहां पर फिर से कॉंग्रिस ने उमीदबार बनाया है और बीजेपी के दुरुबनारेंट सिंग से उनको सीधी टक्कर जो है वो मिलने वाली है अगर बात की जाए बेरासिया की तो बेरासिया में एक बार फिर से से लेकर अगर पूर मंत्रियों की बात करें तो कमलनाथ का भी नाम इस सूची में सामिल हो और उनके तमाम सारे पूर मंत्रियों के नाम भी इसी सूची में सामिल है तो यह जरूर कहा जाए कि कमलनाथ के पूरे केविनेट को यहां पर कॉंग्रिस ने टिकेट दिया है और साथ मैं अगर जो सिटिंग MLA की बात करें तो सिटिंग MLA को भी यहाँ पर तमाम सारे जो टिकेट हैं वो यहाँ पर जारी किये गए हैं तो यह जरूर नहीं कहा जा सकता कि जो डेमेज की बात कॉंग्रेस में निकल कर सामने प्रदर्शन या पर देखने को मिलेंगे वो तो मिलने ही वाले है लेकिन ये जरूर कहा जा सकता है कि जिन उम्मीदों पर जो लोग खरे उत्रे जो लोग चुनाओ जीत कर कॉंग्रेस का पर्चम लहराते नजर आए उनको एक बार फिर से कॉंग्रेस ने उम्मीदवार बनाय है और उन पर फिर से भरोसा जताया है कि 2023 के अंत में जब यह चुनाओ होंगे विधान सवा तो उनके जो उम्मीदवार है एक बार फिर से वो जीत कराएंगे और विधान सवा में वो सरकार बनाते हुए नजर आएंगे लेकिन जिस तरीके से 1444 नामों की अगर पूरी बात करें तो कुछ ऐसे नाम भी है जो 2018 में चुनाओ हार गयते लेकिन बड़े नाम है रामनेबास रावत की बात करें आजय सिंग राहुल की बात करें या फिर कई ऐसे और भी नाम हैं जिन पर अगर चर्चा की जाए तो वह 2018 में जरूर चुनाओ हो घाते लेकिन इस बार चु को अधिक करना पड़ा लेकिन जो कॉंग्रिस ने रणी दी बनाई थी कि नवरात्री के पहले दिन ही पहली सूची जारी की जाएगी तो वो आज जारी की गई है बिल्कुल देखे बिल्कुल सही सवाल है आपका देखे फहले फेस में चार साहूं को जगा दी गई है आप देखे कि तामरदस साहू है जो वीसी से आते हैं उनको जगा दी गई है इसी तरीके से जो दलेस्वर साहू है और भोला राम साहू है उनको जगा दी गई है आप देखे कि पहले फेस में जो है कुल तीस सीटों पर प्रत्यासी घोसित किये उस पे 14 सीट है अदिवासी सी के से कॉंग्रेस ने चार महिला प्रत्यासी भी उतारे हैं और जैसे हम बहुत पहले से कह रहे थे कि आप देखें कि जो बस्तर है बस्तर संबाग की 12 सीटों की अगर बात करें तो बस्तर संबाग में जो काफी समय से नाम आ रहे हैं कि इन विदायकों को टिकेट नहीं दी जा टिकेट दिया गया है जैसे कमन नात को भी मद्वरदेश से दिया गया है वैसी दीपाँब भैस को भी दिया गया है आप लेकिन सबसे प्रमुक्त्य जाम जो राजनान गाउसे गिनिस देवांगन जो काफी समय से वहाँ पर सक्री थे और कहीं न कहीं जैसे करुना सुक्ला को बाहर का प्रत्यासी बताय जाता था जब कॉंग्रेस ने 2018 में उता रहा था तो कही न कहीं 2023 में भी जब गिरिस डेवांगन का नाम आया है तो कहीं न कहीं ये भी बाहरी प्रत्यासी के रूप में वहाँ पर जाने जाएंगे चुकि उनका कोई वहाँ पर कोई ऐसा छेत्र नहीं रहा है वो खरोरा से आते हैं लेकिन कहीं न कहीं अब देखना होगा कि इस पर क्या बयान बाजी कॉंग्रेस ने ताव के आती है जी सोरा बाब के पास आएंगे इस सवक्त नरेश मिश्र हमारे सेवगी इस सवक्त जिगदलपूर से लाइव जूट सुके हैं नरेश क्योंकि पहले च्रड़ में बस्तर में चुनाव होने हैं यहाँ पर भी प्रत्याश्यों की घोष्टना आप यहाँ पर कॉंग्रेस ने कर दिये दीपाक बैज विक्रम अंडावी समित जो सीटों हैं पर एलान किया है किस तरीके का आप यहाँ पर मुकाबला देखने को मिल सकते हैं नरेश आपको मेरी आवाज मिल रही है लगता है हमारा संपर्क नरेश से नहीं हो पार है सोरब आप बताईए इस सूची के बारे में क्योंकि बस्तर के पहले चरण में जो चुनाओ हुने उनमें अब प्रत्याश्यों की घोष्टना हो चुकी है किस तरीके का मुकाबला बीजेपी और कॉंग्रेस में देखने को मिल सकता और पत्याश्यों के लिहां से कितना है मैं बिल्कुल देखिए जो बात पहले कहा जा रहा था कि मंत्रियों का नाम नहीं काटा जाएगा मंत्रियों के एक भी नाम नीकटे है, सबी मंत्रियों को यतावत दिया गया है केवल गुरुरुरुद्र कुमार जो अयवारा से थे उनको नवगर दिया गया है मुक्य मंत्री और डिप्टि remake सीथे के वह उनके जगह से दी गई है लेकिन आप देखें कि जो सबसे महत्यपूर्ण नाम था कि खुजी से जो महिला विधायक थी उनका नाम काड़ दिया गया चन्नी साउ का वहाँ से भोला राम साउ को टिकिट दी गई है और भोला राम साउ भी काफी समय थे और खुजी जो छन्नी साउ थी वो आपको याद होगा कि इनके खेमे का बताया जाता था टीए सीधे को खेमे का बताया जाता था जब एक समय आया था तब वो कहीं न कहीं सीधे तोर पर कह थी थी कि मैं सीदेव खेमे का हूँ और कहीं न कहीं उनको टिकेट नहीं मिल पाई है हाला कि ये कहा जाता है कि अंतिम वक्त तक इस नाम को लेकर जो है सीजी में काफी चर्चा होई थी मुख्यमंतरी बुपेज बगेल की ओर से कहा गया कि भोला राम साउ को टिकेट दिया जाए वही दूसरी ओर जो चन्वी साउ को लेकर भी सीदेव को ये दोराय नाम रखा गया था लेकिन फाइनली जो है इनका नाम आया इसी तरीके से जो साबीतरी मंडावी है उनको यथावत रखा गया है अब से लेंगे फिलाल हमारे समवादाता नरेश हमारे साथ एक बार फिर जूट चुके संपर्ख हमारा हो चुक है नरेश आपसे भी जानना चाहते है जब बीजेपी ने अपनी पहली सूची जारी की थी उस समय हमने देखा था कि पूरी तरीके से आंकलन किये जा रहे थे पिस सार से बताया एक बार फिर नवागर में जो है पहले सही कॉंग्रिसी बैठे है कई जगा आप देखेगा कि जो जो नए नाम आए है या जिनके टिकेट कटी है वो जो है कही ना कही अब विरोध प्रदर्शन करेंगे कि उनको टिकेट मिलने चाहिए और जैसे मैं दो-तीन नाम बता रहा हूं एक गिर कर चर्चा हो रही थी तो अभी जो कॉंग्रेस के तमाम जो दावेदार है वो भी जो है यहां के वरिश नेताओं से मुलाकात किये थे प्रभारी कुमारी सैल्जा से मिलने आए थे और जिस तरीके से हेमा देश्मू का जितेन मुदलियार जैसे और अन्य बड़े नेताओं के नाम आ रहे थे वहां भी यह नहीं हो पाया तो ऐसे में आप देखेगा कि बहुत जल्ड जो है कॉंग्रेस की जो यह टिकेट है कुछ कुछ सीटों को लेकर तो उस पर यह स्थिती देखनेों को मिलेगी लेकिन इस पे खास बात यह है कि लगबग चार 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 चा था क्या इन सूची में वही सारे प्रत्याशी है जो 2018 में प्रत्याशी के गए था क्योंकि कूछ तो क्योंकि बागी होकर बीजेपी में चले गए थे तो इस तरीके से इस पूरे लिस्ट को कैसे मैनेज किया कॉंगर्रेस ने और क्या नहीं इनाब जो यहाँ पर है सोची में नज़र आ रहे हैं कमलनाथ केविनिट के 16 मंत्री यहाँ पर इस पूरी सोची में नज़र आ रहे हैं इसके साथ में जो पूर मंत्री हैं उनको भी हाँ पर टिकेट दिया गया है साथी साथ टिकेट ऐसे लोगों को दिया गया है जो नोन चे प्रभीन पाठक पिछली बार चुनाओ जीत कर आये थे कॉंग्रेस की ओर से तो उनको भी हाँ पर टिकेट दिया गया है अगर बात की जाए सागर जिले की तो हर श्यादव को एक बार फिर से टिकेट दिया गया है सुरेन चोदरी 2018 में चुनाओ हार गये थे लेकिन उनको एक कॉरिस ने चुरहट से एक बार फिर से उम्मीदबार बनाया है तो चेहरे लगभख वही चेहरे 2018 के ज्यादा तर नजदर आ रहे हैं लेकिन अगर कुछ चेहरों की बात करें तो कुछ चेहरे यहाँ पर नहीं भी सामिल किये गए हैं बुधनी से विक्रम मस्ताल को यहाँ पर टीवी एक्टर हैं उनको यहाँ पर उम्मीदबार कॉंग्रेस ने बनाया है हनुमान का किरदार वो जो रामायन दो में निभाच चुके हैं साथी साथ अफदेश नायक एक बड़ा नाम है दतिया से डॉक्टर नरुत्तम मिसरा मत्यप्रदेश के ग्रह मंत्री हैं उनक उनको यहाँ पर कॉंग्रेस ने उम्मीदबार बनाया है जिस तरीके से कई सारे ऐसे नाम है अगर उन पर चर्चा की जाए तो बहुत सारे कुछ ऐसे नाम जरूर निकल कर सामने आएंगे जो बहुत कम समय में ही कॉंग्रेस का टिकेट पा गए हैं क्योंकि पहले वो कॉंग्रेस की बिपक्षी पार्टी में थे और जब आप कॉंग्रेस में सामिल हुए तो उसके बाद एक बार फिर से कोशिश करेंगे लेकिन इस वक्त नरेश हमारे से होगी इस वक्त जगदलपूर से लाइफ जुड़े नरेश बस्तर में पहले चरण के चुनाओ है यहा पर कॉंगरेस की जगदलपूर एक पातर सीट है यह बस्तर की बारा सीटों में से रक्षित सीटों में से एक अनरक्षित है तो यहां पर पहले यह चल रहा था कि यहां जो चेहरा है वो बदला जा सकता है या जो बाकी के दावेदार हैं वो अलग-अलग खेमों से काफी मजबूत है इसलिए सीट पर शायद अभी नामाना बाकी है लेकिन अगर आप देखें तो परिवर्तन कॉंग्रिस ने भी किया ह शायद काटी जा सकती है संगठन से जो सर्वे हुआ था उसके मुताबिक तो यह चेहरा बदला गया यहां शंगर दुरुआ जो पहले जीच चुके थे उनको मौका मिला इसी तरह से अंतागड में भी जो परफॉर्मेंस को लेकर के बात चल रही थी वहां अनुतनाक की वह वरा यहां परक्या मौका है क्या है की क् सिधा यहां व सयुदक लिए यहां पराटी न मौका दिया है दंते वाड़ा कॉंग्रेस के लिए परिशानी का सबब रहा है हमेशा ही रहा है क्योंकि परिवार में बहुत से दावेदार खुद अंदर है इसलिए लगतार जो बागी रहे उनको मौका दिया गया है चाविंद्र कर्मा को जिने बार-बार समझाईश दी जा रहे थी और अगली बार लड़ने के लिए कहा जा रहा था तो उनको मौका मिला है लेकिन सबसे जो मुझे लगता है कि जहांपर सबसे ज़्यादा लोगों को शंका थी जहांपर फिर से एक बार मंडावी परिवार की उपर गरुसा करते हुए इस पूरी सुची में से एक मात्र महीला प्रत्याशी को मौका दिया गया है सावत्री मंडावी जो कि लगातार सक्री भी रही और एक तरह से माना जा रहा है कि भानुप्रतापुर में आने वाले समय में कॉंग्रेस के लिए वो एक बड़ा चेहरा उत्तर बस्तर से हो सकती है तो पहले चरण में यहाँ पर सरगुजा में भी चुनाओ है अभिशेक हमारे सरगी जुड़ चुके हैं अभिशेक यहाँ पर टीएस सिंदेओ के नाम के गोशना के साथ ही और कौन से बड़े चेहरे हैं जो कि चुनाओ मैदान में होगी क्योंकि पहले चरण में यहाँ पर वोटिंग होनी है देकि यहाँ जो चुनाओ होना है उसका चरण जो 17 तारिक को है 17 तारिक को वोटिंग होगी लेकिन जिस तरह से सीटों की गोशना की गई है इसमें बात करें तो जो दो नामों के चर्चा हो रही थी दुनों जो मंत्री हैं उनके नामों की घोशना हो गई है, अमरजीत भगत सीतापुर से चुनाव लड़ते हैं वो अब चुनावी मैदान पे होंगे, इसके अलावा टी ये सिंग देव अंबिगापुर से जो उनकी नामों की घोशना हुई है, लेकिन चौदा संभाग की बात करें, जो संभाग की इस्तिती है यही कारण है कि बाकी नामों की घोशना नहीं की गई है कॉंग्रेस ये पूरी स्तिती स्पस्ट करना चाहती है चुकि भाजपा की बात करें तो 14 में से 13 नामों की घोशना भाजपा ने कर दी है और सबी जो प्रत्यासि हैं वो अपनी चुनावी तैयारी में जुढ चुके हैं। काफी समय से ये प्रतिक्षा थी थी, कब कॉंग्रेस अपने नामों की घोशना करेगी, कब प्रत्याशियों का चैन होगा और उसके बाद जो कॉंग्रेस के प्रत्याशियों हैं वो चोनावी मैदान में होगी, तो दो नामों पर मुहर लग चुकी है, लेकिन अभी भी जो कॉंग्रेस की कवायद अभी जारी है, और जो टिक्टो को लेकर मंधन है, उस पर विचार किया जा रहा है, कई ऐसे नाम जो थे, जिन विधायकों को डेंजर जोन में रखा गया था, यानि उनके इस्तिति उस लायक नहीं है कि वो चुनावी मैदान पर जाएं और जीत पर आखिर कॉंग्रेस कब अपने प्रत्यास्यों की गोशना कर पाती। अब बिल्कुल देखिए, SC और ST के जो विधायक जहां पर टिकेट दिये जाने थे, या फिर ये कहें कि जो सिटिंग एमेले थे, उनको एक बार फिर से यहां पर उम्मीदबार बनाया है, लेकिन अगर बात की जाए, जाबुआ की सीट की, तो वहां पर पूर्व केंदरी म अंतिलाल भूरिया की जगे, उनके बेटे डॉक्टर विक्रांद भूरिया, जो की यूद कॉंग्रेस के अध्यक्ष भी है, उनको यहां पर टिकेट दिया गया है, अगर सिवनी से बात करें तो सिवनी से भी अलग-अलग जो सिंधी समाज से आने वाले आनंद पंजवानी को यहां पर टिकेट दिया गया है, इसके साथ ही तमाम सारी जो जातिया हैं, चाहे हम सेडिल कास की बात करें, सेडिल ट्राइप्स की बात करें, तो हर एक उम्बीदवार को यहां पर उसके जाती के आधार पर समीकरन को देखते हुए यहां पर टिकेट दिया गया है, और बहुत सारे ऐसे नाम हैं जिन पर अगर चर्चा करें तो उसके साथ में यूवाओं का विसेज ध्यान रखा गया है, महिलाओं का यहाँ पर इस सूची में विसेज ध्यान रखा गया है, जातिकत सभी करणों की बात करें तो उनका यहाँ पर ध्यान रखा गया है, schedule cast की सीटें हैं उस schedule cast की सीटों पर इस पर बिसेश ध्यान ये दिया गया है कि अगर जहाँ पर महिलाओं की आवश्यक्ता schedule cast की है वहाँ पर महिलाओं को यहाँ पर ticket Congress ने दिया है लेकिन बहुत सारे ऐसे नाम हैं जिनको देखा जाए तो वो पहले चुनाओ लड़ चुके हैं लेकिन हार गए थे लेकिन कई चेहरे ऐसे भी हैं जो पहली बार चुनाओ लड़ेंगे जिस तरीके से अभीजी शाह की बात करें तो अभीजी शाह जो है सेड्यूल ट्राइब से आते हैं और मद्धप्रदेश के जो वन मंत्री है व बहुत चारे ऐसे नाम हैं जो कही न कहीं परिवार के जो लोगों को टिकेट ना देकर अब नई पीडी के लोगों को यहां पर टिकेट दिया गया है तो उससे यह भी कॉंग्रेस ने बताने का प्रयास किया है कि यूवाओं का भी से सूची में विसीज़ ध्यान रखा गय महिलाओं का भी इस सुची बिसीज ध्यान रखा गया है ताकि किसी भी बर्ग से कहीं न कहीं कॉंग्रिस को जो है वो डेमेज की पूर् और कॉंग्रिस का पूरा प्रयास इस सुची नाम जो जारी किये है उने 144 नामों में सभी जाती वर्ग और सभी जो अलग-अलग वर्ग हैं चाहिए युवाओ की बात करें हैं महीलाओं की या फिर सीनियर्स लीडर की तो तमाम सारे वर्गों का भी दियान यहां पर रखा है कॉंग्रेस ने और 144 का जारी की है दूसरी सूची दो से तीन दिन में जरूर जारी हो सकती है क्योंकि का गैप लेने के बाद फिर से एक सूची जारी करेंगी और दोनों ही सूची के मात्यम से 230 उम्मीदबार जारी करेंगे लेकिन जब यह सूची जारी हुई तो उसमें ये देखा गया है कि कमलनाथ का नाम भी इस सूची में शामिल किया गया है च्हिदवारा से कमलनाथ जो यहां पर जो कोटा माँंगा गया था उस कोटे की भरपाई यहां पर पूरी करने की कोशिश की गई है साथ ही साथ ST, ST, WORK की बात कर थो ST, ST, WORK से आने वाले चाहे पूर्व मंतरी हों चाहे सिटिंग एमेले हो उन तमाम सारे लोगों को यहाँ पर कॉंग्रिस के उम्मीदबार बनाया है ताकि कहीं न कहीं चुनाओं से एन पहले कॉंग्रिस को डेमेज कंट्रोल जैसी स्थिती पर ध्यान ना देना पड़े और डेमेज कंट्रोल में अगर कॉंग्रिस लगती है तो कहीं न कहीं डेमेज कंट्रोल की स्थिती को कंट्रोल करने में ही समय खराब हो जाएगा और प्रचार जो है वो पार्टी के पक्ष में नहीं हो पाएगा तो इस बात को भी कॉंग्रेश ने ध्यान रखा कि ज्यादा डेमेज की स्थिति ना बने ऐसी सूची जो है समतुल जारी की जाए और समीकरन तमाम सारे जो है वो उसमें शामिल की जाए अगर बात करें बीजेपी की पहले लिस्ट की तो दिन शेत्रों में बड़े नामों को बीजेपी ने उतारा था वहां पे कॉंग्रेस की सूची में किन प्रित्याशों को जगा मिली है नरेश आप सुन पा रहे हैं आप में महेश गागरा देख लिए या जी केदार कशप हैं महेश गागरा हैं लता हुसेंडी हैं इन सभी के मुकाबले वो 2018 में जो लोग चुनावी मैदान में थे वे ही लोग चुनावी मुकाबले में होंगे और क्योंकि अगर आप देखें तो अगर वीजापूर की बात छोड़ दें तो इन दोनों ही जगा पर काफी जीत का अंतर कम रहा है तो ये मुकाबला इस बार भी रोचक होने जा रहा है और जिस तरह से भारती जनता पार्टी ने अपनी सूची में ये तैकिया कि कुछ प परकाम कह लीजे विक्रमनडावी कह लीजे या फिर जो किदार कश्यप की सीट पर पहली बार जरूर जीतने हैं लेकिन बाखी दो जगह पर जो कॉंग्रिस के प्रत्याशी है वो दो दो टर्म अपना लगबग चुनाव के साथ पूरा कर चुके हैं और इस बार वे तीसरे को उतारा है एक भाजपा के पास समस्या ये भी थी कि भाजपा के पास आदिवासी चेहरों के तौर पर या आदिवासियों के लिए नई पॉलिटिक्स के एंगल पर कोई खास स्पेस नहीं था जिसकी वज़े से मजबूरन उन्हें उन चेहरों को जगह देनी पड़ी और इस मामले में अगर देखें तो 2018 के जो नतीजे रहे खास्तवर पर 12 की 12 विधान सवा सीटों पर आदिवासी भूटरों ने एक तरफा कॉंग्रेस के तरफ जाने का फैसला किया इस ते इस मामले में कॉंग्रेस को बढ़ा था और इस वज़े से उसके प्रत्याशी चेहरों इस में उसको बहुत ज़ादा दुविदा नहीं थी केवल जो संगटन के इस तरफर समाज के इस तरफर जो राज्य सरकार के जरिये जो मुद्बे आये जिसकी वज़े से आदिवासी समाज की नाराजगी थी उनके जो प्रतिनीती चेहरे बने और संगटन में इस थानी इस तुकि इसलिए महां बदलाओगी बहुत बुन जाइश नहीं दूसरे दावेदार वहां वैसे है नहीं चितर कोट में परदेश रद्यक्ष वर्तमान दीपक बैच के लिए यह इस दिती थी कि वहां पर चेहरे थे पिछली बार राजमन में जाम वहां से जीते थे और इस तीनों लगब एके उमर के हैं और एक साथ इनकी राजनिती रही है इसलिए यह प्रबल दावेदार थे आपस में एक दूसरे के प्रजिस पर भी होने के साथ साथ राजनितिक सहियों की भी रहे हैं तो यहां पर जरूर आप यह चीज़ देख सकते हैं कि यहां इन सब सब्सक्राइब